ओम नमो भगवतेवासुदेवायह स्रेप्रमात्मने नमह शंक्षिप्त गरणुपुराण। आचार कांड। भगवान विष्णुकी महिमां तथा उनके अवतारों का वरनन। नारायनम नमस्कृत्यव नरंचैव नरोतमम देवीम सरस्वतीम व्यासं ततो जय हुदी रैत। कहते हैं कि भगवान नरस्रेष्ट स्री नारायन और मा भगवती सरस्वती तथा भगवान व्यास जी को प्रणाम करके पुराण का प्रवचन करना चाहिए। जो जन्म और जरा से रहिते कल्यानत स्वरूप अजन्मा तथा अजर हैं अनंत एवं ग्यानत स्वरूप हैं महान हैं विसुद्ध अनाद एवं पांच भवतिक सरीर से हीन हैं समस्त इंद्रियों से रहिते और सभी प्राणियों में उपस्तित हैं माया से परे हैं उन सर्व पद्यापक परंपवित्र मंगल मैं अद्धुतिय भगवान स्रीहरी को मैं बंदन करता हूं प्रणाम करता हूं। और एक पवित्र आसन पर इस्थित होकर भगवान विष्णु का दिहान करने लगे। ऐसे उन क्रांत दर्सी तपस्वी का दर्सन करके नए मिसारण बासी शौनकाद मुनियों ने उनकी पूजा की और इस्तुति करते हूं उनसे यह निवेदन किया। कि हे सूद्जी महराज आप तो सब कुछ जानते हैं। इसलिए हम आप से पूचते हैं कि देपताओं में सर्वस्रेष्ट देव कौन है इस्वर कौन है और कौन पुज्य है ध्यान करने योग्य कौन है इस जगत के सृष्टा पालन करता और शम्हरता कौन है जिनके द्वारा यह धर्म परबर्तित हो रहा है और दुष्टों के बिनासक कौन है उन देपता का कैसा स्वरूप है किस प्रकार इस संपूर्ण जगत की स्रिष्ट हुई है किन बर्तों का पालन करने से वे देव संतुष्ट होते हैं तथा है महाभाग किस योग के द्वारा उनको प्राप्त किया जाता है उनके कितने अवतार है उनके बंस प्रमप्रा कैसी है वरनास्त्रम धर्मों के प्रवर्तक एवं रक्षक कौन है हे महामती शूत इन सबको और अन्य विसयों को हमें बताईए तथा भगवान नारायन की सभी उत्तम कथाओं का आप विस्तार से ब्रणन करें तब सूत जी महराज कहते हैं हे रिषियों मैं इस गरुड महापुराण का ब्रणन कर रहा हूं जो सार भूत है और भगवान विष्ण की कथाओं से परिपूर्ण है प्राचीन काल में इस पुराण को स्री गरुड जी महराज ने कस्यप रिषि को सुनाया था और मैंने इसे व्यास जी से पढ़ा था सुना था हे रिषियों भगवान नारायन ही सब वेदों में स्रेष्ट देव हैं सब देवों में पूज्य हैं वे ही महान प्रमात्मा एवं प्रब्रम्म हैं उनी से इस जगत की उत्पत्ति स्थती और संभार की क्रियायें होती हैं वे जरा मरन से रहित हैं वे भगवान वासुदेव अजनमा होते हुए भी जगत की रख्षा के लिए शनत्मुमार आधि अनएक रूपों में अवतार ग्रहन करते हैं हे ब्रह्मन उन भगवान स्रीहरी ने सर्वप्रतम कौमार सर्ग में अवतार धार्ण करके कठोर तथा अखंड ब्रह्मचर्य का पालन कियां दूसरे अफ्तार में उन्हीं यग्येश्वर भगवान स्रीहरी ने जगत की इस्तिति के लिए हिरन्याक्ष के द्वारा रसातल में ले जाई गई प्रतिवी का उधार करते हुए वराफ शरीर को धार्ण कियां तीसरे सर्ग में रिशी देवर्शी के रूप में वे अवतरित हुए नारत के रूप में अवतरित हुए जिनों ने सात्वत तंत्र का जिसे पान्चुरात प्रभी कहा जाता है उसका विस्तार किया जिससे निसकाम कर्म का प्रवर्टन हुआ हे रिशियों चोथे नर नारायन अवतार में भगवान स्रीहरी ने धर्म की रक्षा के लिए कठोर तपश्या करी और वे देवतावों तथा असरों द्वारा पूजित हुए पांचमें अवतार में भगवान स्रीहरी कपिल नाम स से अवतरित हुए जो सिद्धों में सरवस्रेष्ट हैं और जिनोंने काल के प्रभाव से लुप्त हो चुके शांख सास्त्र के सिक्षादी छटे अवतार में भगवान नारायण ने महरसी अत्रिकी पत्नी अनशुया के गर्वशे दत्तात्प्रे के रूप में अवतिरन होकर राजा अलर्क और प्रहलाद आधिको आनिविक्ष की विद्या का उपदेश्ट किया शात्मय अवतार में भगवान स्रिमन नारायण ने इंद्राद देवताओं के साथ यज्य का अनुष्ठान किया और इसी स्वायम भुवमन वंतर में वे आकूती के गर्व से रुचि प पुत्र रूप में रिशब देव नाम से प्राद रभूत हुए इस अवतार में उन्होंने नारियों के उसमार्ग का निद्रदेशन किया जो सभी आस्त्रमों द्वारा नमस्कृत है रिशियों की प्रार्थना से भगवान स्रीहरे ने नवे अवतार में पार्थिव सरीर अर्थात प्रथिव का रूप धारन किया और गो रूपा प्रथिवी से दुख धुरूप में अन्नादिक आउसदियों का दोहन किया जिससे प्रजाओं के जीवन की रक्षा हुई दसमें अवतार में मत्स अवतार ग्रहन करके उन्होंने चाक्छुस मनमंतर के बाद आने वाले प्रलय काल में वैबस्वत मन को प्रतिवी रूपी नौका में बैठा कर सुरक्षा प्रदान करी ग्यार हुए अवतार में देवों और दानवों ने शमुद्र मंतन किया तो उस समय भगवान नारायन ने कुर्म रूप ग्रहन करके मद्राचल परवत को अपने पीठ पर धारण किया उन्होंने बारहुए अवतार में धनमंतर तथा तेरहुए अवतार में मोहनि का रूप ग्रहन कहिया और इसी स्त्री रूप में उन्हों ने दैत्यों को मुग्ध करते हुए देवताओं को अमृत पान कराया चोद हुए मनमंतर में भगवान विष्णों ने न्रशम का रूप धारण कर अपने तेज नखाग्रों से प्राक्रमी दैत्यराज हरन कस्यपू को मार डाला जिस प्रकार चटाई बनाने वाला व्यक्ति तिनके को चीर डालता है इस प्रकार उन्होंने हिरन कस्यपू का बद कर दिया हे रिसियों पंद्र होएं अवतार में बामन रूप धारन करके वे राजा बली के यग्यमे गए और देवों को तीनों लोग प्रदान करने की इच्छा से उनसे तीन पग भूमी की याचना की सोल हूँ अवतार में ब्रामन दरोई चत्रियों के अत्याचाराओं को देख कर उनको क्रोध आ गया और उसी भावावेश में उन्होंने 21 रदर परतिवी को चत्रियों से रहित कर दिया उसके बाद सत्रुहें अवतार में प्रासर द्वारा सरश्प्रती जी के गर्वशे अवतरीत हुए और मनुष्यों को आत्म ज्ञानक का उपदेश किया, बेद रूपी व्रक्ष को अनेक साखाओं में विभक्त किया, भगवान स्रीहरी ने देवताओं के कार्यों को करने की इच्छा से राजा के रूप में स्रीराम नाम से 18 अवतार लेकर, समुद्र बंधन आद अनेक प्राक्रम पूर्ण कार के, 19 तथा 20 अवतार में भगवान स्रीहरने, ब्रष्ण बंस में क्रिष्ण एवं बलराम का रूप धारन करके, प्रतिवी के भार का हरने किया, 21 अवता और इसके पश्चाद कलियुग की आठमी संध्या में, अधिकांस राजबर्ग के समाप्त होने पर वेही भगवान स्रीहरे, विष्ण यसा नामक ब्रहमन के घर में कलिक नाम से अवतार ग्रहन करेंगे, हे ब्रहमनों, मैंने यहाँ पर भगवान नारायन के कुछ ही अवता सत्य तो यह है, कि सत्य गुण के अधिष्ठान भगवान विष्ण के असंख्य अवतार हैं प्यारे, मनु, वेदवेत्ता तथा स्रिष्ट वरबर्दक सभी रिशी उन्हें विष्ण की भिहूतियां कही गई हैं, उन्हें मनु आधि स्रिष्ट रिष्यों में से इस जगत क स्रिष्ट आधि होती है, इसलिए ब्रत आधि के द्वारा इनके पूजा करनी चाहें, प्राचीन काल में भगवान वेदव्यात ने इसी गरुण महा पुराण को मुझे सुनाया था, मैं तुमसे कहता हूं, दूसरा अध्याय गरुण पुराण की वक्त्री स्रोप्त्री प प्रणन तथा गरुण जी को पुराण सम्हिता के प्रणनयन का बरदान, आयर सियों भाव से स्रीमन नारायन, नारायन, बुलू, नारायन, स्रीमन नारायन, नारायन, नारायन दूसरा अध्याय गरुड पुराण की वक्त्री स्त्रोत्री प्रम्परा भगवान विश्णु द्वारा अपने सुरूप का वर्णन तथा गरुड जी को पुराण समहिता की प्रणनयन का वरदान रसीयों ने कहा है सूद्जी महाराज आपको महात्मा व्यासजी ने विश्णु कथा से आस्त्रित इस स्रेष्ट गरुड महाप्राण को किस प्रकार सुनाया था वह सब आप हमसे विधिवत सुनाने की कृपा करें तब सूद्जी माराज कहते हैं रिशियों एक बार की बात है कि मुनियों के साथ मैं बद्रिकास्त्रम गया था वहाँ पर प्रमेश्वर के ध्यान में निमक्न भगवान व्यास का मुझे दर्शन हुआ उन्हें प्रणाम करके मैं वहीं पर बैठ गया और उन मुनियों स्वर से मैं ने पूछा हे व्यास जी आप प्रमेश्वर भगवान स्रीहर के स्वरूप और जगत की स्रिष्ट आदि को मुझे सुनाईए क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप उन परमपुरुष का ध्यान कर रहे हैं प्रभव और उन सरवग्य के स्वरूप का परिज्ञान भी आपको है हे विप्रब्रंदे मैंने व्यास देव के सामने जब ऐसी जिग्यासा की तो उन्होंने मुझे से जो कुछ कहा था वह सब मैं आप सभी से कह रहा हूँ व्यास जी ने कहा हे सूत जी ब्रह्मा जी ने जिस प्रकार नारद एवं प्रजापति दक्ष आदिसे तथा मुझे से इस पुराण की कथा कही थी उसी प्रकार मैं गरण महा पुराण को सुनाता हूँ आप सब उसे सुने सूत जी ने पूचा व्याष जी से कि हे भगवन ब्रह्मा जी ने देवर्ष नारद और प्रजापति दक्ष सहित आप से किस प्रकार पवित्र एवं सारतत्व बतनाले वाले पुराण को कहा तब व्याष जी महाराज ने प्रसन्न चित्त होकर कहा कि हेज सूत एक बार नारद जी तथा दक्ष भ्रगो आदी रिशियों के साथ ब्रह्म लोग में विद्यमान थे स्रे ब्रह्मा जी के पास में गए तो उन्हें प्रणाम किया और मैंने उनसे प्रात्ना करी कि आप हमें सार तत्व बतलाने की किरपा करें तब ब्रह्मा जी ने कहा कि यह गरण पुराण अन्य सभी सास्त्रों का सार भूत है प्राचीन काल में भगवान विश्णों ने अन्य देवताओं सहित रुद्रदेव और मुझसे जिस प्रकार इसे कहा था कुसी प्रकार मैं भी इसका बरणन करूंगा आप लोग ध्यान से सुनो ब्यास जी ने कहा भगवान स्रीह हरी ने अन्य देवों के साथ रुद्रदेव को किस प्रकार से सारह भूत और महान अर्थ बतलाने वाले किस गरण पुरान को सुनाया खे ब्रह्मन उसे आप हमें सुनाये तब ब्रह्मा जी ने कहा कि एक बार इंद्रात देवताओं के साथ मैं कैलास प्रवत पर पहुँच गया वह मैंने देखा कि रुद्रदेव भगवान संकर परमतत्व के ध्यान में निमग्ण है मैंने प्रणाम करके उनसे पूछा कि हे सदाश्युव आप किस देवता का ध्यान कर रहे हैं मैं तो आप से अत्रुक्त अन्य किसी देवता को नहीं जानता हूँ इन सभी देवताओं के साथ उस परमत्व सारतत्व को जानने की मेरी इच्छा है अतह आप उसका ब्रणन करें भगवान स्री रुद्र जी ने ब्रह्मा जी से कहा मैं तो सर्व फल दायक सर्व अभ्यापी सर्वस्त रूप सबे प्राणियों के हिर्दे में अवस्तित परमपिता प्रमात्मा तता सर्वेश्त्वर उन भगवान विष्ण का ध्यान कर रहा हूँ ब्रह्मा जी उनी विष्ण की आरादना करने के लिए मैं सरीर में भस्म तता सिर पर जटा जूट धरन करके ब्रताचर्ण में निरत रहता हूँ जो सरवब्यापक जयसील अद्वेत निराकार एवं पद्भनाव हैं जो निर्मल तथा पवित्र हंस स्वरूप हैं मैं उनी परमपद परमेश्वर भगवान स्रीहरी का ध्यान करता हूँ इस सारतत्त के विसे में उनी के पास चल कर हम सभी को पूछना चाहें जिन में संपूर्ण जगत का वास है प्रलैकाल में जिन में संपूर्ण जगत प्रविष्ट हो जाता है सब प्रकार से अपने को उनी की सरण में करके मैं उनी का चिंतन करता हूँ जिन सर्व भूतेश्वर में शत्व गुण रजोगुण एवं तमोगुण एक सूत्र में अब गुम्बित मनियों के समान विद्यमान है जो हजार नेत्र हजार चर्ण हजार जंगा तथा स्रेष्ट मुख से युक्त हैं जो शूक्ष्म से भी सूक्ष्म इस्थूल से भी इस्थूल गुरु से गुरुतम और पुज्यों में जो पुज्यतम तथा स्रेष्टों में जो स्रेष्टतम हैं जो सत्य के परमशत्य और सत्य कर्मा कहे गए हैं जो पुराणों में पुर्शूत्तम और दुजातियों में ब्रहमन जो प्रलैकाल में संकर्शन कहलाते हैं मैं उन्हें परम उपास्य की उपासना करता हूँ प्यारे जिन सत असत से परे रित एक आक्षर प्रब्रहम की देव यक्ष राक्षस और नागगण अर्चना करते हैं वंदना करते हैं उपासना करते हैं जिन में सभी लोग उसी प्रकार इस्पृत्व होते हैं जिस प्रकार जल में छोटी छोटी मचलियां इस्पृत्व होती हैं जिन जिनके सूर्य चंद्रमा हैं ऐसे उन भगवान विष्णु का मैं ध्यान करता हूं जिनके उधर में स्वर्ग मर्थ्य एवं पाताल ये तीनों लोग विद्यमान हैं समस्त दिसाएं जिनकी भुजाएं हैं पवन जिनका उच्छवाश्ट है मेग मालाओं का समुख जिनका केस पुज है नदियां ही जिनके सभी अंगों की संदियां है और चारों समुद्र जिनकी कुक्छियां है जो काला तीत हैं यग्य एवं सत असत से परे हैं जो जगत के आधिकारण तता स्वयम अनादी हैं ऐसे उन नारायन का मैं चिंतन करता हूं जिनके मन से चंद्रमा नेत्र की उत्पत्ति हुई जिन परमेश्वर से सर्ग प्रतिसर्ग वंस मनवंतर तथा वंसान चरित परबर्तित हुआ है उन देव की मैं आराधना करता हूँ परमसार तत्व का ज्यान प्राप्त करने के लिए हम सभी को उनी की सरण में जाना चाहे तब ब्रमाजी ने कहा है व्यास प्राचीन काल में रुद्र के साथ ऐसा कहे जाने पर श्वेत द्वीप में निवास करने वाले भगवान विष्ण को प्रणाम करके उनकी इस्तुतिकर उन परमतत्व के सार को सुनने की इच्छा से देव गणों के साथ मैं भी वहीं पर उपस्तित हो गया तदनंतर हमारे मध्य अवस्तित रुद्र ने उन परमसार तत्व सरूप विष्ण को प्रणाम करके जिग्यासा करते हुए कहा कि हे देव देव इश्वर हे हरे आप हम सब को यह बताए कि कौन देवाद देव और कौन इश्वर है कौन धे तथा कौन फूज्य है किन ब्रतों से वे परमतत्व संतुष्ट होते हैं किन धर्मों के द्वारा किन नियमों से अत्वा किस धार्मिक फूजा से और किस आचलन से वे प्रसन होते हैं उन का पालन करते हैं वे किन किन अवतारों को धारन करते हैं प्रले काल में यहां विश्व किन देव में लीन हो जाता है सर्ग प्रतिसर्ग वंस तथा मनवंतर किन देव में प्रबर्तित होते हैं और यह सब किन देव में प्रतिष्ठित है हे हरे इन सभी विशयों के साथ अन्य जो भी सारतत्व है उन्हें बताईए और इसके साथ ही प्रमेश्वर के माहात्मय तथा ध्यान योग के विशय में भी बताने की किरपा करें। देवों के साथ आप इसका स्रवन करें मैं ही सभी देवों का देव हूं मैं ही सभी लोकों का स्वामी हूं देवों का मैं ही धेय पूज्य और इस्तुतियों से इस्तुति करने योग्य हूं हे रुद्रदेव मैं ही मनुष्यों में पूजित होकर उन्हें परमगति प्रदान क तथा नियम और सदाचार से संतुष्ट होकर, हे शिव मैं ही इस संसार की स्तितिका मूल कारण हु। मैं ही जगत की रचना करने वाला हु। मैं ही दुष्टों का निग्रह और धर्म की रक्षा करता हु। मैं ही मत्य आदी रूप में अवतीर्ण होकर अखिल भूमंडल का पालन करता हूँ मैं ही मंत्र हूँ मैं ही मंत्र का अर्थ हूँ मैं ही पूजा तथा ध्यान के द्वारा प्राप्त होने वाला प्रमतत्त हूँ मैंने ही स्वर्ग आदी की है और मैं ही स्वर्गादी भी हूँ मैं ही योगी आद्य योग और फुरान हूँ ग्याता स्रोता तथा मनन करता मैं हूँ वक्ता और संभासन का विसे भी मैं ही हूँ इस जगत के समस्त पदार्थ मेरे ही सुरूप हैं और मैं ही सब कुछ हूँ मैं ही भोग तथा मोग्च का प्रदायक परमदेव हूँ हे रुद्र, ध्यान, पूजा के उपचार, और मंडल आद सब कुछ मैं ही हूं हे शिव, मैं ही संपूर्ण बेद हूँ, मैं ही इतियास स्वरूप हूँ, मैं ही सर्वज्ञान मैं हूँ, मैं ही ब्रह्म और सरवात्मा हूँ, मैं ही ब्रह्मा हूँ, मैं ही सर्वलोक मैं हूँ, तथा मैं ही समस्त देवों का आत्मस्वरूप हूँ, मैं ही साक्षात सदाचार आचार काण्डां त्रगत दूसरा अध्याई भगवान श्रीहरे उपदेश करते हुए कहते हैं कि हे रुद्र प्राचीन काल में प्रतिवी पर पक्षिराज गरुड ने तपस्या के द्वारा मेरी आराधना की थी उनकी तपस्या से संतुष्ट होकर मैंने उनसे कहा था कि आप मुझसे अभिष्ट बरदान मांग ले तो उस समय गरुड जी ने कहा कि हे भगवान स्रीहरे नागों ने मेरे माता बिनिता को दासी बना लिया है प्रभव हे देव आप प्रसन होकर मुझे यह बरप्रदान करें कि मैं उनको जीत कर अमर्त प्राप्त करने में समर्त हो सकूँ और मा को नागों की माता कद्रू की दासी से मुक्त करा सकूँ मैं आपका बाहन बन सकूँ प्रभव हे महान बलसाली भगवन हे महान बलसाली सरवग्य प्रभव नागों को बिदीर्न करने में मैं समर्त हो सकूँ आप ऐसा बरदान दीजिए तथा जिस प्रकार पुरान सम्हिता का रचनाकार हो सकूं वैसा भी करने की किरपा करें तब प्रसन्न चित्त होकर भगवान वासो देव स्रीहर ने कहा हे गरुड प्यारे आपने जैसा वर मांगा है वैसा ही सब कुछ होगा आप नागों की दास्ता से अपने माता विनिता को मुक्त करवा सकेंगे सभी देवताओं को जीत कर अमृत ग्रहन करने में आपको सफलता प्राप्त होगी अत्यन्त सक्त संपन होकर आप मेरे बाहन होंगे विसों के विनासक की सक्त भी आपको प्राप्त होगी मेरी कृपा से आप मेरे ही माहात्म को कहलाने वाले गरण पुरान सम्हिता का प्रणायन करेंगे मेरा जैसा सुरूप कहा गया है वैसा ही आप में भी प्रविष्ट होगा आपके द्वारा प्रणेत यहां गरण पुरान आपके नाम से प्रसिद्ध होगा हे बिनिताश्वत, जिस प्रकार देव देवों के मध्य में अईश्वर और स्री रूप में विख्यात हूँ, उसी प्रकार हे गरुड सभी पुराणों में यहां गरुड पुराण भी ख्याति को अरजित करेगा, जैसे विस्व में मेरा किर्टन होता है, वेसे हे गरुड के नाम से आपका संकीरतन भी होगा हे पक्षस्त्रेश्ट अब आप मेरे ध्यान करने के उस पुराण का प्रणनेहन करें। गरणने स्वयम इसी विद्या के द्वारा अनेक प्राणियों को जीवित किया था। वहा मंत्र इस प्रकार से है। सूत जी महराज नयम सारणने की परम पावन पवित्र भूमी पर सूत जी महराज सौनकाद 88,000 रिसियों से इस परम पावन आख्यान को कहते हुए कहते हैं कि रिसियों। जिस गरण महाप्राण को ब्रह्मा और सिवने भगवान विष्णों से मुनिस्रेष्ट व्यासने ब्रह्मा से और मैने व्यास जी से सुना था। उसे ही इस नयम सारणने में आप सब को सुना रहा हुँ। सुनो। भगवान वासुदेव के अनुग्रह से इस गरण महाप्राण के उपदेश्टा रूप में स्रे गरण सब प्रकार से अत्यन्त सामर्थेवान हो गए। और उसी के प्रभाव से उनी के बाहन बनकर वे स्रिष्ट इस्तिति तथा प्रले के कारण भी बन गए। देवों को जीत कर अपने माता को दास्ता से मुक्त कराने के लिए अमर्त प्राप्त करने में भी उन्होंने सफल्था प्राप्त की। जिन भगवान विष्ण के उदर में संपूर्ण ब्रह्मांड विद्यमान है उनकी छिद्वा को भी उन्होंने अपने भक्ती से सांत कर दिया। जिनके दर्शन यो इस्मर्ण मात्क्र से सर्पों का बिनास हो जाता है। जिस गारड मंत्र के बल से कश्यप रिशीने जले हुए व्रक्ष को भी जीवित कर दिया था। उन्ही हरी रूप गरड ने इस गरड महाप्राण का वरणन स्त्री कश्यप जी से किया था। यह स्त्रीमत गरड महाप्राण अथ्यन्त पवित्र तथा पाठ करने पर शब कुछ प्रदान करने वाला है। द्याश जी को नमस्कार करके मैं यतावद उसे कह रहा हूँ। आप सब उसको सुने। चोथा अध्याय स्त्रिष्टी का वरणन रुद्र जी बोले हे जनार्दन आप सर्ग प्रतिसर्ग बंच बनवंतर एवं बंथानु चरित इन शब का विस्तार पूर्वक वरणन करे। तब भगवान स्रिहरे ने कहा कि हे रुद्र सर्ग आध के साथ ही पापों का नास करने वाले स्रिष्टी इस्ति एवं प्रले स्रूप भगवान विष्ण की सनातन क्रीडा का अब मैं ब्रणन करूंगा आप उसको सुने। नारायन रूप में उपास्य वे वासुदेव प्रकासस्त रूप प्रमात्मा प्रब्रम्म और देवाद देव हैं तथा इस जगत की स्रिष्टी इस्ति एवं प्रले के करता हैं यह सब जो कुछ दृष्टी अदृष्टी हो रहा है उन भगवान का ही स्रूप है अथ्वा उन ही भगवान व्यक्त और अव्यक्त रूप में है वे ही पुरुष एवं काल रूप में विद्यमान है जिस प्रकार बालक क्रीडा करता है उसी प्रकार व्यक्त रूप में भगवान विष्ट और अव्यक्त रूप में काल एवं पुरुष न्द्राकार ब्रह्म की उन्हें प्रमेश्वर से अव्यक्त की उत्पत्ती होती है और उनी से आत्मा भी उत्पन होता है। इसके पश्चाज रण में अंड उत्पन हुआ। उस अंड में वे प्रभुश्वयम प्रविष्ट होकर जगत के स्रश्टी के लिए सर्भप्रसम सरीर धालन करते हैं। उसके बाद चत्रमुख ब्रह्माजी के रूप में सरीर धार्न करके रजोगुन के आस्त्रे से उन्हे देव ने इस चराचर विश्व की स्रष्टी करी देव असुर एवं मनुश्यों सहित यहा संपूर्ण जगत उसी अंड में विद्यमान है वही प्रमात्मा स्वयम स्रष्टा के रूप में जगत की समरचना करते हैं विश्व रूप में जगत की रक्षा करते हैं और अंत में शंभर्ता सिव के रूप में ही देव शंभार करत इस प्रकार एक माप्त्र वेही प्रमेश्वरे ब्रह्मा के रूप में स्रिष्टी विष्ण के रूप में पालन और कालांतर में रुद्र के रूप में संपूर्ण विस्व को विनष्ट कर देते हैं। स्रिष्ट के समय वे ही वराह का रूप धारन कर अपने दातों से जलमगन पृतिवी का उद्धार करते हैं हे संकर संक्षेप में ही मैं देवादी की स्रिष्ट का ब्रणन कर रहा हूँ आप उसको सुने सबसे पहले उन प्रमेश्वर से महतत्व की स्रिष्टी होती है वह महतत्व उनी ब्रह्म का भिकार है पंचतनमाप्त्राओं की उत्पत्ति से युक्त दुतिय सर्ग है उसे भूत सर्ग कहा जाता है इन पंचतनमाप्त्राओं से प्रधबीजल तेजवाय तथा आकास में महाभूतों की स्रिष्टी होती है तीसरा बैकारिक सरग है इनमे कर्मेंद्र एवम ग्यानेंद्रियों की स्रिष्टि आती है इसे एंद्र के भी कहा जाता है इसके उत्पत्ति बुद्धि पूर्वक होती है यहाँ प्राकर्तिक सरग है चोथा सरग मुख्य सरग है परवत और व्रक्षाद स्थावरों को मुख्य माना गया है पांचमा सरग त्रियक सरग कहा जाता है इसमें त्रियक स्रोत आते हैं पस्पक्षियादी इसके पश्चाद उर्दस त्रोतों की स्रिष्टी होती है इसे छटे सर्ग को देव सर्ग भी कहा जाता है तदरंतर सात्वा सर्ग अरवाक्स त्रोतों का होता है यही मानुस सर्ग है आट्वा अनुग्रह नामक सर्ग है वह सात्तिक और तामसिक गुणों से युक्त है इन आट सर्गों में पांच वैकृतिक सर्ग और तीन प्राकृत सर्ग कहे गए हैं कौमार नाम के सर्ग नवा है इसमें प्राकृत और वैकृत दोनों स्रिष्टियां विद्यमान रहती हैं हे रुद्र देवों से लेकर इस्थावर प्रयंत चार प्रकार की स्रिष्ट कही गई है स्रिष्ट करते समय ब्रह्मा से मानस पुत्र उत्पन हुए तदनंतर देव असुर पित्र और मनुस्य इस सर्ग चतुष्टाई का प्रादुर भाव हुआ आचार कांडान प्रगत चोथा अध्याई स्रिष्टी का ब्रणन करते हुए भगवान स्रीहरी कहते हैं हे रुद्र इसके बाद जल स्रिष्टी की इच्छा से उन्होंने अपने मन को स्रिष्टी कारे में सनलगन किया ब्रह्मा जी ने स्रिष्टी कार में प्रवर्थ होने प्रप्रजापती ब्रह्मा जे तमोगुन का प्रादुर भाव हुआ अतह स्रिष्टी की अविलासा रखने वाले ब्रह्मा की जंगाओं से सर्व प्रतम असरु उत्पन हुआ हे शंकर उसके बाद ब्रह्मा जी से उस तमोगुण से युक्त सरीर का प्रित्याग किया तो उस सरीर से निकली हुई तमोगुण की मात्रा ने स्वयम रात्री रूप धालन कर लिया उस रात्री रूप स्रिष्टी को देख कर यक्ष और राक्षस भावत ही प्रसन हुए ही शिव जिसके बाद सत्वगुण के मात्रा के उत्पन होने पर प्रजापति ब्रह्मा के मुख से देवता उत्पन हुए उसके बाद जब उनोंने सत्वगुण समनवित अपने उस सरीर का प्रित्याग किया तो उन से दिन का प्रादरुबाब हुआ इसलिए रात्र में असुर और दिन में देवता अधिक सक्ट साली होते हैं उसके पश्चाज ब्रह्मा के उससात्तिक सरीर से पित्रगणों की उत्पत्ती हुई उसके बाद ब्रह्मा के द्वारा उससात्तिक सरीर का परित्याग करने पर संध्या की उत्पत्ती हुई जो दिन और रात्र के मध्य अवस्तित रहती है उसके बाद ब्रह्मा के रजो में सरीर से मनुस्यों का प्रादरबाब हुआ जब ब्रह्मा ने उसका परित्याग किया तो उससे जियोतिष्टना प्रभात काल उत्पन हुआ जो प्राक संध्या के नाम से जाने जाती है जियोतिष्टना रात्र दिन और संध्या ये चारों उस ब्रह्मा के ही सरीर है तद पश्टाद ब्रह्मा के रजो गुण में सरीर के आस्त्रे से छुदा और क्रोध का जन्म हुआ उसके बाद ब्रह्मा से ही भूप प्यास से आत्पुर एवं रक्त मांस फीने वाले खाने वाले राक्षसों तथा यक्षों की उत्पत्य हुई राक्षसों से रक्षण के कारण राक्षस कहलाए गए और भक्षन के कारण यक्षों को यक्ष नाम की संग्या प्राप्त हुई तदलंतर ब्रह्मा के केसों से सरफ उत्पन हुए ब्रह्मा के केस उनके सिर से नीचे गिर कर पुना उनके सिर पर आरोड हो गए यही सरपन है इसी सरपन के कारण उने सरफ कहा गया इसके बाद ब्रह्मा के क्रोध से भूतों का जन्म हुआ इन प्राणियों में क्रोध की मात्प्रा अधिक होती है उसके बाद ब्रह्मा ने गंधरवों की उत्पत्ती करी गायन करते हुए इन सभी का जन्म हुआ इसलिए इने गंधर्व और अपसरा की ख्याती प्राप्त हुई उसके बाद प्रजापती ब्रहमा जी के भक्चस्तल से स्वर्ग और दिलोग उत्पन हुआ उनके मुक से अज उदर भाग से तथा पार्स भाग से गव पैर भाग से हाथी सेथ अश्वा महिस मूट और भेड की उत्पत्ती हुई उनके रोमों से फल फूल एवं औश्दियों का प्रादरबाब हुआ गव अज पुरुष ये मेध्य हैं घोडे खचर और गधे ग्राम में पसु कहे गए हैं अब मुझ से वन्य पसों को सुनों इन वन्य जन्तों में पहले श्प्पद पसु दूसरे दो खुरुवाले तीसरे तीन खुरुवाले चोथे वंदर पांचवें पक्षी छटें कच्छपाद जल्चर और शात्वें सरेश्त्रिप जीव उत्पन हुए उन ब्रह्मा के पूरबाद चारों मुख से रिगुवेद यजरुवेद शामवेद अथरवेद इन चारों वेदों का प्राद्रुबाब हुआ उनी के मुख से ब्रहमन बुजाओं से चत्र उरुभाग से वैश्च तसा पैरों से सुद्र उत्पन हुआ उसके बाद उन्होंने ब्रह्मनों के लिए ब्रह्म लोग, चत्रियों के लिए इंद्र लोग, वैस्यों के लिए वाय लोग, और सुद्रों के लिए गंधरव लोग का अंध्रमान किया उनोंने ही ब्रह्मचारियों के लिए ब्रह्मलोक, स्वधर्मनिरत ग्रस्तास्त्रम का पालन करने वाले लोकों के लिए प्रजापत्य लोक, बानप्रस्त्यास्त्रम्यों के लिए सब्त्रश्ट लोक, और सन्यासी तथा इच्छानकूल सदैव विच्रन करने वाले प्रमतपो निदियों के लिए अक्चए लोकों का निन्दरधार्ण कीए। पांचवां अध्याय मानस स्रिष्टी वरणन दक्ष प्रजापती द्वारा मिर्थन धर्म से स्रिष्टी का विस्तार भगवान स्रीहर ने कहा है रुद्र प्रजापती ब्रह्माने परलोग में रहने वाले मानस प्रजापतीयों की स्रिष्टी के अनंतर स्रिष्टी विस्तार करने वाले मानस पुत्रों की स्रिष्टी की उनमें धर्म रुद्र मनु सनक सनातन ब्रगु सनत कुमार रुची स्रद्धा मरीची अत्री अंगिरा पुलस्त्य पुलोह क्रतु वसि इन वरिशदाद सप्त पित्रगणों में प्रतम तीन पित्रगण अमूर्द रूप और सेस चार मूर्द मान हैं। कमल योनी ब्रह्मा के दक्षन अंगुष्ट से अैस्वरे संपन दक्ष प्रजापती और बाम अंगुष्ट से उनकी भारिया का जन्म हुआ। प्रजापती ने अपने उस पत्ने के गर्भ से अनेक शुब लक्षन वाली कन्याओं को उत्पन किया और ब्रह्मा के मानश पुत्रों को शमर्पित कर दिया। उनोंने सती नामक पुत्री का विवाह रुद्र के शात किया। उनसे रुद्र के असंक्य महा प्राक्रमशाली पुत्रों की उत्पत्ती हुई डक्षने असाधार्ण रूपवती सुन्दर लक्षन वाली, ख्याती नामक पुत्र भृगु को समरपित की, जिनसे भृगु के धाता और विधाता नामक दो पुत्र हुए, उसी ख्याती से भात्मा मनु के आयाती और नियती नाम वाले दो कन्यायें हुई जिनका विवाह भ्रगुपुत्र धाता और विधाता के साथ हुआ उन दोनों से एक एक पुत्र का जनम हुआ आयती के गरव से धाता ने प्राण और नियती के गरव से विधाता ने मिरकंडु को उत्पन किया उने मिरकंडों से महामुनि मारकंडए की उत्पत्ती हुई मरेज की पत्नी संभूतिने पौर्णमास नामक एक पुत्र को जनम दिया उस महात्मा पौर्णमास के दो पुत्र हुई जिनका नाम विराज और सरबर्ग था अंगिरा ने दक्च कन्या स्मृति से अनेक पुत्र और सिनी वाली कूहू, राका तथा अनुमति नामक चार कन्याओं को जनम दिया अनसुया ने अत्री से चंद्रमा, द्रुबासा एवं योगी दतात्प्रे नामक तीन पुत्रों को उत्पन किया पुलस्त की पत्नी, प्रेती से दत्तोली नामक पुत्र हुआ, प्रजापती पुलह की पत्नी, छमासे क्रमशह, अर्थवीर तथा सहष्णु नामक तीन पुत्र उत्पन हुए, करत की पत्नी सुमति से साथ हजार वालखिल्य रिस्यों की उत्पत्ती हुई, ये सबी प्रेता, अंगुष्ट पर्व प्रमान वाले तथा देदिप्यमान सुरे के समान तेजस्वी हैं, बसिष्ट जी की पत्नी उर्जासे रज, गात्र, उर्दबाहु, शरण, अनग, सुतपा और शुक्र ये साथ पुत्र हुए, ये सबी सब्त्रशी थे, हे हरुआ, उस दक् दक्ष कन्या सुधा ने पितरों से मेना तथा वैतरने नाम वाली दो पुत्रियों को जनम दिया, वे दोनों कन्याएं ब्रभमबाद ने थी, मेना का अभिभा हिमाले के साथ हुआ, हिमबान ने मेना से मैनाक नामक पुत्र को उत्पन किया, तथा गौरी नाम से प्रशिद पुत्री को जनम दिया जो पूर्व जनम में शती थी। पुत्र तथा प्रसूति आकूति और देभूति नाम की तीन पुत्रियों का जनम हुआ। अब इस स्रेष्ट कन्याओं की उत्पत्ति करे। उन कन्याओं में स्रद्धा लक्ष में धृति तुष्टी पुष्टी मेधा, क्रिया, व्रिध्धी, लज्या, वपु, शांति, रिध्धी और कीर्थी नाम की जो तेरह कन्याएं थी। उनको पत्नी के रूप में दक्षणा के पुत्र धर्म ने श्विकार किया। ध्रती ने नियम, तुष्टी ने संदोज तता पुष्टी ने लोग को उत्पन किया। मेदा से सुरुत का तता क्रिया से दंड लए और विनय नामक तीन पुत्रों का जनम हुआ। बुद्ध ने बोध को लज्जाने बिनय को वपु ने व्यवशाय एवं सांत ने छेम को उत्पन किया। स्रध्धा से शुक और कीर्थ से यस उत्पन हुए। ये सभी धर्म के पुत्र है। धर्म के पुत्र काम की पत्नी का नाम रती है। उनके पुत्र को हर्च कहा गया है। दक्च प्रजापते ने किसी समय अश्टमेद यग्य का अनुष्ठान किया। उस यग्य में रुद्र और सती के अत्रक्त निवंत्रत दक्च के सभी जामाद अपने पत्नियों के साथ उपस्तत हुए। ऐसा देखकर बिना बुलाए ही सती भी उस यग्य में जा पहुँची। किन्तु वह अपने पता दक्च के द्वारा किये गए त्रसकार पूर्ण व्यभार को देखकर उनसे न रहा गया। और उनोंने वहें पर अपने प्राणों का प्रित्याग कर दिया। वे ही सती पुनह हिमाले से मेना के गर्व में उत्पन हुए। और गौरी के नाम से प्रसिद्ध होकर भगवान देवाद देव शंभू की पत्नी वनी। उसके बाद उनसे गनेश और कार्ट के हुए। सती के देह त्याग से अत्यन्त क्रोध महा तेजस्वी। भ्रंगीश्वर पिनाक पानी भगवान संकर ने यज्यकावित भंच करके उस दक्ष को यह साप दिया। कि तुम धुरुब के भंच में मनुस्य हो करके जन्म ग्रहन करोगे। छटा अध्याय दुरुब बंच तथा प्रजापति की साथ कन्याओं की संततियों का ब्रणन भगवान स्रीहरे ने कहा कि उत्तानपाद की सुरुची नामक पत्मी उत्तम और सुनूती नामवाली भार्या से दुरुब नामक पत्रुत्पन हुआ। उन मेंसे धुरुब ने देवर से नारद की किरपा से उपधेश को प्राप्त करके देवात देव भगवान जनारदन की आराधना करी और स्रीष्ट अस्तान को प्राप्त किया। दुरुब के महावलसाली एवं महाप्राक्त्र में सुलुष्ट नामक पुत्र हुआ उनसे प्राचीन बर्ही नामक पुत्र के उत्पत्ती हुई उससे उदारधी नामक पुत्र ने जनमलिया उसके दिवंजय नामक पुत्र हुआ उसका रिप पुत्र हुआ रिप से चाक्छुस नामक पुत्र ने जनमलिया उसी से चाक्छुस मनों की ख्याति प्राप्त हुई थी उस चाक्छुस मनों ने रूरु उत्पन किया तदरंतर उसके भी ऐस्वरे संपन अंग नाम वाला एक पुत्र हुआ उस पुत्र से वेण ने जनम लिया जो बड़ा ही पापी और नास्तिक था एवं धर्मच्चुत था मुनियों के द्वारा दिये गए साप से वहा नश्ट हो गया था उसके बाद पुत्र प्राप्ती के लिए तपस्वियों ने उसके उरुभाग का बन्तन किया जिससे एक पुत्र हुआ जो अत्यंत छोटा एवं कृष्ण बरण अर्थात तुम बैठो इसे सब्द के कथन से उसको निशाद नाम के प्रशधी प्राप्त हुई और वह विंद्याचल में निवास करने के लिए चला गया तदरंतर उन मुनियों ने पुनहावन वेन के दायने हाथ का मन्तन किया उस मन्तन कार्य से वेन को विष्ण का मान सरूप धारन करने वाला पृथु नाम का पुत्र प्राप्त हुआ राजा प्रतु ने प्रजा की जीवन रक्षा के लिए प्रतिवी का दूखन किया उस प्रतु राज का अंत्रधान नामक एक पुत्र था उससे हविरधान नामकी पुत्र की प्राप्ते हुई हविरधान का पुत्र प्राचीन बरही हुआ जो प्रतिवी का एक चत्र समराट था लवन समुद्र के पुत्री सामुद्री के साथ विभा किया उस प्राचीन बरही से सामुद्री ने दस पुत्रों को जनम दिया ये सबी प्राची तस्त नाम वाले धनुरुबेद में निश्टनात हुए धर्मा चर्ण में निरत रहते हुए इन लोगों ने दस हजार वर्षों तक जल में निवग्न होकर अत्यंत कठिन तपश्या करी तपस्या के प्रभाव से प्रजापति का पदप्राप्त करने वाले उन तपश्यों का विवाह मारिसा नामक करन्या से हुआ सिव के साप से ग्रस्त दक्ष ने इसी मारिशा के गरव से पुनहा जनम गरण किया था दक्ष ने सब से पहले चार प्रकार की मानस प्रजापतियों की स्रिष्टी करे थी किन्त महादेव के साप से उन मानस संततियों की अभिब्रिद्धी नहीं हो पाई अतहा उन प्रजापती ने इस्त्री पुरुष के संयोग से होने वाली मैतुने स्रिष्टी की इच्छा को प्रकट किया इसके बाद दक्ष ने प्रजापती वीरण की पुत्री असिकनी के साथ विवा किया इस असिकनी के गरब से उन दक्ष के हजार पुत्र उत्पन हुए नारद के उपदेश से वे सभी पृतिवी की अन्तिम सीमा को जानने के लिए निकल पड़े किन्तु पुनह वापस नहीं आए हे महादेव इस प्रकार उन हजार पुत्रों के नश्ट हो जाने पर दक्ष ने पुनह हजार पुत्रों को जनम दिया वे सभी सबलाश्ट नाम से प्रशिद्ध हुए उन लोगों ने भी अपने बड़े भाईयों के मरियादा का ही अनुसरन किया पुत्रों के ऐसे बिनास को देखकर दक् प्रिश्ट प्रजापती ने असकने सेünde 60руз रूपवती कण्याऊं को जन्म दिया जिनमें से उन्हेर ने दो कण्याऊंगा विभा अंगिरा के इसाथ किया और उसके द्वारा दो कण्याएं कृश्याँय कृत्ष नामक, 10 कण्याएं धर्म प्रजा और जया नामक कन्याओं को प्रदान किया अरुंधती वश्व यामी लंबा भानुमती मरत्वती शंकल्पा मुहुरता साध्या तथा विश्वा ये धर्म की दस पत्निया कही गई हैं अब मैं कश्यप जी की पत्नियों के नाम को भी कहता हूं उनके नाम हैं अधिती दिती, दनु, काला, अनायु, सिंभिका, मुनि, कद्रु, शाध्या, इरा, क्रोधा, विनिता, शुरवी और खगा हे रुद्र धर्म की पत्निय विश्वा से विश्वे देव और साध्या से साध्य गणों की उत्पत्ती हुई मरद्पती से मरदवान तथा वसट से वसगणों का आभिर्वाब हुआ ये संकर भानु से भानु और मुहूर्ता से मुहूर्त गणों की उत्त्ती हुई लंबा से घुस तथा यामे से नाग वीथी का जन्म हुआ और संकल्पा से सरवात्मक संकल्प का प्रादुरुबाब हुआ आप धुब, शोम, धर, अनल, अनल, प्रतिश तथा प्रभास ये आठ बसुमाने गए हैं आपके बेतुंडी, स्त्रम, स्त्रांत और ध्वन नामक चार पुत्र हुए दुरुब के रूप में भगवान काल का जन्म हुआ जो लोह के संभारक हैं सोम से पुत्र रूप में भगवान वर्चा हुए जिनकी क्रपा से ही मनश्य वर्चस्वी होता है मनोहार से घर के दुरहन, हुत, हव्यबह, शिश्र, प्रान और रमन नाम वाले पुत्र उत्पन हुए अनिल की पत्नी का नाम शिवा है अनिल और शिवा से पुलो मज तथा अविज्यात गति नाम के दो पुत्र उत्पन हुए अनल के पुत्र कुमार हैं, जिनकी उत्पती सरकानर पर हुई थी, कृतिकाओं के पालित पुत्र होने से उन्हें कार्त के भी कहा जाता है, इसके शाखा विसाखा और नेगमे नामक तीन अन्य छोटे भाई भी हैं, महर्शी देबल को प्रत्युस नामक वश्व का पुत्र मा प्रभास वसुसे विख्यात देवसिल्फी विश्व कर्मा जी का जन्म हुआ, विश्व कर्मा के महा वलवान, अजैक पाद, अहर बुद्नियों, त्वश्टा तथा महा प्राक्रमी, रुद्र ये चार पुत्र हुए, त्वश्टा के विश्वरूप नामक एक महा तपस् हर बहुरूप, त्रयंबक, अपराजित, ब्रशाकपी, संभु, कदर्पी, रैवत, मिरगव्याध, सर्व और कपाली, ये ग्यारह रुद्र कहे गए हैं, ये तीनों लोकों के श्वामी हैं कस्यप जी की पत्ने अदिती से 12 सूरियों की उत्पत्य हुई, उन्हें विश्णों, सक्र, अर्यमा, धाता, त्वश्टा, पूखा, विवस्वान, सविता, मित्र वरण, अंसुमान, तथा भग कहा गया है ये ही 12 आदित्य कही जाते हैं, रोहिनी आदि जो प्रसिद्ध 27 नक्षत्र हैं, वे सब शोम की पत्निया कही गई हैं दिति के गरब से हिरलन का स्यपू और हिरलन्याक्ष नामक दो पुत्र उत्पन हुए, तथा सिंभिका नाम की एक कन्या भी हुई, जिसका विवा विप्र चित्ती के साथ हुआ हिरन्य का स्यपू के महा प्राक्तर मसाली चार पुत्र हुए जिनका नाम अनुहलाद, प्रलाद, प्रहलाद तता संहलाद है इनमें प्रहलाद विश्ण भक्त के रूप में प्रशिद्ध हुए संहलाद के आयुसमान, शिवी और वासकल नामक तीन पुत्र हुए प्रहलाद के पुत्र ब्रोचन हुए ब्रोचन से बली की उत्पत्य हुए हे ब्रशवत भजु बली के सो पुत्र हुए जिन में बान नाम का सबसे बड़ा पुत्र था हिरन्याक्ष के सभी पुत्र महावलवान थे, उनके नाम उत्पुर, शकुने, भूत संतापन, महानाब, महाबाह, तथा काल नाब है दन की दुर्विधा, अत्वा दुर्मूर्धा, संकर अधोमुख, संकु सिरा, कपिल संबर, एक चक्र महावाह, तारक महावल, स्वरभान, ब्रिशप्रभा, पुलोमा, महासुर और महाप्राक्रमी, दिप्रचिति नामक, पुत्र विख्यात हुए स्वरभानों की कण्या सुप्रभा तथा ब्रिशप्रभा की पुत्री सर्मष्ठा थी, उनके अत्रक्त उसे उपदानवी भी, हायगिरा नामक दो अन्या स्रेष्ट कण्याएं हुई बैस्वानर की दो पुत्रियां थी, उनका नाम कुलोमा तथा कालका था, उन दोनों परमसोभाग्य सालनी कन्याओं का विभा मरीच के पुत्र कश्चप जी के साथ हुआ था, उन दोनों से साट हजार स्रेष्ट दानव उत्पन हुए, कश्चप के इन पुत्रों को पॉलो और कालकंज कहा गया है, विप्रचित्ती के पुत्रों का नाम सिंभिका से हुआ, उनके नाम व्यंस, सल्क्य, बलबान, नब, महाबल, वातापी, नमुची, इलवल, सस्त्रमान, अंजक, नरक तसा कालनाव है, प्रहलाजी के कुल में निवात कबच नामक दैत्यों की आमरा से सत्तोकुण शंपन छेक न्याव का जन्म हुआ, उनके नाम शुकी, सेनी, भासी, सुग्रीवी, सुची और ग्रिद्रिका है, सुखी के सुक, उलूक, एबं उलूक पक्षि परती काकाद उत्पन हुए, शेनी के सेन, वाजी से भाष, ग्रिद्रिका से ग्रिद्र, सुची से जल्चर, पक्षि गण तथा, शुग्रीवी से अश्व, उष्ट्र और खर आदिका जन्म हुआ, इसको तामर बंच कहा जाता है, बिनिता के गरव से गरुड और अरुड नाम के दोप विख्यात पुत्र हुए, सुरसा के गरव से अपरिमित, तेज संपन सहस्त् उत्पत्ति हुई, कद्रु से भी अत्यदिक तेजस्वी सहस्त्रों सर्पों की उत्पत्ति हुई, इन सभी सर्पों में प्रदान सर्प, शेश बास्व की तक्षक, शंक, स्वेत, महापद्म, कंबल, अश्टतर, एलापत्र, नाग, करकोटक और धनन्जय है, इन सर्प व्रक्ष लता वल्लरी और त्रणों की उत्पत्ति हुई, खगा से यक्ष, राक्ष से मुनि से अपसराई तथा अरिष्टा से परमशत्त संपन गंधर्व उत्पन हुई, जिति से मरुदवान नामक 59 देवों का जन्म हुआ, उन मरुद गणों में एकज्योती, दिज्योत 54 जोती, एक शुक्र, बिशुक्र तथा महावलसाले त्रिशुक्र, इन सातों का एक गंध है, एद्रक, शत्रक, अन्यात्रक, प्रतिसद्रक, मित, शमिती, शुमुती, नामelshतों का परम सक्तिसंपन दूसरा गन है, रित्वजित, शत्यजित, सुसेण, सेन जित, अतेमित्र अमित्र तथा दूर मित्र नामक मर्दों का तीसरा अजय गण है। रित धर्म, विहिता, वरुन, ध्रुब, विधारन और दुर्मेधा नामवाले मर्दों का चोथा गण है। अध्रष्ट्य, लाभ, काम, जय, विराठ तथा उद्वेशन नामक साथवा वायुगन कहा गया है। ये सबी उनपचास मरुदगन भगवान विष्ण के ही स्वरूप हैं। राजा, दानव, देव, सूर्य, ग्रह तथा मनों आदि इनी की उपासना पूजा करते हैं। सातवा अध्याय, देव पूजा विधान, विष्ण पूजो पयोगी, वज्जर नाभ मंडल, विष्ण दिख्चा तथा लक्षम जी का पूजा। भगवान स्त्रीहरी ने कहा है रुद्र, धारम आर्थ का मोक्ष प्रदान करने वाले सूर्याद देवों की पूजा का मैं बरणन कर रहा हूं। हे ब्रशबद्धज ग्रह देवताओं के आसन की पूजा कर निमन मंत्रों का उच्चालन करना चाहिए। कि ओम नम सूर्य मूर्तै ओम भ्राम्भ्रेम्स सूर्याय नमह ओम सोमाय नमह ओम मंगलाय नमह ओम बुधाय नमह ओम ब्रहष्पतै नमह ओम सुक्राय नमह ओम सनश्चराय नमह ओम राहवे नमह ओम ओम कीतवे नमह ओम तेज़ चंडाय नमह इन मंत्रों से आसन आवाहन पाद्यो अर्गियो आच्वन पुष्टान वस्त्र यग्यो पवीत गंध पूश्प धूप दीप नमस्कार प्रदक्ष्ण और विसर्जन आधि उपचारों को प्रदान करके शूर्यादि ग्रहों की ओम भ्राम सिवाय नमह इस मंत्र से आसन की पूजा करें ओम भ्राम सिवा मूर्थाय शिवाय नमह इस मंत्र से नमसकार करके और शादक सिब पूजा में सर्वप्रथम इन मंत्रों को भूलें कि ओम भ्राम रदयाय नमह ओम भ्रेम सिरसे स्वाह ओम भ्रूम सिखाय वसट ओम इन मंत्रों से सड़ंग न्यास करें उसके बाद अम्हराम सद्यो जाताय नमहा अम्हरीम भामदेवाय नमहा अम्हरूम अघूराय नमहा अम्हरं तत्परुशाय नमहा इन मंत्रों से सिव के पांचों मुखों को नमस्कार करना चाहे इसे प्रकारे विष्ण पूजा का क्रम है कि अम्हरूम भासुदेवासनाय नमहा इस मंत्र से भगवान विष्ण के आसन की पूजा करें उसके बाद अम्हरूम भासुदेवामूर्थाय नमहा एन मंत्रों के द्वारा सादक हरे के चक्र व्यू को नमन करें, अथवा भगवान के जो चत्र व्यू है उसका पूजन करें, उसके बाद भगवान के नामो चालन करते हुए आम भम्रमम् пошंकांच जन्याय नमः आम घंड़म् वं श्री रस अमा het ओम् तंछो मैं चन्या है को श्री नमः अम् गुरुभ्यो नमः ओम इंदृ된 इभ्यो नमः आम विश्वक्त से नाय नमः इन मंत्रों से भगवान स्रीहर के अवतारों आयुदों एवं बाहन आदि को नमस्कार करते हुए उन्हें आसनादी उभचार प्रदान करने चाहे हे ब्रशबद भज़ भगवान विश्वक्ति देवी सरश्वती की मंगल कारणी पूजा में अम्रेम सरश्वत्ते नमः इस मंत्र से देवी सरश्वती को नमस्कार कर निमन मंत्रों से सडंग नियास करना चाहे इसी प्रकार सरध्धार इद्धी कला मेधा तुष्टी पुष्टी प्रभा तथा मत्य ये जो सरश्वती देवी की आठ सक्तियां है इनका पूजन निमन मंत्रों से करें कि ओम्रीम स्रध्धाये नमः ओम्रीम रिध्धे नमः ओम्रीम कलाये नमः ओम्रीम मेधाये नमः ओम्रीम तुष्टे नमः ओम्रीम पुष्टे नमः ओम्रीम प्रभाये नमः ओम्रीम मत्ये नमः येन सक्तियों की पूजा करने के पश्चाद चेत्रपाल गुरु और परम गुरु का पुजन करें कि औम चेत्र पालाय नमहा ओम गुरुभ्यो नमहा ओम परम गुरुभ्यो नमहा इन मंत्रों से नमस्कार करना चाहिए तदनांतर कमल वासन सरष्वती देवी को आसनाद उपचार प्रदान करने चाहिए पूजा के अनंत्र सोर्याद देवताओं के लिए प्रत्युत होने वाले मंत्रों से उनका पवित्रा रोपन करना चाहे भगवान स्रीहर ने कहा कि हे शाम्ब शिब भगवान विष्ण के विसेश पूजा के ले पांच प्रकार के रंगों से बने हुए चूर्ण के द्वारा बज्र नाव मंदल का अंध्रमान करना चाहे जो सोलह समान कोष्टों से संयुक्त हो बज्जर नाव मंडल बनाकर सबसे पहले नियास करें और उसके बाद भगवान स्रीहर की पूजा करें ध्रदय के मध्य में भगवान विष्ण की कंठ में भगवान संकर्षण की सिरपर प्रद्युम्न जी की शिखा भाग में अनिरुद्ध शंपूर्ण सरेर में ब्रह्मा तसा दोनों हातों में स्रीधर का नियास करें तत पश्चाद अहम विष्णुहू मैं ही विष्णुहू इस्थापना करें ततनंतर इसान कुन में भगवान स्रीधर तता पूरुबादी दिशाओं में इंद्राद्य देवों की इस्थापना करनी चाहिए उसके बाद पूरुवदिशा में ओम इंद्राय नमहा, अगने कोण में ओम अगनय नमहा, दक्षण में ओम यमाय नमहा, नरित्य कोण में ओम निरतय नमहा, पश्चिम में ओम वरोनाय नमहा, वाय कोण में ओम वरोनाय नमहा, उत्तर में ओम वायवे नमहा, इसान में कुबेराय नमहा, ओ दिक्पाल की स्थापना करें इन मंत्रों से इसके बाद इन सभी देवों की गंधाद उप्चारों से कुजा करने चाहे इससे साधक परमपद को प्राप्त हो जाता है भगवान स्रीहर ने कहा रुद्र दिक्षत सिस्य को बस्त्र से अपने दोनों नेत्र बंद करके अगने मे देवताओं के मूल मंत्रों से 108 आउतियां प्रदान करने चाहे पुत्र लाब के लिए द्विगुण साधना सिद्धी के लिए त्रिगुण और मुक्ष प्राप्ति की कामना से देशिक को चाहे वह चत्र गुण आउतियों से भगवान विष्णु की पूजा करें हवन करे विद्वान देशिक को सबसे पहले भगवान का ध्यान करना चाहे उसके बाद वायवी कला से सिस्यों की इस्थिति आगने कलाद्वारा उनकी मनस्ताफ वेदना तथा वारुन कला से हिर्दे की इस्थिति की विचार करना चाहे उसके बाद देशिक को उस परमतेज में आत् प्रतेक अन्यकारण भूत वाइव अगनी जलता प्रतिवी तत्प का चिंतन करे। इस प्रकारव प्रनवynnमंत्र का चिंतन करते हुए प्रतेक और भूत तनों को जो सादक बिजे प्राप्त करता है वहासारीर धारी होने के कारण उन पंच महाभूतों के ज्ञान रूपी शरीर को ग्रहन कर लेता है अतहँ हे ब्रशबध्वज अपने अंतक करण में उस सुक्ष मसरेरधारे ज्ञान को उत्पन करने के लिए प्रतेग महाभूत को उसी में संयुक्त करने का प्रियत्न करना चाहे मंडलादी के निरमान में जो लोग असमर्त हैं वे मात्र मा संसिक मंडल की कलपना करके भगवान स्रीहरी का पूजन करें चार द्वारों से युक्त है हातों को पद्म तथा अंगुलियों को पद्म पत्र कहा गया है हतेली इस पद्म की करनिका है और नक इसके केशर है इसलिए सादक को उस हात रूपी कमल में सूर्य चंद्र इंद्र अगनी तथा यम सहित स्रीहरी का ध्यान करके उनकी पूजा करने चाहे उसके बाद वहाद देश्टिक शावधान होकर अपने उस हात को सिस्य के सिर पर रखे क्योंकि हात में विष्ण विध्यमान रहते हैं यहा हात स्यम विष्ण स्वरूप है उस हात के इसपर्स मात्र से शिष्य के समस्त पाप विनष्ट हो जाते हैं तदनंतर गुरु शिष्य की विदिवत पूजा करें और उस शिष्य का नाम करन करें भगवान स्री हरने कहा रुद्रय। सिद्ध प्राप्त करने के लिए इस थंडिल आद में की जाने वाले स्री लक्षिम जी की पूजा के सम्बंद में कह रहा हूँ अब उसको सुनों सबसे पहले इस वीज मंत्र से क्रम शहरदय सिर शिखा कबच और नेप्र कान्यास करें उसके बाद इसके बाद चार प्रकार के ब्रणों से अनुरंजित पद्मगर्व चार द्वार और पद्म कोष्टों से युक्त मंडल के मद्य लक्षमी और उसके अंगों तथा एक कोण में दुरुगा गण एवं गुरु का तदनन्तर अभिष्ट सिद्धी प्राप्त करने के ले तत पर शादक अगनी आधि कोणों में छेत्रपाल देवों की पूजा करके खबन करें उसके बाद अम घम टम डम हम स्री लक्षमी नमह इस मंत्र से पूरुव उल्लखित परिवार के सैत स्री लक्षमी देवी का पूजन करें उसके बाद सादक अम सम सरश्वत्ते नमह अम्रेम सम सरश्वत्ते नमह अम्रेम बदबद वाग बाद ने स्वाह अम्रेम सरश्वत्ते नमह इन मंत्रों को बोल करके सरश्वती जी को प्रणाम करना चाहिए ग्यारवां अध्याय नवभ्यूहार्चन विधी पूजानुक्रमंद्रुपन भगवान स्रिहर ने कहाया हे रुद्र गरुड ने कश्यप्रिशी को जो नवभ्यूह पूजा का व्रणन सुनाया था उसको मैं तुमें सुनाता हूं सादक सबसे पहले जीवात्मा को मस्तक नाभी और हुरुदय आकास नामक तत्तों में प्रविष्ट करें तदनंतर वहां ओम रम मंत्र से पांच भोतिक सरीर का सोधन करें उसके बाद यम से वाय तत्त्त का सोधन करें वीज मंत्र से इस संपूर्ण सरीर के लई की भावना करें तत्पष्टाद ओम लम इस वीज मंत्र से चराचर जगत के संपलावित होने की भावना करें उसके बाद वहां वम इस वीज मंत्र से पनहा स्वयम में अमरत्त की भावना करें उसके बाद बुद बुदों के बीच मैं ही पीतामरधारी चत्रबुज भगवान स्री हरी हूँ ऐसा मान कर आत्मतत्प के ध्यान में निमगन हो जाए उसके बाद सरीर तथा हाथ में तीन प्रकार का मंत्र नियास करना चाहे पहले द्वाद साक्षर बीच मंत्र से उसके बाद कहे गए बीच मंत्र से नियास और बाद में सडग नियास करें इससे साधक साक्षात नारायन स्फुरूप हो जाता है साधक दक्षन अंगुष्ट से प्रारंब कर मध्यमा अंगुली परियंद नियास करें उसके बाद वहा पुना मध्यम अंगुली पर दी दो वीज मंत्र से न्याज करे पुना सरीर के विभिन अंगों पर न्याज करे क्रमसा हरदय, सीर, शिखा, कबच, मुख, नेप्र, उदर और फीट भाग से अंग न्याज करते हुए दोनों बाहु, दोनों हाथ, दोनों जान और दोनों पैरों में भी न्याज करना चाहिए। वीज मंत्रों से दोनों हाथों में न्याज तथा सडंग न्याज करके संपूर्ण सरीर में न्याज करना चाहिए। उसके बाद वीज मंत्रों से दिसाओं को प्रतिवध करके शाधक पूजन की क्रिया प्रारंब करे। सबसे पहले एकाग्रचित होकर उसको अपने हिर्दय में योग फीट का ध्यान करना चाहिए। उसके बाद वहा आगने याद दिसाओं में यथा क्रम, धर्म, ज्यान, बैराग्य और ऐस्वर को विन्यस्त करके पूरबाद दिसाओं में अधर्माद का न्यास करे। यथा आगने कुण में ओम धर्माए नमहा, नैरित्य में ओम ज्यानाए नमहा, वाय कुण में ओम वैराग्याए नमहा, और इसान कुण में अधर्माए नमहा, पूरब में ओम अधर्माए नमहा, दक्षण में अधर्माए नमहा, पश्च में अवैराग्याए नमहा, और उ पूर्वाबी मुख अनंत अवस्ता में इस्थित होकर अनंत भगवान विष्ण को अपने में प्रतिष्ठत करें उसके बाद ज्यान रूफी सरोबर में उत्पन उपर की और उठी हुई करिनिका से युक्त सत्पत्र वाले आठों दिसाओं में प्रसरित स्वेत अश्टतल कम करना चाहे उसके बाद बहा पूर्वादी दिसाओं में भगवान के शब के पास ही अवस्तित विमलाद सक्तियों को अश्ट दल कमल पर विष्ण करके नवीं सक्ति को करने कामें स्थापित करें इस प्रकार ध्यान करके उस सादक को योग पीठके विदिभत पूजा करने उसके बाद पुन्हा मन से भगवान विष्णु का अंग सहित आवाहन करें। उसके बाद पूरबाद दिसा में यथा क्रम संकर्षण आदेवीज मंत्रों को बिन्यस्त करने का विदान है। उसके बाद उन विष्णु देव के दोनों और आयदों का न्यास करें। बिद्वान सादक दक्षण की और शारंग तथा देव के वाई और इश्व का न्यास करें। इसी प्रकार दोनों भागों में खडग और चर्म का भी न्यास करें। इस प्रकार सादक सभी देवों का न्यास एवं ध्यान करके उनके पूजा करें। और उनके सामने उनके ही मुद्रका का प्रदर्शन करें। दोनों हाथों के अंगोटों को अपनी हाथ की मद्यमा अनामिका तता कनिष्ट का अंगोली को नीचे की और जुका कर जो मुद्रा बनाए जाती है। उसको नरशंब मुद्रा कहते हैं, दायने हाथ के उपर बाएं हाथ को उत्तान, इस्तित में रखकर प्रतिमा के उपर धीरे धीरे घुमाने को वाराही मुद्रा कहते हैं, भगवान वाराह को सदा ही यहाँ प्रिया है, दोनों मुष्टिकाओं का उत्तान रखकर, क्रमसा एक एक उंगले सेधी खोलते हुए सभी को खोल दें तदनंतर उन सभी उंगलियों की पुनह मुठी बांद लें यहां अंग मुद्रा कहलाती है सादक को इन मुद्राओं का प्रदर्शन करमसा दस्वों दिखपालों के लिए करना चाहिए भगवान बासुदेव बल्डाम प्रद्यम्न तथा अंजरुद्य करमसा प्रथम दुतिय तिर्तिय और चतुर्थ देवस्थान के अधिकारी है सादक को ओम आम बासुदेवाय नम्हा ओम आम बालाय नम्हा ओम प्रद्यम्नाय नम्हा ओम अंजरुद्धाय नम्हा कह करके प्रत्व कारें उपरिकत इननो देवतावों को बासु देव बल्राम प्रज्यमन अनिरुद्य नारायने ब्रह्मा विष्णु नर्शिम्ब तथा महवराह नवविख कावर्णन करमश स्वेट अरुन हरिद्रावत पीत नील स्याम लोहित मेगवत श्याम अगनिवत पीत एबं मदु पिंगल हैं अर्थाद बास देव श्वेट बल देव अरुन प्रद्युम्न हरिवत आधी आभा से सुसोवित रहते हैं उसके बाद ओम कम कम पम संबीज मंत्र से गरुड जम ख दम फम संबीज मंत्र से गदादेवी ओम बम लम ममक्षम बीज मंत्र से संख ओम घम ढम भम हम बीज मंत्र से लक्षमी ओम जम बम संबीज मंत्र से पुष्टी ओम घम बम बीज मंत्र से वनमाला ओम दम संबीज मंत्र से स्रेवत्ष ओम चम डम यम पम बीज मंत्र से कोस्तो मने युक्त है मैं स्वयम अनंत ये सभी उस देवाद देविष्णू के अंग हैं। पुष्व के समान श्वेत है बनवाला पांच बरणों से युक्त पंच बरणी है और अनंत भगवान मेग की भाति स्याम बरण का है। इस परमपावन आख्यान को स्रीशूद्जी महराज नयमिसारन की परमपावन पवित्र भूमी पर शौनकाद अठासी हजार रिसियों से सुना रहे हैं। बारवा अध्याय पूजानो क्रमन रूपन भगवान स्रीहरी ने कहा है रुद्र देव के पूजन का जो क्रम है उसके ज्यान के लिए पूजा विधि के क्रम को कह जा रहा हूं। सरवप्रतम साधक को ओम नमः मंत्र से प्रमात्मा का स्म्रन करना चाहे, उसके बाद ओम यम रं बम लम इन वीज मंत्रों के द्वारा सरीर के सुध्धि करके ओम नमह इस मंत्र से चत्रवुज भगवान विष्ण के स्वरूप को ही अपने को मान लेना चाहे। तत्पश्चाद करण्यास अतादेहन्यास करके तदनंतर हिर्दे में योग फीट की पूजा का विदान है जिसको इन मंत्रों से करना चाहे ओम अनंताय नमहा ओम धरमाय नमहा ओम ज्यानाय नमहा ओम वैराज्याय नमहा ओम एस्वरियाय नमहा ओम अधरमाय नमहा ओम अज्यानाय नमहा ओम अवैराज्याय नमहा ओम अनैस्वरियाय नमहा ओम पध्माय नमहा ओम आधित्याय नमहा ओम चंद्रमंडला इसके बाद साधक करनिका के मद्य में अम वाषु देवाय नमः कहकर भगवान वाशु देव को नमस्कार करके निमन मंत्रों से हिर्दयादी नियास करें ओम आम ब्रदयाय नमहा इम सिरसय नमहा ओम सिखाय नमहा एंक बचाय नमहा ओम नेत्रत्रयाय नमहा अस्त्राय फट नमहा उसके बादे ओम आम संकरस्णाय नमहा ओम आम प्रद्यमनाय नमहा अनिरुद्धाय नमहा ओम आह नाराय नमहा ओम तत्चत ब्रह्मने नमहा ओम हम विष्णवे नमहा चाम नर्शंभाय नमहा भूर बराहाय नमु नमहा इन मंत्रों से संकरस्ण आदे व्योह देवों को नमशकार करें उसके बाद साधक पुनह भगवान के बाहन एवं आहिदादी को नमस्कार करे। उसके बाहन के बाहन के बाहन के बाहन एवं आहिव पुनह दो पुनह दो नमस्कार करे। उसके बाद क्रमशह पूर्वक्त इंड्र आदे दिगपाल देवताओं के निमन आयधों को प्रणाम करने का विधान है उसके बाद भगवान अनंत का ब्रह्म देव को इस मंत्र से प्रणाम करें उसके बाद पुनहा ओम लम अनंताय पाताला धिपतय नमः ओम खम ब्रह्मने सर्वलोका धिपतय नमः उसके बाद साधक भगवान बासुदेव को नमस्कार करने के लिए द्वादसाक्षर मंत्र का प्रियोग करें शात ही द्वा दसाक्षर मंत्र के बीज मंत्रों और दसाक्षर मंत्र के बीज मंत्रों को इस प्रकार नमस्कार करना चाहिए के AOM NAM in the Maha AOM NAM in a Maha AOM NAM in a Maha AOM NAM in a Maha AOM ओम देन नमह, ओम वाम नमह, ओम यम नमह, ओम ओम नमह, ओम नान नमह, ओम रान नमह, ओम यम नमह, ओम नान नमह, ओम यम नमह, ओम यम नमह, ओम यम नमह, द्वाद साक्षर मंत्र का भी उच्चार न करें ओम नम भगवतेवा सुदेवाय हों ओम नम नारायनाय नमः ये दसाक्षर मंत्र है। उसके बाद अश्टाक्षर मंत्र का भी उच्चालन करें कि ओम पुरुषोत्तमाय नमह इन मंत्रों का इता सक्ति जब करने के नियम मंत्र से भगवान पुंडरी काक्ष को प्रणाम करें कि नमस्ते पुंडरी काक्ष नमस्ते विश्व भावन सुब्रहमन्य नमस्ते स्तु महापुरुष पूरुवजव हे पुंडरी काक्ष आपको प्रणाम हे विश्व के कारण भूत आपको मेरा प्रणाम है हे ब्रह्मन देव आपको प्रणाम हे महापुरुष हे पूर्वज आपको मेरा प्रणाम इस प्रकार भगवान विष्णों के इस्तुति करके साधक को हबन करना चाहिए उसके बाद साधक मंत्र का विधि पूरवक 108 बार जप करके अर्ग्य प्रदान करे और जितन तेन यह इस्तोत्र ही महापुरुष विद्या है इस इस्तोत्र से उन भगवान नारायन को वारंबार प्रणाम करना चाहिए उसके बाद अगन की स्थापना करें शाधक उस अगन देव की पूजा करने के बाद हबन करें अपने वीज मंत्र से देवाद देव भगवान विष्णों तथा अंग मात्रों से अच्चुतादी आंगिक देवताओं को आहुति प्रदान करें शब्षे पहले मंत्रवित साधक को कुंड में ओंकार के द्वारां तीन रेखाओं का उलेखन करना चाहिए और उसके बाद यग्य कुंड का अब्विक्षन करना चाहिए यथा विधी ब्रह्मान पूर्व का हबन कुंड में अग्न स्थापन करके उत्तम फल आद से शविधी उसके पूजा करनी चाहिए पहले सांगोपांग देव ब्रह्मा का मन से ध्यान करें मंडल में उन सभी को स्थापित करें उसके बाद वह शाधक वाशुदेव मंत्र से 108 बार आहुति दे करें वह संकर्षण आदी देवों के वीज मंत्र से उन्हें छे देवों की भी पूजा करके अंग अन्य देवताओं को भी तीन तीन और दिखपालों को एक एक आहुति प्रदान करें इसके बाद हवन पूर्ण होने पर शाधक को कुना एका ग्रचित इस्तित होकर पूर्णा होति देने चाहे कुभा साधक बाने से अतीत उस प्रमात्मा में अपने आत्मा को लीन करें और निमन लिखत मंत्र से भगवान बास्व देव और उन्य शभी देवताओं का विसर्जन करें ओम गच्च गच्च परमस्थानम यत्रदेवो निरंजनह कच्चंत देवता सरवाह स्वस्थानस्थित हेतवे हे देवाद देव भगवान बास्थ देव अब आप उस अपने परमस्थान को प्राप्त करें जहां पर निर्मल परम भ्रम का निवास है अंग देव शंकरसनाद और इंद्राद दिगपाल आप सभी देव अपने अपने अस्थान में निवास करने के लिए प्रस्थान करें। पूजा करने पर वहां घर आद की रक्षा करता है अतहनिमन मंत्रों से चक्राद की भी पूजा करने चाहे। तेरवा अध्याय विष्ण पंजर स्तोत्र भगवान स्रीहरे नेपुना कहा है रुद्र अब मैं विष्ण पंजर नामक स्तोत्र कहता हूँ। तोत्र बड़ा ही कल्यानकारी है उसे आप स्लोक सुने। कि ओम प्रभक्ष्याम्यधुनाहे तत्वेष्णवं पंजरं सुभं। नमो नमस्ते गोविंदे चक्रम ग्रिह्य सुदर्सनं। प्राच्याम्व्रक्ष्वमांविष्णों त्वामहंसरणंगतें। हलमादाय सनन्दम् नमस्ते पुरशोत्तमं। प्रतिच्याम रक्षमाम विष्णों त्वामहं सरणंगतह। मुसलम सातनं ग्रहिय। पुन्रे काक्ष रक्षमाम। उत्तरस्याम जगन्नाथ भवन्तं सरणंगतह। खट्गमादाय चरमाथ अस्त्रसस्त्रादिकं हरे। नमस्ते रक्ष रक्षोब्ह एसान्याम सरणंगतह। पांच जन्यम महासंखं अनोगोस्यंच पंचकं। प्रग्रहिय रक्षमाम विष्णों आग्नेयाम यग्य सूकर। चंद्रसोर्यम समाग्रहिय खट्गम्चाम्द्रमसं तथा। नैरित्याम्माम्च रक्षस्व दिव्यमूर्ते न्रके सरिन्ग। वैजय अन्तिम्संप्रक्रहिय स्त्रेवत्सं कंठभूसनं। वायव्याम्रक्षमाम्देव हयक्रेव नमोस्तुते। वैनतेयम समारुहिय त्वंतरक्षे जनार्धन। माम्रक्षस्वाजितस्दा नमस्तेस्ट्व पराजित। विसालाक्ष समारुहिय रक्षमाम्त्वम्रसातले। अकूपार नमस्तुभ्यम् महामीने नमोस्तुते। करसीर साध्यं गुलेसु सत्यत्वं बाहु पंजरं। कृत्वारक्षस्वमाम्विष्ण। नमस्ते पुरुषोत्तमं। एतदुक्तम संकराय वैष्णवं पंचरं महत। पुरारक्षार्थ मेसान्याह कात्यायन्याब्रसद्धजां। नास यामास सातिन चामरं महिसासुरं। दानवं रक्त वेजम्च अन्याष्च सुरकंटकान। एतज्य पन्नरो भक्त्यां सत्रोन विजयते सदा। हे गोविंद। आपको नमस्कार। आप सुदर्शन चक्र लेकर पूरुव दिशा में मेरी रक्षा करें। हे विष्णों मैं आपकी सरण में हूँ। हे पद्धुनाव आपको मेरा नमन। आप अपने कौम दुखी गदा धारन करके दक्षन दिशा में मेरी रक्षा करें। मैं आपकी सरण में हूँ। आपको मेरा बार बार प्रणाम। आप सौनंद नामक हल लेकर पश्टिम दिशा में मेरी रक्षा करें। हे विष्णों मैं आपकी सरण में हूँ। मैं आपकी सरण में हुँ दयालो आप पांच जन्य नामक संख और अनगोश नामक पद्म ग्रहन करके अगनी कोण में मेरी रक्षा करें हे विष्णो मैं आपकी सरण में हुँ आप मेरी रक्षा करें हे दिव्य सरीर भगवान न्रशुम्भ आप सूर के समान देदिप्यमान और चंद्र के समान चमतकरत खड़क को धारण कर नेरित्य कोण में मेरी रक्षा करें हे भगवान हयक्ग्रेव आपको प्रणाम आप वैजयंती माला तथा कंट में शुषोवित होने वाले स्रेवक्ष नामक आभूशन से विभूसित होकर वायकुण में मेरी रक्षा करें हे जनार्दन आप वैनते गरोड़ पर आरूड होकरके अंत्रक्ष में मेरी रक्षा करें हे अजित प्रभो आपको सदयव मेरा प्रणाम हे कूरम राज आपको नमस्कार हे महामीन आपको नमस्कार हे मत्यत्त रोप महाबाह आपको अपनी बाह पंजर जैसा स्वीकार करके हाद सिर अंगुली आदि समस्त अंग उपांग से युक्त मेरे सरीर की रक्षा करें गोविंद मैं आपकी सरण में हूँ आपको मेरे प्रणाम हे व्रशबत धजोए मैंने प्राचेन काल में सर्वप्रथम भगवती इसानी कात्यायनी की रक्षा के लिए इस विष्ण पंजर नामक इस्तोत्र को कहा था इसी इस्तोत्र के प्रभाव से उस कात्यायनी ने स्वयम को अमर समझने वाले महिशाशुर रक्त वीज और देवताओं के लिए कंटक बने हुए अन्यान्य दानवों का विनास किया इस विष्ण पंजर नामक इस्तुति का जो मनुष्य भक्ति पूर्वक जप करता है पाठ करता है वह सदा अपने सत्रों पर विजय प्राप्त करने में शफलता को प्राप्त करता है चौद्वा अध्याय ध्यान योग का प्रणन करते हैं वे वगवान स्री हर ने एस अब मैं योग क्म प्रदान करने वाले योग को कह रहा हूं उस्तुत योग के द्वारा ध्यान अगम्ने झो दीव ہیں महेस्वरेय जूने के लिए योगशंदब´shtयों का बिनासक है योग की योगी को आत्मस्वरूप प्रमात् लिएकैर भाबना करनी चाहिए। मैं स्वय्म अतेंद्रिय रोता हुआ इवर घ्राता हुआ इंद्रिय धर्म से रहते हैं जगत का अध्रेंद्र मैं और गोत्र से सुन्य मननसील सब के मन मैं इस्थत्यां देवता हुआ किन्तु मुझ में मन नहीं है मैं अमना हूँ और न तो उसका धर्म ही है मैं ही विज्ञान तथा ग्यानस्वरूप हूँ मैं ही समस्त ग्यान का आस्त्रय बुद्धी रूप गुवा में इस्तित प्राणि मात्र का साक्षी तथा सरवग्या और बुद्धी की अधिनता से मुक में जगत का साक्षि, जगत का नियनता और प्रमानन्द स्वरोप हूं, जाग्रद, स्वप्न, एवं सुप्त के इन सबी अवस्थाओं में जगत का साक्षि होते हुए भी में इन अवस्थाओं से रहेत हूं मैं ही तुरीय व्रह्म और विधाता हूँ, मैं ही द्रग रूप हूँ, मैं ही न्रगुण श्वरूप हूँ, मुक्त बुद्ध शुद्ध प्रभुद्ध अजर सर्वभ्यापी सत्यस्वरूप एबं शिवस्वरूप प्रमात्मा हूँ इस प्रकार जो विद्वान इन परमपद परमेश्वर का ध्यान करता है वे निश्चे ही इस्वर का सारुप्य प्राप्त कर लेता है इसमें संदेह नहीं हे सुब्रत शंकरे आपसे ही इस ध्यान योग की चर्चा मैंने की है जो व्यक्ति सदैव इस ध्यान योग का पाठ करत करता है वहाँ परंपद को प्राप्त करता है अत्वा मेरे विष्ण लोक को प्राप्त करता है है इसले श्रद्धा और भक्ति से इस विष्ण पंजर इस्तोत्र का पाठ करें जो इसको पढ़ता है सुनता है सुनाता है निश्चित वहाँ मेरे धाम को प्राप्त करता है आए भाव से विष्ण पंजर स्तोत्र का पाठ करें। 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 एत दुक्त्वा संकराया विष्ण पंचरं महात। पुरा रक्षार्त मेसा अन्याह कात्या यन्या ब्रसत्भज। नासियामा ससाएन चामरं महिसा सुरं। दानवं रक्त बीजम्च अन्याश सुरुकंठकान। एत जन परभक्त्या सत्रुन विजयते सदा। सोलुमा अध्याय भगवान विष्ण का ध्यान एवं सूर्य आर्चन अन्दिरुपन। पुनाह भगवान रुद्व्रने कहा है संक चक्र और गदा को धार्ण करने वाले भगवान स्रीहरी। आप पुनाह देव देवेश्वर शुद्ध स्करुप प्रमात्मा विष्ण के ध्यान का अब्रणन करें। तब भगवान स्रीहरी ने कहा है रुद्र। संसार रूपी ब्रक्ष का अभिनास करने वाले। वे हरी ज्यान रूप अनंत सरवभ्याप्त अजन्मा और अभ्यक्त हैं। वे अभिनासी सरवत प्रगामे नित्यमहान अदुतिय प्रब्रह्म हैं। संपूर्ण संसार के मूल कारण तथा समस्त चराचर के गतिश्वर हैं। चराचर में गतिमान प्रमेश्वर हैं, वे समस्त प्राणियों के हृदे में निवास करने वाले हैं तथा सभी के इश्वर हैं समपूर्ण जगत का आधार होते हुए भी वे स्वयम निराधार हैं, सभी कारणों के कारण हैं सामसारिक विशयों की आसक्ति में उनकी इस्थिती नहीं है, अर्थात वे आसक्ति से परे कहे गए हैं वे निरगुन हैं, मुक्त योग्यों के धे हैं, वे स्थूल सरीर से रहिते, नेत्रपाणि, पाद, पाय, उपस्थाधी समस्त इंद्रियों से विहीन हैं वे हरी मन एवन मन के धर्म शंकल्प ब्यकल्प आद्य से रहिते हैं, वे बुद्ध से रहिते, बुद्ध धर्म विवर्जत अहंकार से सुण, चित्त से अग्राःयों प्राण अपान ब्यान वायुसे रहिते हैं भगवान स्रहर ने कहा यहे रुद्र अब मैं सूरे की पूजा का पुनह वर्णन करता हूँ जो प्राचिन काल में भ्रुगुरिष्टी को सुनाई गई थी यह भगवान सूरे देव का मूल मंत्र है उसको सुनो ओम्ख खोलकाय नमह जो सादक को भोग और मुक्ष प्रदान करता है निमन मंत्र के अंगन्यास जब करके सादक को सूरे की पूजा करने चाहे उसके बाद सूरे का यहा मंत्र सादक के समस्त पापों का बिनास करने वाला है उसे अगनी प्रकार मंत्र भी कहते हैं भगवान सूरे को प्रसंद करने वाला मंत्र इस प्रकार है या सूरे गायत्प्री मंत्र भी पहलाता है इस मंत्र जबके पश्चाद साधक को सूरे एवं गायत्प्री का सकली करन जब करना चाहिए ओम आधित्याय विद्महे विष्वभावाय धीमही तन्नह सूर्य प्रचूदयातु साधक्व प्रतेक दिसा प्रदिसा में निमन लिखित दिकपाल देवों के लिए भी प्रणाम करना चाहे कि ओम धरमात्मने नमहा ओम यमाय नमहा ओम दंड नायकाय नमहा ओम देवताय नमहा ओम स्याम पिंगलाय नमहा ओम देख्षिताय नमहा ओम बज्रपानय नमहा ओम भूर भुवक्ष्व नमहा हे ब्रश्वध्धज साधक को चाहे कि वह निमनांकित मंत्रों से पूर्वादी दिशाओं से प्रारंप करके इसान कोण तक चंद्रादी ग्रहों की पूजा करे ओम चंद्राय नक्षत्प्रादी पतै नमहा ओम अंगार काय छिति सुताय नमहा ओम बुधाय सोम शुताय नमहा ओम बागी स्वराय सर्व विद्यादी पतै नमहा ओम सुक्राय महरसय भ्रगुशुताय नमहा ओम सनैश्चराय सूर्यात्म जाय नमहा ओम राहवे नमहा ओम केत निमन तीन मंत्रों से सूर्य देव को प्रणाम करके उन देव को अर्गय प्रदान करने के लिए आवाहित करना चाहे कि ओम अनुरुकाय नमहा ओम प्रमत नाथाय नमहा ओम बुधाय नमहा ओम भगवन परिमिति मयूख मालन शकल जगत पताई सब्ताष्प्रबाहन परमसिद्धिप्रद विस्पुलिंग पिंगल तत यही इदमर्ग्यममम सरशी गतम ग्रहन तेजो ग्रहर उपम अनल ज्वल ज्वल ठटटटट नमहा ओम उपर्यक्त मंत्र से आवाहित इन अभिष्ट देवताओं का पुनह विशर्जन करें कि ओम नमो भगवते आदित्य सहस्त्र रस्मी भगवान भास करें आप के लिए मेरा प्रणाम हे क्रपालो आप पुनह आगमन के लिए सुक पूर्बग पधारें पुनह भगवान अस्र हर ने कहा हे रुद्रदेव मैं पुनह सूरे पूजा घी विदिका ब्रणन करूंगा जिसे मैंने पहले कुवेर जि कि सूर्य पूजा प्रारम करने से पूर्व एकाक्रिजित होकर पवित्प्रस्थान पर करिण का युक्त अश्ट दल कमल बनाएं, तदनंतर सूर्य देव का आवाहन करें, तद पश्चाद भूमी पर निर्मित कमल दल की मद्ध में, यंत्र रूपी खख खोलक भगवान सूर इसान कोण में सिर्की स्थापना करके नैरित्य कोण में शिखा का विन्यास करें, वहापुन एकाग्र चित्त होकर पूरुप दिसा में, उनके धर्म वाय कोण में, उनके नेत्र और पश्चम दिसा में, उनके अस्त्र का विन्यास करें, पिसी प्रकार अश्ट दल कमल के इ तरदिसा में राव के पूजन का बिदान है अतह सादक को इन सभी ग्रहों का पूजन करके दुतियक अक्षा के साथ में ही 12 सूरियों की स्थापना भी करना चाहे जिनके नाम है भग, सूरिय, अर्यमा, मित्र, वर्ण, शविता, धाता, विबस्वान, त्वश्टा, पूखा, इंद्र और विष्णू ए 12 सूरिय कहे गए हैं 12 सूरियों की पूजा करने के इबाद पूरबाद दिसाओं में इंद्राद देवों की अर्चना करें तसा जया, विजया, जयन्ति एवं अपराजिता सक्तियों और शेश बाशु की आदे नागों की भी पूजा करने चाहे अठारुआ अध्यायु मृतुञ्जय मंत्र जब की महिमा नई मशारण में सुध जी माराज कहते हैं रिशियुँ अब मैं मृतुञ्जय मंत्र का पूजन सुनाता हूँ जिसको गर्डुजी ने का स्यप रिशिशे कहा था वह साधक का उधार करने वाले पूण प्रतायनी एवं सर्व देव में पूजा है ऐसा सभी का अभिमत है सुध जी ने कहा रिशियुँ मृतुञ्जय मंत्र ओम जूम सह तीन अक्ष्रों वाला है पहले ओम का उचार्ण करें जूम हूम का उचार्ण करें उसके बाद विश्व के साथ स्व का उचार्ण करना चाहें यह मंत्र मृत्य और दर्द्रता का मरदन करने वाला है तता शिव, विष्ण, सूर्य, आदि सभी देवों का कारण भूत है ओम, जूम, सहव यह महा मंत्र अमरतेश के नाम से भी कहा जाता है इस मंत्र का जब करने से प्राणी संपूर्ण पापों से छूट जाता है और मृत्य रहित हो जाता है अर्थात मृत्य के समय होने वाले उसके कश्ट दूर हो जाते हैं इस मंत्र का सव बार जब करने से वेदा ध्यन जनेत पुल्णिक फल तता यग्यकृत फल एवं तीर्थ उष्णान दान पुल्णियादि का फल प्राप्त होता है तीनों संध्याओं में 108 बार इस मंत्र का जब करने से मनुष्य को मृत्य को अभे प्राप्त कर लेता है मृत्य से भे नहीं रहता कठन से कठन विखन बाधाओं को वह पार कर जाता है सत्रों पर विजय प्राप्त कर लेता है भगवान मृत्युजय श्वेत कमल के उपर बैठे हुए बर्द हस्त तथा अभे मुद्ब्रा धारन के हुए है तात पर यह है कि उनके एक आत में अभे मुद्ब्रा है और एक आत में बर्द मुद्ब्रा तथा हातों में अमर्त कलस है इस रूप में अमर्तेश्वर का ध्यान करने का विधान है अम्रत्रिस्वर का ध्यान करके बांग में रहने वाली अम्रत भासनी अम्रता देवी का भी ध्यान करना चाहे देवी के दाएं हाथ में कलस और बाएं हाथ में कमल शुशोवित हो रहा है हे सिव यदि एक मास तक अमर्ता देवी की साथ अमर्ते स्वर भगवान का ध्यान करते हुए मानव ओम जूम सह इस मंत्र का तीनों संध्याओं में आठ हजार जब करे तो वह जरामर्त तता महाव्याद से मुक्त हो जाता है और शत्रों पर विजय प्राप्त कर लेता है यहाँ मंत्र महान सांति प्रदान करने वाला है अमर्ते स्वर भगवान की पूजा में आवाहन स्थापन रोधन संध्धान निवसेश करकिने के बाद पाद्य आर्गय से पूजा आव करनी चाहे तब पशात उनका विसर्जन भी करना चाहे सडंग प्रकार का पूजन जिसे प्रमिष्टर प्रमात्मा ने अपने मुख से स्वयम कहा है वहाँ करम से बतलाया गया है उसे जो जानता है वहाँ पूजक है सडंग पूजा इस प्रकार है साधक को प्रारम में अर्गय पाद्याद से पूजा करने चाहे और मंत्र जाप करना चाहे देव मंडल की पूजा करने के पूर्व मात्प्रका गण देवता गणिश्वर गणपती नंदीश्वर गंगा जियादियों का भी दीवन पूजन स्थापन करना चाहे इस पूजा में ओम अम्रतेश्वर भैरवाय नमहा ओम जूम हूंस सुर्य नमहा कहना चाहे इसी प्रकार प्रारम में प्रणब मंत्र ओमकार को जोड़ कर नामों चालन करते हुए अंत में नमः शब्द का प्रियोखर के शिव, कृष्ण, ब्रह्माग, गण, चंडिका, सरश्वती और लक्षमियाद की पूजा भी करने चाहे उन्नीसवा आध्याय सरपों के विस हरने के उपायत था दुष्ट उपद्रवों को दूर करने के मंत्र प्राने सुरी विद्या सूद जी महराज कहते हैं रिशियों अब मैं सिव द्वारा पक्ष राजगरुड को सुनाए गए प्राने स्वर महामंत्र का बर्णन करता हूँ किन्तु इसके पूर्व उन अस्थानों का बर्णन करोंगा जहां सरप के काटने से प्राने जीवित नहीं रह सकता इसमसान बलमेक परवत कुआ और ब्रक्ष के कोटर इन अस्थानों में इस्थित सरप के द्वारा काट लेने पर यदि उस दात लगे अस्थान पर तीन प्रचन रेखाएं बन जाती हैं तो वह प्राने जीवित नहीं रहता सश्टी तिथी में करक और मेश रासी में आने वाले नक्षत्रों तथा मूल अस्थलिसा मघा आधि कुरूर नक्षत्रों में सरप दंस होने से प्राने का जीवन शमाप्त हो जाता है तथा कांक, कटी, गला, संधी, स्थान, मस्तक या कनपटी के अस्थिभाग और उदर में काटने पर प्राने जीवित नहीं रहता यदि सरप दंस के समय दंडी, सस्तरधारे, विक्ष, तथा नगन प्राने का दरसन होता है तो उसे काल का ही दूद समझना चाहे हाथ मुख गरदन और फीठ में सरप के काटने से प्राने जीवित नहीं बचता दिन के प्रतम भाग के पूर्व अर्द याम भाग का भोग सूरे करता है उस दिवाकर भोग के पश्चाद गणना करम में जो ग्रह आते हैं उन ग्रहों के द्वारा यसा करम सेस यामों का भोग होता है इस काल गति में प्रतेक दिन छे परिवर्तनों के साथ अन्य सेस ग्रहों का भोग माना जाता है यथा जोतिसियों ने काल चकर के आधार पर रात्र काल में सेस नाग, सूर्य वासुकी नाग, चंद्र, तक्चक नाग, मंगल करकोटक, बुध, पद्भ नाग, कुरु महापद्भ, शुक्र शंख, सने, कुलिक नाग, राव और केतु को कुलिक नाग ही स्विकार किया है रात ये दिन में ब्रश्पति का भोग काल आने पर सूर्य देव भी अनन्त करने वाले हो जाते हैं, अताह इस काल में सर्प द्वारा काटा गया प्राणी, बच नहीं सकता दिन में सनी ग्रहों की बेला के आने पर राहु असुव धर्म से संयुक्त रहता है, अताह वह अपने यामार्द भोग और संद्यकाल की अवस्तति में काल बन करके गत की समान आता है रात प्रिय और दिन का मान लगभग तीस तीस घड़ी का होता है, इस मान के अनुसारन मिरमित काल चक्र में चंद्रमा प्रतिपदा तिसी को, पादं गुष्ट तिस्याओं को पैर के उपर तृतिया को गुल्म चतुर्थी को जानू पंचमी को लिंग, सश्टी को नाभी, सब्तमी को हृदे, अश्चमी को स्तन, नवमी को कंठ, दसमी को नाशिका, एकादस को नेत्र, द्वादसी को कान, प्रेयोदसी को भौ, चतुर्दसी को शंक, अर्दात, कनपटी तसा पूर्णिमा एबम अमावास्त को मस्तक पर निवास करता है, पुरुष के दखनांग में, तसा इस्त्रे के बामांग में चंद्र की इस्तिती होती है, चंद्र की इस्तिती जिस अंग में होती है, उस अंग में सरफ के डशने पर प्रानी जीवित बच नहीं सकता यद्यप सर्पदंस से सरीर में उत्पन हुई मूर्चा सीक्र समार्थ होने वाले नहीं है फिर भी सरीर मर्दन से वहा दूर हो जाती है इस पटिक के समान निर्मल ओम हंच नामक बीज मंत्र साधक का परम मंत्र है विसरूपी पाप को नश्ट करने में समर्थ इस वीज मंत्र का प्रेयोग सर्पदंस से मूर्चित प्राणी प्रकरना चाहे इसके प्रकार चार रूप से हैं प्रथम मात्प्रावीज बिंदु से युक्त हैं दूसरा पांच स्वरों से संयुक्त हैं प्राचिन समय में पक्षिराज गरुड ने तीनों लोखों की रक्षा के लिए ओम कुरु कुले श्वाहा इस महा मंत्र को आत्म साथ किया था अता सर्प एवं सर्पणियों के विसको शांत करने के लिए इस चुक व्यक्ति को मुख में ओम, कंठ में कुरु, दोनों गुल्फों में कुले तथा दोनों पैरों में स्वाह मंत्र का न्यास करना चाहे जिस घर में उपर्युक्त मंत्र भली प्रकार से लिखाई रहता है, सर्प उस घर को छूड़ कर चले जाते हैं, जो मनुस्य एक हजार बार इस मंत्र के जब से अवे मंत्रत सूत्र को कान पर धालन करता है, उसको सर्प भय नहीं रहता जिस घर में इस मंत्र से अवे मंत्रत सरकरा खंड फेंग दे जाते हैं उस घर को भी सर्प छूड़ देते हैं देवताओं और असरों ने इस मंत्र का साथ लाग जब करके सिद्धी प्राप्त की थी इसी प्रकार एक अश्चदल पद्म का रेखांग करना चाहे उस पर ओम सुबर्ण रेखें कुकुट विग्रह ट्रूपनी श्वाह मंत्र से दो दो बर्ण लिखें तथा ओम पक्षिस्वाह इस मंत्र से अवी मंत्रत जल के द्वारा श्टनान कराने से विस विभल प्राने का विस दूर हो जाता है ओम पक्षिस्वाह इस मंत्र के द्वारा अंगुष्ट भाग से लेकर कनिष्ठा प्रियंत करन्यास तथा मुख हिर्दय लिंग और पैरों में अंगन्यास करें जो विसधर नाग ऐसे मनुस्य की छाया को स्वपन में भी लांग नहीं सकता जो मनों से इस मंत्र का एक लांग जप करके सिध्वी प्राप्त कर लेता है। वह अपने द्रिश्ट मात्र से व्यतित व्यक्त के स्रेर में व्याप्त विसको नष्ट कर देता है। ओम रीम रोम रीम विख भी रुणडाय स्वाह इसमंद्प्रका जब सर्बधंचित व्यक्ति के कान में करने पर बिश का प्रभाव छिन हो जाता है। यदि दोनों पैरों के अगरभाग में गुल्प में ई जान में उ उ कट में ए आई नाभ में ओ रिदे में आउ मुख में अम तथा मस्तक में वर्ण का स्थापन करे ओ भंस बीजमंत्र से सहित न्यास करके सादक इस बीजमंत्र का ध्यान पूजन और जब करे तो वह सर्प इस को दूर कर देता है गरुड जी ने कहा कि यहां ध्यान करके सादक को विस्थ समन का कारे करना चाहे हम बीजमंत्र का सरेर में विन्यास विसादी का हरन करने वाला कहा गया है बाम हात में हंस मंत्र का न्यास करके जो सादक इस मंत्र का ध्यान पूजन और जब करता है वह सर् बिसको दूर करने में समर्थ होता है क्योंकि यहां मंत्र विसधर नागों के नास का भाग और मुह की स्वास नले को रोकने में कूर्ण शमर्थ है यहां मंत्र सरीर की तवचा बांच आदि में व्याप्त सर्प बिसको भी विनश्ट कर देता है सर्व दंद से मूर्चित प्राने के सरीर में ओम हंसह मंत्र का न्यास करके भगवान नेलकंट आदि देवों का भी जान करना चाहे ऐसा करने से वह मंत्र अपने आयुशक्त के द्वारा उस संपूर्ण विसका हरन कर लेता है प्रत्यंगी कार की जड़को चावल के जल के साथ पीस कर पीने से विसका प्रफाव दूर हो जाता है पुंदर नवा प्रियंगू स्वेत ब्रहती कुसमांड अपराजिता की जड़ गेर हों तता कमल गठे के फल को जल में पीस कर गृत के साथ लेप तयार करना चाहे इस प्रकार बना हुआ लेप भी सरेर में लगाने से विसको सांत कर देता है सर्ब के काटने पर जो मनुस्य उष्टन गृत का पान कर देता है उसके सरेर में विसका अधिक प्रफाव नहीं बढ़ता सर्ब दंत होने पर स्रेश नामक ब्रक्च के पंचांग के सहित गाजर के बीजों को फीस कर सरवांग में लेप करने से अथवा पीने से भी विसका प्रभाव समाप्त हो जाता है ओम भ्रेम बीज मंत्र गोनस आधि विसेले सरपों के विसको दूर करने में समर्त है इस मंत्र के साथ अख का प्रियोकर अर्थात ओम भ्रीम अख का उचालन करते हुए हृदय ललाट आधि में बिन्याज करके उसका ध्यान करने मात्र से ही सरपादिका बसी करन हो जाता है इसका पंब्रह हजार जब करके साथक गरुड के समांग सरवगामी का भी विद्वान बेदिवित हो जाता है तथा दीर्ग आय को प्राप्त करता है नए मिसारण के छेत्र में स्रिक्षूत जी माराज रिसियों को यहां विस समन का उपाए बताते हुए कहते हैं अब मैं आप सभी को सिव के द्वारा कथित अत्यंत गोपने ये मंत्र को बताऊंगा जिन से अभी मंत्रत पास धनोष चक्र, मुद्गर, सूल और पटिस नामक आयदों को धार्ण करके राजा सत्रों पर भी विजे प्राप्त कर लेता है मंत्रों धार के लिए कमल पत्र पर अश्ट बरग बना कर पूर्व से सुरू करके करमशह, इसान कौन तक बीज मंत्र को लिखना चाहे ओंकार ब्रह्मबीज है, हरिंकार विष्णबीज है, और हरिंकार शिवबीज है सादक हाथ में सूल ग्रहन करके ततपश्चाद उसको आकास में घुमाए, जिसे देखते ही दुष्ट ग्रह और सर्प नश्ट हो जाते हैं सादक धुमर ब्रण के धनस को हाथ में लेकर आकास की और भुजा उठा कर इस मंत्र का चिंदन करे ऐसा करने से दुष्ट विसेले सर्प कुछ सित्क रह, बिनासकारी मेग और राक्षस नश्ट हो जाते हैं यह मंत्र तो उत्रलोकी की रक्षा करने में शमर्त है, मृत्य लोके विसे में तो कहना ही क्या ओम जूम सूम हूम फट यह दूसरा मंत्र है, सादक खैर की आठ लकडियों को इसी मंत्र से अभिमंत्रत कर उसे आठ दिसाओं में गाड़ दे तो इस कीलांकित छेत्र में बज्रपात तता इसकी गर्जना का उपद्रब नहीं होता है गर्ण द्वारा कहे गए इस मंत्र से आठ कीलों को 21 बार अभिमंत्रत कर रात्प्र के समय अपने अभिष्ट छेत्र की चारों दिसाओं और विदिसाओं में गाड़ देना चाहे इससे भी वहा विद्धुत निपात बज्रपात था चूहा ठटी का आज से होने वाले उपद्रबों का भय नहीं रहता ओम राम सदा शिवाय नमहा ऐसा कहकर साधक तरजनी अंगुली के द्वारा अनार पुस्प के सदर्ष कांते मान एक पिंड का अंद्रमान करे उस पिंड के प्रदर्षन मात्र से ही दुष्ट जनमेग विद्धुत विस राक्षस भूत और डाकनी आदे दसों दिसाओं को छोड़ करके भाग जाती है इस मंत्र को भैरव मंत्र कहा जाता है यहां भैरव पिंड विस तता पाप ग्रहों के कुपरभाब को शमात्य करने में शमर्त है यह साधक के कारे छेत्र के रक्षा और भूत राक्षसादी की कुपद्रवी सक्तियों को नश्ट करता है ओम नमा यह कहकर साधक अपने हाथ में इंद्रवज्र का ध्यान करे इस इंद्रवज्राद से विश्यशत्र और भूत गण बिनष्ट हो जाते हैं ओम चुमक्ष नमा इस मंत्र से बाएं हाथ में पास का स्मर्ण करे जिससे विश्ट था भूत आदिका बिनास होता है जिसे प्रकार ओम राम रोम नमा इस मंत्र से उच्चालन करते हुए उपद्रवकारी मेग और पाप ग्रहों का प्रभाव नष्ट हो जाता है कृतांत यम्राज का ध्यान करके शाधक छेदक अस्त्र से सत्र समुह का बिनास करे ओम नमा इस मंत्रों चालन के साथ काल भैरव का ध्यान करके मनुष्य पाप ग्रह भूत विश्ट के प्रभाव का समन कर सकता है ओम लसद दुजिः वाक्ष स्वाह इस मंत्र का ध्यान करके मनुष्य खेती बाड़ी में बिखन डालने वाले ग्रह भूत विस और पक्षियों का निवारन करे सकता है ओम फ़ खुनम नमहा इस मंत्र को रक्त वरन की स्याहि से नगाडे पर लिख करे उसे बजाना चाहे इसके सब्द को सुनकर पाप ग्रह आदी सभी उपद्रवकारी तत्व भैभीत हो जाते हैं बीश्वा अध्याए पंच बक्त्र पूजन तथा सिवार्चन विधी सूजी महाराज नएम सारण में रिशियों से कहते हैं रिशियों अब मैं पंच मुक्षिब की पूजा का ब्रणन करूंगा जो साधक को मुक्ति और भुक्ति दोनों प्रदान करती है साधक को सबसे पहले निमन मंत्र से उन देव का आवाहन करना चाहे कि ओम भुरविष्ट नवे आदे भूताए सरवाधाराय मूरताई श्वाह पुनहां ओम हाम सद्ध्योजाताए नमख कह करे साधक सद्ध्योजात का आवाहन करे इन सद्ध्योजात की आठ कलाएं कही गई है इनका नाम सिध्धि, रिद्धि, धृति, लक्ष्मी, मेधा, कांथी, स्वधा और श्व्क्ति है सद्ध्योजात की पूझा करने के पश्चाद ओम सिध्धी नमह इत्याद मंत्रों से उन सभी आठ कलाओं की पूजा करने का बिदान है, तदनंतर ओम्हीम बामदेवाय नमहा, इस मंत्र से सादक बामदेव की पूजा करे, बामदेव की तीरह कलाएं हैं, जिने रजा, गरक्षा, रती, पाल्या, कांती, तृष्णा, मती, क्रिया, कामा, बुद्धी, रात्री, तरासनी, तथा मोहनी कहा चाता है इन कलाओं के अत्रक्त मनोन मने अगोरा मोहा छुदा निद्रा मृत्यू माया तथा भैंकरा नाम की आठ कलाएं हैं पुक्त समस्त कलाओं का पूजन करने के बाद सादक को ओम हैं तत्प्रशाय नमहां इस मन्त्र से तत्प्रश देव की पूजा करने चाहे उनकी निब्रती प्रतिष्ठा विद्या सांत और संप पूर्ण ये पांच कलाओं हैं साधक कलाओं की पूजा करके ओम हौम इसान आयनमहा इस मंत्र से इसान देव की पूजा करे तत्पष्टाद इसान देव की निश्चला, निरंजना, शिशनी, अंगना, मरीच और ज्वालनी नाम की जो छे कलाओं हैं उनकी पूजा करके पूजन पूर्ण करे सूध जी माराज कहते हैं हेरिशियों अब मैं सिव की अर्चन का व्रणन करूँगा जो भुक्ती और मुक्ती दोनों प्रधान करने वाली है बारह अंगुल के माप में बिंद द्वारा भगवान सिव की मूर्ति बनानी चाहे उनमें सांत सर्वगत और निराकार का चिंतन करना चाहे बिंद द्वारा बनाए गए मूर्ति में उपर की और पांच बिंद लगाने चाहे जो शिव का मुक्ष है वह छोटे आकार में होना चाहे और नीचे की और मूर्थी के अनुशार बिंदू लगा कर बड़े बड़े अंग बनाने चाहे मूर्थ के अदो भाग में छटा बिंदू विसरग के साथ होना चाहे जो अस्त्र है उसके साथ फ्रव लिखा हुआ होना चाहे यह महा मंत्र है और संपूर्ण अर्थों को देनी वाला साथक मूर्थ के उर्दो भाग से लेकर मूर्थ के चलन प्रियंत अपने दोनों हाथों से इसपर्च करे और महा मुद्ब्रा दिखाए उसके बाद संपूर्ण अंगों से नियास करना चाहे तदरंतर वहा अस्त्र मंत्र ओम फट का उचार्ण करता हुआ दहने हातिली से इसपर्च करके शोधन करे उसके बाद कनिष्ठा अंगोली से लेकर महा मंत्र से ही तरजनी अंगोली तक नियास करे अब मैं हिर्दे कमल की करनिका में पूजन विदी बताऊंगा उसमें धर्म ज्यान वैराग ऐस्वर्याद की अर्चना करें सर्व प्रथम आवाअन स्थापन पाद्य और ज्याद से पूजा करके अगन में आहुत देने की विदी कही गई है सादक को पूजास्थल पर अगनी प्रजोलित करने के लिए ओम फट मंत्र से एक कुंड का निर्मान करे ओम हूम इस कवच मंत्र से उस कुंड का अभ्युक्षन करके मानसिक रूप से उसमें सक्ति का विन्यास करे उसके बाद उसको फिर्दै अत्वा सक्ति पूड में ख्रमसा ग्यान रूपी तेज तदा अगनी का विन्यास करना चाहे उसके बाद अगनी के निश्कृति संसकार को छोड़ कर गर्वाधहानादी समस्त संसकार करने का विदान है निस्कृति या मोक्ष संस्कार आहुति के पश्चाद किया जाता है इसले आहुति के पूर्व उस संस्कार का विन्यास है समस्त संस्कारों के इबाद साधक को उस प्रज्वलित अगन में समस्त अंगिक देवों के साथ मानसिक रूप से शिव को आहुति देने चाहे तदनंतर कमलांकित गरब वाले उस कमंडल में नीलकंट शिव का पूजन करना चाहे। इस मंडल के अगनिकोण में अर्द चंद्राकार खल्यानकार एक अगनिकुंड बनाना चाहे। तत्रनंतर अगनेदेव के अस्त्रों से युक्त हिर्दयाद में नियास करने का विदान है इसके बाद मंडल के अंत्रगत बने हुए कमल की करणेगा का परिश्रदा शिव की तथा जिसाओं में अस्त्राद की पूजा करें आवश्रेष्ट पंच तत्वों में इस्तित पृत से वे जल आदि तत्यों की दिख्चा बताई जाती है इन दोनों सक्तियों के लिए प्रतक प्रतक रूप से सो सो आवतियां पांच बार देनी चाहे दप्रचाद सादक पूर्णा होते देकर प्रसनता पूर्बक त्रसूली भगवान शिव का ध्यान करें उसके बाद प्रा सिव की विशेष पूजा में शादक को चाहे कि वह प्रतम ओम हाम आत्म तत्वाय स्वाह ओम हीम विद्या तत्वाय स्वाह ओम हुम शिवत तत्वाय स्वाह ऐसा उच्चारन करके आजमन करें उसके बाद उसे मानसिक रूप से करनेंद्र का असपर्च करना चाहे उसके बा ओम्हाम नमहा सर्वमात प्रव्यह स्वधा इन मंत्रों से तरपन करें इसी रीति से पिता पिता महा प्रमाता महा तथा ब्रिद्ध प्रमाता महा आधिका भी तरपन करें और फिर प्राणायाम करना चाहिए पूजन विधान ब्रणन करते हुए सूद जी महराज कहते हैं रिसियों उसके बाद आच्मन तथा मार्जन करके साधक को शिव के गायत प्रिमंत्र का जब करना चाहे वहां मंत्र इस प्रकार से है अर्थाते प्रणव से युक्त हाम बीज सक्ति से संपन उन महेश्वर का हम सभी चिन्तन करते हैं वाणी की पवित्रता के लिए उनका हम ध्यान करते हैं वे रुद्र हम सभी को सनमार्ग पर चलने के लिए प्रेर्णा प्रदान करें शिव गायत्र मंत्र जबके पश्चाल सूर्यों पस्थान करके सूर्य मंत्रों से शूर्य रूप सिव की पूजा करने चाहे उन मंत्रों का सुरूप इस प्रकार है इस पूजा के बाद क्रमसह नाम के आदी और अंत में ओम नमह शब्द का प्रियोग करके दंडी तथा पिंगल आदी भूत नायकों का अस्मरन करके अगनी आदी कोणों में विमला आये नमह इसान आये नमह आदी मंत्रों से क्रमशह विमला और इसान सक्तियों की स्थापना करके पूजा करने चाहे ऐसा करने से उपासक को परम शुक की प्राप्ति होती है इन सक्तियों की पूजा के लिए प्रथक प्रथक बीज मंत्र निर्दिष्ट हैं यथा ओम राम पद्माए नमहा अगनी कूण में करम शहा ओम रेम दीपताए नमहा ओम रोम सुक्त्माए नमहा ओम रेम जयाए नमहा ओम रेम भद्राए नमहा ओम रोम विभूते नमहा ओम रोम विमलाए नमहा ओम रम अमोधिकाए नमहा ओम रम विद्धताए नमहा ओम रम सरवतो मुख्याए नमहा इसके बाद सिवकार शिवस्तु सूर्य प्रतिमां को सूर्य आसन प्रदान करके राम भरीम रूम शह इस मंत्र से भगवान सूर्य की अर्चना करें और फिर निमन मंत्र से नियास करें ओम आम भूर भूवश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्व नमहा, सादक को अंग न्यास के पश्चाद, निमन मंत्रों से सूर्याद सभी नव ग्रहों की मानसी पूजा करने चाहे, इस प्रकार सूर्य देव आदि की पूजा करके सादक को आजमन करना चाहे, इसके बाद वहा कनिष्ट का आदि अंगुलियों में करन्यास तथा पुनह निमनांकित मन्त्रों से अंग न्यास करे, ओम हाम भुदयाय नमहा, ओम रिम सरसे स्वाह, ओम हूम सिखाय वसट, ओम हैं कवचाय हूम, ओम हाम नेत्रत्रत्रयाय वसट, ओम हां अस्त्राय फट, उसी जल से अपने सरीर का प्रोक्षन करना चाहिए। उसके बाद वह साधक शिव सहित नंदी आधी की पूजा करे। ओम हम सिभाय नमह मंत्र से पद्व में इस्तित सिव की पूजा करके नंदी महाकाल गंगा यमना स्तरश्वती स्त्रेवत्ष वास्त देवता ब्रह्मा गणपती तथा गुरु की भी पूजा करे। उसके बाद साधक को पद्म के मध्य में सक्ति एवं अनंत देव की पूजा करके पूरुब दिसा में धर्म, दक्षण में ग्यान, पश्चिम में वैराग्य, कुत्तर में अईस्वर्य, अगनिकोण में अधर्म, नैरित्य में अग्यान, वायब्य में अवैराग्य, इशान में अनाइश्वरिय पद्म की करनिका में वामा और येश्ठा इसके बाद पूर्व आदि दिशाओं में रौद्रे काले सिवा तथा असिता आदिसक्त्यों की पूजा करने का विधान है उसके बाद सादक को शिव के आगे इस्तित्थ पीट के मध्य ओम होम कलविक्रने नमहा ओम रोम बलविक्रने नमहा ओम रोम बलविक्रने नमहा ओम रोम बलप्रत मन्ने नमहा ओम सरव भूत दमन्ने नमहा ओम मनोन मन्ने नमहा इन मंत्रों से कलविक्रने एवं बलविक्रने आदिकी पूजा करें सादक भगवान सिव के लिए आसंग प्रदान कर महा मूर्त के स्थापना करें तदनंतर मूर्त के मद्य में सिव को उद्धिष्ट करके आवाहन स्थापन सन्निधान सन्यरोध सगली करन आदी मुद्ब्रा दिखाएं और अर्गे पाद्य आच्मन अभयंग उद्ध्वर्तक तथा अश्टनानी जल समर्पित करें एवं अरण मन्थन करके पुझ्य देवों को वस्त्र गंद धूप दीप और नैवेद्ध में चरु शमर्पित करें नैवेद्ध के अनंतर आच्मन दे करके मुख शुद्धी के लिए तामूल करोध गर्दन छत्र चामर यग्यो पवीतादी को पुरदान करें उसके बाद साधक आराद्य के साथ तदाकार होकार उनका जप करें और बिनम्र भाव से इस्तुतिकर उन्हें प्रणाम करें चतुरदिक पूणों मद्यभाग तथा पूरबाद दिसाओं में अगनी आदे दिख देवताओं तथा इनव्राद दिख वालों की पूजा करने चाहे तदनंतर उसको उन्हें देवों के मद्य स्थित चंड़ इस्वर की पूजा करके द्रमाल समर्फित करना चाहे उसके बाद वह निमनांकित स्थुति से छमापन करके उनका विसर्जन करें विसर्जन मन्त्र निमन प्रकार से हैं ति ओम गुह्याति गुहिय गोप्त्रप्तम ग्रहानस्त्मत्कृतम जपम सिध्धिरभवत मेदेव त्वत्प्रशादा त्वैस्थिति हैं यदकिंचित क्रियते करम सदा सुकृत दुस्कृतम तन्मेशिव पदस्थास्थ रुद्र छपय संकर शिवुदाता सिवह सर्व मिदं जगा सिवो जयति सर्वत्र यह सिवा सोह मेवच यतकृतम यतकरिस्यामी तत सर्वं सुकृतम तब त्वम्त्राता दिश्पनेता चनान्योन आथोस्ति में सिवुद्र अर्थात है प्रभो आप गुहिय स्वे गुहिय तत्तों के संप्रक्षक हैं आप मे मेरे केवे जब को स्विकार करें मुझे सिद्धी प्राप्त हो आपकी किरपा से आप में मेरे निष्ठा बने रहें मेरे द्वारा सरवदा पाप पुण रूप जो कर्म किया जाता है उसे आप नश्ट करें मैं आपके इनकल्यान कारी चरणों में पड़ा हूं आप अपने जो कुछ मैंने किया है और जो कुछ भविस्य में करूंगा वह सब आपके द्वारा ही किया हुआ है यह रक्षक आप मेरे रक्षक हैं आप विश्वनायक हैं हे सिब आपके अत्रिक्त मेरा कोई स्वामी नहीं है भगवान स्री हरी ने कहा इसके बाद मैं सिब पूजा की द पर करने चाहे और साधक पूरबात जिसाओं में इनब्राद से भी दिखपालों की पूजा करें। उन तत्तों में प्रिथिवेजल तीजवाय और आखास पंच महाभूत हैं। में गंद्रस होफ स्ब्थासब्द ये उनकी पांच अनुमात प्रायें हैं। इसके अत्रिक्त मन बुद्धी चित और अहंकारे अंतक करने चतुष्टई है इसके उपर पुरुस्ति इस्तिती है इने को शिव कहा जाता है इन तत्वों के साथ राग विद्या कल्प काल नियंत माया विस्ति विद्या इस्वर और शदासिव जो सब के मूल है उनकी भी पूजा करने चाहे इन समस्त तत्वों में जो सिव और शक्ति अर्थाद पुरुस इवं प्रकृति का तत्वा अनुस्ति है उसको जानकर ग्यान इसाथक जिवन मुक्त होकर शिव शरूप हो जाता है इन तत्वों में जो सिव तत्व है वही विष्णु है वही ब्रह्मा है और वही ब्रह्म तत्व है भगवान सदासिव मंगल मैं ध्याना शरूप इस प्रकार है कि वे देव पत्मासन पर विराजवान रहते हैं उनका प्रशाद मुद्रा सक्ति सूल तता खडवांग और बाम भाग की और सर्प अक्षमाला डमरु नील कमल तता स्रेट बीज पूरक इस्तित रहता है इच्छा ग्यान और क्रिया नामक तीन सक्तियां उनके तीन नेत्र हैं ऐसे वे देव सरवदा कल्यानकारी भावना में अवस् सदा सिब कहा गया है ऐसे मूर्दिमान देव का चिंतन करने वाला साधक सदैव काल से अभय रहता है इस प्रकार से वपासना करने वाले साधक की न तो अकाल मृत्य होती है और ना है सीत तथा उष्णाद कारणों से ही उसकी मृत्य होती है 24. भगवती तरिपुरा तथा गणेस आदे देवों की पूजा कहुंगा जो अपने भक्तों को सरवदा अभीष्ट प्रदान करने वाली तथा स्त्रेष्ट है सादक को सबसे पहले गनपती देव के आशन एवम उनके मूर्तु स्वरूर का पूजन करके न्यास पूरवक उनकी पूजा करने चाहे सादक को गाम आधी बीज मंत्रों से निमन रीत से फिर्दया दिन्यास करें इसके बाद सादक को ओम दुरुगा याँ पादुका आभ्याम नमः ओम गुरु पादुका आभ्याम नमः इन मंत्र से दुरगा और गुरु की पादकाओं को प्रणाम करके देवी त्रिपुरा के आसन और मूर्ति को प्रणाम करना चाहे उसके बाद ओम रेम दुरगे रक्षणी इस मंत्र से हिरदयाद नयास करें और फिर इसी मंत्र से रुद्र चंड प्रचंड दुरगा, चंडोग्रा, चंड नायका, चंड चंड वती, चंड रूपा, चट्रिका तथा दुरगा इन नो सक्तियों का पूजन करें उसके बाद वज्र खडग आदि मुद्राओं का प्रदर्शन करके अगनी कोण में सदाशिब आदि देवों की पूजा करें अताह सादक पहले ओम सदाशिब महा प्रेद पत्मासनाय नमहा कहकर प्रणाम करें उसके बाद एंग क्लीम स्रॉम त्रपुराई नमहा यहा मंत्रो उसके बाद भगवती त्रपुरा के पत्मासन मुर्ति और घ्रदयाद अंग को प्रणाम करें तत्पष्टाद उस पद्मपीट पर ब्रह्मानी माहिश्वरे कौमारी वेष्णवी बाराही इंद्रानी चामुंडा और चंड का इन आठ देवियों की भी पूजा करें इन द पूजा के पश्चाद रीति प्रीति कामदेव, पंचबान, योगनी, बटुक, द्रुगा, विग्विन राज, गुरु और छेत्रपाल देवों का भी पूजन करने का विदान है हे रिसियों पूजन भी करना चाहिए 27 वा अध्याय सर्प एवं विसेले जीव जनतों के विसको दूर करने का मंत्र वरनन, सूद जी के द्वारा रिश्यों को वरनन किया जाता है तो सूद जी ने कहा कि अब मैं सर्पाद विभिन विसेले जीव जनतों के काटने से कष्ट पहुंचने वाले विसको दूर करने में समर्थ मंत्र को कह रहा हूँ जो इस प्रकार है कि ओम कने चिकीन कक्वाने चरवाने भूत हारने फणे विसीने ब्रत नारायने उमेदह दह हस्ते चंडे रौद्रे माहे स्वरी महा विमुक ज्वाला विमुक संकु करने सुक मुणडे शत्रुम हनहन सर्वनासने स्वदेह सरवांग सोनितम टन रिक्षसी मनशादेवी सम्मोहय सम्मोहय दौद्रस्यहरतय जाता रौद्रस्यहरतय स्थता पृद्रो रोध्रेन रूपेन तंदेवी रक्ष रक्ष माम्हुं माम्हुं फवट ठोठ सकंद मेखला वालक ग्रह सत्र विसहारी ओम साले माले हर हर विसोंग कार रह विसवेगे हाम हाम शबर हुम हुम शबर आकोल वेगे से सरवे विन्चमेग माले सरव नागाद विसहरणम इस मंत्र का प्रियोकरते समय माहेश्वरे उमादेवी से प्रार्थना करें कि हे माउमे तुम रुद्र के हिर्दे में उत्पन्वी हो और उसी में रहती हो तुम्हारा रोद्र रूप है तुम्हें रोद्री भी कहा जाता है तुम्हारा मुखिजवाला के समान जाजवल्यमान है तथा तुमने अपने कटिक प्रदेश में चुद्र घंड का लगी करधनी पहन रखी है तुम भूतों की प्रिय हो सर्पों के लिए विस्तरूपिनी हो तुमारा नाम ब्रत नारायनी है तथा तुम्हें सुक मुंडा हो और कानों में संकु पहने हुई हो थे विसाल मुख वाली मा भगवती भैंकर एबं प्रचंद सुबाव वाली चंडादेवी हाथ में ज्वलन स सकती पैदा करने वाली सत्रुका हननकर मा हननकर हम हर प्रकार के विशयों से रख्षित हों हमारे रख्चा करो के देवी मेरे सरवांग में फैले हुए विसको प्रभावहीन कर दे मा उस विसको तुम देख रही हो शम्मोहन करो उसका तुम मेरी रख्षा करो रख्षा करो इस प्रकार प्राव्जना इभ़म चिंतन करे उसके बाद रूम-माम-फ।-फ।-वफ।-थ। इसका उच्चारन करें तता इसकन्द की मेखला रूब्फी बाल ग्रहों शत्रों और विशों का हरण करने वाली हे साला माला नाना प्रकार के विशों के वेग का हरण करें हरण करें और हाम हाम सिवर हुम हुम शबरी कहकर बेग पूर्ण सक्ति सालिलमें गती सीलों में अगती सील सरवत्र व्याप्РИ मेग माला शरूपने देवे मेरे सबी नागादी विसजनतों से उत्पन विसका हरन करो मां इस प्रकार चिंतन और प्रार्थना करते हुए रोगी के प्रति इस प्रशाद करते हुए मंत्र पाठ करें 28. अध्याय श्री गोपाल जी की पूजा त्रे लोग के मोहन मंत्र तथा स्रीधर पूजन विधी 29. सूजी माराज कहते हैं रिशियों मैं भोग और मोक्ष प्रदान करने वाले स्रीधोपाल तथा भगवान स्रीधर विष्णो की पूजा का ब्रणन कर रहा हूँ 29. इसे सुने 29. मंडल के अगनि आदिकोणों में और दिसाओं में परम भागवत नारद शिद्ध तथा गुरु एवं नल कूबर का पूजन करें 29. पूरुब दिसा में विष्णु विष्णु तपा तथा विष्णु सक्ति की अर्चना करने चाहें 30. इसके बाद विष्णु के परिवार की पूजा अर्चना करें 30. मंडल के मद्य में सक्ति की और कूरुम अनन्त पृतिवी धर्म ज्यान तथा वेराग्य अगनि आदिकोणों में पूजा करें 30. वाइब कोण के साथ उत्तर दिशा में प्रकासात्मक एवं एस्वर की पूजा करें 30. गोपी जनवल हवा एस्वाह यह गोपाल मंत्र है 30. मंडल की पूरुक दिशा से आरहंब करके क्रम सा आठों दिशाओं में जामबवती और शुशीला के साथ रुपमनी शत्यभामा सुननदा नग्नजिती लक्ष्मना और मित्र बिंदा की पूजा करनी चाहे 30. श्री गोपाल जी के संख चक्र गधा पत्म मुसल संख खडग पास अंकुस स्रीवत्ष कोस्तुब मुकुट बनवाला आदि धोजा बाहक दिखपाल कुमदादिक और विस्वक सेन का भी पूजन करें 30. श्री रक्ष्मजी सेथ स्रिकिष्ण की अर्चना करने चाहे गोपी जनवल्भ के मंतर जपने से तता उनका ध्यान करने से एवं उनकी पूजा करने से सादक सभी कामनाओं को पूर्ण कर लेता है ये मंत्र समस्त्र पयोजनों को पूर्ण करने वाले हैं सूद जी माराज कहते हैं अब मैं स्रीधर भगवान की मंगल मैं पूजा का ब्रनन करता हूँ आप दिहान से सुने सादक को सर्व प्रथम आम स्राम प्रतयायन महा आम स्रीम स्रशेश्वाह आम स्रोम सिखाय वसठ आम स्रैंक अब चाय हूं आम स्रोम नेत्रत्रया वसठ आम स्रह अस्त्राय फट इन मंत्रों से अंगन्याज और करन्याज करना चाहे ततननत्र भगवान को शंक चकर गदा सरूपने मुद्रा प्रतर्शित कर शंक चकर च्क तता गदापदमसे सोवित आत्मसरूप और स्रेधर भगवान प्रशोत्तम का ध्यान करना चाहे उसके बाद स्वस्तिक या सर्वतो भद्र मंडल में स्रेधर देव की पूजा करने चाहे सर्व प्रथम सारंग धनुस दालन करने वाले देवाद देव भगवान विश्णु के आसन की पूजा करने चाहे ओम स्रेधर सन देवता यह गच्छो इस मंत्र से आभान करके ओम समस्त परिवाराय चुतासनाय नमहा ओम धात्रे नमहा ओम गंगाय नमहा ओम यमनाय नमहा ओम आधार सक्ते नमहा ओम कूरमाय नमहा ओम अनंताय नमहा ओम प्रतिव्य नमहा ओम धरमाय नमहा ओम ज्यानाय नमहा ओम भैराग्याय नमहा ओम अधरमाय नमहा ओम अज्यानाय नमहा ओम अभैराग्याय नमहा ओम अनैस्वर्याय नमहा ओम कंदनाय नमहा ओम नालाय नमहा ओम पद्माय नमहा ओम उसके बाद हरिका आवाहन करके उनकी पूजा करें जिनके मंत्र निमन प्रकार से हैं जिनके मंत्र निमन याल से मुणाओ निमन अइस्प्राई निमन विंत्र सरीक्षाई निमन यमाने नमा अम यमाय है नमाएपिटांबराय नमा है नमा यम है नमाईप एसानाय है अम अनन्ताय नमा, अम ब्रह्मने नमा, अम सत्वाय नमा, अम रजसे नमा, अम तमसे नमा, अम विस्प्वक्त सेनाय नमा, इत्याद मंत्र से सटंग न्यास, अस्त्र पूजा तथा उक्त देव परिवार की पूजा करनी चाहे उसके बाद सपरिकर भगवान विष्णु का अविसे करके वस्त्र यग्योपवेद गंद पूस्प धूप दीप तथा नविध्य निवेजित करके प्रदक्षना करें मूल मंत्र का जब 108 बार करके जब अविष्ट देव भगवान स्रधर को समर्कित कर दें उसके बाद विद्वान साद को चाहे कि मुहुर्थ वर अपने हृदे देश में इस्तित विसुद्ध स्पटिक मन के समान कामतिमान करोडों सूरे के समान प्रभावाले प्रसन्न मुखसों मेर मुद्रा भावाले चम चमाते हुए धवल मक्राकरत कुंडलों से सुसोबित स्री निवासाय दिवाय नमह स्री पतै नमह स्री धराय ससांगाय स्री प्रदाय नमो नमह स्री वल्लभाय सांधाय स्री मतेज नमो नमह स्री परवत निमासाय नमह स्रेयस कराय चम स्रेयसाम पतै चेब यास्त्रयाय नमो नमह स्तोत्रम कृत्वा नमस्कृत्य देव बिसर्ज एत। इतिरुद्र समाख्याता पुजा विष्ण और महात्मनह। यह करोति महावाः भक्त्या सोयाति पर्ममपतम। हे देव आप लक्ष्मी निवास और स्रीपती हैं आपको मेरा नमस्कार आप स्रीधर हैं सारंग पानी हैं सादक को लक्ष्मी प्रदान करने वाले हैं आपको मेरा प्रणाम आप स्रीवत्तव हैं स्रीवल्लव हैं सांति स्रूप हैं तसा ऐस्वर संपन देव हैं आपको मेरा आप स्री प्रवत पर निवास करने वाले हैं समस्त मंगलों के श्वामी हैं सर्व कल्यान करता हैं तथा सर्व मंगला अधार हैं आपको मेरा बार बार नमश्कार हैं आप कल्यान और ऐस्वरे प्रदान करने वाले हैं आपको मेरा प्रणाम आप सरन देने वाले तथा सर्व स् हैं आपको मेरा भारां भार प्रणाम इस प्रकार देव की नमन के उनका विश्ण करना का चाहे수ाति भच्ति पूर्वक पूजा को प्रकासित करने वाला इस अध्याय का पाड़ करता है वह इस लोक में समस्त पापों से मुक्त होकर अंत में विष्ण के परंपद को प्राप्त होता है भगवान रुद्र ने कहा है जगत के स्वामी पुनहां उस परकार की पूजा विदि को बताने की किरपा करें जिसके द्वारा इस अत्यंत दुस्त पर्भव शागर को पार किया जा सकता है तब भगवान स्रीहरजी ने कहा कि हे ब्रस्वत ध्वजे मैं विष्ण देव के पूजन विधान को कह रहा हूं उस भो और मोक्ष को देने वाला वहां है हे रुद्र सर्वप्रथम मनुस्य को इश्णान करना चाहे तर्वंत्र ना चाहे उन विष्ण देव के मूल मंत्रों को कह रहा हूं सुनो ओम श्राइम स्रीध्रथराय विष्णावये नमहा यह मंत्र देवा दयव परमेश्थर विष्ण का वाचक है या समस्त factorshiftों को हरन करने वाला है सभी ग्रहों का समन करता है या सर्भ पाप बिनाशक और भुक्ति मुक्ति प्रदान करने वाला है। भुक्ति मुक्ति प्रदान करने वाला है। भुक्ति मुक्ति प्रदान करने वाला है। भुक्ति मुक्ति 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 प्रदान करने वाला है। उसके बाद स्रिष्ट तता संभार करने वाले सभी पापों को दूर करने वाले प्रमेश्ट भगवान विश्णु का मंडलों में आवाहन करके इस विदी से उनका पूजन करना चाहे। जिस प्रिकार स्रवप्रतम अपने सरेर में न्यास किया जाता है। उसे प्रिकार प्रतिमा में भी स्रवप्रतम न्यास करना चाहे। तत्वश्चाद मद्रका प्रतर्शंकर अर्गे पाद्याद उप्चारों को अर्पन करना चाहे। उसके बाद श्नान वस्त्र आच्मन गंद पुस्प धूप दीव तता नविद्य रूप में चरो अर्पित करके उन देवी की प्रतक्षिना करनी चाहे। तदनंतर उनके जब करके उस जब पूजन को उन्हें ही समर्पित कर देना चाहे। हे ब्रशवत भजे उन स्रिधर की पूजा करने के मूल मंत्र से करने चाहे। इस समय मैं उन मंत्रों को भी कह रहा हूँ जिनके न्यास तथा विष्ण के परिवार देवता और आयुद आदे की पूजा करना उप्युक्त कहा गया है। कुने आप सुने.. नारदाय नमा, ओम पूर्व दिश्य भ्यो नमा, ओम पूर्व सिद्धे भ्यो नमा, ओम भगवते भ्यो नमा, ओम गुरुभ्यो नमा, ओम परम गुरुभ्यो नमा, ओम इंद्राय सुराधी पताई सबाहन परिवाराय नमा, ओम अगनय तेजो दिपताई सबाहन परिवाराय आम निर्रतै रक्षो दिपतै सबाहन परिवाराये नमहा, आम बरणाय जला दिपतै सबाहन परिवाराये नमहा, आम वाय वेप्रणा दिपतै सबाहन परिवाराये नमहा, आम सोमाय नक्छत्रा दिपतै सबाहन परिवाराये नमहा, आम इसानाय विद्या दिपतै सरव सबाहन ओम अनन्ताय नागादी पताय शबाहन परिवार आये नमहा, ओम ब्रह्म्हने लोकादी पताय शबाहन परिवार आये नमहा, ओम वज्ज्राय हुम फट नमहा, ओम सक्ते हुम फट नमहा, ओम दंडाय हुम फट नमहा, ओम खडगाय हुम फट नमहा, ओम पासाय हुम फट नमहा ओम धजाय होम फटनमा, गम गदाय होम फटनमा, ओम त्रसुलाय होम फटनमा, ओम चक्राय होम फटनमा, ओम पदमाय होम फटनमा, ओम बाम विश्वक्त से नायन महा के महादेव इस प्रकारिन मंत्रों से अधिकारी मनुष्ट को चाहे कि वे विष्णु के विभिन अंगों की पूजा करे तदरंत्र ब्रह्मस्त रूप भगवान विष्णु का पूजन करके इस इस्तुतिचे उन अभिनासी प्रमात्मा प्रभू का इस्तवन करे इस प्रभू के विष्णु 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 के विष् प्रुद्र बंध्याया सर्वेसाय नमो नमहा सर्व लोह कितार्थाया लोका दक्छाय वै नमहा सर्व गोप्त्रे सर्व कर्त्रे सर्व द्रुष्ट बिनासने बरप्रदाय नहांताया वरेनाय नमो नमहा सरण्याय सुरूपाया धर्मकामार्थ दायने 32 वां अध्याय पंच तत्वार चन विधे भगवान महेश्वर ने कहा हे संक चक्र कदादर प्रफो आप पंच तत्वों की उस पूजा विधी को मुझे बताने की किरफा करें जिसका ज्यान प्राप्त कर लेने मात्र से हे मनुष्य परमपद को प्राप्त कर लेता है तब भगवान स्रीहर ने कहा कि हे सुब्रत शिव मैं आपसे पंच तत्व पूजा विधी को कह रहा हूँ यह दिव्य मंगल सुरोप कल्यान कारी रहश्य पूर्ण स्रेष्ठ तथा अभिष्टकों की सिद्धी करने वाली है हे महादेव ऐसे उस परमपविक्प्र कलिदोस विनाशक पूजन विधिका आपस रवन करें हे सदासिव एक ही प्रमात्मा जो बासुदेव स्रीहरी हैं वेही अभिनासी शांत सनातन सत स्वरूप हैं वे धुरूब हैं, सुद्ध हैं, सर्व व्याप्त तथा निरंजन हैं वेही विष्टकों देव अपने माया के प्रभाव से पांच प्रकार से अभस्थित हैं वे जगत का कल्यान करने वाले हैं, वे अदुतीय विष्टकों हैं वासुदेव शंकरसन प्रद्युम्न अनिरुद्ध तथा नारायन रूप से पांच रूपों में इस्थित हैं हे ब्रशवध्भज जनार्दन विष्टकों के उक्त पंच रूपों के बाचक मन्त्र इस्प्रकार से हैं ओम अम बासुदेवाय नमहा, ओम अम संकरशनाय नमहा, ओम अम प्रद्युम्नाय नमहा, ओम अनिरुद्धाय नमहा, ओम ओम नारायनाय नमहा ये पाँच मंत्र उक्त पाँच देवताओं के बाचक हैं जो सभी पातक महापातकों के विनाशक पुल्ने जनक हैं तथा समस्त रोगों को दूर करने वाले हैं अब मैं आपसे मंगल मैं पंच तत्वार्चन विधी को कह रहा हूं हे शिव उसको जिस विधी से और जिन मंत्रों के द्वारा संपन करना चाहे आपको सरवन करना ता हूँ आप मैं करें इन पाँच देवों की पूजा में सरव प्रथम श्नान करके विधिवत संध्या करने चाहे तदनांतर हात फैर धोकर पूजागरह में प्रवेश करके चौम रम इन मंत्रों से शोशना दिक्रिया करें हे वासुदेव कृष्ण जगत के स्वामी पीत बर्न के कौशे वस्त्रों से विहूशित सहस्त्रों सूरे की किरणों के समान तेजस रूप तथा देदिप्यमान मकराकृत कुंडलों से शुशोवित हैं ऐसे उन भगवान वासुदेव स्त्रों का अपने हृदय कमल में ध्यान करना चाहे उसके बाद भगवान संकर्षण का ध्यान करें उसके बाद यसाक्रम प्रद्युम्न अन्यरुद्ध तथा स्रेमन नारायन के स्वरूप का ध्यान करके उन देभाद देव से प्रादुर भूद इंद्राद देवों का ध्यान करके मूल मंत्र के द्वारा दोनों हातों से व्यापक रूप में करन्याज करें उसके बाद अंगन्याज के मंत्रों से अंगन्याज करें हे महादेव शुब्रत उनन्यास एवं पूजा के मंत्र इस प्रकार से हैं ओम ज्यानाये नमहा ओम बेराग्याये नमहा ओम एस्वरियाये नमहा ओम अधरमाये नमहा ओम अज्यानाये नमहा ओम अनैस्वरियाये नमहा ओम अम अरक मंदलाये नमहा ओम शोम सोम मंदलाये नमहा ओम बंभ बन्ह मंदलाये नमहा ओम वासुदेवाये नमहा परब्रह्मने श व्यापने सर्वदेवाध्यव नमाहा पांच जन्याय नमाहा ओम सुदर्शनाय नमाहा ओम गदाय नमाहा ओम प्द्म्हाय नमाहा ओम स्रिये नमाहा ओम स्रिये नमाहा ओम पुष्टे नमाहा ओम यते नमाहा ओम सक्ते नमाहा ओम प्रिते नमाहा ओम इंद्राय नमाहा ओम उसके बाद उम पध्माय नमह ऐसा कहकर स्वस्तिक और सर्वतो भद्राद मंडलों का अंद्रमान करके उस मंडल में उनी मंत्रों से देवों का पूजन करना चाहे मूल मंत्र से पाद्याद्य का नवेदन करके स्नान वस्त्र आज्मन गंध कूश्प धूप दीप तथा नवेद्य प्रदान करके नमस्कार तथा प्रदक्षन करने चाहे हे संकरे इसके बाद यथा सक्ति मूल मन्त्र का जप करके उसे प्रभुको शमर्पित करदें तदनंत्र भगवान वासुदेव का स्मर्ण करें इस इस्तोत्र का पाट करना चाहे कि ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमह शंकर सनायच कि प्रद्युम्नायाति देवाय अनरुद्धाय नमो नमह नमो नाराय नायव नाराय नाम पतै नमह नरपुज्याय कीर्थ्याय स्तुत्याय परधाय चो अनादे निदनाय पुरानाय नमो नमह स्रष्टि संभार कर्त्रेच ब्रह्मना पतै नमह नमो बैवेद वेद्याय संख चक्र गदाधर कलिकल्मश हंत्रेच सुरेशाय नमो नमः संसार व्रक्षत छेत्रेच माया भेत्रे नमो नमः बहुरूपाय तीर्थाय त्रगुणाय गुणाय च ब्रह्म विष्ण विशूरूपाय मोक्षदाय नमो नमह मोक्षद्वाराय धर्माय निर्वानाय नमो नमह सर्वकाम प्रदायेव प्रभ्रह्म स्वरूपिने संसार सागरे घोरे निमग्नमाम समुध्धर त्वदन्यो नास्ति देवेस नास्ति त्राता जगत प्रभों त्वामेव सर्वगं विष्णुं गतोहं सरणं गतः ज्ञान देप प्रदानेन तमो भुक्तं प्रकाशय ह। हे वाशुदेव हे संकर्षण आपको प्रणाम आपको नमश्कार हे आदिदेव अनिरुद्ध आपके ले नमश्कार हे नारायन हे नर्पते आपको नमन। कीर्तन करने योग्य मनुष्ष शे पूजने इस्तुति करने योग्य बर देने वाले आदि तथा अंतसे रहित सनातं प्रभो आपको बार बार प्रणाम। स्रüş्टि आओर सम्भार करता ब्रह्मा के स्वामी तथा शंक चक्र गदाधारे वगवान विश्च्ण को बार बार प्रणाम। बार बार नमश्कार। कलिकाल के दोसंको नश्ट करने वाले देवों के इस आपको बार बार प्रणाम। सम्पूर्ण जगत रूपी मूल ब्रक्ष का छेदन करने वाले, माया का भेदन करने वाले, भोतों से रूपों को धारन करने वाले प्रभू, तीरत स्वरूप, सत्क रज तथा तमो रूप, एवं वस्तुतक नृगुन तथा ब्रह्मा विष्णु और सिव इन तीन रूपों में अवस्तित रहने वाले मोक्ष दायक भगवान विष्णु प्रमीष्वर को नमस्कार, मोक्ष के द्वार भूत धर्मत स्वरूप उंद्रिवान स्वरूप समस्त अभिष्टकों को ब्रदान करने वाले, प्रभ्रमत स्वरूप आपके लिए बार बार नमस्कार है, इस संसार सागर में डूब रहा हूँ, आप मेरा उद्धार करें प्रभो, हे देवेश्वरे, हे जगत के स्वामी, आपके अत्रिक्त मेरा कोई भी रक्षक नहीं है, सरवत्र व्याप्त रहने वाले हे भगवन विष्णु, मैं आपके सरण में हूँ, हे भगवन ज्यान रूप हे नील लोहिते, अन्य वैदिक इस्तोत्र पाटों से भी इस्तुति करके, पंच तत्तों से युक्त उन भगवान विष्णु का अपने हुर्दय में ध्यान करें, इसके बाद विसरजन करना चाहे, इस प्रकार हे संकरे, शंपूर्ण कामनाओं को प्रदान करने वाली वास दूसरों को सुनाता है, वह दिव्य लोकों को विष्णु लोक को प्राप्त करता है, इसलिए इस इस्तोत्र का पाट करना चाहे, कि ओम नमो बाशु देवाय, नमह संकर सनायच, प्रद्युम्नायात देवाय, अनिरुध्धाय नमो नमह, संसार सागरे घोरे निमक्न, आम स अमुद्धर, त्वदन्यो नास्ति देवेश, नास्ति त्राता, जगत प्रभु, त्वामेव सर्व गंबिष्णुम्, गतोहं सर्णंगतह, ज्यान प्रदीप प्रदानेन, तमो मुक्तम प्रकाशय, तमो मुक्तम प्रकाशय, तेती स्वा अध्याय, सुदर्षन चक्र भगवान रुद्र ने कहा, हे संख, गदाधर प्रभु, उस सुदर्षन की पूजा के विसेह में मुझे बताए, जिसे करने से ग्रहदोस और रोगाद सभी कष्ट विनष्ट हो जाते हैं, तब भगवान स्रीहर ने कहा, हे ब्रशबद भज, सुदर्षन चक्र की पूजा मैं कह रहा हूं, आप सुने, सर्व प्रतम श्नान करके हर का पूजन करे, साधक को चाहे कि अपने न्द्रमल एवं शुब हुर्द कमल में, भगवान सुदर्षन देव विष्ण का ध्यान करे, हे महादेव, उसके बाद मंडल में संक, चक्र, गदा तथा, पद्म धारन करन वाले सौम्य आक्रति वाले, क्रिटी भगवान विष्ण देव का आवाहन करके, गंद, पूस्प, धूप, दीप, आदी, विभिद उपचारों से पूजा करें, पूजा के अंत में मूल मंत्र का 108 वार जब करें, हे रुद्र, जो इस प्रकार सुदर्षन चकर का उत्तम प पाठ करना चाहिए, कि नमह सुदर्षन आएव, सहस्त्रा दित्य वर्चसे, ज्वाला माला प्रदीप्ताय, सहस्त्रा राय चक्छुसे, सर्व दुष्ट विनासाय, सर्व पातक मर्दने, सुचक्राय, विचक्राय, सर्व मंत्र विभेदने, प्रसवित्रे, जगध्धात् जगद विद्धान्सने नमह। पालनार्थाय लोकानाम दुष्टासुर विनासने उग्राये चेव सोम्याय चन्डाये च नमो नमह। नमस्चक्षु शुरूपाया संसार भैवेदिने माया पंजर वेत्रेचा शिवायेच नमो नमह। ग्रहाति ग्रह रूपाय ग्रहानाम पतै नमह, कालाय मृत वेचेव भीमाय च नमो नमह, भक्तानुक ब्रह दात्रेच भक्त भुगोप्त्रे नमो नमह, विष्ण रूपाय सांताय चायुदहानाम धराय च, विष्ण सस्प्राय चक्राय नमो भूयो नमो नमह, इतिस्तोत्रम बहद पुल्णं चक्रस्य तवकीर्थितं यह पठेद परया भक्त्य विष्ण लोकं सगच्छते चक्र पुजा विधिम्यस्ट्य पठेद दुद्र जितेंद्रियह सपापं भस्म साथ कृत्वा विष्ण लोका यकल्पते सूर्यों सहस्त्रों के समान जिनका तेज संपन्न सुदर्शन चक्र के लिए नमस्कार तेजस्वी किरणों वाली माला से प्रदीप्त हजारों अरे वाले नित्रस्च रूप सर्व दुष्ट विनासक तथा सभी प्रकार के पापों को नश्ट करने वाले आपको नमन हे सुदर्शन चक्र भगवान सुचक्र तथा विचक्र नामधारी शंपुर्ण मंत्र का भेदन करने वाले जगत की स्रिष्ट करने वाले, पालन पोशन करने वाले, एवं जगत का समभार करने वाले, हे सुदर्शनी चक्र आपको नमस्कार है, देवताओं का कल्यान करने वाले, दुष्ट दाप्छसों का विनास करने वाले, दुष्टों का समभार करने के लिए उग्रस सुरूप ए एद करने वाले कल्यान कारी सुदर्शन जी आपको प्रणाम। ग्रह एवं अतिग्रह सुरूप ग्रह पति कालस सुरूप मृत्य सुरूप पापात्माओं के लिए भयंग महा भयंकर आपके लिए बारवार नमन है। भक्तों पर किरपा करने वाले उनके अविरक्षक विष्ण सुरूप सान्त सुभाव समस्त आयदों की सक्ति को अपने मेधारन इस्तित कर रहने वाले विष्ण के सस्त्र भूत है सुदर्शन चक्र आपके लिए बार अमबार नमस्कार है। ये संकर सुदर्शन चक्र के इस महत्पुर्ण साले स्तोत्र का जो मनोस्य परमभक्त से पाठ करता है वह विष्ण लोक को प्राप्त करता है। चोतिसमा अध्याय भगवान है ग्रीव के पूजन की विधी भगवान रुद्र ने कहा है वुष्ण के स्गदाधर आप पुनह देवार्चन विधी को बताएं आपके द्वारा बार बार देव पूजन विधी को सुनकर भी मुझे त्रिप्त नहीं हो रही है। तब भगवान स्रीहरी ने कहा कि रुद्र देव अब मैं है ग्रीव नाम के देव के पूजन विधी को बताता हूँ। आप सुने उसके करने से जगत के स्वामी भगवान विष्ण अत्यंत संतुष्ट हो जाते हैं। हे संकर उस पूजन का मूल मंत्र है ग्रीव देव का ही वाचक है। वहाँ परम पुल्न साली मंत्र इस प्रकार है कि ओम्स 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 रसे नमह यहाँ प्रणव युक्त मंत्र सभी प्रकार की विद्याओं को प्रदान करने वाला है। आमक्चा मृध्याए नमह आमक्चीम सरसे स्वाहः आमक्चूम सिखाय वसट आमक्चम कवचाय हमय अमक्चाव नेत्रत् प्रयाए वसट आमह अस्प्रायफट इन मंत्रों से अंगयाश और करन्याश करना चाहिए। हे संकर, वे हय गरिव देव, संक कंध पुस्प, चंद्र के सद्रश श्वैटबुर्ण, कमल नालतंतो और रजत धात की कांति के समान दी कांति को धारण करने वाले, गौके दुगद की भांति और करौडों शूर के समान प्रतिभा भासित होने वाले संक चक्र गदात था चक्र से युक्त सुन्दर सुन्दर कपोलों वाले पीतांबर को धारण के भी हैं। इसके बाद हयक ग्रीव के आसन के सन्निकट अवस्तित रहने वाले जो अन्यदेव हैं उनका आवाहन करना चाहे। ओम हयक ग्रीवा सनस्य आगच्छत चो देवताह इस प्रिकार आवाहन करके स्वस्तिक या सरवतो भद्र मंडल के अंत्रगत उन देवों का पूजन करके द्वार पर धाता और विधाता की पूजा संपन करने चाहे। हे ब्रसबद्भज समस्त परिवाराय अच्चताय नमह इस मंत्र से मंडल के मध्य में भगवान विष्ण का पूजन करके द्वार पर गंगा महादेवी तथा संक एवं पद्मनामक निदी की पूजा करके अगर भाग में गरुड तथा मध्य भाग में आधार नाम वाली सक की पूजा करनी चाहिए हे महादेव तदनंतर कूर्म अनंत एवं प्रतवी का पूजन करें और अगनी कोण में धर्म नेरित्य कोण में ज्यान वाय कोण में वैराग्य तथा इसान कोण में एस्वर्य का पूजन करना चाहिए इसके बाद पूरुब दिसा में अधर्म दक् इन तीनों गुणों की भी पूजा करके मध्य भाग में ही कंद नाल और पद्म की विदिवत पूजा करें उसके बाद मध्य देश में अर्क शोम और अगनि मंडल का भी पूजन करना चाहिए विर्शबत भजल विमला उतकर्षणी ज्याना क्रिया योगा प्रहवी सत्या इस इस इयुदाय करना चाहिए और अण में आमक सक्ति को चाहा कि वन आमक सक्ति की पूजा पद्म की करणका संपर्ण करके देव के आसन का मंगल में पूजन करना चाहे इस पूजा के पश्चाद देवाद देव भगवान है ग्रीव देव का वंडल में आवाहन करना चाहे आवाहन करके समाहित होकर उनका पूजन न्यास भी करना चाहे न्यास करने के पश्चाद देवों और असरों में नमस्कृत देवाद देव परमेश्वर भगवान है गरीव का पुनाध्यान करना चाहे और संख चक्राद मंगलमई मुद्राइं प्रदर्शित करने चाहिए उसके वाद पाद्य अर्ग आजमन तथा अश्नान प्रदान करें हे ब्रिस्वध भज उन्हें वस्त्र प्रदान करने के वाद आजमन प्रदान करें उनको शुंदर यग्यों पवीत समर्पित करना चाहिए और उन्हें पाद्य अर्ग आज़ि प्रदान करना चाहिए अनंतर मूल मंत्र से भैरव देव को पाद्य आज़ि प्रदान करते हुए उनका विदिवत पूजन करना चाहिए हे शुव उसके बाद सुबदाय नी तथा आज़ित प्रदान करने वाली परमा देवी लक्षमीं जी की भी पूजा करें पूरुप दिसा में ओम संखाय नमह कहेकर दक्षण में ओम पदमाय कहेकर पश्चिम में ओम चक्राय नमह कहेकर उत्तर में ओम गदाय नमह कहेकर पूजा करें इसी प्रकार पुनह पूरुप दिसा में ओम खडगाय नमह से खडग की पूजा करें ओम मुसलाय नमहा से डक्षण में मुसल की पूजा पश्चिम में ओम पासाय नमहा कह करके पास की पूजा उत्तर में ओम अंकुसाय नमहा से अंकुस की पूजा और मद्यभाग में ओम ससराय धनुशी नमहा कह कर ससर धनुश की पूजा करने का विधान है इस प्रकारे हकारे क करना चाहिए इसी क्रम में ब्राह भगवान की पूजन करते भी बताते हैं तिहे रुद्र पुनह पूरबाद चार दिसाओं में स्त्रेवस्थ कौस्तुभ बर्माला और मंगल मैं पीतामबर की पूजा करके पुनह संक चक्र गदाधारी भगवान है ग्रीप की पूजा करें उसके बाद ओम ब्रह्मने नमह से ब्रह्मा जी की ओम नारदाय से नारज जी की ओम सिध्धाय नमह कहकर शिद्धेस्वरों की ओम गुरुज्यो नमह कहकर के गुरुओं की ओम परम गुरुज्यो नमह कहकर के परम गुरुओं की ओम गुरुपादकाध्याम नमह कहकर के इन मंत्रों से पूरबाद दिसाओं से उर्द्व दिसाप्रियंत इंब्र अगनियाद सभी दिख देवताओं की पूजा करने चाहे उसके बाद ओम बज्राय नमहां ओम सक्तेय नमहां ओम धंडाय नमहां ओम खटगाय नमहां ओम पासाय नमहां ओम धोजाय नमहां ओम गदाय नमहां ओम त्रसोलाय नमहां ओम चक्राय नमहां ओम पदमाय नमहां इन मंत्रों से बज्र सक्ति आदि आयधों की पूजा करने चाह उसके बाद इसान कोण में विश्वक सेना आयन महा इस मंत्र से विश्वक सेन की पूजा करें उसे प्रिकार अनंत की भी पूजा करें ये व्रस्वत भज़े भगवान है ग्रीव के मुल मंत्र से गंद पुस्त धूप दीव तता नयवेद्द्य के द्वारा उनकी पूजा करने चाहे तत पश्चाद उनकी प्रदक्षना करके नमस्कार करें और यता सक्ति मुल मंत्र का जब करें उने समर्पित करतें तदनांतर देवेश्वर भगवान है ग्रीव की इस्तुति करने चाहे कि ओम नमो है सिरसे विद्याध्यक्चाय वै नमह नमो विद्या सरूपाय विद्याधात्रे नमो नमह नमह सांताय देवाय त्रगुनाय अत्मने नमह सुरा सुर निहांत्रेच सर्वदुष्ट विनासिने सर्वलो काधिपतै ब्रह्म रूपाय वै नमह नमस्वर वंध्याय शांक चक्र धरायच नमा आध्याय दान्ताय सर्वसत्व हितायच द्रगुनाय गुनाजेव ब्रह्म विष्कम स्वरू पिने कर्त्रे हर्त्रे सुरेशाय सर्वगाय नमो नमह सर्व विद्याधिपती अश्प्रशिर भगवान को नमस्कार थे विद्या सुरूप विद्या प्रदायक उनदेवों के लिए भारबार नमन है सांत स्वरूप त्रिगुनात्मक सुर्व तथा असरों का निग्रह करने वाले सभी दुष्टों का विनास करने वाले सर्व लोका दिपती ब्रह्म स्वरूप उनदे भय ग्रेव के लिए नमस्कार है महेश्वर के लिए भी वन्दनिय शंक चक्रधारी जगत के आदिक कारण परम उदार तथा सभी प्राणियों का हित करने वाले देव के लिए नमस्कार है त्रगुनात्मक त्रगुनातीत ब्रह्मा विष्णुस्वरूप जगत के स्रिष्ट के करता समहरता देविश्वर तथा सर्वभ्यापक उन भगवान है ग्रेव को बारं बार नमस्कार है इस प्रकार इस्तुत करके अपने हिर्धे कमल के मद्य शंक चक्र और गदा को धारन करने वाले करोणों शूरे के समान कांति मान सरवांग सुंदर अभिनासी महिश्वर के भी इश्व देवाद देव प्रमात्मा है ग्रेव का ध्यान करना चाहे हे संकर इस प्रकार मैंने भगवान है ग्रेव की पूजा विदि का ब्रणन किया परमभक्ति पूर्वक जो इसका पाठ करता है वह परमपद को प्राप्त होता है 35. अध्याय गायत्री न्यास्त सा संध्याविदे भगवान स्रीहर ने कहा है संकर अब मैं गायत्री देवी के न्यासादिका बरणन करूँगा आप उसका स्रवन करें इसके रिशी विश्वामित्प्रदेवता सविता मस्तक ब्रह्मा और सिखारुद्री देव हैं ये विश्णू के हिरदय में रहने वाली हैं ये बिनियोग काल में एक नेत्रा हैं इनका प् गायत्री मंत्र का बार लाक जब करना चाहे इस मंत्र के त्रिपदा तθरस्पत्र आठसा टीन जरनं brain शाट चाहर होते हैं त्रिपदा के प्रतेक चरनं में आट अक्षर के अंगोष्ट भाग में, गुल्प में, मद्य में, दोनो जंगाओं में, दोनो उरु भागों में, दोनो जानुओं में, गुहस्तान में, अंड कोष्ण में, नाडी में, नाभी में, सरीर के उदर भाग में, दोनो उस्तन में, रदय में, कंठ में, ओष्ट में, मुख में, दोनो सकंद प्रदेश में दोनो नेत्रों में और भौन में था मस्तक में इन मा गायत्री का न्यास करके क्रमशह पूर्व दक्षन उत्तरता पश्टम दिसा में इनका न्यास करना चाहिए हे रुद्र। पंडर रक्त आसब के समान रक्त क्रिश्टम स्वेत संक की आभा के समान पशाश्वेत हैं गायत्री देवी के मंत्र का जब करके मनुश्यत जिन जिन बस्तों को हाथ से इसपर्च करता है और नेत्रों से देखता है जिन जिन का अवलोकन करता है वे सभी पवित्र हो जाती हैं गायत्री से स्रेष्ट कोई दूसरा मंत्र नहीं है ऐसा समझना चाहे कि यत्प्रशति हस्तेन यत्चप्पस्यति चक्छुसा कि पूतम भवति तत्सरवं गायत्र्यान परंबेदु भगवान त्रिहर ने कहा है रुद्र अब पापनास ने संध्या की विधिका ब्रणन कर रह प्रणब मंत्र तथा, शप्त व्याहरति से युक्तु, गायत्री मंत्र का आप ज्योति रसो मृतम गुरुष्ण वरुष्प्वरों इस गायत्री सिर्के साथ तीन वार उच्छाण करके प्रणायाम करना चाहे उत्यिए, प्रणायाम के द्वार मांसक बाचग कितता कांक दोसों को भश्म कर देता हैं इसलिए यथा विदी यथा नियत सभी कालों में प्राणायाम प्रायन होना चाहिए की मंत्र अलग हैं मध्यान की अलग हैं साइंकाल की अलग हैं। रजोगुण से उत्पन होने वाले पाप, तमोगुण और अज्ञ्यान जन्य पाप, जाग्रत स्वपन और शुषुप्त की इस्तिति में होने वाले पाप, तसा काईक बाचिक एवं मानसिक ए नवों पाप इन नौ मंत्रों से भ विर्दहेत दाहने हाथ में जल लेकर उसे अब ये मंत्रित कर सिर पर छोड़ दें अगमर्शन मंत्र के तीन चैन आट अत्व बारहां आबरत करके अगमर्शन मंत्र करें इन मंत्रों से सूर्य उपस्थान करना चाहे इससे दिन तथा रात्री में किये गए समस्त पाप उसी छण नश्ट हो जाते हैं प्रातक काल की संध्या खड़ा होकर मध्यान की संध्या बैठ करनी चाहे और महाब्यारतियों अर्थाद भूरुव स्वरों से संयुक्त गायत्री मंत्र का दस बार जब करने से इस जन्म के पाप सौ बार जब करने से पूरुव जनम के पाप प्रता हजार बार जब करने से अनन्त पापों का नश्ट हो जाता है कि दसविर जन्म जनितम सतेने तूपुराकरतम प्रयुगंत सहस्त्रेने गायत्री हन्त दोस्कृतम प्रातक काल में गायत्री रक्त बरना, मध्यान काल में शावित्री शुकल बरना, और सायं काल में सरश्ट्रती क्रश्ण बरना कही गई है। संध्याओं के समय इन कथित बिदी से नियास करके बेद माता गायत्री का जब करने वाला सब प्रकार से कल्यान को काप्त होता है। प्राणायाम के अनंतर सभी अंगों में नियास करने का विदान है नियास करना चाहिए। त्रिपदा गायत्री ब्रह्मा विष्ण और सिवसुरूपा है इसके रिशी चंद और विनियोग को भली भानती जान कर जब करना चाहिए। प्रादक सभी पाफों से मुक्त होकर ब्रह्मलोक को प्राप्त करता है। परोरजसे सावदुम यहां गायत्री का तुरियपाद कहा जाता है जो व्यक्ति संदू पासन नहीं करता है उसको सुर्य देव विनियश्ट कर देते हैं। तुरियपाद के रिशी दिर्मल तता चंद गायत्री एवं देवता प्रमात्मा हैं जो मनों से योग और मोक्ष को प्रदान करने वाली प्रमस्रेष्ट देवी गायत्री का जब करता है उसके महान से महान पाफ नश्ट हो जाते हैं। प्रातह मध्यान एवं साइं इन तीनों संध्याओं में एक कजार आठ ये एक सो आठ बार गायत्री मंत्र का जब करने वाला व्यक्ति ब्रह्मलोक जाने का अधिकारी हो जाता है। 38. देवी द्रुगा का स्रूप सूर्य ध्यान तथा माहे स्वरी पूजा विधी। इस्ट से वियोग नहीं होता है। द्रुगा देवी की 18 हात हैं उन हातों में खेटक घंटा दरपन तरजनी मुद्रा धनुस भज डमरू परशू पास सक्ति मुद्गर सूल कपाल सरक अंकुस वज्र चक्र और सलाका ये सभी स्वोवित होते रहते हैं। इससे सुसज्जित उन 18 भुजा देवी का स्वर्ण करना चाहे। भगवान भासुदेव ने कहा है, रुद्र सूरे आर्चन में भगवान सूरे का इस प्रकार ध्यान करना चाहे, कि भगवान सूरे तेजस स्वरूप रक्त बर्ण वाले स्वेथ पतम परविराजमान एक चक्र वाले रत पर समासीन, दो बुजाओं से युफ्ट तथा कमल धा करने वाले हैं इस रूप में उनका सदय विध्यान करना चाहिए भगवान स्रीहर ने कहा है ये बिरसबत भजे अब मैं माहिस्वर पूजा का विधान कह रहा हूं उसे सुनो पहले श्नान तथा आजमन कर ले उसके बाद आसन पर बैठकर न्यास करके मंडल में महिस्वर की प बाहन करें मंडल के मुख्य द्वार परिष्णान गंद आदि द्वारा ओम हां गणपताई नमहां मंत्र से गणपति की ओम हां सरश्वत्ति नमहां मंत्र से सरश्वति की ओम हां नंदने नमहां मंत्र से नंदी की ओम हां महां कालाय नमहां मंत्र से महाकाल की ओम हां गंगा है कि प्रकार ओम्हाम भ्रह्मने हो उञ वह श्पधिपति की उन नमातव हो इन से अरिक कि ओम हाम अनन्ताय नमासे अनन्त की ओम हाम धर्माय नमासे धर्म की ओम हाम ज्यानाय नमासे ज्यान की ओम हाम बहराग्याय नमासे बहराग्य की ओम हाम ऐस्वर्याय नमासे ऐस्वर्य की ओम हाम अधर्माय नमासे अधर्म की ओम हां अज्यानाय नमासे अज्यान की ओम हाम अबैराग्याय नमासे अबैराग्य की, ओम हाम अनाइस्वर्याय नमासे अनाइस्वर्य की, ओम हाम उद्ध्वर चंदाय नमासे उद्ध्वर चंद की, ओम हाम अश्वत चंदाय नमासे अश्वत चंद की, ओम हाम पद्माय नमासे पद्म की, ओम हाम करनिकाय नमासे करनिका क ओम हाम बामाय नमासे बाम की, ओम हाम जेश्थाय नमासे जेश्था की, ओम हाम रोध्राय नमासे रोध्री की, ओम हाम काली नमासे काली की, ओम हाम कलविकरनी नमासे कलविकरनी की, ओम हाम बलपरतमनी नमासे बलपरतमनी की, ओम हाम सरवफूत दमनी नमासे सरवफूत दमनी क ओम हाम मनोन मन्नी नमासे मनोन मन की, ओम हाम मंडल तृतयाय नमासे मंडल तृतय की, ओम हाम हाम सिवा मूर्तय नमासे श्वा मूर्ती की, ओम हाम विधा दिपतय नमासे विध्यापत की, ओम हाम हरीम हैं सिवाय नमासे भगवान सिम्की पूजा करने का विधान है। उसके बाद ओम हाम मृदयाय नमा से हिर्दय की, ओम भीम सिरसी नमा से स्थिर की, ओम हुम सिखाई नमा से शिका की, ओम कवचाय नमा से कबच की, ओम रौम नेतरत प्रयाय नमा से नेतर की, ओम हाम अस्त्राय नमा से अस्त्र की, ओम हाम सद्ध्योजात नमा से सद्ध्योजात की पूजा करें। सद्योजात की आठकलाएं जाननी चाहें जो पूर्व आध दिसाओं में इस्तित हैं उनकी पूजा विस प्रकार करने चाहें ते ब्रस बद भज़ बाम देव के ते रह कलाएं जाननी चाहे उनकी भी पूजा गंद पूशबाद से करनी चाहे उनकी पूजा में पहले ओम हाम बामदेवाय नमा करकर बामदेव की पूजा करने के बाद उनकी कलाओं का पूजन करना चाहे उनकी पूजा करने की उसके बाद तत्प्रुस की चार कलाएं हैं पहले ओम तत्प्रुशाय नमा इस मंत्र द्वारा तत्प्रुस की पूजा करें उसके बाद ओम हाम निब्रति नमा से निब्रति की उसके बाद ओम हाम प्रतिष्ठाय नमा से प्रतिष्ठा की उसके बाद ओ अगोर की भैरव समंदी छे कलाई जानने चाहे इनकी पूजा में पहले अगोराय नमा मंत्र का अगोर का पूजन हो उसके बाद अगोराय नमा का पूजन हो ओम हाम चौमाय नमा से चौम की हो ओम हाम निद्राय नमा से निद्रा की ओम हाम व्याद्धे नमा से व्याद की ओम हाम चुदाय नमा से चुदा की पता ओम हाम त्रश्णाय नमा से त्रश्णा की पूजा करनी चाहे हे ब्रशबद्धवजव इसान देव की पांच कलाएं हैं इनकी पूजा में ओम हाम इसान आये नमा इस मंत्र से पूजन की इसान की पूजा करने के पश्चाद ओम हाम समित्य नमा से समित्य की ओम हाम अंगदाय नमा से अंगदा की पूजा करें ओम हाम कृष्णाई नमासे कृष्णा की ओम हाम मरीच्चे नमासे मरीच्च की और ओम हाम ज्वालाई नमासे मा भगवती ज्वाला की पुजा करने का विदान है तत पस्चात अर्थात उसके बाद जलाधिपति वरण का ओम हाम वायवे प्राणाधिपतै नमासे प्राणाधिपति वायु का ओम हाम सोमाय नेत्राधिपतै नमासे नेत्राधिपति सोम का ओम हाम इसानाय सरवाधिपतै नमासे सरवाधिपति इसान का ओम हाम अनन्ताय नागाधिपते नमासे नागाधिपते अनन्त का ओम हाम ब्रह्मने सर्वलोकाधिपते नमासे सर्वलोकाधिपते ब्रह्मा का और ओम हाम धूली चंडेश्वराय नमासे धूली चंडेश्वर का आवाहन स्थापन सन्निधान सन्निरोध तथा सकली करना चाहि उसके बाद तत्व न्यास करके मुद्रा दिखानी चाहे तथा ध्यान करना चाहे उसके बाद पाद्य आच्मन अर्ग्य पूस्प अब्ध्यंग उद्वर्तन और रष्णान तथा सुगंधान लेपन वस्त्र अलंकार भोग अंग न्यास धूप दीप नैवेद्य अरपन करो द्वर्तन पाद्य अर्ग्य आच्मन गंध एवं ताम्बूल निवेदन करने के वाद गीत वाद दिंद्रक्ट से अगवान महिस्वर को शंतुष्ट कर चत्र आज समर्पित करना चाहे मुद्रा का प्रदर्शन करके आवाहित देवों के इस रूप का ध्यान जप पूजा तथा तादात्म भाव से मूल मंत्रद्वारा जप और पूजा को शमर्पित करना चाहे मुद्रकार विविद कामनाओं के सिद्धी के लिए विश्वा वसुगंधर्व तथा देवी काल रात प्रयाद के भी उपासना पूजन करना चाहे मुद्रक्ट 42 मा अध्याय सिव के पवित्रा रोपन के विधे भगवान स्त्रीहर ने कहा के महादेव अमंगल का नाज करने वाले भगवान सिव के पवित्रा रोपन के पूजा विधान को कह रहा हूँ यह पूजा आसाड स्त्रबन माग हिया भात प्रपत मास में होती है पवित्रा रोपन की इस पूजा में पवित्रक बनाने के लिए शतिग आध के भेद से सूत्र धारण का नियम है जैसे सत्य युग में शुबर्ण के त्रेता में रजत के द्वापर में ताम्र के और कल्युग में कञ्या के हाथ से बनाए गए कपास के सूत्र को ग्रहन करना चाहिए सूत्र को लेकर पहले उसे दुगुना करके पुना उसका त्युगुना करना चाहिए इस प्रकार नव गुणित सूत्र से पवित्प्रकांद्रमान करके वाम देव मंत्र से उसमें ग्रंति देनी चाहे तदनंतर हे शिव सद्यो जात मंत्र से उसका प्रक्छालन करके अगोर मंत्र से उसका सोधन करना चाहे तत्पुरुष मंत्र से उसमें बन्धन तथा इसान मंत्र से तंतु देवताओं को सुगंदित धूब दिखाना चाहे तंतु में क्रमसह ओमकार चंद्र अगनि ब्रह्मा नाग सिखित भजे सूर्य विष्ण और शिव का बास है ये नो तंतु के देवता हैं हे रुद्र उस पवित्रक में 108 या 50 अथव 25 तंतु होने चाहे ये क्रमसह उत्तम मध्धन तथा कनिष्ट हैं पवित्रक में 10 गरंथी का मान है अथ एव प्रतेक चार अंगुल या दो अंगुल अथव एक अंगुल का नंतर देखकर एक एक गरंथी का बंधन देना चाहे हे सदा सिव उन गरंथीयों के नाम इस प्रकार हैं प्रकृति पौरुशी वीरा अपराजिता जहिया विजया रुद्रा अजिता मनोन मने तथा सर्वमुखी हे शिव गरंथी बंधन के पश्चाद उस पवित्रक को कुंकुम चंदन आधि शगंदित पदार्तों से रंजित करना चाहे उस गंदान रंजित पवित्रक को देव को समर्पित कर देना चाहे तदरंतर यथा विद सभी क्रियाओं को करके हे देवेग हे महेश्वर आप अपने गुणों के साथ यहाँ पर आमंत्रित हैं प्रातकाल यहीं पर आपका पूजन करूंगा अतह आप यहाँ उपस्तित हो रहें इस परकार देवताओं को निमंत्रित करके गीध बाद्जी के द्वारा रात्रि जागरन करें प्रातकाल आमंत्रित पवित्रक को भगवान महेश्वर के पास पिस्थापित करके चतुर दसी तिति में श्नान करें और शब्ष पहले सूर्य तथा रुद्र की पूजा करें उसके बाद ललाटस्त विष्ट रूप का ध्यान करें अपने आत्म सुरूप की पूजा करें उसके बाद अस्त्र मंत्र से प्रोक्षित और हिर्दे मंत्र के द्वारा अर्पित तथा समिथा मंत्र से धुपित पवित्र को भगवान को सम पित करना चाहे सबसे पहले सिवतत्व और विद्यातत्व की पूजा करके आत्म तत्व की पूजा कर आत्म तत्व और देव तत्व का भी पूजन निर्धारित मंत्रों से करें बगवान महेश्वर को पवित्रक विधी पूर्वक निवेदित करे स्वयम विधार्ण करना चाहे तालिस्वा अध्याय विष्ण के पवित्रारोपन की विधी भगवान स्रीहरी ने कहा हे ब्रशबद्धज अब मैं आपसे विष्ण के पवित्रारोपन का ब्रणन करूंगा जो भोग तथा मोग्ष दोनों को देने वाला है प्राचीन समय में हो रहे देवासुर संग्राम में अपने विजय न होते देखकर ब्रहमाद देवगण विष्ण की सरण में गए उन सब की प्रार्थना सुन करके विष्णुने विजय प्राप्ति के लिए उन्हें अपने गले का हार पवित्र नामक ग्रेवे यक तथा एक ध्वज प्रदान किया और कहा कि इन्हें देखते ही दानब नश्ट हो जाएंगे तभी से उन पवित्रकों की पूजा आरंब हुई है सिव प्रतिपदा से लेकर परण मासी तक जिस देवता की जोतिती कही गई है उसके अनसार ही उस्तिती में उन देवता का पवित्रा रोपन करना चाहे सोकल पक्ष हो अत्वा क्रिष्ण पक्ष द्वाद सितिती में विष्ण के लिए पवित्रा रोपन का विधान है ब्यती पात योग उत्राइन दक्षनाइन चंद्र तथा शूर ग्रहन विभाहाद मंगल एवं व्रिद्ध कारियों तथा गुरुजनों के आगमन इत्याद अपसरों पर यहां पूजा करनी चाहे पवित्रक के उद्देश से भी नित्य पूजन हो शकता है किन्त वर्सा काल में उसका पूजन आवस्यक है थे रुद्र इन पवित्रकों को न्द्रमान ब्रणा अनुसार होना चाहे ब्रामनों का पवित्रक कौशे अथात कपास का छौम अथुआ कुस सुत्र से निर्मित होना चाहे चत्रियों का पवित्रक कौशे सुत्र से बैसियों काश छौम सुत्र तथा वलकल सुत्र से और सुद्रों का सन से बनावा पवित्रक प्रसस्त माना गया है कपास या पदमज से न्रमित पवित्रक समस्त वरणों के लिए प्रसस्त होता है ओंकार, सिव, चंद्रमा, अगने, ब्रह्मा, सेश, सूर्य, गणेश और विष्णू इन नो देवताओं का इस पवित्रक के तंतूं में निवास होता है ब्रह्मा विष्णू रुद्व्र ये पवित्रक के तीन सूत्रों के देवता हैं जो इन में अधिश्ठित रहते हैं उन सूत्रों को सुबर्ण रजत तामरबांस ये मिट्टी के बनेवे पात्रों में रखना चाहे एक सो आट तंतूं का सूत्र उत्तम चवण तंतूं का सूत्र मध्यम 27 तंतूं का पवित्रक कनिश्ठ माना गया है इन पवित्रकों के प्रतेग ग्रंथी पूर्वों को कुंकुम हल्दी या चन्दन से चर्चित कर उपवास रखते हुए इनी सास्त्र शम्मत पात्र में रखकर अधिवासित करें पवित्रक को प्रतक प्रतक अभिमंत्रत करके उसका सम्यक दर्शंत तहपुनह पूजन करना चाहे और यतन पूर्वक उसका वस्त्रा च्छादन करके उसे मंडलस्त देव प्रतिमा के समक्ष यतन पूर्वक इस्थापित कर देना चाहे ब्रह्माद अन्य देवों की स्थापना करके कलस की पूजा करे मंडल का अंद्रमान करके नवेद्य समर्पित करे पवित्रक को पुन्हा अधिवासित करके तीन या नौ बार शूत्र घुमा कर वेदी को वेश्टित करें उसके बाद अपने को तथा कलस धी अगनिकुंड विमान मंडप और ग्रह को शूत्र से वेश्टित करके एक सूत्र देवता के मस्तक पर अर्पित करें इस प्रकार संपूर्ण सामग्री निवेदित कर महेश्वर विष्णु की पुजा करके निमन मंत्रों का उच्चालन करना चाहे पाट करना चाहे कि ओम आवाहितोसि देवेश पुजार्थम परमेश्वर तत प्रभातेर चैस्च्या में सामग्र्या सन्य धौभव हे महेश्वर हे देव देवेश्वर आप यहां पर पुजा के लिए आवाहित हैं इस समस्त सामग्रे से प्रभात काल में मैं आपका पूजन करूंगा आपकी सन्य धी यहां बनी रहे एक रात्री या तीन रात्री तक पवित्रक को अधिवासत कर श्रेम रात्र में जागरण करके प्रातक काल भगवान के समका पूजन करें और निर्मित पवित्रक को उन देवों को अर्पित करें पवित्रक को धूप से धूपित करके मंत्र के द्वारा अभि मंत्रत भी करना चाहे गायत्री मंत्र से पूजित इस पवित्रक के द्वारा देव पूजन करके उसे मंत्र पड़कर देवता के शमक्षिस्तापित कर देव कि विसुद्ध ग्रंतिकं रम्यं महापातक नासनं सर्व पापक्षयं देव तबाग्रेधार याम्यं हे देव यहाँ पवित्रक विसुद्ध रूप से ग्रतित सुन्दर तथा महापातकों को नष्ट करने वाला और संपूर्ण पापों का अच्छय करने वाला है इसे मैं आपके समक्ष स्थापित कर रहा हूँ प्रभो तदन अंतर इस मंत्र का पाठ कर स्वयम भी धार्ण करना चाहे कि पवित्रम बैश्णवम तेज सर्वपातक नासनम धर्म कामार्थ सिद्जर्थम स्वकंठे धार्याम्यहम हे देव या विष्ण तेज स्वरूप सर्वपाप बिनाशक पवित्रक है मैं धर्म काम तथा आर्थ इस त्रवर्ग की सिद्धी के लिए इसे आपके कंठ में धार्ण करता हूँ अनंतर इस प्रकार प्रार्थना करें कि बन माला यथा देव कोस्तवं सततम हृदे तद्वत पवित्रम तंतुना मालां तंत्वं हृदे धर हे देव आपके हिर्दे पर जिस प्रकार बन माला और कौस्तुब राज्ते हैं उसी प्रकार तंतों की बनी हुई यह माला और पवित्रक आप अपने हिर्दे पर धार्ण करें इस प्रकार प्रार्थना करके ब्रामनों को भुजन कराकर और उने दक्षना देकर उसी दिन सायंकाल या दूसरे दिन पुना उसी प्रकार पुजा संपन करके मंत्र पाढ़ करें कि सामबत्सरे मिमाम पूजा संपाध्य विदिवन वया वज्र पवित्र के दानि विष्ण लोकं विषरजित हैं हे पवित्रक मैंने इस सामबत्सरे पूजा को विदिवत संपाध्यत किया है इस समय मेरे द्वारा विशरजित आप अब विश्ण लोग को पधारें विश्ण लोग को जाए चबाली सुमा अध्याय ब्रह्म महुर्त के ध्यान का अंद्रूपन भगवान स्रीहरी ने कहा है रुद्र भगबान की पवित्रक आदि से पूजा कर ब्रह्मा का ध्यान करके सादक हरी बन जाता है अब मैं माया जाल को नश्ट करने वाले ब्रह्म के ध्यान का ब्रणन करता हूँ आप सुने ब्रह्म के ध्यान के लिए प्रबृतक ज्ञान अपने बाने एवं मन को नियंत्रतक अपने आत्मा में ही ज्ञान सुरूप ब्रह्म का यजन करें और जिस प्राग्यों को यहा उत्कृष्ट उत्कट इच्छा हो कि मैं अपनी आत्मा में ब्रह्म का दर्शन करूँ उसे महद ब्रह्म में ज्यान की भावना करने चाहे ब्रह्म का ध्यान ही समाधि है मैं ब्रह्म हूँ इस रूप में सदा स्वयम की अबस्ति ही ब्रह्म का ध्यान है स्वयम से अभिन ब्रह्म देख इंद्रिया मन बुद्धी प्राण अहंकार पंच महाभूत पंच तनमात्र विभिद गुण जन्म और भोजन सयन आदि भूग से सरवता रहित स्वयम प्रकास न्द्राकार सदा निरति सय नित्य आनंद स्वरूप अनादि नित्य सुद्ध बुद्ध सरवता परिपूर्ण सत्यस्वरूप परमसुखस्वरूप परमपद एवं तुरीय के रूप में बेदों में बरनित है हे ब्रसवध्वजे अपने आत्मा को रथी और सरीर को रथ समझना चाहे बुद्धी उसमें सारथी तथा मन लगाम है इंद्रियों को उस रत में जुते हुए अस्व के रूप में घोडों के रूप में सुईकार किया गया है ये इंद्रियां ही रूप रस गंद आदि विशे का अनभव करती है इंद्रियों और मन से युक्त आत्मा को ही मनिसियों ने भुगता कहा है जो मनुष्य विज्ञान रूपी सार्थी से युक्त है मन रूपी लगाम को अपने बस में रखता है वही उस परमपद को प्राप्त करता है फिर वहा उत्पन नहीं होता जो विज्ञान रूपी सार्थी से नियंत्रत मन रूपी लगाम वाला मनुस्य है वहा स्वरधुनी से पार हो जाता है और वहा विश्ण का परमपद है इस योग की परम साध्रा में अहिंसाद धर्मों को यम तथा सोचाद गर्मों को नियम कहा गया है पदमादी आसन है प्राण अपानादी वाई पर विजय प्राप्ट करना ही प्राणायाम है इंद्रियों पर विजय प्रत्यहार और इश्वर का चिंतन करना ध्यान वस्था है मन को नियंप्रित करना ही धारण है और ब्रह्म में मन को केंद्रित करने की जो इस्तिती होती है वह समाधी है यदि पहले इस योग के द्वारा चंचल चित इस्तिर नहीं होता तो उस मूर्ति का इस प्रकार चिंतन करना चाहे कि जो हुर्दय कमल की करनिका के मद्य विराजमान रहने वाले हैं तसा संक चक्र गदा और बनमाला से सुसोवित हैं जो स्रेवत्त तसा कौस्तुब मनी बनमाला एवं लक्षमी से सुसोवित हैं जो नित्य सुद्ध ऐस्वर्य संपन सत्य परमान अंदस रूप आत्मस रूप प्रब्रहम तथा परमजयोति सुरूप हैं ऐसे वे चौबीस सुरूप वाले सालक ग्राम की सिला में विराजमान द्वारकाद सुलाओं पर अवस्तित रहने वाले परमेश्वर ध्यान के योग्ये हैं और खूजनिये हैं मैं भी वही हूँ ऐसा समझना चाहिए इस प्रकार आत्मस रूप नारायन का यम नियम इत्याद योग के सादनों से एकाग्रचित होकर जो ध्यान करता है वहा मनो भृषत इच्छाओं को प्राप्त करें बैमानिक देव हो जाता है यदि निश्काम होकर उन हरी की मूर्ति का ध्यान और इस्तवन करें तो मुक्ति को प्राप्त कर लेता है पैंतालीसमा अध्याय बिभिद सालक ग्राम सिलाओं के लक्षन भगवान स्रिहर ने कहा है ब्रसवदभज अब मैं प्रसंग वस सालक ग्राम का लक्षन बताता हूँ सालक ग्राम सिलाओं के इस पर समात्प्रसे करोणों जन्मों के पाप नश्ट हो जाते है केसब नारायन गोविंद तथा मदसूदन आधि नाम वाले बिभिन सालक ग्राम सिलाएं हैं जो संख चक्र आधि चिन्हों से सुसोवित रहती हैं इन सिलाओं के लक्षन इस प्रकार से हैं सुनो संक चक्र गदा तथा पद्म से चिन्नित सिला को किशब सिला कहा जाता है पद्म कौमद की गदा चक्र तथा संक के चिन से सुसोवित सिला नारायन सिला है चक्र संक पद्म तथा गदा के चिन से सुसोवित सिला माधव और गदा पद्म संख तथा चक्र से के चिन से सुसोवित सिला गोविंद नाम से जाने जाती है पद्म संख चक्र गदा से युक्त विष्णू, संख पद्म गदा तथा चक्र से युक्त मदुशूदन, गदा चक्र संख पद्म से संयुक्त त्रविक्रम नाम की, गदा पद्म संख चक्र से चिहनित बामन नाम वाली, चक्र पद्म संख एवं गदा से समनवित स्रीधर ना की और पद्म गदा एवं संक चक्र से अंकित मृष्षी केस नाम की सालक ग्राम मूर्ति कही गई है इन देव मूर्तियों को बार बार प्रणाम करना चाहिए पद्म चक्र गदा संक चिहन पूरित सालक ग्राम सिला पद्भुनाब है संक चक्र गदा पद्म युक्त सालक ग्राम सिला दामोदर है संक चक्र गदा तथा पद्म से संयुक्त सालक ग्राम सिला वाषदेव है संख पद्म चक्र गदा चिन्न से समनवित सालक ग्राम सिला संकरसन है संख गदा पद्म चक्र से सुसोवित सालक ग्राम सिला प्रद्यमन है तथा गदा संख पद्म और चक्र से सुसोवित सिला और रुद्ध नाम से अभिविहित है पद्म संख गदा चक्र के चिन्न से विभूशित प्रुशोत्तम अधोक्चज नृशंब अच्चुत जनार्दन ये सब सिलाएं हैं इन देवनाओं में अभिहित मूर्तियों को भी प्रणाम करना चाहे। दशादर्भगवान विष्णों हम सब आपकी सरण में हैं आप हमारी रक्षा करें हम सबकी रक्षा करें। जो द्वार मुख पर नील बरण की तीन रेखाओं से युक्त होती है और जिसका सेस सम्पूर्ण भाग कृष्ण बरण से सुसोवित रहता है वह सालक ग्राम सिला नारायन सिला के नाम से जाने जाती है जिस सिला के मद्य में गदा के समान रेखा हो यसा स्थान नावी चक्र उतपन हो तथा भक्षतल विश्तृत हो वहां रिस्भ नाम वाली सालक ग्राम सिला है इन चिन्णों के साथ ही उनमें 3 बिन्द। 4 5 बिन्दु हो तो वहां कपिल नाम की सिला है वहां सिला हम सब की रख्षा करे उनका पूजन ब्रमचारियों को करना चाहे बिसम परमान मया वाली दो चक्रों से चिहनित सक्ति चिहन से युक्त सिला को वराह सिला कहते हैं वह सब की रक्षा करने वाली है नेल वरन वाली सिला तीन रेखाओं से युक्त स्थूल तथा बिंदु सिला युक्त कूर्म मूर्ति होती है और वही अगर वरतुलाकार है तथा उसका पिछला भाग जुका हुआ है तो वहासिला क्रिष्ण कही गई है वहां हम सब की रख्चा करें पांच रेखाँवाली सिला स्रीधर नाम की है गदा से अंकित सिला बनमाली है यह सभी प्रकार से समृद्धि को देने वाली होती है गोलाकार तथा छोटी सिला को बामन कहते हैं माय भाग में चक्रानकित सिला सुरिश्वर कहा जाता है विभिंज रंगों वाली अनेक रूपम वाली नाग के समान खणों से युक्त सिला अनंतक है नील बरन की और मध्य नील बरन का चक्र हो तो वह दामोदर सिला है संकुचित द्वार वाली रक्त वरन वाली लंबी रेखाओं वाली छिद्र युक्त एक चक्र तथा एक कमल वाली विश्तिर्ण सिला ब्रह्म सिला है ये सब हमारे रक्षा करें विश्तृत छिद्र वाली तथा इस्तूल चक्र वाली सिला, कृष्ण सिला तथा विलवाकार सिला को विश्ण सिला कहा जाता है अंकुस के आकार वाली पांच रेखाओं वाली तथा कौस्तो वुचिन युक्त सिला को हायक ग्रेव सिला कहते हैं एक चक्र तथा एक कमल के अंकित मनी तथा रत्नों की आभा से युक्त कृष्ण बरण की सिला को वैकुंट सिला कहते हैं। द्वार पर रेखा वाले विश्त्रित कमल सद्रश सिला मत्च सिला है। द्वार्का में इस्तित सालक ग्राम में निवास करने वाले गदाधर भगवान को नमश्कार है, एक द्वार वाली चार चक्रों से युक्त बनमाला से विभूष्ट स्वरन रेखा समनवित गोपत से सुसोवित था कदम के कुस्प की आकरती वाली लक्ष्म नारायन सिला है एक चक्र वाले सालिक ग्राम को सुदर्शन कहते हैं उनके रूप में गदाधर धारे विष्टनु हम सब की रक्षा करें सालिक ग्राम की सिला लक्ष्म नारायन संग्यक है जिन में तीन चक्र हैं वहां सिला त्रविक्रम है चार चक्र वाली चत्रव्यू है पांच वाली वाशुदेव छे वाली प्रद्युम्न साथ वाली संकर्चन आठ वाली प्रुशोत्तम नव चक्र वाली नव व्यू हूँ द दस चक्र वाली दसाबतार औरसिक ग्यारह चक्र वाली कहलाएं यह हम सिल 10 आत्मक कहा20 हरसे अधिक चक्रल्ट सि सिला को यह इप रसी हो मनुष्य तोVISK Ethiopia में?? का पाट करता है स्रवन करता है चिंतन करता है मनन करता है निश्चत रूप से उसकी उर्दोगती होती है उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है 46 मा अध्याए वास्त मंडल पूजा विधी भगबान स्रीहरी ने कहा का ग्रहन द्रमान के प्रारंब में जिसके करने से समस्त विग्रनष्ट हो जाते है संक्चेप में उस वास्त पूजा की विधी को कहता हूँ यह पूजा इसान कोण से प्रारंब होकर 61 सिपद वाले मंडल के अंत्रगत पूर्ण की जानी चाहे इस मंडल के इसान कोण में बासुदेप्ता का मस्तक होता है नेरित कोण में उनके दोनों पाद तथा अगनी और वाय कोण में दोनों हात होते हैं आवास में अर्थात भवन ग्रह आदी, नगर, ग्राम, व्यापार, पथ, प्रासाद, उद्यान, दुर्ग, देवाले, मठ आदी के द्रमान में वास्तो देवता की स्थापना पूर्वक पूजा करने चाहे वाईस देवता, वाह भाग में तथा तेरह देवता, अन्तह भाग में अवस्तित रते हैं यथा, इस, सिखी, प्रजन्य, जयंत, कुलिसायुध, शूर्य, सत्य, भ्रगु, आकास, बायु, उखा, वितस, ग्रहक, चेत्र, यम, गंधर्व, भ्रगु, राज, म्रग, पित्रगण, दैवारिक, सुग्रेव, पुष्पदंत, गनाधिप, असुर, सेसनाग, रोग, अह के मुख, भल्लाट, सोम, सरप, अधिती, तथा अधिती, ये वास्त मंडल के बाह्य देव हैं, इन बाह्य देवों का पूजन करके बुद्धि मान व्यक्ति को चाहें, कि वह इसानाधि चारों कोणों पर इस्तित देवताओं की पूजा करें, यथा इसान कूण में, अगन उनके शमेप ही अन्य आठ देवताओं का भी पूजन करें, पूर्वादिक करम में उन पूजन देवों के नाम इस्तित प्रकार हैं, अरियमा, सविता, विवस्वान, विवधादिप, मित्र, राज, यक्ष्मा, प्रथवीधर और अपवक्ष ये आठ देव हैं, जो ब्रह बंस कहा जाता है, और अगनिकोन से जब वाय कोन प्रयंत दूसरी रेखा कीची जाती है, तो वहाँ बंस रेखा, दुर्धर रेखा कहलाती है, बंस रेखा पर इसान कोन में अधिति, दुर्धर योग विंदु पर हिमवंत, नेरित्य कोन अर्थात वास्त मंडल के अंतिम पर जयंत के पूजन का विदान है, उसके बाद दुर्धर रेखा के प्रारंब में अगनिकोन पर नाय का तथा अंतिम छोड पर वाय कोन पर कालिका देवी की पूजा करनी चाहे, उसके बाद शुक्र अर्थात इंद्र से लेकर गंधर्व प्रयंत उक्त वास्त देवताओ के पूजा करके भवन अंद्रिमान करना चाहे, वास्त भवन के सम्मुक भाग में देवालय, अगनिकोन में पाक साला, पूर्व दिसा में यग्यमंडप, इसान कोन में काष्ठ या प्रस्तर से बने पटिकाओं के द्वार होना चाहे, सुगंधित दरब्यों तथा पूश् के रखने का अस्थान होना चाहे, उत्तर दिसा में भांडारा कारग्रह, वाई कोन में गोसाला, पश्चिम दिसा में खिडकी तथा जलासे नरित्य कोन में समिधा, इंधन तथा अस्त्र शस्त्र का कक्ष, दक्षन दिसा में सुंदर सैया आसन, पादु का जल अगने दीप और सजन भृत्यों से युक्त अतिति ग्रह का अंद्रमान करना चाहे, ग्रह के वीच समस्त रिक्त भाग में कूप, जल संधी, कदलिक ग्रह और पांच प्रकार के पुस्प पादपंगों को सुयोनिजित करके भवन के बाहे भाग में चार और पांच हाथ उची दीवाल ब वास्त देवता की विदिभत पूजा करें, उक्त रिति के अनसार वास्त मंडल के मद्य भाग में चार पद के, मंडला अंत्रगत ब्रह्मा तता उनके समेपस्त प्रतेक दो पद पर अर्यमाद आठ देवों की पूजा करने चाहे, उसके बाद करन भाग पर कार्ट के आधि अनाद कोणों पर क्रमशह, चिर्की, चर्की, विरादरी, पूजन पाप राक्षसे नामक देव सक्तियों की भी पूजा करने चाहे, उसके बाद बाहिय भाग में कौत काद देवों का पूजन करें, उनके नाम हैं हेतुक, त्रपुरांतक, अग्नी, बेताल, यम, अग्न जुख्वा, कालक, करताल और एकपाद है। उनकी पूजा करके पश्चात इसान कोण में भीम रूप पाताल में प्रेत नायक, आकास में गंधमाली तथा उसके बाद छेत्रपाल देवों की पूजा करनी चाहिए। यसा साध्य, वास्तु, संकुचित या विस्तृत छेत्रपल की रासियों वस्तों की संख्या अर्थात आठ से पहले भाग दें। उसके बचे हुए शेष भाग को याम मानना जाता है। भाग के बीच बचे हुए शेष भाग के आठ गुणा करें। जो गुणन फल हो उसको रिक्ष भाग अर्थात 27 से भाग दें। जो सेस हो उसे रिक्ष या नक्षत्र रासि कहते हैं। और जो भाग फल है वह अभियव कहलाता है। उस रिक्ष रासि को चार से गुणा करके गुणनफल में नौ से भाग दें जो सेसांस हो उसका नाम इस्थिती हैं इसी इस्थिती अंक परवास्त मंडल का निरधारन होना चाहे ऐसा देवल रिशी का अभिमत है उक्तवास्त राशी को आठ से गुणा करके जो गुणनफल हो उसे पिंडज कहते हैं अत्वा पिंड कह पिंड को साठ से भाग देना चाहे जो सेसांक हो उसके द्वारां ग्रह श्वामी के जीवन मरण और परिजनों के बिनासक निरधारन होते हैं मनुस्य को चाहे कि बास्त मंडल के मद्द में ही सदा ग्रह का अंध्रमान करें उसके प्रिश्ट भाग में न करें इसे प्रकार बास्त मंडल के बाम पार्स में भी ग्रह निरमान करना चाहे क्योंकि बाम पार्स में बास्त देव सोये हुए रहते हैं इसलिए सुब नहीं है अतह इसमें ग्रह निरमान नहीं करना चाहे शिंग कन्या तथा तुला रासी रहने पर उत्तर दिसा के द्वार का सोधन करें औ और उसी प्रकार व्रिष्टकाद अन्य रासियों के रहने पर पूर्व दक्षन तथा पश्चम द्वार का सोधन करना चाहिए। क्योंकि भाद्रपद आस्विन तखा कार्थिक माश्ट में पूर्व दिसा में मस्तक और उत्तर दिसा में प्रिष्ट दक्षन दिसा में क्रोड और पश्चम दिसा में चरण फैला कर वास्तुनाग सोई रहते हैं अतहा उत्तर दिशा का द्वार इस काल में प्रसस्त होता है ब्रश्चिक धन एवं मकर रासी अर्थात मार्ग सीर्ट स्पॉस और माग में वास्तुनाग का सिर दक्षन प्रष्ट पूर्व प्रोड पश्चम और पैर उत्तर दिशा में रहता है जिससे उष्च में पूर्व दिशा का द्वार सुधन उचित है कुम्ब मीन और मेश रासी अर्थात फालवन चैत्र प्रससा वैशाख मास में वास्तुनाग का मस्तिस्क पक्ष्चिम प्रष्ट दक्षन तथा पैर उत्तर पूर्व दिशा में रहते हैं आता दक्षन दिशा के द्वार का सुधन इस का वास्तु के विस्तार के अनसार आदे भाग में द्वार का निर्मान करना चाहे इस प्रकार आठ दिशाव में आठ द्वार कहे गए हैं यदि उपर्युक्त सास्त्र शम्मत विधि के द्वारा सुधन नहीं होता है तो घर की हानी होता है अतहां उपर्युक्त विधि से प्राशाद या भवन का अंद्रमान करके उसके पूर्व में पीपल दक्षन में पाकड पश्च में बरगद उत्तर में गूलर तता इसान कुण में शेमल का ब्रक्ष लगाना चाहे जो घर के लिए सुब फलदाई होते हैं इस प्रकार पू कि वहां सास्त्र विधि से भवन निर्मान अस्तवा प्राशाद निर्मान का अवर्णन करें और सास्त्र सम्मत विधि से बास्तु भगवान की पूजा स्थापना करके शुक्षम्रद्धी की वृद्धी के लिए यह कारे करें नयमी सारण की परमपावन पवित्र भूमी पर शूत जी महाराज सौनकाद 88,000 रिशियों से यहां आख्यान सुनाते हैं रिशियों, इसले आत्म कल्यानी ग्रश्त को चाहे कि वहां वास्तु सम्मत घर का अंदिर्मान करके शुक्षम्रद्धी को प्राप्त करे। 47 वा अध्याय प्राशाद लक्षण भगवान प्रिशूत जी महाराज नयमी सारण की परमपावन पवित्र भूमी पर शूनकाद 88,000 रिशियों से कहते हैं रिशियों, अब मैं प्राशाद मुंद्रमान एबं उसके लक्षणों के विशय में कहे रहा हूं। आप सुनें, सर्व प्रथम उसर वास्त वित्र रेखा, चारों ओर चारों दिशाओं में चोसनक चोसट पद, परिमाप का एक चतु स्कोर्ण भूखंड तयार करना चाहें, जिसमें 48 पद परिमान भूमी में दीवाल का अंद्रमान करें, साथ ही चारों दिशाओं में पु प्रशाद का बनाया गया उंचा जो ध्रातल है, उसको उप्राशादिक जंखा कहते हैं, भगवान की यहा जंखा मानव जंखा की अपेक्छा ढ़ाए गुना अधिक होनी चाहें, उसके उपर न्रमित होने वाले गर्भ भाग के विस्तार प्रिमाप को सुक्रांग्र कहते ह गर्भ भाग को पुनह तीन अथवा पांच भागों में विभक्त करना चाहें, और सुक्रांग्र के द्वार की उंचाई शिखर भाग की आधि करने चाहें, चार शिखर बना करें, उसके तीसरे भाग पर वेदी बंधन करें, उसके चतुरत भाग पर पुनह प्राशाद के कंठ भाग का निर्मान करना चाहे अथवा भवन का निर्मान करने के लिए भूमिखंड को शमान सोलह भागों में विभक्त करके उस सोलवे भाग के चतुरत भाग के मद्ध में गरब गरह का निर्मान करवाए बचे भी बारह भाग में इस्तित का भित्य का निर्मान करके चत प्रदक्षन भाग का दिस्तार सिखर भाग की उन्चाय के मान का चतुरताम्त होना चाहिए बुद्धि मान को चाहिए कि वे उस देव प्रशाद के चारों दिसाओं में निर्गम द्वार रखें गरब गरह की चतुरतिक भित्यों में प्रतेग भित्य का पांच भाग करके उसके मद्द के पांच भाग के द्वार में लगाना चाहिए ऐसा ही गरब गरह का प्रतेग द्वार मान बास्त विद्व द्वानों को निर्धारित करना चाहिए गर्ब ग्रह के समान ही उसके अग्रभाग में मुक्वंडल बनाना चाहे यह प्राशाद का सामान ने लक्षन कहा गया है अब मैं लिंग निर्मान के प्रमान को कह रहा हूँ सुनो के सोनके लिंग के प्रमान के अनशार उसके पीट का निर्मान होना चाहे पीट भाग का दुगनाचार और पीट का गर्ब भाग हो पीट गर्ब के अनुसार ही उसकी भित की तथा उसके विस्तार के अर्ध परिम्नान में उस लिंग पीट का जंगा भाग अंध्रमित करें जंगा भाग के परमान के अपेक्चा दिगुनित उचा सिकर होना चाहे तीठ और गर्ब भाग के मद्द जो परमान हो उस परमान के अनुशार सुक्रांग रिहाग अंद्रमित हो द्वार अंद्रमान के समय पहले जैसा कहा जा चुका है शेष कारेवे से ही होगा लिंग का परिमान बताया जा चुका है अब द्वार का परिमान कहते हैं चार हाथ का द्वार बनाया जाए तो वास्त के आठवा हिस्सा होता है स्वेच्छा नुसार इसका दुगन विस्तार हो शकता है द्वार के सदृश पीट के मध्य भाग को छिद्र युक्त रखना चाहे पादिक शेषिक तथा भीत्त द्वार परिमान के अनुसार ही उसके अड़ध अड़ध परिमान की दूरी पर निर्मित करें उस गर्ब भाग के विस्तार के शमान ही मंडल के जंगा भाग का निर्मान करके उस जंगा भाग के जुगुन के प्रिमान में उची शिकर भाग को निर्मत करें सुक्रांगर भाग को पहले की ही भांती बनवा कर न्रगम अर्थात द्वार भाग को उचा ही बनवाएं ऐसा मंडप न्रमान का मान है इसके अत्रक्त सेश प्राशाद भाग के शुरूप को कह रहा हूं सुनो प्रासाद मंडप के अग्रभाग में त्रवेद अर्थात तुरिद्वारी का निर्मान करवाना चाहे जिसके छेत्र भाग में देवगन बिद्ध मान रहते हैं इस प्रकार प्राशाद के मान का अवधारन करके बाईह भाग का निर्मान करें इस निर्मान कार में प्राशाद के चारों और एक पाद प्रिमान वाली नेम यो नेव का निर्मान करना चाहे वशे शंसार में गरब ग्रह के प्रिमान के अनुशार नेमिक का मान उसका दुगुण है भित्त की चोड़ाईयों से दूगना उंचा उसका सिकर भाग होना चाहे लक्षण एवं स्वरूप की भिन्नता के कार्ण प्राशाद अनेक प्रकार के होते हैं यथा वैराज पुस्पक कैलास मालिका तथा प्रविश्ट यह पांच प्रकार के प्राशाद हैं इन में प्रथम प्राकार का वैराज नामक जो प्राशाद है वर सब प्रकार से चोकोर और समतल होता है दुतिय प्रकार का प्रिस्पक प्राशाद आयताकार होता है तृतिय प्रकार का कैलास नामक प्राशाद ब्रताकार तसा चौथा मालिका नामक प्राशाद ब्रतायत और पांचवां तृविश्टप नामक प्राशाद अश्ट कोनाकार होता है इस प्रकार से बने हुए ये प्राशाद बड़े ही मनोहारी होते हैं इन प्राशादों के अन्य प्रकार से प्राशादों का स्रूप निर्मित हुआ हैं यथा मेरू मंदर विमान भद्रक सरवतो भद्र रुचक नंदन नंदि वड़धन और स्रीवत्च ये नौ प्रकार के चोकूर प्राशाद बैराज नामक प्राशाद निंद्रमानक कलासे ही उत्पन हुई हैं वल्लवी ग्रहराज सालक ग्राम मंदर विमान ब्रफ्म मंदर भवन उत्तंभ और शिवका बेश्ट्म ये नौ प्राशाद पुस्पक्त नामक प्राशाद कलासे उत्पन हुई हैं वलय दुन्दवी पद्म महापद्म मुकुली उष्णशी शंक कलस गुवाब्रक्च तथा अन्य ब्रित्ताकार प्राशाद कैलास प्राशाद के नौ से प्राप्त प्रकटवे गजब्रशबहंस गरुडशिम्ध शम्मुक भूमुक भूधर स्त्रेजय तथा प्रतवीधर इन प्राशादों का उद्भव मालिका नामक ब्रितायत प्राशाद से हुआ हैं इसके अत्रक्त त्रगोन पद्माकार अर्द चंद्राकार चतुसकोन सा सोडसकोनी प्रकार से भी मन्डप के समस्तान का अन्द्रमान जहां तहां किया जासे सकता है जो क्रमसह राज्य एस्वरे आयव वर्धन पुत्रलाव और स्प्री प्राप्ति कराने वाले होते हैं मुख्य द्वार के अस्थान में ही ध्वजा आधि जसां करब गरह का अंद्रमान होना चाहे सूत्र के द्वारा समसंक्याव में द्वगुनत मंडव का अंद्र सकता है प्राशाद की आधार भूमी प्रतेक जिसाव प्राशाद की आधार भूमी प्रतेक जिसाव में द्वारा चाहे ज़्छाओ में अवस्तित चार ज्वारां और चार मंडपों से सुष्रोजत होनी चाहे जो प्राशाद सो स्त्रंगों वाला अर्थात सो मेनारों से युफ्तों होता है उसे मेरु संग्या से अभिखित किया जाता है यह अन्यप्रासाद की अपेक्षा उत्तम कूटगा होत नाम के भीद सेुप्रक्षपर का संकार करण से भी भीविन पrakार के प्राशाद माने जाते हैं देवताओं की विश्यस्ताओं के कारण बहुत प्रकार के प्राशाद बताए गए हैं यद पी स्वयम भूह देवताओं के लिए निर्मित होने वाले प्राशाद के निर्मित कोई नियम नहीं है तथा पी देवों के लिए उप्तमान के अनुसार ही उन प्राशादों का निर प्राशाद के विभन दिसाओं के मुख्ठ द्वारों पर अलग अलग द्वारपाल बनाने चाहे। प्रकार के उच्चारों से पूजा करने चाहे। बासु देव तो सर्वमय है। उनके भवन का द्रमान करने वाला व्यक्ति सभी फ्लों को प्राप्त कर लेता है। सर्व प्रथम अपने वैदिक साकाय में कहे गए। विधान के अनुसार ये प्रणब मंत्र का उच्चारन करके पांच ये उससे अधिक रित्वुजों के साथ मध्य स्थान में इस्थित आचार का वरण करें। तदनंतर पाद्य अर्ग और मुत्र का वस्त्र गंध माल एवं अनुलेपनी द्रभ्यों से उनका पूजन करें। गुरु को चाहे कि वे मंत्र ज्यास पूर्वक प्रतिष्ठा कर्म का आरंब करें। प्रासाद के अग्र भाग में दस अत्व बारह हाद का एक बरगा कार शोलह खम्मवाला मंडप तयार करके। उसमें खुल आठ ज्जाओं को प्रतिष्ठत करना चाहे। उसके बाद मंडप के मध्य भाग में चार हाथ प्रमान की एक बेदी का अंद्रमान करवाएं। उस बेदी के ऊपर भाग में नदियों के संग मस्थव के किनारों से लगाई गई बालू का विछाएं। प्रदान कुंड का अंद्रमान करवा करें। उसके पूर्व दिशा में ब्रगाकार, दक्षिन में धनुशाकार, पश्टिम में बर्तुलाकार और उत्तर में पध्माकार इस प्रकार पांच कुण्णों का न्द्रमान करवाना चाहिए अथोब सभी कुण्ड चौकूर रखे जा सकते हैं कुण्ड न्द्रमान के पश्टात समस्त कामनाओं के सिद्ध के लिए आचार शांत्य कर्म के लिए भीत बिवित से हवन करें कुछ लोग मंडप के इसान कोण की भूमिको गाय के गोबर या स्वच्छ मिठी से लेप करें उसमें होम करते हैं मंडप में लगे तोरणों के समेवी पूरबादिक दिशाव में चार द्वारों का न्द्रमान करवाना चाहे मंडप के तोरण स्तंभ नग्रोध उदुमबर अस्पत विल्व पलास खदिर काश्ट से न्द्रमत होने वाले प्रतेक तोरण स्तंभ का परिमा पांच हाथ होना चाहे और प्रतेक स्तंभ को वस्त्र पुषवाद से अलंकरत करना चाहे तथा उसके निचले भाग को एक हाथ नाप कर प्रतिवी में गाड़ देना चाहे सेस चार हाथ प्रमान का भाग उपर रखे उसी प्रकार उने मंडब के चार और की दिशाव में स्थाफित करवाना चाहे मंडब के पूर्वी द्वार पर मिर्गेंद्र दक्षणी द्वार पर हायराज पष्टमी द्वार पर गोपती जथा उत्तरी द्वार पर देव सार्दूल का न्याज करे मंत्रों के द्वारा पूरुब द्वार की दिशां में मंरगेंदुर का न्याज करें उसके बाद दक्ष्ण द्वार में हाई राज का पश्चिम द्वार में गोपति का और उत्तर द्वार में डेव सार्दूल का न्यास करना चाहिए। मंडप की पूरुप दिशा में मेग वर्ण के समान ज्याम, अगनी कोण में धुमर वर्ण, दक्षन दिशा में कृष्ण वर्ण, नैरित्य कोण में धूसर वर्ण, और पश्चन दिशा में पांडुर वर्ण, वाईपून में पीत उत्तर दिशा में रक्तवर्ण, इसान में शुक्ल तता मंडप के मद्द में अनेक बर्णवाली पताकाओं को इस्थापित करना चाहिए पुनह, पूरुप दिशा में इंद्र आदेवताओं का मंत्रों द्वारा, अगनी में यम का, दक्षण में यम नागुं का, नैरित्य म निर्ती का, वायव में वायवकू का, उत्तर में कुवेर जी का, इसान में इशान देव का, मंडप के मद्द भाग में पहवान विश्णु का पूजन करें, प्रतेक तोरण के समय पे दोदो कलस इस्थापित करने के पश्चाज, वस्त्र तदा उपवस्त्र से आच्छाद चंदनाद सुगंधित पदार्तों से अलंकृत, पूष्प विधान एवं अन्यान्य पूजा उप्चारों से शुशोवित दिगपालों की पूजा करनी चाहे, इंद्र देव की, अगने देव की, निर्रती देव की, कुवेर जी की, बरुन जी की, रुद्र की, दिगपाल की, इन सब का पूजन करना चाहे, उसके बाद वहाँ गुरु रखी गई स्वेत संकादिक शास्थ प्रविहत शमस्त वस्तों पर भी एक द्रिष्ट पात कर लें, ऐसा करने से निश्चित द्रव्यों की सुद्धि हो जाती है, उसके बाद हिर्दयाद सडंगों का नियास, व्याहरती और प्रणव मंत्र से संयुक्त करके करना चाहे, जोक्रमिषः, ओम भुष शिरशए स्वाह, ओम भुभः, सिखाये वसट, ओम स्वः कवचाये हूं, ओम भुरुवा, स्विः नेत्रत्रियाये वसट, ओम भुरुवा, स्विः करतल कर प्रष्टाव्ध्याम फट इत्याद मंत्र चालन करते हैं शिर प्रदय शिखा कवच नेप्र करतल और प्रिष्ट का इसपर्च करें उसके बाद अस्त्राय फट मंत्र से अस्त्र का न्यास भी करना चाहिए क्योंकि यहाँ न्यास कर्म समस्त इच्छाओं को पूर्ण करने वाला होता है अस्त्र मंत्र के द्वारा अक्षत और विष्टर को अभिमंत्रत करकें उसी विष्टर के द्वारा यग्य मंदप में एक अत्रत समस्त द्रब्यों का इसपर्च करें उसके बाद अस्त्र मंत्र से पवित्र किये गए उन अक्षतों को अपने चारां ओर विखेर दें उसके बाद पूरुब दिसा से लेकर अगनी कौन दक्षिन नैरित्य पश्चिम भाय कौन उत्तर इशान मंडप के अभिमंत्रित अक्षतों का निक्षेप करके शम्पूरुन यग्यमंडप का लेपन करवाना चाहे तदनंतर यागित गुरु को चाहे कि वहां अर्य पात्र में गंदाद युक्त जल का परिपूरुन कर लें मंत्र समों से उसे अभिमंत्रित कर लें उसी अभिमंत्रत जल से यग्यमंदप का प्रोक्षन करना चाहे कर्मपात्र पूजन जिसको कहा जाता है उसके बाद जिस देव की प्रतिष्ठा करनी है उसी देव के नाम से मंदप के इसान पूण में कलस इस्थावित करके उसके दक्षन भाग में अस्त्र मंत्र से अभिमंत्रत वर्धनी की स्थापना करें उसके बाद कलस वर्धनी ग्रफ और वास्तोस पतिदेव की यसाविध आसन पर प्रतिष्ठा के साथ पूजा करके आचार प्रणव मंद्र का जब करें। उसके बाद सूत्र से वेश्ठित पंच रत्नों से युक्त दो बस्त्रों से आच्छाजित सब प्रकार की और श्रणव साथ चंदनाद स्वगंदित पदार्थों से अनुलिक्त उसकलस की पुनह पूजा करें। साथ ही उस कलस में प्रतिष्ठित देपता की भी पूजा करने चाहे। उसके बाद उत्तम बस्तर से वर्धनी को आच्छाजित करके उसके साथ कलस को घुमाएं वर्धनी की जलधारा से उसकुम्ब को सिंचित करके उसे आगे वर्धनी को इस्तापित करें। वर्धने के साथ उस कुम्ब का भी पूजन करें, इस थंडले में मूल देपता की पूजा करें, उसके बाद वायब कुण में एक घट के स्थापना करने चाहे, उसमें गणका का आवाहन, ओम घणपत देपता का आवाहन होना चाहे, और किसान कुण में दूसरा घट स्थाप करें । तद नंतर मंत्रों के द्वारा खुशों का आस्तर्ण करें और रित्जों के साथ आचारित यज्य दीक्षित वहस्त्रेश्ट यज्मान पीट पर उस देव मूर्थ को प्रतिश्ठित करें । उस समय विविद वैदिक मंत्रों चार के शात जय जयकार की मंगल धुनी करनी चाहे। श्नान करवाने के लिए पीठ सेथ उस देव मूर्ति को ब्रह्मरत पर बैठा कर इसान गोण में अवस्त्त मंडप पीठ में इस्थापित करें। उसके बाद भद्रंग करने ती मंत्रों के द्वारा श्नान करा कर यग्य सूत्र या वलगल वस्त्र से पूँच कर मूर्ति को सवच करके तूरी आदिक वाद्य यंत्रों का वाधन करते हुए लक्ष्नों धार करें। उसके बाद कहां से या तामरपात्र में स्तित्ग्रत और मद से मिस्त्रत अंजन को सोने की सलाका से लेकर उस प्रतिमा की आँखों में अंजन करें, अंजन लगाने के लिए अगनिर जोतीत मंत्र से देव के नेत्रों को उद्गाटित करना चाहें, अंजनाद से शोवित उस देव प्रतिमा का नाम करन अस्थापन करने वाला व्यक्ति करें ततरंतर, मंत्र से प्रतिमा के नेत्रों में सीतल क्रिया का संपाधन करके बावी अर्थात, दीमकादिक से एकत्रित की गई मिठ्टी का उस देव प्रतिमा को शमरपित करें, और विल उसके बाद पंचकब्ले से रिष्णान कराकर शहदेवी वला शलमूली सतावरी गृत कुमारी गुडूची शिंभी तथा व्याग्धी इन आसदियों से युक्त जल से मंत्रों द्वारा प्रतिमा को रिष्णान कराना चाहे। उसके बाद मंत्रों से विद्वान को उद्वर्तन करत्य करना चाहे। उत्तर आद दिसाओं में क्रम से चार कलसों को स्थापन करना चाहे। और उन कलसों में विविद रत्न सब्त धान्य और शत्क खुस्पिका नामक औशदिका निक्षेव करना चाहे। इसके अत्रक्त उन चारों कलसों में चारों समुद्र एवं चारों तिसाओं के अधिश्थाता देवताओं का आवाहण करना चाहे। उसके साथ ही दूद दही चीरोदक एबं गृतोदक से चारों कलसों को प्रतक प्रतक परिपूर्ण करके मंत्रों के द्वारा इश्ट्नानादी स्थापनादी करना चाहे जिसमें गृत कुम्ब को अभी मंत्रत करके चारों कलसों को चारों समुद्रों का प्रतिनिती समझना चाहे इसके द्वारा देव प्रतिमा को पुनह अश्टनान कराए इस प्रकार विद्वान से की गई स्थापित मूर्ति शेग्र ही फल देने वाले होती है साधक की शमस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले होती है इसलिए विद्वान आचारे को चाहे कि वहा विद्वत विधान से पूजा करके शास्त्र विह त करमों को पूरा करके मूर्ति को स्थापित करे जिसके भलश रूप वहां पर शविको रिधि शिधि धन्समरिद्ध की प्राप्ति हो पुनहा इस्थापन विदि के अंप्रगत कहते हैं शूजी महराज कि इस प्रकार इश्ट्नान संपन करें उस देव प्रतिमा को शंदर भीष बुसा से अलंकरत करके गुपगुल का लूप धूप प्रजान करें उसके बाद पुनहा कुम्भों में प्रतवी प्रविद्यमान सबी तीरतों नतियों सथाख शागरों का विन्याज करना चाहे उन कुम्भों को मंत्रों से अभिमंद्रत करके उन से पुनहा उस देव प्रतिमा का अभिषेक करें जो व्यक्ति अविशेग के अवसिष्ट जर से स्नान करता है वह सबी पापों से मुक्त हो जाता है समुद्र के प्रतिनिधी रूप उन कुम्भों से उस देव प्रतिमा का अविशेग कृत्य शंपन होने के पश्चाद अर्गय प्रदान करके गंध वस्त्र आदी समर्पित करके समस्त पूजाविदी को शब्रकार से परिपूर्ण करें उसके बाद वहें पर बैटकर परम्तस्त्व का ध्यान करते हैं आचारे को सास्त्री विधान के अनसार मंत्र न्यास करना चाहे मंत्र न्यास की प्रक्रिया मंत्र सास्त्र में बताए गई है इस न्यास के बाद मंडपने प्रतिष्ठापित देव प्रतिमा को वस्त्र से आच्छादित करना चाहे और उसकी यथावित पूजा करने चाहे सास्त्रिय विदि के अमसार जो देपता को समर्पित करतना है वह उनके पाद मूल में समर्पित कर देना चाहे उसके अत्रक्त देपता के शिरू भाग में दो बस्तरों से वेश्टित स्वर्ण के युक्त एवं प्रभाव से अंकित कलस स्थापित करना चाहे तदनन्तर कुम्ब के सन्निकट बैटकर आचारे वेदमंत्रों चार के शात अगनिकी स्थापना करें तदनन्तर पूरुब दिशा में रित्वेता रित्विक कुंड के शमिप में बैटकर स्त्रेशुक्त तथा पभमान आदिशुक्तों का पाठ करें कुंड के दक्ष्ण दिसा में इस्तित अध्वर्यू अर्थात यजरुवेत्ता आचार प्रेशुक्त तथा पुरुषुक्त का पारायन करे। कुंड के पस्चिम में बैठा हुआ उद्गाता साम वेद आचार वेद वरत वाम देव्य जेश्ठ मा शाम तनंतर एवं भेरुंड शाम का पाठ करे। ऐसे ही कुंड के उत्तर में इस्तित अथर्व वेत्ता का अथर्व सिर्ष, कुंभ शुक्त, नील शुक्त एवं मैत्प्र शुक्त का पारायन करना चाहिए। उसके बाद आचार अस्त्र मंत्र के द्वारा भलीभांति कुंड का प्रोक्षन करके। स्वसामर्त के अनुसार प्राप्त तामरी या अन्य किसी धातु से निर्वत पात्र में अगनी ग्रहन करे। उस मूर्ति के आगे स्थाप्त करे। उसके बाद उस अगने को अस्त्र मंत्र से प्रज्वलित करके कवच मंत्र के द्वारा वेश्टित करते ना चाहिए अम्रती करन करते करते हैं इस प्रकार अमर्तेकृत अगने को गुरू वेद मंत्रों से अभीमंत्रत करके फात्राक्रसेद कुंड के चारम ओर घुमाय और व्यश्णवी योग से उसे प्रज्ज्यलित करें वही कुंड के मद्य स्थापित करें अगन के दक्षिन में ब्रह्मा और उत्तर में प्रनीता को स्थापित कर कुंड की प्रतेक दिसाओं एबं बिदिसाओं में कुशा के विष्टनों से परिदिका दिर्मान करें कदांतर गुरु ब्रह्मा विष्टनों हर और इसान की पूजा करके दर्वों के उपर अगनी को रख कर दर्वों से ही विष्टित करके दर्व जल से ही प्रोक्षण करें क्योंकि कुसादवारा प्रदत्त जल का प्रोक्षन करने से बिना मंत्र के भी सुद्धी हो जाती है प्यारे पूर्वाग्र उत्तराग्र एवं पष्टमाग्र अखंडित तथा विस्तृत कुसाओं से विस्तित बशने में देपता का सानिध्य स्वयम हो जाता है अगने के रक्षा के लिए मंत्र ग्योने जो उपर एक्तनियम कहें हैं उन विस्ते में कुछ आचारें का विचार है कि उन सबे करत्रें को जात करम संस्कार के पश्टाद करना चाहे आगरिन का पवित्रे करन करके आचारे को आज्य संस्कार करनाना चाहे। उसके बाद गृत को आवुती योग्य बनाने के लिए उसका अविक्षण निरिक्षण निराजन एवं अवि मन्प्रण करके उसके द्वारा मुख्य हवन के पूर्ण करननी आज्य भाग एवं अविधार नाम के किर्प्त विशे श्टम्पन करती करना चाहिए उसके बाद उस आज्य से पांच पांच आवतियां देनी चाहिए उसके बाद गरबाधान संस्कार से लेकर गोदान संस्कार प्रयंत अगने का संस्कार करके आचारे को अपने शाखा के अमसार वहित मंत्रों से अथवा प्रणम से आवति प्रदान करनी चाहिए आचारे अंद में पूर्णा होती प्रदान करें क्योंकि पूर्णा होती देने से यजमान की अविलासा पूर्ण हो जाती है इन वेद वहित कर नियमों से उत्पन हुई अगनी सभी कारें में सिद्धी प्रदान करने वाले होती है अत एव पुणह उनकी पूजा करके अन्य सभी कुण्डों में उसे प्रतिष्ठित करना चाहे वहां प्रतेक आचारे अपने साखा मंत्र से इंद्राद सभी देपताओं को सो शो आवतियां प्रदान करें सो आवतियों के पश्चात पूर्णावति समर्पित करके सभी देपताओं को एक एक आवति प्रदान करनी चाहे खो था अपने द्वारा अनुष्ठित है आज जी आवतियों के सेस भाग को यथा विधान कलस में स्थासित समर्पित करें इसके बाद आचारे देवता वंत्र एवं अगनी के साथ अपने तादात्म की भावना करते हुए पूर्णावति चंपन कराए यग्यमंडप से बाहर आकर आचारे दिखपालों को बलिप्रदान करें इस बलिकृत के साथ भूतों देवताओं और नागों को बलिदेनी चाहे तिल और शमदा यही दो भूम पदार्थ भीहित है आज तो उन दोनों का सहयोगी है क्योंकि घृत के बिना हवने अद्रभ्य अक्षय नहीं होता इस हवन करत्य में प्रशुक्त, रुद्रशुक्त, जेश्टमार तथा तन्य आमिन मंत्र से युक्त, भारुंड शुक्त, महा मंत्र के रूप में प्रसिद्ध, नील, रुद्रशुक्त, एवं अथर्भ के कुम्ब शुक्त का पारायन यथा क्रम, कूर्व, दक्षन, तथ पश्च्च्छम, आध्य दिसाहों में असिंग रित्वों से करवाना चाहिं। इस हवन करम में एक-एक सहस्त्र आवतियों का अविदान है और इन आवतियों में बेदों के आदि मंत्रों, देवताओं के नाम मंत्रों, अपने साका के विहित मंत्रों, गायतिर मंत्र के साथ अविदान ब्याहरत एबं प्रणम का प्रियोग करना चाहे, साथ यह भावना कर चाहिए कि हम उन आयुत्यों को देवधा कि श्रूभाग मद्धभाग ज़सा पाद भाग आदबे में समर्पित कर रहे हैं और स्वयम को देव में समझना चाहिए इस प्रकार होम विदि को संफन करके देशिक आचारे को चाहिए कि वहां देव विक्रहबे मंत्रों का न्यास करें उसके बाद देव मूर्ति का उत्थापन करके मंत्र विता आचारिय मूर्ति का एसपस्ट करते फिविदोक्त पुल्निया वाचन के शाथ देव प्राशाद के प्रदक्षना करें उसके अनंत्र विविद रत्न विविद धात वुल्व द्रब्य एवं विथान के अनुसार अनेक प्रकार के सिद्ध वीजों के साथ दिगपाल आदी देवताओं के प्रदिक्षना भीत है उसके अनंतर यसास्तान प्रदान देव प्रतिमा के प्रदिक्षना होनी चाहे देव मूर्त को मंदिर के मुख्य गर्व भाग में स्थापित नहीं करना चाहे और न उस गर्व भाग का प्रित्या करके अन्यत्र ही उसके स्थापना होनी चाहे अपितो गर्व भाग का कुछ मद्य भाग छोड़ कर उसे स्थापित करने से दोश का प्रिहास हो जाता है अतहा तिल के कणमात्र प्रिमान में मूर्ति को उत्तर की ओर कुछ बड़ा लेना चाहिए मंत्रों के द्वारा देव मूर्ति का यथा विण्यास एवं अभिवंत्रन करें शात ही सुप्रतिष्ट देव प्रिमा को यथा विधान संपात काल में जल से श्नान करवाए तदनंतर धूपदीप अन्य सुगन्दित पदार तथा नवेद्य से उस देव प्रिमा की विदिवत पूजा करके अर्गय प्रदान करें और प्रणाम निवेदन करके छमा प्राषना करें उसके बाद अपने सक्त के अनुसारी अजमान रित्यों को पात्रवस्त्र एवं उपवस्त्र चत्र सुंदर बहमुल्य अंगुठी दक्षना दे करके संतुष्ट करें इसके बाद आचारे मंडप से बाहर आकर दूपालों को बली प्रदान करके पुष्ट लेकर देवताओं का भी सर्जन करें इस प्रकार यग्यपूर्ण होने के बश्टाद आचारे को कपिला धेनु, चामर, मुकुट, कुंडल, छत्र, केयूर, कटिशूत्र, व्यजन, व इसके बाद आचारे तथा अन्य सहयोगी जनों के लिए सुन्दर विसाल भुजन का आयोजन करा करें, सब को शंतुष्ट करना चाहें, सब की त्रिप्ति के लिए प्रशाद प्रमात्मा को पहले भुग लगाएं, उसके बाद वहार जन समदाय में वित्रन करें, जिससे की वहार प्रशाद के रूप में हो जाता है, ऐसा करने से यजमान करतार्थ हो जाता है, अपने वंत का कल्यान करतेता है, करत करत्य हो जाता है, और उसके उपर पितर देविता, 33 करोड देवि देविता, सदा नित्य प्रसंद रहते हैं, वहार इस संसार में समस्त सुकों को भ होगता है प्रवाटमा के किरपा से उर्दो गती को पाता है और वॉस्चु देपता की प्रसनता से उसे मुक्ती प्राफ्ट हो जाती है वहाँ मुख्च को प्राफ्ट कर लेता है 59वाज्या वर्न एवम आत्रम धरमों का आ नुद्रोपन ब्रहमा जिने कहा मिव्यासeg स्वायम्भु मनौ आदे सास्त्रकारों के द्वारा पूज्य तथां स्तुरुष्ट स्तुति और प्रले करने वाले भगवान स्रीहर के पूजा व्रनादी चारों वरन अपने अपने धर्म के अनुशार करते हैं मैं प्रतक प्रतक रोप से उनके धर्म को कह रहा हूँ आप सुनें हे ब्रहमन स्रीष्ट यजन याजन दान प्रतिक ग्रोह अध्याई और अध्यापन ये चह कर्म ब्रहमन के धर्म हैं दान अध्यन तथा येज़ो ये चत्रीओ एबभं वैश्ट के साधरन धर्म हैं इसके अत्रत दंड चत्रे के लिए और कृश्ट करना वैस्य के लिए विशिष धर्म श्विकार किया कया है ब्रामन चत्री और वेश्ट इन तेनों दुजातियों के सेवा करना शुद्रों का धर्म है सिल्पकारी उनकी आजीविका है धर्मा अनुसार वे पाक यग्य संस्था का दिनवहन करते हैं विक्षा चर्ण गुरुसु सुर्शा श्वाध्याय संध्या तता अगनिकारिय ये ब्रह्मचारियों के धर्म हैं चारों आस्त्रमों के दो भीद माने जए हैं इसके अनुसार ब्रह्मचारी के उपकुरवान तता मेश्टिक ये दो भीद हैं जो दुज़ विदिवत बेद का अध्यन करके ग्रस्त आस्र में प्रविष्ट हो जाता है वह उपकुरवान है जो मृत्य प्रियंत गुरुकुल में निवाज करते हुए बेदा अध्यन करते है उने नैश्टिक ब्रहमचारी के नाम से जानना चाहिए हे दुज़े अगनिकारिय अथिसेवा यग्यदान और देवार्चन ये सभी ग्रस्तों के संक्षिप्त धर्म है ग्रस्त के सादक और उदासिन दो प्रकार है जो ग्रस्त प्रिवार के भरण पोशन में लगा रहता है वह सादक है जो ग्रस्त पित्ररिण धेवरिण और रिसरिण इन तिनों से मुक्त होकर पत्नी धनाद का भित्याग करके एका की धर्मा चरन करता हुआ विचरन करता रहता है वह उदासिन ग्रस्त है उसी को मौक्षिक भी कहते हैं भूमे सयन फल मूल का आहार बेदा ध्यन तफ और अपने संपत्य का यसादिकार यसोचत भाग ये सभी बानप्रस्त के धर्म हैं जो बानप्रस्त अरण में तपस्चरन करता है देवार्चन और उन्हें आवति प्रदान करता है तसा स्वाध्याय में सदय अनुरत रहता है वह बानप्रस्त तापसो तम कहा जाता है ऐसे ही जो बानप्रस्थ तपके द्वारा सरीर को अत्यम्त छीन करके इस्वर्म के ध्यान में सदास निमगन रहता है वह बानप्रस्थास प्रम में रहता हुआ भी सन्यासी के रूप में जाना जाता है जो भीक्षू नित्य योगा अभ्यास में अनुरक्त होकर ब्रह्म की प्राप्ति के लिए प्रयासरत इवं जितेंद्रे बना रहता है उसको पारमिश्टिक सन्यासी कहते हैं जो सदैव आत्म तस्पान संधान में प्रेम रखने वाले हैं नित्य त्रप्त हैं जो संयम नियम स से रहते हैं ऐसे महामुनी योगी भिक्षू कहे जाते हैं भिक्षा चरन वेदा ध्यन मौना अवलंबन तप ध्यान समय ज्यान और वेराग्य यह भिक्षू के सामान्य धर्म माने गए हैं पारमेश्टिक सन्यासी तीन प्रकार के हैं ज्यान सन्यासी वेद सन्यासी और कर्म शन्यासी योगी के भूतीन प्रकार हैं जिने भौतिक एवं अत्यास्ट्रमी योगी कहते हैं ये तीनों योग मुर्तिस्वरोब प्रमात्मा का आस्त्रय कर इस्थित रहते हैं ये योगियों के प्रतक प्रतक ब्रह्म भावनाएं होती हैं प्रतम प्रकार के ब्रह्म भावना भौतिक योगी में रहती है दूसरी भावना छत्र योगी में रहती है इसी को अक्षर भावना कहते हैं तीसरी भावना को अंतिम भावना कहते हैं जो प्रमेश्वरी भावना के नाम से जाने जाती है मनुस्य को धर्म से ही मोक्ष की प्राप्ति होती है अर्थ से काम बढ़तिक के वेद से दो प्रकार के कर्म कहे गए हैं। वेद सास्त्रानुसार अग्नियाद्य देव एवं गुरु विप्राद को प्रसन्द करने के लिए जो करम भीत हैं। वैं प्रकृति कर्म हैं। तथा शभिति कर्म आनुष्ठान से चित्त सुद्धि के अनंतर आत्म ज्ञान मात्प्र में शदा रत रहना निब्रति कर्म है छमा दम दया दान हंद्रलोबता श्वाध्याई सरलता अनशूया तीर्थ का अनुसरन सत्य शंतूस आस्तिक्य इंद्रिय निग्रह देवार्चन विसेज कर ब्राह्मनों का पूजन अहिंसा प्रियबादिता इन सभी को चारू आस्ट्रमों का सामान्य धर्म प्रिकार किया जिक लए है इसके बाद अब मैं चारूं ब्रणों को प्राप्त होने वाले स्थान के जिसे में कह रहा हूं उपर्युक्त वेध बीध कर्मों को करने वाले और्रामनों के निमित प्राजापत्य नाम का स्था युद्ध में नभागने वाले धर्मरत चत्रियों को स्वर्ग में इंवरका अस्थान प्राप्त होता है। उर्द्वारेतस ब्रह्मनिष्ट अठासी सहस्त्र रिशियों ने तपस्या के द्वारा जिस अस्थान को प्राप्त किया था वही अस्थान गुरुकुल में निवास करने वाले ब्रह्मचारी को प्राप्त होता है जो अस्थान मरेच अत्री सब्त्रिश्यों को प्राप्त है वहा अस्थान बान प्रस्थास्त्र में को प्राप्त होता है, सैयमित चितवाले उड़्द्वरेतस सन्यासी को वहा आनंदस्वरों को प्रमबद प्राप्त होता है, जहां से पुना आगवन की संभावन नहीं होती, वहा परप्रहमपद द्योम नाम से अक्सरत्त के रूप में योगियों के अम्रतस्थान के रूप में एवं ईश्वर शमन्दी प्रमानंद के रूप में प्रसिद्ध है, इस अस्थान को प्राप्त करने वाला मुक्त आत्मा पुनाह संसार में नहीं आता, अभी जिस मुक्त आत्मा की चर्चा की गई है उसको प्राप्त होने वाले मुक्त अश्टांग मार्ग का सम्यत ज्यान रखने से प्राप्त होती है अतह मैं संशेप में उसे भी कह रहा हूं अहिंसा सत्य अस्ते ब्रह्मचर्य तथा अपरिग्रह ए पांच यम है प्राणे की हिंसा न करना अहिं सौच संतोष तप्ष्वाध्य तथा प्रणिधान ये पांच नियम है वाह और आभ्यंतर रूप से सौच के दोभेद हैं इसी प्रकार संतोष को तुष्ट की इंद्रे निग्रह को तप्ष्वाध्याय और भगवत पूजनादी को प्रणिधान कहते हैं साधक के द्वारा पदमादी प्रकार से इस्तित होना आसन कहा जाता है वायु का इंद्रोध करना प्राणायाम है यह दो प्रकार का होता है मंत्रों चार करते हुए देव का ध्यान करना अश्ट गरभ प्राणायाम है इसके विप्रीद अगरभ प्राणायाम है यह दो प्रकार का प्राणाया यसा वाय अंतर कींच कर अवस्तित होना पूरक नामक प्राणायाम है वाय को रोकर देहिंद्रियों को इस्तित करना कुम्भग और उस वाय को धीरे धीरे बाहर निकालना रेचक नामक प्राणायाम है बारह मात्रा वाला प्राणायाम लगु है 24 मात्रा का प्राणायाम मध्यम तथा 36 मात्रा वाला प्राणायाम उत्तम है अपने अपने विशेयों से असंबध इंद्रियों के द्वारा चित्त के स्वरूप मात्र का अनुकरन करना एक विशेश प्रकार का अंद्रोध है और इस उसी द्रहुद को प्रत्यहार कहते हैं। इसके साथ आत्मा अभेद चिंतन करना चाहिए। अहम ब्रह्मास्न इस प्रकार अभेद ज्यान के साथ ब्रह्म रूप में अवस्तित ही श्रमादी है। मैं आत्मा ही प्रमात्मा प्रब्रह्म हूँ वहा प्रब्रह्म सत्य स्वरूप ज्ञान स्वरूप और अनंत है वही ब्रह्म है उसी को विज्ञान कहते हैं वही आनंद स्वरूप है उसी का तस्पमश इन सुर्थियों से बोध कराया गया है मैं ब्रह्म हूँ, मैं असरीर हूँ, इंद्रियातीत हूँ, मन बुद्धी अहन्तत्प अहांकारादि से रहते, जागरत स्वप्न शुषुप्ति आध्य अवस्ताओं से मुक्त हूँ, जो ब्रह्म का तेज स्वरूप है, मैं वही हूँ, नित्य सुद्ध बुद्ध मुक्त स पत्य आनंद स्रूप अध्य कहा जाने वाला जो वहाँ आध्य कुरूश है वही मैं पूर्ण कुरूश हूँ। इस प्रकार ब्रह्म का ध्यान करताफा ब्रामन भव बंदन से मुक्त हो जाता है। पचास मा अध्याय संद्य उपासन तरपन देवाराधन आधिनित्य कर्म तथा असोच का अंद्रूपन ब्रह्मा जी ने कहा कि मनुष्य प्रतितिन सास्त्र भीत क्रियाव को करता है उसको दिव्य ग्यान की प्राप्ति होती है अतह। ब्राम महुर्त में उटकर मनुष्य को धर्म और अर्थ का चिंतन करना चाहिए। उशक काल होने पर विद्वान व्यक्ति सर्वप्रथम अपने हृदे कमल में विराजमान आनंद घन अजर अमर सनातन पुरुष भगवान हरी का दिहान करे। तदनंतर यथा विदी सवचादी आवस्य क्रियाओं से निब्रत हो क बाल करें पुरुष भातक काल हिनान करने से पाप कर्म करने वाली मनुशिक भी पवित्र हो जाते हैं। इसलिए यतन पूर्बख प्रातक ल aja चाहिए प्रातक काल के SMान की लोगों ने प्रश्रुक्त की हैं। कि यह श्ट्नान लोकिक और पारलोकिक फलों को प्रदान करने में शमर्थ होता है। रात्प्री में सुखपूर्बग सोये हुए व्यक्ति के मुक्से निरंत्र लार आधि अपवित्र मल गिरते रहते हैं। अताह संपूर्ण सरीर अपवित्र हो जाता है। इसलिए प्रतमताह श्ट्नान się संध्यावन्धनादी करना चाहिए। धार में कृत्य करने चाहिए प्राता अश्नान करने से लक्ष्मी काल करने अर्थात विखन डालने वाले अनिस्ट कारी सक्तियां दुष्टवपन एवं दुरूबिचार से होने वाले चिंतन के पाप दूजाते हैं इसमें समसे नहीं है यहां स्मरणी है कि बिना श्नान किये गए कारे प्रस्थ नहीं होते अत एब होम और जबाद के कारें में विशेश रूप से सबसे पहले विरिवत श्नान करना चाहे असक्त होने पर बिना सिर्फर जल डाले ही श्नान करने का विदान है आरदरा वस्त्र से ये सरेर को पहुचा जा सकता है इसको काई किष्नान कहते हैं ब्रह्म आगने वायविय दिव्य वारूम और योगि को ये च्छे प्रकार किष्नान है यसा अधिकार मनुस्त्य को श्नान करना चाहे मंत्रों सहित कुष के द्वारा जल विन्नों से मार्जन करना ब्रह्म श्नान है सिर से लेकर पैर तक यसा विधान भस्म के द्वारा अंगों का लेपन आगने श्नान है गोधूल से सरीरतों पवित्र करवना वायब श्नान कहा गया है यह उत्तम श्नान माना जाता है धूप के साथ होने वाले विष्ट में किये गई श्टनान को दिव्य श्टनान कहते हैं जल में अवगाहन करना वारण श्टनान है योग द्वारा हरिका चिंतन योगिक श्टनान है इसे को मानस आत्म वेदन ब्रह्माकार अखंड चित्त ब्रत्ति कहते हैं यहां योगिक श्टनान ब्रह्म बादियों के द्वारा श्यवित हैं इसे ही आत्मतीर्थ में भी कहते हैं श्टनान के पूर्व दुख्दधारे व्रक्षों से उत्पनकाष्ट मालती अपामार्ग विल्व अत्वा करवीर अर्थात कनेर की दांतों लेकर उत्तर या पूरु रिषयों और पित्रगणों का लात उत्तर तरपन करना का यहां यता सास्त्रश्चनानान का अंग भूत आचमन एवन संद्वूत आचमन का विधान है संद्यो पासन के अंग रूप में ही कुशो का विंदों से आदि वार्ण मंत्र एवं यथा विदान सावित्र के मंत्र द्वारा मार्जन करना चाहे इसी क्रम में ओंकार ओंभूर वश्वह इन व्याहर्तियों और वेदमाता गायत्री का जब करके अनन्य भाव से भगवान सूर के प्रति जलान जले समर्पित करें इसी क्रम में पूर्व की और अग्रभाग वाले कुशन के आसन पर समाहित चित्त से बैठ कर प्राणायाम करके शंध्या ध्यान करने का सुर्ति में विधान है यहां जो संध्या है वही जगत की स्रिष्ट करने वाले माया से परे है निश्क कला है आईस्वरी के वला सक्ति जथा तीन तत्वों से शमुद्भूत है अतह अधिकारे व्यक्ति रक्त बरण प्राता काल मध्यान काल में शुपल बरण और शाइन काल में प्रुष्ट बरण गायत्री का ध्यान करें जुझ को सदय पूर्बा विमुख होकर संद्य पासन करना चाहे संद्याकरत से रहित ब्रामन सदा अपवित्र रहता है वह सबी कारें के लिए आयोग्य होता है वह जो भी अन्य कोई कारे करता है उसका कुछ भी फल उसे प्राप्त नहीं होता है अनन्य चित्त होकर बेध पारांगत ब्रहमनों ने बिदिवत संद्योपासन करके अपने पूर्वजों के द्वाराप्त उत्तमगत को प्राप्त किया है संद्योपासन का त्याकर जो दुजोत्म अन्य किसी धर्मकार के लिए प्रयत्न करता है उसे दस हजार बर्सों तक नर्ख भूग करना पड़ता है अता सभी प्रकार का प्रयत्न करके संद्योपासन अवस्य करना चाहे उस संद्योपासन कर्म से योग मूर्थि प्रमात्मा भगवान नारायन पूजित हो जाते हैं अताह अधिकारी को चाहे कि वहाँ पवित्र होकर पूर्भावि मुक बैठ कर नित्य संयत भाव से एक सहस्त्र एक सो अथवा दस बार गायत्रिमा का जब करे गायत्र का एक हजार जब श्रेष्ट कहा गया है एकागर चित होकर उदे होते वे भगवान भासकर का उपस्थान करे और प्रतिवी पर मस्तक टेक करे इस मंत्र से प्रणाम करे कि ओंख खोलकाय सांताय कारणफ प्रय हेतवे निवे दयामी जात्मानम नमस्ते ज्यान रूपने त्वमेवे ब्र पॉंकारह सर्व रुद्रह सनातना सांत स्वरूप भगवान भासकर आप स्रिष्ट इस्तती और शमफार इन तीनों कारणों के कारण है आप ज्यान स्वरूप हैं मैं आपको आत्मने बेदन करता हूँ आप ही प्रब्रम हैं आप ही ज्योतिस स्वरूप हैं आप स्वरूप रसस्वरूप तथा अम्रतस स्वरूप हैं भू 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 अश्व ये तीनों आप ही हैं और आप ही ओंकार स्वरूप सर्वस्वरूप रुद्र तथा अभिनासी हैं आपको प्रणाम इस उत्तम आदित्यों ब्रुदै स्तुत्रगाच जब करके भगवान दिवाकर कूपरात हो और मध्यान सायंकाल प्रणाम करना चाहे उसके पश्चाथ घर आ करके व्रामन कुना विदिवत आज्मन करे तदनंपर उसे अगने को प्रज्वलित करके विदिवत भगवान अगने देव को आहुती प्रदान करने चाहे मुख्य अधिकारी असकता वस्ता में उसकी आग्या प्राप्त करके रिद्विज़ पुत्र अध्वा पत्ने शुष्य या शहुदर भ्राता भी हवन करशकते हैं मन प्रभीन एवं विदि की उपेक्चा करके किया गया कोई भी कर्म इसलोग या प्रलोग में फल देने वाला नहीं होता है तदनंफर देवताओं को नमस्कार करके अरग पाद्य चंदन सुगंदेत पदार्त का अनुलेपन वस्त्र तथा नई वेद्विज़ पूजा के उप्चानों को निवेदन करे गुरु का पूजन करे और उनके हित साधन में लग जाए तद पश्चाद प्रेतन पूर्वक यह था सकते दुझे को वेदा अभ्यास करना चाहे और उसके बाद इष्ट मंत्रों का वेद पारायन करके अध्यन करना चाहे सिस्य के अध्यापन कर्म में प्रबृत होना चाहे यह सिस्यों को वेदार्त धारन कराएं और दत्प चित्त होकर वेदार्त का विचार करें और वेदाद निगम सास्क्मत था उबनिशद व्याकनाद वेदांगों को अच्छी प्रकार अबलोकन करो इसके बाद वह अपना योगक्षेम के लिए राजा यस्रीमान के पाश जोए और अपने प्रिवार के लिए बिविद प्रकार के अर्थों का उपार्जन करें इसके पश्चाद मद्याहन काल के आने पर श्पनान करके मिट्टी से सुद्धी करें पुष्प अक्षत तिल पुष्प और गोमे आदि पदार्थों से भी इश्चनान कर सकता है गाई के गुबर्शे भी इसके बाद नदी देव मंदिर में पोखर में तडाग में या सरोबर के निकट जाकर के वह अश्चनान कर सकता है प्रते एक दिन तडाग में या सरोबर में जाकर वह अश्चनान कर सकता है मिठी के एक भाग से सिर्दोना चाहे दूसरे भाग से नाव के उपरी भाग को और तीसरे भाग से नाव के नीचे भाग को तथा मृतिका के छटे भाग से पैरों का प्रक्षालन करना चाहे इन मृतिकाओं को परिमान में पके हुए आउले के फल के समान होना चाहे, मृतिका के समान ही गोमे श्टनान भी होना चाहे, उसके बाद सरीर के अंगों को विदिवत धोकर आच्मन करके पुनह श्टनान करें श्टनान भीदियां प्रगत गयते हैं कि पुनह उस ब्रहमन को जलाज़य के तीर पर इस्तित होकर ही मृतिकाओं गोमे आजिकाओं अपने अंगों में लेपन करना चाहे और इस लेपन के अंग भूत अश्टनान के अनंत्र पुनहा वारुन मंत्रों से जलासे के जल का अविमंत्रन करके पुनहा जल अश्टनान करना चाहे क्योंकि जल भगवान विष्ण का ही स्वरूप है यह अश्चनान के प्रक्रिया प्रणवस्ट रूप भगवान सोरे का दर्शनकर जलासे में तीन बार मज्जन करने से पूरी हो जाती है उसके बाद श्चनानांग आजमन करक्णे के धे नीचे लिखे मंत्र का आजमन करें के अंतश्चर सिभूते सु गुहायां विष्वतो मुख त्वम यज्यस्ट्वम वसटकार आपू जोतिरसो मृतम हे जल दे आप समस्त प्राणियों के अंतख करन रूपी गुहा में विच कार हैं आप ही ज्योति स्वरूप हैं तेज और आप ही अम्रत स्वरूप हैं पुनहां मंत्र का तीन बार उच्चारन करके अत्वा प्रणव इवन व्याहरति शहित गात्री मंत्र का जब करें पुनहां प्रणव व्याहरति का आप रूप करना चाहे आप रूप करने चाहे और देवाद देव भगवान स्रेहरी का इसमन करना चाहे जिस जल को हाथ में लेकर अगमर्शन किया एवं मार्जन किया उस जल को अपने सिर पर धारन करक्तने से सभी प्रकार के पातकों से मुक्ति मिल जाती है संद्य उपासन के अनंत्र आजमन करके शदा प्रमेश्वर का स्मर्ण करना चाहे पूस्प से युक्त अन्जली को श्त्रो भाग से लगा कर सूरे का उपस्थान करना चाहे और उपस्थान के बाद अन्जली पूस्पों को भगवान सूरे के जरनों में समर्पित करना चाहे उदित हुए सूरे को नहीं देखना चाहे जब भगवान भासकर उदै हो रहे हो तो उनका दर्सन नहीं करना चाहे जायप्तिर मंत्र एबं अन्य वहित मंत्रों का जब करना चाहे। जब करना चाहे जब के पश्चाद प्रदक्षिना कर भूमी पर दंडवत नमस्कार करना चाहे उसके बाद आज मन करके यसा सक्ति अपने शाखा के अनशार स्वाध्याय करें उसके बाद देव रिशी और पित्रों का तरपन करें मनुस्यों के प्रारंब में ओंकार का और अन्त में नमस्वद का प्रियोग करना चाहे ऐसा कहे कर तरपन करें देवताओं और मरिच्याद रिश्यों का तरपन भी अक्षत से और जल के साथ करना चाहे पित्रिगणों देवों और मनुस्यों के लिए अपने शाखा सूत्र के विधान से भक्ति पूर्वक तरपन करें तरपन जलान जलेयों के द्वारा करें देवताओं का तरपन यग्योपवीत अर्थात शब्य होकर देवतीठ से करें और निवेती होकर यग्योपवीत कंठ बनाकर रिशियों का त्रपन करें। प्राचीन अभीति अर्थात अपसब्द्य होकर पित्र तीर्थ से पित्रों का त्रपन करना चाहिए। उसके बाद हे हर स्नान में प्रेक्त वस्त्र को निचोड कर मौन होकर आच्मन करके। मंत्रों से पुष्ट पत्र तथा जल से ब्रह्मासिव शूर एवं मदसुदन विष्ट्ण देव का पूजन करें। क्रोध रहित होकर भक्ति पूर्वकें। अन्य अभिष्ट देवों की पूजा करनी चाहिए। कुरुष शूक्त के दवारा पूसपाद समर्पित करें। जल सर्वं मै देव हैं। अर्थात समस्त देवता जल में व्याप्त रहते हैं। अतहर उस जलमात्र से भी वे सभी दीवता पूजित हो जाते हैं। इस पूजा में पूजक को समाहित चित्त होना चाहे, तसा प्रणब के साथ देवता का धिहान करना चाहे, इसके बाद प्रणाम करते हैं समस्त देवों को प्रतक प्रतक को स्मांजली समर्पित करना चाहे देवताओं की आरादना के बिना कोई भी बैद्यक कर्म प्रत नहीं होता, अत एव समस्त कारियों के आदिह मध्य और अंत में फ्रिदे से भगवान हरी का धिहान करना चाहे ओम तत विष्णों रेति इत्यादी मंत्रों से तथा पुरुष्ट के मंत्रों का जब करते हुए उस निरमल विष्ण के परम तेज के शामने आत्पन वेदन करें अर्थात सरनागत पुजाए उसके बाद विष्णों में अनुरक्त चित शान्त भाव वह भक्त भगवान विष्णों के बैदिक मंत्रों का पाड़ करें पुष्ट पासन व्राजमान हरे की पुनह पुजा करके देव यग्यों भूत यग्यों पित्र यग्यों मानुष यग्य और ब्रहम यग्य नामध पंच यग्यों को करें कि अध्यापनम ब्रह्मयग्यं पित्रयग्यं स्तोतरपणम होमो भूतो बलिर भूतो न्द्रयग्योतिति पूजनम ये पंच यग्य हैं वैस्वे देवी ही देवी यग्य है काकाद प्राणियों के लिए जो बलिप्रदान की जाती है वह भूत यग्य है वहा भूत यग्य है बली प्रदान आधि कर्म के दुजोत तम चांडाल एवं पतित आधि को घर के बाहर अन देना चाहे और उश्वान आधि पस्वोंत था पक्षियों को घर के बाहर भूमे पर अन देना चाहे पितरों के उद्देश श्री प्रति दिन एक ब्रामन को भूजन कराए पितरों के निमित जो नित्य स्राद दिखिया जाता है उसी को पित्रियग्य कहते हूं यह उत्तम गति प्रदान करने वाला है अथ्वा समाहित चित्त होकर यह था सक्ति कुछ कच्चा अन निकाल करें बैदिक तत्व वेता विद्वान ब्रामन को ब्रदान करें प्रति दिन अतिती शतकार करना चाहे घर पर आये हुए सांत सभाव जिज को मन और बचन से स्वागत पूर्वक नमसकार करें तता उनका अठ्चन करें एक ग्रास प्रमान मात्प्र अन को भिच्चा कहा गया है उसका जो चार गुना अन है उसको पुसकल तता उस पुसकल के चार गुना अन को थंतकार भिच्चा कहते है गोदोहन मात्प्रकाद तक अतिसी के आगमन की प्रतिक्षक स्वयम करनी चाहे आये हुए अभ्यागत का शतकार यथा सक्ति करना चाहे ब्रह्म जारे विख्चुक को विदिवत विख्चा देनी चाहे लोब से रहित होकर याजकों को अन्न प्रदान करें सत्पष्चाद अपने वंदजनों के शाद मौन होकर अन्न की निंदा न करते वे भुजन करें हे द्विजिस्त्रेष्ट जो देव यज्याद पंच यग्यों को विना कि भुजन करते हैं वे मूड आत्मात्र यज्योन में जाते हैं यथा सक्ति प्रतिदिन के जाने वाले वेदा अभ्याग के साथ पंच महा यग्य एवं देवदार्जन सिग्र ही शवी पापों को नश्ट कर देते हैं जो मोह बस अथवा आलस्य के कारण बिना देवार्जन के ही भूजन करता है उसे नाना प्रकार के कष्कदाय नर्खों में जाकर शुकर की योनी में जर्म लेना पड़ता है अब मैं असोच का सम्यक प्रकार से ब्रणन करता हूँ जो अपवित्र है वह सदा पात की है अपवित्र व्यक्तियों के संसरग से असोच होता है और उनके संसर्ग का परिट्याग कर देने से सरीर पवित्र हो जाता है हे दुजोत्तमें सभी विद्वान ब्राह्मन दस दिनों तक असोच मानते हैं वहाँ असोच मृत्य अत्वा जर्म दोनों में होता है दान्थ निकलने के पूरुप तक बालक की मृत्य होने पर शद्यश्टनान करने से असोच के निबृत्य हो जाती है उसके बाद चूड़ा क्रण संसकार प्रियंद बालक की मृत्य होने पर एक रात्री का असोच माना जाता है उपनयन संसकार के पूर्वतक बालक के मृत्य होने पर तीन रात्रियों का असौच होता है उपनयन संसकार के बाद किसी का मरन होने पर यथा विधान दस रात्रिय का असौच ब्रामनों को होता है चत्रिय बारह दिनों में वैश्य पंद्र दिनों में तता शुद्र एक मास में सुद्ध होता है क्योंकि इनको यथा क्रम बारह दिन का पंद्रह दिन का एवं एक मास का असोच होता है सन्याचियों को असोच नहीं लगता गर्व स्राब होने पर गर्व मास के अनसार जिसने मास का गर्व होज आता है उतने रात्र का असोच होता है अर्थात एक मास का गर्व स्राब होने पर एक रात्री दो मास का गर्व स्राब होने पर दो रात्री इसी प्रकार अन्यमासों की वीकर्णना करके असोच की रात्रियों का निश्चय करना चाहिए यही वर्ण धर्म ग्रस्ट धर्म कहा गया है सास्त्रों में 51 अध्याय दान धर्म का अंद्रोपन एवं बिभिन देवताओं की उपाशन ब्रह्मा जी ने कहा अब मैं सर्वोत्तम दान धर्म के विश्य में कह रहा हूँ सदपात्र में स्रद्धा पूर्वक किये गई अर्थ भोग्य बस्तु का प्रतिपादन दान कहलाता है ऐसा दान धर्म विद्जनों का कहना है यहाँ दान इस लोग में भोग और परलोग में मोक्ष प्रदान करने वाला है मनुस्य को चाहे कि वहाँ न्याय पूर्वक ही अर्थ का उपाशन करे क्योंकि न्याय से उपाशन अर्थ का ही दान भोग शफल होता है अध्यापन याजन तथा प्रतिग्रह ये तीनों भ्रामनों के व्रित्ती है उनके लिए कुशीद अर्थात खूत खोरी कृषिकर्म तथा बानेज अथवा छत्री व्रित्तित क्याज्य है उक्त सद्वृत्ति से प्राप्त हुआ धन यदि शुयोग्य पाप्तर को दिया जाता है तो उसी को दान कहा जाता है यहाँ नित्य ने मित्तिक काम और बिमल चार प्रकार का कहा गया है फल की अविलासा न रख कर प्रत्युपकार की भावना शेरहित हो कर ब्रामन को प्रत्यतिन जो दान दिया जाता है वहाँ नित्य दान है अपने पापों की शांति के लिए विद्वान ब्रामन के हातों पर जो धन दिया जाता है सत पुरुषों के द्वारा अनुष्ठित ऐसा दान ने मित्तिक दान है संतान विजय आईश्वर और नेमितिक दान है स्वर्ग प्राप्ति की इच्छा से जो दान दिया जाता है उसको धर्म बेता रिशिकन काम में दान कहते हैं इस्वर की प्रसनता को प्राप्त करने के लिए ब्रह्म विद्जनों को शक्त बृत्ती से युक्त चित वाले मनुष्ट के द्वारा जो दान दिया जाता है वहा बिमल दान है यह दान कल्यान कारी है एक की हरी भरी फसल से युक्त यव यव गेह की फसल से संपन भूमि का दान वेद वित ब्रामन को जो देता है उसका पुनर जन्म नहीं होता भूमिदान से स्रिष्ट दान न हुआ और न होगा ब्रामनों को विद्या प्रदान करने से ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है जो व्यक्ति प्रतितिन ब्रह्मचारी को सरद्धा पूर्वक विद्या प्रदान करता है वह सभी पापों से विमुक्त होकर ब्रह्म लोक को जाता है परमपद को प्राप्त करता है बैसाख माज के पूर्णमातिति को उपवास रख कर जो व्यक्ति पांच या साथ ब्रहमनों की विदिवत पूजा करके उने मधु, तिल और घृत से संतुष्ट करता है तथा उनकी गंदाद से भले भांति पूजा करके उनसे यह कहलवाता है कि या स्वयम कहता है कि प्रेयताम धर्म राजेते यथा मन से वरतते है धर्म राजे मेरे मन में जैसा भाव है उसी के अनकूल आप प्रसन्न हों ऐसा कहने पर उसके जन्म भर किये गए समस्त पाप उसी छण बिनश्ट हो जाते हैं जो व्यक्ति स्वर्ण मधु एवं गी के साथ तिलों को कृष्ण मिर्ग चरम में रखकर ब्रामनों को देता है वह सबी प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है जो व्यक्ति बैसाक मास में ग्रत अन्न और जल का दान करने से विशेष फल को प्राप्त होता है अतहें उस मास में धर्मराज को उद्धिष्ट करके ग्रत अन्न और जल का दान ब्राह्मनों के लिए अवस्य करना चाहे ऐसा करने से सभी प्रकार के भैसे मुक्ति हो जाती है द्वादसी तिती में स्वयम उपवास रख कर पापों का विनास करने वाले भगवान विष्ट्न की पूजा करनी चाहे ऐसा करने से निश्चत ही मनुष्य के सभी पाप नश्ट हो जाते हैं जो मनुष्य जिस देवता की पूजा करने के लिए इच्छा करता है उसकी पूजा वह अपने इष्ट को प्राप्त करने के लिए करें और उसको उस देव की प्रतिमूर्ति मान करें प्रयत्न पूर्वकें ब्रामनों की पूजा करके उने भूजन भी कराएं साथ ही सवभाग्यवती इस्त्रियों तथा अन्य देवों को भी पूजन भोजनादी की द्वारा संतुष्ट करे संतान प्राप्ति के इच्छुक व्यक्ति को इंद्र देव का पूजन करना चाहे ब्रह्म बर्चस्व की कामना रखने वाला व्यक्ति ब्रह्म रूप में ब्रह्मनों को श्वीकार करके उनकी पूजा करे आरोग्य की इच्छा वाला मनुश्यों सूर्य तथा धन चाहने वाला मनुश्य अगनी की पूजा करे समस्त कारियों में सिध्ध प्राप्त करने की इच्छा से अविलासा करने वाला व्यक्ति भगवान बिनायक की पूजा करे भोग की कामना रखने वाला व्यक्ति चंद्रमा की पूजा करे तथा बल प्राप्ति की इच्छा होने पर साधक को चाहे कि वह वायुदेव की पूजा करे संसार से मुक्त होने की इच्छा रखने वाला व्यक्ति प्रयत्न पूर्वक भगवान स्रीहरी की आराधना उपासना करना चाहे निसकाम तथा शकाम सभी मनुष्यों को भगवान गधाधर श्रीहरी की पूजा करने चाहे अकामह सर्वकामोवा यजेत पुरुषपरम जलदान से त्रिप्ति अनदान से अक्छे सुख तिलदान से अवेष्ट संतान दीपदान से उत्तमनेत्र भूमिदान से समस्त अविलशित पदार्थ सुबर्ण दान से दीर्घ आयू ग्रह दान से उत्तम भवन तथा रजत दान से उत्तम रूप की प्राप्ति होती है सास्त्रकार कहते हैं कि बारे दस्त्रिप्ति मापनोते सुख मक्छय मन्न दह तिलप्रदह प्रजामिष्टाम देपदस्चक्षुरुत्तमं कि भूमिदह सर्व मापनोते देरग मायुर हिरन्यदह ग्रहदो ग्रण्यानि बेस्तमाने रूप्यदो रूप मुत्तमं वस्त्र प्रदान करने से चंद्र लोक तथा अश्वदान करने से असुने कुमार के लोकों की प्राप्ति होती हैं अन्हुट का दान करने से विखुल शंपत्य का लाभ और गौधान करने से सुर्य लोक का प्राप्त होना निश्चित हैं यान और शया का दान करने पर सुलक्षण भारियं तथा भयार्त को अभय प्रदान होता है आईस्वरे की प्राप्ती होती है दन दान साश्वत दान है सुक तथा बेद के दान से ब्रह्म का सानित द्यलाब होता है बेद विद ब्राम्मन को ज्ञान उपदेश करने से स्वर्ग लोग की प्राप्ति तथा गाय को घास देने से सभी पापों से मुक्ति हो जाती है इंधन अगनी को प्रज्वलित करने से काष्ट आधिका दान करने पर व्यप्त की प्रदीप्त अगनी के शमान तेजस्वी हो जाता है रोग्यों के रोग सांत के लिए औसाजी तेल आधिकदार्त एवं भोजन देने वाला मनुष्यों रोग रहत होकर सुखी और दीरगाई हो जाता है छत्र और पादु का दान करने वाला मनुष्यों प्रचंड धूप के कारण तिक्ष्ण ताप वाले तथा तलवार के समान तिक्ष्ण धार वाले नुकीली पत्यों से परिव्याप्त असिपत्र बन नामक नर्कीय मारगों को पार कर जाता है जो मनुष्य प्रलोख में अक्षे सुक की अविलासा रखता है उसे अपने ये संसार ये घर में जो वस्त अविश्टतम हो तथा प्रिय हो उस वस्त का दान गुणवान ब्रहमन को अवस्य करना चाहिए किवासो दस्चंद्र सालोक्यम अस्वि सालोक्यम अश्प्रदह अनुद्वुद्ष्त्रियम पुष्टाम गोदो ब्रह द्रस्य विष्कपम कि आनसयां प्रदो भार्ये अईस्वर्यम अभय प्रदह धान्य दह सास्वतम सोक्यम ब्रहमदो ब्रहम शास्वतम कि वेद विच्चु ददज्यानम सरव लोके मही मयते गवाम गास प्रदानेन सरव पापें प्रमुच्यते कि इन्धनानाम प्रदानेन देप्तार्तिर जायते नरह आसदं स्नेह माहारं रोगी रोग प्रसांतय कि ददानो रोग रहित ह सुखी दीर गायु रेवच असिपत्र बनं मारगं सुरधार समन्वितं कि तेक्षण तपंचात तरति छत्रो पानात प्रदो नरह यद्यद्धिष्ट तममलोके यच्चास्याँ दैतंग्रहे कि तत तत गुण बते देयं तदे वाक्षय मिच्चता कि आयने विफुसे चैब ग्रहने चंद्र सूर्ययो इसलिए आत्म कल्याने मुमुक्ष जनों को उत्रायन दक्षनायन महा विशुवत काल सूरे तथा चंद्र ग्रहन में एवं करक मेश मकराद की शंक्रातियों के आने पर ब्रहमन को दिया गया दान परलोक में अच्छे शुक देने वाला होता है इस प्रकार के दान का महत्प प्रयागाद तीर्थों में भहुद है गया चेत्र के तीर्थों में किया गया दान विशेस महत्प रखता है दान धर्म से बढ़कर स्रेष्ट धर्म इस संसार में प्राणियों के लिए कोई धर्म नहीं है दान स्वर्ग आयु तथा एस्वर को प्राप्त करने की इच्छा से और अपने पापों की उप्षान्थ के लिए भी किया जाता है गव ब्राह्मन अगनी तथा देवों को दे जाने वाले दान से जो मनुष्य मोख बस दूसरों को रोगता है वहाँ पापी त्रियक योनि को प्राप्त करता है जो व्यक्ति दुर्विक्ष काल में और मरनासन ब्रामन को अन्नादिका दान नहीं करता हैं वहां ब्रह्म हत्या करने वालों के शमान तथा अति निंदित होता हैं 52 अध्याय प्रायश्चित के इंद्रोपन ब्रह्म हजी ने कहा यह ब्रामनों अब इसके बाद में प्रायश्चित विदि को भली प्रकार कह रहा हूं ब्रामन की हत्या करने वाला ब्रमहन्ता मजिरापान करने में जरत मध्यपी चोरी करने वाला स्तेई तथा गुरुपत्न के साथ गवन करने वाला गुरुपत्न का में ए चार महा पापी है इन सबी का संसर्ग करने वाला पांचवा पापी कहलाता है गो हत्या जो अन्य पाप होते हैं वे उपपातक हैं ऐसा देवताओं का कहना है जिसने ब्रहम हत्या की है उसे बन में स्वयम पर्ण कुटी बना कर उसी में उपवास करते हुए बारह वर्षों तक रहना चाहिए अत्वाल परवत के उस उँचे भाग से गिर कर अपने प्राणों का त्या करना चाहिए जिस भाग से गिरने पर कहें बीच में रुखने की संभावना न हो और मरना निश्चित हो उसके अत्रिक्त जलती हुई अगने में प्रवेश कर प्राण प्रत्याग अघात जल में प्रवेश कर प्राण त्याग ब्रामन या गौ की रक्षा के लिए प्राण त्याग भी ब्रह्महत्या दोस के निवारक होते हैं कितना ही अवस्य ध्यान में रखना है कि ब्रह्महत्या के दोस निवारन के लिए प्राण त्याग के जो शाधन बताए गए हैं उनको करने के लिए पहले यतासक्ति विदमान ब्रामन को अन्यदान प्रारंब करना अनिवार्य है अस्व मेध यग्य के अंत्य में होने वाले अब भृत अश्व्णान से ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ती प्राप्त हो जाती है बेदविद ब्रामन को सरवश्ट दान देने से ब्रह्म हत्या जनित पाप का नास हो जाता है सरश्वतीजी गंगा तथा यमना इन नदियों के पवित्र शंगम पर तीन राप्तियों तक उपवास रख करके प्रतिद तीनों कालों में इस्टनान करके भी दुझ ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्त हो जाता है सेत बंध रामेशरम तथा वारानशी के पवित्र तीर समेशनान करके ब्रह्म हत्या के पाप से भिमुक्ति मिल जाती है मद्यपी द्विज अगनिबर्ण के सदिर से खौलती हुई मद्रा अत्वा दूद घृद या गोमुत्र का पान करके तज्जनित पाप से मुक्ति प्राप्त कर लेता है सुबर्ण के चोरी करने वाला राजाओं के द्वारा दंड रूप में मुसल प्रहार से पाप मुक्त हो जाता है अत्वा जीरन सीरन वस्त्र धारन करके बन में ब्रह्म हत्या नासक प्राइश्चित ब्रतको करने से पाप मुक्त हो जाता है काम से मोहित ब्रामन यदि अपने गुरु की पत्न के पाथ जाता है तो उसे इस गुरु पत्न गवन का पाप से मुक्ति पाने के लिए जलती हुई तप्ती हुई लोह न्रमत इस्त्री का सरवांग आलिंगन करना चाहिए अधुबाए ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ति के लिए जो ब्रत विहित है उस ब्रत का अनुष्ठान करना चाहिए चार या पांच चांद्राहन ब्रत करने से भी गुरु पत्न गमन जनित पाप से मुक्ति मिल जाती है जो दुझे पतित जनों का संसर करता है उसे विभिन संसर्गों से होने वाले पापों को दूर करने के लिए उन उन पापों के निमित कहे गए ब्रतों का पालन करना चाहिए अथो वह आलस्य से रहित एक संबत्तर परियंद तप्त क्रिष्ट्र ब्रत का पालन करे विदिभत किया गया सरवष्ट दान सभी पापों को दूर करने वाला होता है अत्वा विदिवत चांद्रायन ब्रत तथा अतिकर्ष्ट्र ब्रत भी सभी पापों को दूर करने वाला होता है गया आदिपुर्ण छेत्रों की यात्रा करने से भी ऐसे पापों का नास हो जाता है अमावास तिती में जो महादे भगवान संकर की शम्यक रूप से आराधना करके इब्रामनों को भोजन प्रदान करता है वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है जो मनोस्य कृष्ण पक्ष की चतुर्द सीतिती में उपवास रख कर संयत चित्त से पवित्र नदी में श्नान करके ओमकार से युक्त यम, धर्मराज, मृत्य, अंतग, वैवश्वत, काल, तता सर्व भूतक्ष इन नामों का उच्चारन करता है तिल से संयुक्त साथ जलान जलियों से पित्र तरपन करता है वह भी समस्त पापों से मुक्त हो जाता है इन ब्रतों के पालन करते समय सांद प्रह करता था मन का निक्रह कर ब्रमचरे का पालन करते हुए भूमी पर सयन करना चाहे और उपवास रख कर ब्रहामन की पूजा करने चाहे कार्तिक सुकलपक्ष की सश्टी तिथी में उपवास रख कर शप्त में तिथी को सूरे देव की पूजा करने से भी सभी प्रकार के पापों से मुक्ति हो जाती है सुकलपक्ष की एकाद सितिती में इंद्राहार रहकर जो द्वाद सितिती में जनारदन भगवान विष्ण की पूजा करता है वा समस्त महापापों से मुक्त हो जाता है सूर चंद्र ग्रहन आदे समयों में मंत्र का जप तपस्या ठीर्थ सेवन देवार्चन तथा ब्रामन फूजन ए सभी कृत्त भी महापातकों को नश्ट करने वाले होते हैं समस्त पापों से युक्त मनुस्य भी पुर्ण थीर्त में जाकर नियम पूर्वक अपने प्राणों का प्रित्याग कर समस्त पापों से मुक्त हो जाता है पति ब्रता नारे पति के देहा वसान के बाद पति का वियोग असय होने के कारण पति धर्म के अंसार पति के सरीर के साथ सास्त्री विधिका पालन करते हुए अगने में प्रवेश्ट करती है तो ब्रह्म हत्या कृतागनता आदे वड़े वड़े पातकों से दूशित भी अपने पति का उधार कर देती है जो इस्त्री पति ब्रता है अपने पति की सेवा सुसुरसा में दत्चित रहती है उसको इस लोग के तथा प्रलोग में कोई भी पाप नहीं लगता वह वैसे ही न्द्रदोस रहती है जैसे दसरत पुत्र स्री राम जेकी पत्नी मा भगवती जगद जननी शीता जीतनाच ये यतब ब्रत संयत चित होकर के विवित सास्त्री ब्रत का अनुष्ठान करने वाले भगवान विष्णों ने मुझसे बहुत पहले ही बतलाया था कि गया में इस्थित फल्ग आदे तीर्थों में यथा विदिस्त्राद के साथ श्नान करने वाला व्यक्ति सभी प्रकार के पात्कों से मुक्त हो जाता है और समस्त सदा चलन का फाल भी उसको प्राप्त होता है त्रिपनवा अध्याय नव विदियों के लक्षनों से युक्त पुरुष्णों के एस्वर एवं सुभाव का ब्रणन सूद जी मारा कहते हैं रिष्यों भगवान विष्णों से अश्ट निदियों के विषय में सुनकर ब्रह्मा जी ने उनका ब्रणन इस प्रकार किया था कि पद्म, महापद्म, मकर, कच्छप, मुकुंद, कुंद, नील और शंक नाम की अश्ट निदिया हैं नवे निदि मिस्त्र कहलाती है अब मैं उनके स्वरूप का ब्रणन करता हूँ पद्म निदि के लक्षनों से संपन मनुष्य शात्यक और दाक्षार्ण गुणों से सं संपन होता है वह सुबर्ण चांदि याद मुल्लवां धात्यों का शंग्रह करके यतियों देवताओं और यागिकों को चुप करता है महापद्म चिन से लक्षत व्यक्ति ृपन और दान धार्मिक जनों को करता रहता है पद्म तथा वहां पद्म निदि संपन-पुरुष शात्यवाल्य कहे गए हैं मकर निदि के चिन से चिन इत्ल्फिम पमनुष्य भर्डग बान एवं कुंत आद अस्त्रों का संग्रह करने वाला होता है वह नित्य-श्रोत्री प्रह्मणों को दान देता है और देवताओं के साथ उसकी सदैव मित्रता बनी रहती है द्रभ्याद का आहरण करने के लिए वह सत्रों का अबनास करता है और इद्ध के लिए सदातत पर रहता है कच्छप निधी लक्षत व्यक्ति तामस गुणों वाले होते हैं कच्छप चिन से युक्त व्यक्ति किसी पर विश्वास नहीं रखता वहाँ आपनी समपत्य का स्वयम उपुभ्भोग करता है और नauth उसमें से वह किसी को कुछ दान देता है वहाँ एक जाकर अपनी संपुर् शंपत्य को शुरख्षचत रखना चाहता है उसकी संपत्य एक पीडितक रहती है उसक वहा भोग का अपभोग करते हुए गाय और वैश्यादि को भी धन देता है। नंद निदी से युपति व्यक्ति राजस और तामस गुणों वाला होता है। वही कुल का आधार बनता है। वहा इस्तुत करने पर प्रसन होता है तथा भौत सी इस्त्रियों का पती होता है। प अस्त्र धान्यादि का शंग्रह तथा तड़ागादि का अंद्रमान करता है। इसके द्वारा आमरादि के उद्यान भी लगवाए जाते हैं। उसके संपत्य तीन पीडी तक रहती है। संख निद एक ही प्रुष के लिए होती है। इससे समन्वित मनुष्य धनादि का स् तो उपभोग करता है। किन्त उसके परिजन कुछित अन्न का भोजन तथा अच्छे न लगने वाले मेले कुचले वस्त्मों से जीवन यापन करते हैं। वह स्वयम के भरन पोशन में सदय तत्पर रहता है। यदि वहा किसी को कुछ वस्त देता भी है तो वहा व्यर्थ क कि वस्त होती है। मिस्त्र निधी के चिन्हों से युक्त होने पर मनुस्त के सभाव में मिस्त्रित फल दिखाई देता है। भगवान विष्णु ने भी निधियों के ऐसे ही स्वरूप का ब्रणन शिव आदिदेवों से किया था। मैंने आप सभी को सुना दिया। अब हर भुवन को साधिका जैसा ब्रणन किया था। वैसा ही मैं कह रहा हूं। तुम ध्यान से सुनो। चबवन वा अध्याय भुवन को सब्रणन में राजा प्रेवरत के बंचका ब्रणन भगवान स्रिहर ने कहा। कि राजा प्रेवरत के आगनेद्र, अगनिबाह, बपुस्मान, दितिमान, मेधा, मेधा ते थी भव्य, सबल, पुत्र और जोतिस्मान नामक दस पुत्र हुए थे। इन पुत्रों में से मेधा, अगनिबाह, तथा पुन नामक तीन पुत्र, योग, प्रायन, योगी, जातिस्मार हुए, इन्हें पूरुवजन्म का ब्रतांत, बिस्मृत नहीं हुआ, तथा महा सवभाग्य साली ए पुत्र थे, इन लोगों ने राज्य के प्रति अपने को अपने अन्य सात पुत्रों में विभक्त कर दिया, बांट दिया, पचास करोड योजन में विश्त्रित संपूर्ण प्रति नदी की जल रासियों में, तैरती वी नौका के समान, चारों और अवस्थित, अथा हजल के उपर इस्थित है, हे शिव, जंबू, प्लक्च, साल, मलकुस, क्रोंच, साग, तथा पुसकर नामक ए सात द्वीप हैं, जो सात समुद्रों से घिरे हुई हैं, इन सात समुद्रों के नाम लवन, एक्चु, सुरा, घृत, ददि, दुग्द, और जल के सागर, रूप में प्रशिद्ध हैं, हे ब्रसबद्ध जसंकर, ये सभी द् द्वीप तथा शंबद्र उक्त क्रम में, एक दूसरे से दुग्ण परिमान में अवस्तित हैं, जम्ब दुइप में मेरु नामक प्रवत है, जो एक लाख योजन के परिमान में फैला हुआ हैं, इसकी उंचाई 84,000 योजन हैं, इसका अधो भाग, प्रथवी में 16,000 योज विश्तित हैं, इसका अधो भाग जो प्रथवी के ऊपर सन्निहित हैं, वह भी 16,000 योजन के विश्तिर्ण में करनिका के रूप में अवस्तित हैं, इसके दक्षण में हिमालय, हेम कूठ तथा निशध, उत्तर में नील, स्वेद और स्रंगी नामक प्रवत हैं, फे रुद प्लक्ष आद द्वीपों के निवासी मरनाद से युप्त हैं, उनमें युग या अवस्ता के आधार पर कोई भी विशमता नहीं आती हैं, जंब द्वीप के राजा आगनेद्र के नो पुत्र उत्पन वे, उन सभी का नाम क्रमशह, नाभी, किमपुरुष, हरिवर्स, इल राजा ने उन सभी पुत्रों को उनके नाम से ही अभिहित एक एक भूखंड प्रदान किया, थे हरि, राजा नाभी और उसकी पत्ने मेरु देवी से रिशव नामक पुत्र हुए थे, उन से भरत नाम के पुत्र हुए, जो सालक ग्राम तीर्त में इस्थित रहे कर विभिन ब्रतों के पालन में ही निरत रहते थे, उन भरत से शुमत नामक पुत्र हुआ और उसका पुत्र तैजस हुआ, तैजस के इंद्रद्युम्न, इंद्रद्युम्न से परमेष्ठी, परमेष्ठी के प्रतिहार तता प्रतिहार से प्रतिहरता नामक पुत्र कहे गए हुए, प गय का पुत्र नर हुआ, नर से विराट, विराट से महा तेजस्वी धीमान, धीमान से भोवन नाम के पुत्र के उत्पत्ते हुई, भोवन के त्वश्टा, त्वश्टा के विरजा, विरजा के रज, रज के सतजित, तथा सतजित के विस्पक ज्योती नामक पुत्र हुआ थ भद्राष्ट वर्ष तथा इसके पूर्व दक्षण में हिरनवान नामक वर्ष है मेरु के दक्षण भाग में किम पुरुस वर्ष कहा गया है उसके दक्षण भाग में भारत वर्ष कहा गया है मेरु के दक्षण भाग में हरी वर्ष पष्ट में केत माल वर्ष पश्चमोत्तर में रम्यक बर्ष और उत्तर में कुरुवर्ष इस्त्त है जिनके भूभाग कल्प ब्रक्षों से आच्छा दित है धेरुद्र भारत बर्ष को छोड़ कर अन्य सभी बर्षों में सिद्ध शभाव से ही प्राप्त हो जाती है यहां इंद्र द्वीप, कसी रुमान, तामर बर्ण, गतिस्मान, नाग द्वीप, कटा, सिम्हल और वारुन नामक आट बर्ष है दवा बर्ष भारत बर्ष है जो चतुरदिक समद्र से घिरा हुआ है इस भारत बर्ष के पूर्व में क्रा तथा पश्चि में यवन देश इस्तित है हे रुद्र, दक्षन में, आंद्र में, उत्तर में, तुसका आदेश इस्तित है इस भारत बर्ष में ब्रह्मन, चत्रिय, वैस्य, तथा शूद्र वर्ण के लोग रहते हैं यहां महेंद्र, मलय, सक्य, सक्तिमान, रिक्ष, विंद्य, और यात्रियान, पारियान, पारियात्र ये साथ पुल प्रवत हैं और बर्ष में, बेद, इस्मृति, नरवद, वरद, सुरश, शिवा, तापी, पयोशनी, सरयु, काबेरी, गोदवती, गोदावरी, भीमरती, कृष्ण बेणी, महानदी, केतुमाला, तामरप्रणी, चंद्रभाग, सरश्वती, रिसिकुल्य, काबेरी, मत्त गंगा, पयस् विधरवा, ससद्रू, नामक मंगल प्रदायन करने वाली तथा पाप विनासने नदियां हैं, जिनके जलका पान मद्य देशाद के निवासी जन करते हैं, पांचाल, कुरूर, मत्य, योधिय, पट्चर, कुंत, तथा सूरशेन, देश के निवासी मद्य देशी हैं, पाद् पुसल, कलिंग, बंक, पुन्र, अंग और विधरव, मुलक जनों के देश और विन्द्य परवत के अंत्रगत विद्यमान देश, पूरुप तथा दक्षण के तटबर्ती भूभाग में इस्तित हैं, पुलिंद, अस्मक, जीमूत, नय, राष्ट्र में निवास करने वाले करनाटक, कमबोज, तथा घन ये दक्षणा पथ भूभाग के निवासी हैं, अंबश्ट, द्रविन, लाट, कमबोज, इस्त्रे मुख, साक और आनर्थ वासी दक्षण पश्चम के निवासी हैं इस्त्रे राज्य, सैंधव, मलेच, नास्तिक, यवन, मत्रा तथा निसद के रहने वाले लोगों के देश, पश्चमी देश कहलाते हैं, पश्चमी भूभाग हैं, मांडव्य, तुसार, मूलका, अस्वमुख, खग, महाकेश, महानास, देश, उत्तर पश्चम भाग में इ लंबक, स्तननाग, माद्र, गांधार, वाहलीक, तथा मलेच देश, हिमाचल के उत्तर तटबर्ती भूभाग में इस्तित हैं, त्रिगर्त, नील, पोलात, ब्रह्मपुत्र, सटंककन, अमेशाह और कस्मीर, देश उत्तर पूर्वदिशा में अवस्तित हैं, इस प्रकार, यह जंबुद्ध्वीप में इस्तित परवत नदियों का ब्रणन किया गया है, हे रिशियों, जो परम पावनी, मुक्ति प्रदायनी, पवित्र नदियां हैं, इस जंबुद्ध्वीप में जो इनका सेवन करता है, निश्चित वहा इस भवशागर से पार होक करके, पूर्दो गति को प्राप्त करता है, दिव्य लोकों को प्राप्त करता है, अत्वा भगवान नारायन की पूजा, स्तवन बंदन अर्चन करके, वह अपने मनोगत भावों को प्राप्त करता है, मनोन कूल फल को प्राप्त करता है, प्रमात्मा की भक्ति करके, इसले आत्म का ल्याने को चाहे कि इस पवित्र भूभाग में जन्म लेने के बाद वहा नित्य निरंतर सतत अनन्य भाव से भगवान का भजन करे प्रमात्मा का चिंतन करे भगवान के नाम सुम्रण में तल्लेन रहे उनकी क्रपा से वहा अविश्ट वस्त को पासकता है और अन्त म दिव्य लोग को अथ्वा मोख्ष को प्राप्त कर सकता है छाप्पनवा अध्याय प्लक्ष तता पुस्कर आधि द्वीपों एवं पाताल आधिका अंद्रूपन भगवान स्रिहर ने कहां के प्लक्ष द्वीप के स्वामे मेधातित के साथ पुत्र थे उन सब में सांत भाव नामक पुत्र जेष्ट था उससे छोटा सिसिर उसके बाद सुकोदय, नंद, सिव और छेमक हुई उनका जो सात्मा भाई था वहा ध्रूब नाम से प्रशिद्ध हुआ ये सबी प्लक्ष द्वीप के राजा बने इन द्वीपों में गोमेद, चंद्र, नारक, दुंदुभी, शोमक, सुमनष और बैभ्राज नामक साथ प्रवत हैं यहां अनुतपताश सिखे, विपासा, तरदिवा, क्रम, अमरता तथा सुक्रता नाम के साथ नदियां प्रवाहित होती रहती हैं बपुस्मान सालमक्द द्वीप के स्वामी हैं उस द्वीप में अवस्तित साथ बरसों के नाम से ही प्रसिद्ध उनके शाथ पुत्प्रवें जिनके नाम स्वेत, हरित, जीमूत, रोहित, वैज्जत, मानस और सब्रवव हैं यहां कुमुद, उन्नत, द्रोण, महिस, इलाहक, क्रोंच, तथा का खुद्मान नामक साथ प्रवत हैं योनी, तोया, वित्रष्टन, चंद्रा, सुकला, विमोचनी और विध्रती यह साथ नदियां हैं यह पापों का प्रसमन करने वाली हैं उस द्वीप में जो दिस्मान का स्वामित्प था उनके भी साथ पुत्र उत्पन हुए थे वे उदविद, बेडमान, द्वेरत, लंबन, धृती, प्रभाकर और कपिल नाम से प्रशिद्ध थे उन्होंने इस द्वीप के जो साथ बर्स हैं उनी के नाम से प्रशिद्ध हुए यहां बिद्रुम, हेमसैल, द्युमान, पुस्पमान, कुसेसय, हरी, तथा, मंद्राचल, नामक, साथ प्रभत हैं यहां धूत, पापा, सिवा, प्रवता, सम्मति, विद्धुद्रव, मही और कासा नाम की यह साथ नदिया हैं जो सब प्रकार से पापों को नश्ट करने वाली हैं हे सिव, क्राउंच द्वीब के अधिश्पर, महात्मा दिमान के भी साथ पत्र हैं कुसल, मंदग, उष्णक, पीवर, अंदकारक, मुनी और दुन्दुवी, यह उनके नाम हैं यहां क्राउंच वावन, अंदकार, दिवाबृत, महा, सैल, दुन्दुवी, तथा पुन्दुरी, कवान, नाम के साथ बर्स प्रवत हैं यहां पर गौरी, कुमुद्बते, संध्या, रात्री, मनोजवा, ख्याती और पुन्दुरी का ये साथ नदियां विद्यमान हैं साख द्वीब के राजा भव्य के भी साथ पत्रुत्पन हैं वे जलद, कुमार, शुकुमार, अरणीवक, कुसुमोद, समोदार की तथा महद्रुम नाम से ख्याति प्राप्त थे यहां सुकुमारी, कुमारी, नलनी, धेनुका, एक्छु, बेनुका और गबस्त नाम से प्रशिद्र साथ नदियां हैं पुसकर दूइब के स्वामी महाराज सवल के महावेर तथा धात की नाम के दो कुछ arrays इन दोनों के मद्य एक ही मानषोत्तर नाम के बर्श प्रवत है। यहां पचास सहस्त्र योजन में विस्क्तीरत तथा इतना ही उँचा है। यहां चतुर्दिक विस्तार में भी उसी प्रिमान को प्राप्त कर मंडला कार अवस्तित हैं। इस पुसकर द्वीब को स्वाभाविक जलवाला शमुद्र चारों ओर से घेर कर इस्तित हैं। और वहां अंदकार भी अंड कटाह से आबरत हैं। भगवान श्रीहरी ने कहा कि है ब्रिस्वत्भज इस भूमी की उंचाई सत्तर हजार योजन हैं। इसमें दस दस हजार योजन की दूरी पर एक एक पाताल लोक प्स्थित हैं। जिने अतल बितल नितल गविस्तिमान महातल शुतल तथा पाताल कहा गया है। इन लोकों की भूमे क्रिष्ण सुक्ल अरण पीत सरकरा शद्रश शैल मई तथा स्वर्ण मई है। वहां पर दैस्च था नागों का निवास है। दारण पूसकर द्वीप में जो नरक इस्तित हैं। उनके विशे में आप सुनें। वहां महा ज्वाल तप्तकुम्भ लबन विमोहित रुदिर वैतरने क्रिमिश क्रिमी भोजन अश्वत्रवन प्रश्ण नाना भक्ष। दारण पूय वह पाप वटनिज्वाल अधाश्र संदंस क्रिष्ण सूत्र तमस अभीच स्वभोजन अप्रतश्ठित तथा उष्ण वीच नामक नरक है उसमें विश्व देने वाले सस्त्रों से हत्या करने वाले तथा अगने से जला कर मारने वाले पापी जन अपने अपने पाप का फल भोगते हैं। स्वयम नारायन अवस्थित रहते हैं। वहा उस रत का विस्तार का दूना है। उसकी धूरी एक करोड़ शत्तावन लाख योजन लंबी हैं। तथा उसमें चक्र लगा हुआ हैं। उस चक्र की तीन नावियां हैं। पाँच अरे हैं। छै नीमियां हैं। तथा अक्षे स्वरूप वाले संबत्सर से युक्ते। उस चक्र में समपूर्ण काल चक्र सन्य हित है। सूरे के रत की दूसरी धूरी चालीस हजार योजन लंबी हैं। हे ब्रश्टवध भज़। रत के जो पैयों के अक्ष हैं। वे साड़े पाँच हजार योजन लंबे हैं। रत के कहे गए प्रदान दोनों अक्षों के परिमान के सामने जुए दोनों अर्धों की लंबाई हैं। सबसे छोटा अक्ष जुए के अर्ध भाग परिमान वाला हैं। जो रत के दुर्वाधार पर अवस्तित हैं, रत के दूसरे अक्ष में चक्र लगा हुआ हैं, जो मानशों तरप्रवत पर इस्तित हैं। गायत प्रे ब्रहती उष्णिक जगती त्रष्टुब अनुष्टुब दसा पंक्ति नामक ए साथ छंद ही सूरे के साथ घोड़े कहे गए हैं। चैत्र मास में सूरे के इस रत पर धाता नामक, आदित्य, कृतुस्तला नामकी अक्षरा, पुलस्त्य नामके रिशी, वासुकी नामका नाग, रत कृत ग्रामनी, हेती नामक राक्षस और तुम्बरु गंदर्व इस्तित रहते हैं। पैसा के मेने रत पर अर्यमा आदित्य, पुलहरसी, रतोजा यक्ष, पुंज का स्थला अप्सरा, प्रहेती राक्षस, कच्छ नीर सरप, तथा नारत नामका गंदर्व रहता हैं। जेश्ट मास में सूरे के इसरत पर मित्र नामक आदित्यों, अत्री नामक रिशी, तक्छक नाग, पौरसे राक्षस, मेनका अप्सरा, हाहा गंदर्व और रतश्वन नामका यक्ष निवास करता हैं। आसाण मास में इसरत के उपर बरुण नाम से प्रसिद्ध आदित्यों, वसिष्ट रसी रंभात था, सहजन्या नामक अप्सरा, हूफू गंदर्व, रतचित्प्र नामक यक्ष एवं राक्षस गुरु शुक्र निवास करते हैं। स्त्रावन मास में इसरत पर इंद्र नाम से विख्यात आदित्य, विश्वाब सुगंधर्व, स्रोत नामक यक्ष, एलापत्र शर्प, अंगिरा रिशी, प्रमलोचा अप्सरा, और सर्प नामक राक्षों का निवास रहता हैं। भाद्रपद मास में दिवस्वान नामक आदित्य, उग्रशेन गंधरव, भ्रेगुरिशी, आपूरण नामक यक्ष, अनुमलोचा अप्सरा, संख पाल, सर्प तथा व्याख्र नामका राक्ष से निवास करता हैं। आस्विन मास में इसरत्परपू का नामक आदित्य, सुरुच नामक गंधर्व, धाता एवं गौतम रिशी, धनन जय नाग, शुषगन तथा धृताची अप्सरा, कार्तिक मास में प्रजन्य आदित्य, विश्वाबस उगंधर्व, भरद्वाज रिशी, एरावत सर्प, बिराची नामकी अप्सरा, सेनाजित नामका यक्ष, तथा आप नामका राक्षस यहां निवास करता है। माग मास में तवश्टा नामक आदित्य, जमदगन, रिशी, कंबल, शरप, तिलोत्तमा अप्सरा, ब्रह्मा पीत राक्षस, रित जित यक्ष और धृत राक्ष्ट नामक गंधर्व, सूर्य मंधर्व, प्रालगुन मास में विश्वन नामक सूर्य, अस्वतर नामका सर्प रम्बा नामकी अप्सरा, सूर्य बर्चा नामका गंधर्व, सत्य जित नामका यक्ष, विश्वामित्र रिशी, और यज्या पेत नामका राक्षस, विश्वत पर निवास करते हैं। पुनाह भुबन को उसका ब्रणन करते हुए भगवान स्रीहर ने कहा, कि हे ब्रह्मन भगवान विश्वन की सक्ति से ते जो मैं बने विश्वन गण, सूर्य मंडल के सामने उपस्तित रहकर उनकी इस्तुति करते हैं। गंदर्वजन यसोगान करते हैं, अफस्त्राए नर्त्य करती हैं। उसरत के पीचे पीचे चलते हैं, सर्प उसरत को बहन करते हैं और यक्षगण उसकी बागडूर समाड़ने का कारे करते हैं। वालखिल्जर सिनामक रिशिगण उस रत को शब और से घेर कर इस्थित रहते हैं, चंद्रमा का रत तीन पैयों वाला है, उसके घोडे कुंद पुष्प के समान स्वेत बरण वाले हैं, वे रत के जुए में बाएं और दाएं दोनों और जुद कर उसे खींशते हैं, उनकी स मंख्या दस है, चंद्रमा के पुत्र बुद का रत तथा, अगन से मिस्त्रित द्रव्य का बना हुआ है, उसमें वायो के समान बेग साले प्रिशंक बरण के आठ घोडे जुते रहते हैं, शुक्र का महान रत सैन्यवल से युक्त, अनुकर्ष सुद्रड बनाने के लिए सं पन रत के नेचे लगा, काश्ट वसेश उँचे सिकर वाला, प्रतवी पर उत्पन होने वाले घोडों से शंयुक्त, उपासंग तथा उँचे पता का से विवोशित है, भूमे पत्र मंगल का महान रत तपाए हुए, शुबर्ण के सद्रश कांचन वरण वाला है, उसमें आठ घोडे लगे हुए हैं, जो अगन से प्रादर भूत हुए, तथा पत्म राग मने के समान अरुण बरण के हैं, आठ पांडुर बरण वाले घोडों से युक्त सुबर्ण के रत पर विद्यमान ब्रश्पती जी रहते हैं, वे एक रास में एक वर्स तक विच्रन करते ह सनी का रत आकास से उत्पन हुए चितकबरे घोडों से युक्त है, वे उसमें चड़कर धीरे धीरे चलते हैं, उनका मन्द गामी एक नाम भी है स्वरभान अर्थात राव के आठ गोडे हैं, जो ब्रहमर्ण से सद्रिश काले हैं, उसका रत धूसर वर्ण का हैं, वे भूतेश शिव उन गोडों को एक वार रत में जोत दे जाने पर वे इंद्रन तर चलते रहते हैं इसी प्रकार केतो के रत में भी वायो के समान बेग वाले आठ गोडे हैं, उनके ब्रणों की आभाद, पुबाल से निकलने वाले धुहें के सद्रिश तथा लाक्षा रस की भाती अरुन रंग की हैं, हे सिव इस प्रकार सूर चंद्राद उपर युक्त ग्रहों से युक्त द्वीप नदी परवत शमद्र आदे से समन बित, समस्त भुवन मंडल भगवान विष्ण का विर्याट सरी रहें, उन्सटवा अध्याय, जोतिश चक्र में बरणित नक्षत्र उनके देविता एवं कतिसे, शुब असुब योगों तथा मुहृतों का बरणन, सूजी माला ने कहा रिचियों, के समने भगवान शिव से प्रतवे का परिमान बता कर कहा, कि हे रुद्र, जोतिश सास्त्र की गणना चार लाख में है, पर उसमें से मैं अवजूतिश चक्र अर्थात नक्षत्रों से युक्त, रासी चक्र का संग्षेप में बरणन करूंगा, जो सब क चुदेने वाला है, भगवान श्रिहर ने कहा है सिव, क्रसिका नक्षत्र के देवता अगनी है, रोहन नक्षत्र के देवता ब्रह्मा है, म्रग्षरा नक्षत्र के देवता चंद्रमा है, आरद्रा के रुद्र देवता है, इसे प्रकार पुनर्वसु के आदित्य पुख् चित्रा के त्वश्टा स्वाति के वायु विसाका के इंद्र अनुरादा के मित्र जेश्ठा के शक्र मतलव इंद्र ही हैं और विद्वान नोने मूल का स्वामे इंद्र रिति को बताया पूर्बा साड़ा नक्षत्र के देवता उत्रा साड़ा नक्षत्र के देवता असुन प्रतिपदा तथा नवमें तिति में ब्रह्मानी नाम की योगनी पूरुव दिशा में अवस्तित रहती हैं। दुतिया और दस्मी तिति में माहेश्वरी नामक योगनी उत्तर दिशा में रहती हैं। योगनी इशान कुण में रहती है। एक आदसी एवं तृतिय तिति में वेश्णवी नाम की योगनी आकास कुण में वास करती है। द्वादसी और चतुर्दसी में कौमारी नाम वाली योगनी निवास करती है। नैरित्य कुण में उनका निवास होता है। योगनी के सन्मुक रहने पर यात्रा नहीं करने चाहिए अस्वने अनुरादा, रेवती, म्रगसिरा, मूल, पुनर्वसु, पुख्य, हस्त और जेश्ठा नक्षत्र प्रस्थान के लिए प्रसस्त कहे गए हैं हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाका, अनुरादा, ये पांच नक्षत्र तथा उत्रा फालगुनी, उत्रा साड़ा, उत्रा भाद्रपदा, अस्वने, रूहनी, पुख्य, धनिष्टा और पुनर्वसु नक्षत्र, नवेन वस्त्र धालन करने के लिए इस्रेश्ट हैं कृत्र का भरने, असलेशा, मघा, मूल, विसाका, तथा पूर्वा भाद्रपद, पूर्वा साड़ और पूर्वा फालगुनी, इन नक्षत्रों को अधो मुखी कहा गया है इन अधो मुखी नक्षत्रों में वापी, तड़ाग, सरोबर, कूप, भूमी, त्रिण, आधिका खनन, देवालय के लिए निवाद की खनन का सुबारंब भूमी आध में गड़ी हुई धन संपत्य की कुदाई, जोतिश चकर का गणना रंब और सुबर्ण रजत पन्ना तथा अन्य धातों को प्राप्त करने के लिए भू खदान में प्रविष्ट होना आधि अन्य अधो मुखी कारिया अधो मुखी नक्षत्रों मे हाथी उनुट अस्व बैल तथा मैसी आधी को बस में करने का उपाय करना चाहिए, खेतों में बीज बोना, गमना गमन, चक्र, यंत्र, चरखा, अथवा एवं नौकादि का न्रने करना, क्राई विक्रे करना, उर्दो मुखी नक्षत्रों में प्रशस्त कहा गया है रोहिने, आरद्रा, पुख्या, धनिष्टा, पूर्वा, फार्गुने, उत्रा, सड़ा, पूर्वा, भाद्ब्रपद, सत्विसा, तथा, स्रवन ये नौक्षत्र उर्दो मुखी कहे गए हैं इन नक्षत्रों में राज्यव सेख और पट्ट बंदन आदे सुब कारे करना चाहें उर्दो मुखी अर्थात अव्युदय प्रदान करने वाले अन्य विश्ष्ट कारियों को भी इन नक्षत्रों में प्रारंब करना चाहें चतुरती, सश्टी, अश्टी में, नव में, द्वादसी, चतुर्दसी, अमावास, तथा पूर्णिमा तेती शुब होती है इन तुधियों में सुब कारे नहीं करने चाहें कृष्टन पक्ष की प्रतिपदा तथा बुदबार से युक्त दुतिया तिती शुब होती है यदि भूमी पुत्र मंगल से युक्त तृतिया हो, सनैश्टर को चतुरती हो, गुरुबार को पंचमी हो सश्टी को मंगलबार या शुक्रबार हो तो तितियों की भी शुब बिला होती है बुदबार को शप्त में मंगल तथा रविवार को अश्ट में सुम्बार को नव में और गुरुबार को पढ़ने वाली दसमी तिती शुब होती है एक आदसी तिति में गुरु तथा शुक्र होने पर बुद्वार को द्वादसी तिति पढ़ने पर शुक्र तथा मंगलबार को त्रयोदसी और सनिवार को चतुरदसी तिति शुब होती है इसी प्रकार ब्रस्पति को पूर्णिमा या अमावास तिथी का होना भी सुब कहा गया है 12 तिथी रवी बार, 11 सुम बार, 10 में मंगल बार, 9 में बुद्ध बार, 8 में गुरु बार सब्तमें शुकर बार और 6 तिथी सनिबार में दग्द होती हैं ऐसी तिथी या प्रादी सुबकार के लिए अच्छी नहीं होती प्रतिपदा 9 में, 14, 18 में तिथी में यदि बुद्ध बार का संयोग हो तो उस तिथी में प्रस्थान के विचार का दूर से ही प्रित्याग कर देना चाहे मेश और कर्ग संक्रान्दी की सष्टी, कन्या और मितन संक्रान्दी की अश्टमी, ब्रिस तथा कुम्ब संक्रान्दी की चतुर्थी, मकर्ग और तुला संक्रान्दी की द्वादसी, व्रष्टिक और शिंब संक्रान्दी की दसमी, तथा धन और मेन संक्रान्दी की चतुर पर पातिक योग होता है इन योग में गमन नहीं करना चाहे उत्पात मृत्य और रोग की उत्पति होती है फेर उद्र रविबार को मूल सोंबार को स्रवण मंगलबार को उत्राभादरपद बुदुबार को कृतिका ब्रश्पत के दिन पुनरबश शुक्रबार को पूरवा फालगुन तता स्तनिवार को श्वाते नक्षत्र हो तो अम्रत योग होता है ये सबी कार्यों को सिद्ध क सिद्ध योग शबी प्रकार के दोसों के विनास करने वाला होता है। धेशिव सुक्रबार को भरने, शोम्बार को चित्रा, मंगलबार को उत्राशाड़ा, बुदबार को धनिष्टा, ब्रशपति को सद्विसा, शुक्र को रोहने और सनी को रेवती नक्षत्र होने पर विसयोग होता है multipunervसू, फुक्या, रेवती, चित्रा, स्रवन, धनिष् हस्त अस्त्त असुनी भरणे म्रग्ष्रा एवं सढिष्ता कहात्त्र नक्षत्र साधर कोने पर जातकर्म आरध्य संस्कार ने रहता है ये शिव विशाखा उत्रा फाल्गुने उत्रा साड़ा उत्रा भाद्रपदा मगा आरद्रा भरणे आश्लेस और कृतिका नक्षत्र में यात्प्रा करने पर मृत्यु का भई रहता है। पुनाह भुवन खोश का ब्रणन करते वे भगवान स्रीहर ने कहा। अग्डूर संबालने का कार्य करते हैं। वायो के समान बेक साले प्रशंक बरण के आठ घोड़े जुते रहते हैं। शुक्र का महान रथ सैन्ने वल से युक्त। अनुकर्स सुद्रड बनाने के लिए संपन रथ के नीचे लगा। काश्ट वसेस उँचे सिकरवाला प्रथवी पर उत्पन होने वाले घोड़ों से शंयुक्त। उपासंग तथा उँची पताका से विवोशित है। भोमिपत्र मंगल का महान रतत पाए हुए शुबरण के सद्रश कांचन वरण वाला है। उसमें आठ घोड़े लगे हुए हैं। जो अगन से प्रादर भूत हुए तथा पत्म रागमने के समान अरुण बरण के हैं। आठ पांडुर बरण वाले घोड़ों से युक्त सुबर्ण के रत पर विद्यमान ब्रश्पती जी रहते हैं। वे एक रासी में एक वर्स तक विच्रन करते हैं। सनी का रत आकास से उत्पन हुए चितकबरे घोड़ों से युक्त हैं। वे उसमें चड़कर धीरे धीरे चलते हैं। उनका मंद गामी एक नाम भी है। स्वरभान अर्थात राओ के आठ गोड़े हैं। जो ब्रहमर्ण से सद्रिश काले हैं। उसका रत धूसुर बरण का हैं। वे भूतेश शिव उन गोड़ों को एक बार रत में जोत दे जाने पर वे नरंतर चलते रहते हैं। इसी प्रकार केतो के रत में भी वायो के समान बेग वाले आठ गोड़े हैं। उनके बरणों की आभाद। पुबाल से निकलने वाले ध्रें के सद्रिश तथा लाक्षा रस की भाती अरुण रंग की है। हे सिव इस प्रकार सूर चंद्राद उपर युक्त ग्रहों से युक्त। द्वीप नदी परवत शमद्र आदे से समन बित। समस्त भुवन मंडल भगवान विष्ण का विर्याट सरीर है। 69 अध्याय। जोतिश चक्र में बरणित नक्षत्र उनके देविता एवं कत्से। शुब असुब योगों तथा मुहृतों का बरणन। सूजी माराज ने कहा रिचियू। केशब ने भगवान शिव से प्रतवी का परिमान बता कर कहा कि हे रुद्र। जोतिश सास्त्र की गणना चार लाख में हैं। पर उसमें से मैं अवजुतिश चक्र अर्थात नक्षत्रों से युक्त। रासी चक्र का संग्षेप में बरणन करूंगा। जो सब कुछ देने वाला हैं। भगवान स्रिहर ने कहा है सिव। क्रसिका नक्षत्र के देवता अगनी हैं। रोहन नक्षत्र के देवता ब्रह्मा हैं। म्रग्षरा नक्षत्र के देवता चंद्रमा हैं। आड़द्र के रुद्र देवता हैं। इसे प्रकार पुनरवसु के आदित्य पुख्य के गुरु असलिसा के सरप, मघा के देवता पित्रगण हैं, पुर्भा फालगुने नक्षत्र के देवता भाग्या, उत्रा फालगुने के अरियमा, सभिता के हस्त के सभिता, चित्रा के त्वश्टा, स्वाति के वायू, वि प्रतिपदा तता नवमे तिती में ब्रह्माने नाम की योगनी पूरुप दिसा में अवस्तित रहती है दुतिया और दस्मी तिति में माहेश्वरी नामक योगनी उत्तर दिसा में रहती है पंचमी तथा त्रयोदसी तिति में बाराही नामक योगनी दक्षन दिसा में इस्तित रहती है सश्टी और चतुरदसी तिति में इंद्राणी नाम की योगनी का वास पंचिमी में होता है सप्तमी और परणमासी तिति में चामुंडा नाम से अभिजित योगनी का वास वाई गोचर अर्थात वाई व्यकोण में रहता है अश्टमी तता अमावास्य में महालक्षमी नाम की योगनी इशान कोण में रहती है एकादसी एवं तृती यतिती में वैश्टनवी नाम की योगनी आकास कोण में वास करती है द्वादसी और चतुरदसी में कौमारी नाम वाली योगनी निवास करती है नेरित्य कोण में उनका निवास होता है योगनी के सन्मुक रहने पर यात्रा नहीं करनी चाहे अस्वनी अनुरादा, रेवती, म्रगसिरा, मूल, पुनर्वसु, पुख्या, हस्त और जेश्ठा नक्षत्र प्रस्थान के लिए प्रसस्त कहे गए हैं हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाका, अनुरादा, ये पांच नक्षत्र तथा उत्रा फाल्गुनी, उत्रा साडा, उत्रा भाद्रपद, अस्वने, रूहनी, पुख्या, धनिष्ठा और पुनर्वसु नक्षत्र, नवेन वस्त्र धालन करने के लिए इस रेष्ट हैं कृत का भरने, असलेशा, मघा, मूल, विशाका, तथा पूर्वा भाद्रपद, पूर्वा साड और पूर्वा फाल्गुनी, इन नक्षत्रों को अधो मुखी कहा गया है इन अधो मुखी नक्षत्रों में वापी, तड़ाग, सरोबर, कूब, भूमी, तिर्ण, आदिका खनन, देवालाई के लिए नीवाद की खनन का सुबारंब, भूमी आद में गड़ी हुई धन संपत्य की कुदाई, जोतिश चकर का गणना रंब और सुबर्न रजत पन्ना तथा अन्य धातों को प्राप्त करने के लिए भू, खदान में प्रविष्ट होना आदि अन्य अधो मुखी कारिया, अधो मुखी नक्षत्रों में हाथी, उन्ट, अस्व, बैल तथा मैसी आदि को बस में करने का उपाय करना चाहिए, खेतों में बीज बोना, गमना गमन, चक्र, यंत्र, चरखा, अथो एवं नौकाद का निरना करना, क्रै विक्रै करना, उर्द मुखी नक्षत्रों में प्रसस्त कहा गया है रोहिने, आरद्रा, पुख्या, धनिष्टा, पूर्वा, फाल्गुने, उत्रा, सड़ा, पूर्वा, भाद्ब्रपद, सत्विसा, तथा, स्त्रवन ये नौक्षत्र उर्द मुखी कहे गए हैं इन नक्षत्रों में राज्यवसेख और पटबंदन आदे सुब कारे करना चाहे उर्द मुखी अर्थात अव्युदय प्रदान करने वाले अन्य विस्ष्ट कारियों को भी इन नक्षत्रों में प्रारंब करना चाहे चतुरती, सश्टी, आश्टी में, नव में, द्वादसी, चतुरतसी, अमावास, तथा पूर्णिमा तिति शुभ होती है इन तितियों में सुभकार्य नहीं करने चाहे कृष्ण पक्ष की प्रते बदा तथा बुदबार से युक्त दुतिया तिति शुभ होती है यदि भूमी पुत्र मंगल से युक्त दुतिया हो, सनैश्चर को चतुरती हो, गुरुबार को पंचमी हो, सश्टी को मंगलवार या शुक्रबार हो, तो तितियों की भी सुभ बिला होती है बुद्वार को शप्तमी, मंगल तथा रविवार को अश्टमी, सोंबार को नौमी और गुर्बार को पढ़ने वाली दस्मी तिति शुब होती है उसी प्रकार ब्रस्पतिको पूर्णिमा या अमावास तिति का होना भी सुब कहा गया है 12 तिथी रवी बार, 11 सुम बार, 10 में मंगल बार, 9 में बुद्ध बार, 8 में गुरु बार, सब्तमें शुक्र बार और 6 तिथी सनिबार में दग्द होती हैं ऐसी तिथी या प्रादी सुभकार के लिए अच्छी नहीं होती प्रतिपदा नवमी, चतुरदसी, अश्टमी तिथी में यदि बुद्धबार का संयोग हो तो उस तिथी में प्रस्तान के विचार का दूर से ही प्रत्याग कर देना चाहे मेश और करग संक्रांदी की सष्टी, कन्या और मितन संक्रांदी की अश्टमी, ब्रिस तथा कुम्ब संक्रांदी की चतुर्थी, मकरग और तुला संक्रांदी की द्वादसी, व्रष्टिक और शिंब संक्रांदी की दसमी, तथा धन और मेन संक्रांदी की चतुर्थी ये इन तितियों में यादप्रा नहीं करने चाहे, ये कश्ट दायक होती हैं। इन योग में गमन नहीं करना चाहे, उत्पात मृत्ति और रोग की उत्पति होती है। इस प्रकार का योग होने पर सिद्ध योग बनता है। इस प्रकार के दोसों का विनास करने वाला होता है। इस प्रकार का योग होता है। पुनरवसू, पुक्या, रेवती, चित्रा, स्रवन, धनिष्टा, हस्त, अस्वनी, भरणी, मृक्ष्रा एवं सत्विसा नक्षत्र होने पर जात कर्म आधि संस्कार करने के लिए उत्तम माने गए हैं। हेशिव, विशाका, उत्राफालगुन, उत्राशाडा, उत्राभाद्रपदा, मगा, आरद्रा भरणी, आश्ट्रेशा और कृतिका नक्षत्र में याद्प्रा करने पर मृत्यु का भै रहता है। साटवा अध्याय, ग्रह दसा, याद्प्राशकुन, छींक का फल, तथा सूर्य चक्र आधिका न्रोपन। भगवान स्रीहरी ने कहा, हे शिव, अब मैं ग्रहों की महादसा का ब्रणन करत रहा हूँ, सूर्य की दसा 6 वर्ष, चंद्रमा की 15, मंगल की दसा 8, बुद की 17, सन की 10, ब्रश्पती की दसा 19 वर्ष, राव की 12 वर्ष, तथा शुकर की दसा 21 वर्ष की रहती हैं। सूर्य की दसा दुख देने वाली होती हैं और उद्वेक को पैदा करती हैं, तथा राजा का नास करती हैं। शुक पैदा करने वाली मनोन कूल अन फल देने वाली होती है मंगल की दसा दुख देने वाली तथा राज्यादि का बिनास करने वाली बुद की दसा दिब्य इस्त्री का लाव राज्य प्राप्ति एवं कोस बृद्धि करने वाली है सनी की दसा राज्य का नास और बंदो बांदमों को कश्ट देने वाली ब्रश्पती की दसा राज्य लाव और शुक्षमर्दी तथा धर्म देने वाली होती है राव की दसा राज्य का नास करती है ब्याधियों की प्राप्ति करती है और दुख पैदा करती है शुक्र की दसा में हाती घोड़ा राज्य तता अश्त्री का लाभ होता है मेश मंगल का ब्रश शुक्र का मिथुन बुद का और करक चंद्रमा का चेतर कहा गया है सूरे का चेतर शिंब एवं बुद का चेतर कन्या रासी है तुलारासी शुकर का छेतर है और ब्रष्टिक मंगल का छेतर है ब्रष्टिका छेतर धनों शनिका छेतर मकर एवं कुंभे और मेन ब्रष्टिका छेतर कहा गया है करकरासी में सूर्य जब आने पर भगवान विष्ण सयन करते हैं अस्वने रेवती चित्रा धनिष्ठा ए नक्षत्र आभुसन धालन करने में उत्तम माने गए हैं यात्रा में यदि दाहने हरिन, शांप, बंदर, बिलाव, स्वान, शुवर, पक्षिं, नेवला तथा चूहा दिखाए दे तो यात्रा मंगल कारी होती है यात्रा में रामन की कन्या का दर्सन हो जाना मंगल होने का शूचक है तथा शंक और मृदंग की आवाज सुनना एवं सदाचारे स्लेमंत व्यक्ति का दर्सन हो जाना बेन, इस्त्रे जल से भरा कलस दिखाए देना कल्यान प्राप्ति का सूचक है यात्रा में बाई और स्रगाल, उनूट, गदहा, आदि का दिखाए देना मंगल कारी होता है यात्रा में कपास, औशद, तेल, दहकते, अंगारे, शर्प, बाल, बिक्रे, लाल, माला, पहने और नगन अवस्ता में यदि कोई व्यक्ति दिखाए दे तो वहाँ असुब होता है अब मैं हिक्का के शुब असुब फलों को कह रहा हूँ पूर्वजिसा में चीक होने पर भहुत बड़ा फल प्राप्त होता है अगन कोण में चीक होने पर शोक, संताप तथा धक्षिन में होने पर हाने होती है नैरित्य कोण में चींख होने पर शोक और संताप तता पश्ट्म में छीक आने पर मिष्टान की प्राप्ति होती है अथो अमान शम्मान की प्राप्ति होती है वाइब्य कोण में चींख होने पर धन की प्राप्ति और उत्तर में चींख होने पर कलह होता है इसान कोण में चींख होने पर मरन के समानकष्ट प्राप्त बतलाया गया है मनुस्त्य के आकार में भगवान सूरे की प्रतिमा का चित्रन करें सूरे की प्रतिमा बनाने के दिन सूरे जिस नक्षत्र पर हो उस नक्षत्र से तीन नक्षत्र उस प्रतिमा के मस्तक पर अंकित करें मुख के मध्य में अंकित सूरे नक्षत्र से आगे तीन नक्षत्र लिखें और उससे आगे एक एक नक्षतर दोनों कंदों पर लिखें फिर उससे आगे एक एक नक्षतर दोनों बुजाओं पर लिखें और उससे आगे के एक एक नक्षतर दोनों हातों पर लिखें उससे आगे पांच नक्षतर हिर्दे परदेश पर लिखें तथा उसके आगे एक नक्षत्र नावी मंडल पर लिखें उसके आगे कोई ही अस्थान में एक नक्षत्र लिखें उसके आगे एक नक्षत्र गुटनों पर असेस नक्षत्र सूरे के चलनों पर लिखें सूर्य चक्र के चलणों में जातक का जर्म नक्षत्र पढ़ता हो तो जातक अलपायू होता है वही नक्षत्र यदि गुटनों पर पढ़ता है तो जातक विदेश यात्रा करने वाला होता है और यदि गुह अस्तान पर पड़े तो वहाँ परस्त्रिक का गवन करता है नाब्यस्तान में पड़ने पर थोड़े में ही प्रशब होने वाला प्रशन होने वाला होता है यदि हिर्दे में पड़े तो महिश्वर होता है यदि पाण अस्थान में पढ़ता है तो चोर होता है यदि वहाँ भुजाओं पर पढ़ता है तो उसका कहीं निश्चत अस्थान नहीं रहता है यदि कंधों पर पढ़ जाए तो वहा धनपति कुबेर होता है यदि मुख पर पढ़ जाए तो मिश्टान प्राप्त करता रहता है और यदि मस्तक पर पढ़ता है वहा नक्षत्र तो जातक दिव्यावस्णों को प्राप्त करने वाला होता है 61. अध्याय ग्रहों के सुब एवं असुब अस्थान तथा उनके अनुशार सुब असुब फल का संक्षिप्त विवेचन भगवान स्रीहरी ने कहा कि लगन से सप्तम भाव तथा उपचय में इस्तित चंद्रमा सरवत्र मंगल कारी होता है शुकल पक्ष के दुतिया तिति तथा पंचम और नवम भाव में इस्तित चंद्रमा गुरु के शद्रश पूज्य होता है हे सिव चंद्रमा के बारहा अवस्थाएं है आप उनके विशय में भी सुने असुने आदे तीन तीन नक्षत्रों से एक एक अवस्था बनती है अतहा उन असुने आदे तीन तीन नक्षत्रों के क्रम में प्रवास अवस्ता, दुष्टा अवस्ता, मृता अवस्ता, जय अवस्ता, हास्या, नता, प्रमोधा, विसादा, भोगा, ज्वरा, कंपा, तथा शुका अवस्ता नाम से जाने जाती हैं ये चंद्र की बारह अवस्ताएं होती हैं इनी अवस्थाओं में क्रमशा चंद्र की इस्तिती होने पर प्रबास हाने, मृत्यो, जय, हास, रतिशुक, शोक, ज्वर, भोग, कम्प तथा शुक ये फल प्राप्त होते हैं चंद्रमा के जन्म लग्ण में होने पर तुष्टी, दुतिय भाव में होने पर शुक हानी, तृतिय भाव में रहने पर राज सम्मान, चतुर्त भाव में कलह और पंचम भाव में रहने पर इस्तिरी का लाव होता है यदि चंद्र सश्ट अस्तान में रहता है तो धन धाने की प्राप्ति सप्तम भाव में रहने पर प्रेम समान की प्राप्ति होती है चंद्रमा के अश्टम भाव में रहने पर मनुस्य के प्राणों को संकट रहता है नवम भाव में उसकी इस्तधी होने पर कोश में धन की बृद्धी, दसम भाव में चंद्र के रहने बरकार सिद्धी और एकादस भाव में होने पर विजय निश्चित है, जब वहां द्वादस भाव में रहता है तो जातक की निश्चित ही मृद्ध्य होती है, इसमें संदे नहीं कृतिकारोहनी म्रक्षरा आरद्रा पुनर्वश्र पुख्या सलेसा इन सात नक्षत्रों में पूरुवदिशा की यात्रा करनी चाहे मगा पूर्वा फालगुने उत्रा फालगुने हस्त चित्रा श्वाति तथा विशाखा इन सात नक्षत्रों में दक्षण की यात्रा करने चाहे अंग राधा जेश्ठा मूल पूर्वा साड़ा उत्रा साड़ा स्रवन और धनिष्ठा इन साथ नक्षत्रों में पश्चिम की यात्रा करने चाहे धनिष्ठा सत्विष्ण पूर्वा भाद्रपदा उत्रवा भाद्रपदा रेवते असुनी और भरणी इन साथ न अघ् शत्र कन्यादान यात्रद था पत्रष... श्ठादी करणयों में शुब प्रदान होते हं। जनम लगन में शुक्र और चंद्र के रहने पर सुब्फल की प्राप्ति होती हैं। उसी प्रकार ये दोनों ग्रह दुतिय भाव में रहने पर वे शुब्फल प्रदान करते हैं। सुब्फ कहे गए हैं। इसी प्रकार ये अस्टम भाव में बुद्ध और शुक्र तथा नवम भाव में इस्थित गुरु सुब्फल देने वाले होते हैं। सुब्फल के साथ मेश, तुला के साथ मेन, कुम्ब के साथ करक, धनों के साथ ब्रश और मिथन के साथ ब्रिष्टिक रासी का योग स्रेष्ट होता है। यहाँ सडाष्टक योग है, यहाँ योग प्रितिकारक है, इसमें संसे नहीं। यहाँ सडाष्टक योग को सुब बताया गया है, किन्त मतांतर से बर बधु के मेलापक चक्र में यहाँ सडाष्टक योग सुब नहीं माना जाता, इसको असुब बाना गया है। बर यब अधो की परस पर जनम रासी एक दूसरे से छटी या आठ्वी होना ही सडाष्टक योग है, अर्था यदि एक की सिंग रासी हो और दूसरे की मगर रासी हो तो यह रासियां गणना करने पर एक दूसरे से छटी या आठ्वी पड़ेगी, ऐसे ही मेज कन्या ब्रस तुला मिथुन ब्रिष्टिक करक धनों आद की विशे में समझना चाहिए, प्राय हां ऐसे में विभा आद नहीं किया जाता है, सडाष्टक के समान ही दुर्द्वादस योग तथा नव पंचम योग पर भी विचार करना चाहिए 62. लगन फल, रासियों के चर इस्थिर आद भेद, ग्रहों का सभाव तथा साथ बारों के के जाने योग्य प्रसस्त कर्म भगवान स्रिहरी ने कहा, हे शिव, सूर्य उद्यकाल से में साधी रासि अवस्तित रहती हैं, वे दिन में क्रम सह छे रासियों को पार कर, रात्री में से सह छे रासियों को पार करते हैं मेस लगन में कन्या का जन्म होने पर वह बंद्या होती है, ब्रस लगन में उत्पन हुई कन्या कामनी होती है, मिथन लगन वाली सोभाग्य सालनी तथा कर्क लगन में उत्पन हुई कन्या वैश्य होती है, सिम्भ लगन में जन्म प्राप्त कन्ने वाली कन्या, अल्प पु की होती है धनु लगन में उत्पन कन्या सवभाग्यवती तथा मकर लगन वाली कन्या निम्न पुरुषों के साथ गमन करने का विचार रखने वाली होती है कुम्ब लगन में प्राप्त कन्या अल्प पुत्रवान में लगन वाली कन्या वैराग्य उप्त होती है तुला करक, मेश और मकर ये चर रासियां हैं इन में यात्रादी चरकार करने चाहे सिंग, बृश, कुंव और बरश्चिक इस्तिर रासी है इसमें इस्तिर कार करने चाहे कन्या, धनुमेन एवं मिथुन रासी दुष्वभाव की होती है विद्वान व्यक्ति को इन रासियों में दुस्भाव से युख्त कर्म करने चाहे यात्प्रा लगन में तथा ग्रह प्रवेशाद का कार्य में इस्थिर लगन करना चाहे देवताओं की इस्थापना और वैवायक संस्कार को दुस्भाव के लगन में करना चाहे प्रतिपदा सश्टी तथा एकादसी तितियां नंदा माने गई हैं दुतिया सप्तमी और द्वादसी तितियां भद्रा कही गई हैं तृतिया अश्टमी और त्रेवदसी तितियां जया कही गई हैं चतुर्थी नौमी तथा चतुर्दसी एतितियां रिखता कही गई हैं ये सुवकार के लिए बर्जित हैं सौम्य सभाव वाला बुद्ध ग्रह चर सभाव है छिप्र गुरु शुक्र मृद और रवी धुव सभाव का है सनिदारुन मंगल उग्र तथा चंद्रमा को सम प्रदिवार को यात्रा करने चाहिए तथा अम्रद और धुरुव शुभाव से संयोक्त शुक्र अत्वा रवी भार को ग्रह प्रवेशादिक कार्य करना चाहिए दारुन और उग्र सभाव वाले सनि तथा मंगल भार को विजय प्राप्त करने की अविलासा से छत्रयाद वीरों को युद्ध के लिए प्रस्थान करना चाहिए राज्या विशेक और अगनिकारिय सोमबार को प्रसस्त माना गया है सोमबार में लिपाई का कार एवं ग्रह का सुवारंब करना स्रेयसकर है मंगल भार को सेनापत का पद भार भवन करना शौरिय प्राक्रम का कारिय तथा सास्त्रा भ्यास प्रारंब करना चाहिए बुद्ध के दिन किसी कार की सिर्दी के लिए प्रयत्न करना मन प्रणा करना और याद्प्रा करना सफल दायक माना गया है ब्रस्पत बार को वेद पाठ देव पूजा तथा वस्त अलंकाराद धारन कार करने चाहिए सुक्र सनिबार को कन्यादान, गजारोहन तता स्त्री शहवास उचित है, सनिबार को ग्रहारंब प्रवेश, ग्रह प्रवेश और गजवन्भन के कारे भी सुभ माने गए हैं। जिनके हाथ पाउं के तल पसिने से रहत हो, कमल के भीतरी भाग की तरह मृद एवं रक्त हों, अंगुलिया सटी हुई हो, नाखुन ताम्बे के बरन के समान थोड़े रक्त वाले हों, पाउं सुंदर गुल्फ वाले नसों से रहत और कूर्म के समान उन्नत हों, उन्हें न्र विरल अंगुलियों से युक्त, सूर्पाकार चरणों वाले मनुष्य दुखी एवं दरिद्र होते हैं, अलपर रूमों से युक्त, गल सुंद के समान, सुंदर जंगा प्रवेश, तथा एक एक रूम से भरे हुए रूम कूप वाला सरीर, राजा और महात्मा का माना गया होता है, प्रतेक रूम कूप में दो-दो रूम होने पर मनुष्य स्रोथ प्रिय या पंडित होता है, तीन-थीन रूम होने से व्याप्त रूम कूप धरिद्रता का प्रतीक है, बांत रहत अत्य जानों युगल वाला मनुश्या रोगी होता है। समान उदर भाग से शुशोभित मनुश्या अतिसाय भोग से सम्रत और कुम्व के सद्रश उन्नत हो। यह सर्प के समान उदर भाग वाले लोग अत्यंत दरिद्ब्र होते हैं। रेखाओं के द्वारा आयू का अंद्रने किया जाता हैं। जिसके ललाट पर समान आकार वाले तीन रेखाएं इसपश्ट दिखाए देती हैं। वह पुत्राद से संपन रहकर सुक पूर्वग 60 वर्स तक जीवित रहता हैं। मस्तक पर दो रेखाओं के द्रिष्ट गोछर होने पर मनुष्य की आयू 40 वर्स की होती है। ललाट पर कान तक विस्त्रित दो रेखाओं के होने से तो मनुष्ट की आयू सत्तर बर्स तथा वैसी ही तीन रेखाओं के रहने पर उसकी आयू साथ बर्स की माननी चाहे ललाट पर रेखाओं की व्यक्त अव्यक्त इस्तती होने पर मनुष्य 20 वर्स के आये को ही प्राप्त कर सकता है रेखा विहीन ललाट के होने पर मनुष्य 40 वर्स तक जीवित रहता है रेखाओं के छिन भिन रहने पर मनुष्य की अलपायू रहती है अथा अकाल मृत्य होती है जिसके मस्तक पर त्रिसूल अथ्वा फरसे के समान छिन दिखाई देता है वहा धन पुत्राद से परिपूर्ण होकर सौ वर्सों तक जीवित रहता है इस संपूर्ण पृथिवी पर सुख ऐस्वरे से संपन वहा जीव अपना जीवन यापन करता है वहा मनुष्य हे रुद्र तरजने और मद्यमा अंगुली के मद्य भाग तक आव रेखा के पहुंचने पर मनुष्य शताई को प्राप्त होता है अंगुली के मूल भाग से निकलने वाले पर्थम रेखा मद्य अंगुली के मूल से जो रेखा जाती है वहा आयू रेखा कही गई है यह रेखा कनिष्ठा अंगुली के मूल से निकल कर मद्य भाग के मूल भाग को प्राप्त करती है अत्वा मद्यमा अंगुली के मूल भाग तक पहुंचती है यदि यह रेखा विच्छिन ये किसी अन्य रेखा से वक्त नहीं होती है तो ऐसी व्यक्ति की आयू सौ वर्स की होती है हे रुद्र जिसके हाथ में यह आयू रेखा इसपष्ट दिखाए देती है उसके आयू सौ वर्स अवस्च होती है इसमें संदेह नहीं है जो रेखा का निष्ठा अंगुली के मूल से होकर मद्यमा अंगुली के मूल तक विस्तार को प्राप्त करती है वह रेखा मनुष्य को साठ वर्स आयू प्रदान करने में शक्षम होती है ज्याने पुरुष्य विद्वान पुरुष्य इन रेखाओं के माद्यम से जीव के मनुष्य के आयू का निरधारन कर सकता है अथ्वा उसके जीवन में सुब असुब लक्षनों का बरणन कर सकता है उसके जीवन का जो भौतिक सुख है दैविक सुख है उसका अन्वान वहा ज्याने पुरुष विद्वान पुरुष इन रेखाओं के माध्यम से जान सकता है अथुआ जातक अपने रेखाओं के द्वारा अपने भवस्य का निरधारन विचार कर सकता है ये दिशास प्रभीहित रेखाएं मानव के हातों पर ललाटों पर विद्जमान होती है तो निश्चित रूप से वहा जातक वहा मनुष्या इस धरातल पर संपूर्ण बैभव को प्राप्त करता है राज्य स्री लक्ष्मी को प्राप्त करता है और कर्म रेखा के आधार पर और्ध्व अत्व पतत कर्मों को करते हुए वह जीवन यापन कर सकता है 64. अध्याय इस्त्रियों के सुभ असुभ लक्ष्म भगवान स्रीहरी ने कहा हे रुद्रे अब मैं इस्त्रियों के सुभ तथा असुभ लक्ष्मों का अब्रणन करता हूँ जिस कन्या के केस गुंगराले मुख मंडलाकार अर्थात गोल एवं नावी दक्षनावर्थ होती है वह कुल की ब्रिद्व करने वाली होती है जो स्वर्ण सद्रश आभा वाली होती है जिसके हाथ लाल कमल के समान सुंदर होते हैं वह हजारों इस्त्रियों में अदुतिय तथा पचिप्रता होती है जो कन्या बक्र केस्मों वाली और गोल नेत्प्रवाली होती है वह निश्चत ही दुख भोगने वाली तथा उसका पति सिग्र ही मरन को प्राप्त हो जाता है अर्थात मर जाता है पूर्ण चंद्र के सद्रश मुक मंडल के समान सुसोवित वाल सूर के समान लाल लाल कांते वाली विसाल नेत्नों से युक्त बिम्बा फल के हांत ओश्ट वाले कन्या चिरकाल तक सुब का भोग करती है फस्त तल में भात से रेखाओं के होने पर कष्ट तथा अल्प रेखाओं के होने पर वहा धनहीनता का दुख भोगती है हाथ में रक्त बर्ण के रेखाओं के होने से वह सुखी जीवन ब्यतीत करती है किन्त कृष्ण बर्ण के रेखाओं के होने पर वह दास से बृत्ती वाली धूती का जीवन ब्यतीत करती है अच्छी इस्त्री वह है जो पति के कार्यों में मंत्री के समान प्रामर्श देने वाली होती है सहयोग में मित्र के समान बरताव करती है इस्टने के विफार में भारिया अथव माता का सयनकाल में वैश्या के समान सुप्रदान करती है जिस कन्या के हाथ में अंकुस, उंडल और चकर के चिन्ह विद्यमान रहते हैं वहां पुत्र से संपन होती है और राजा को पति के रूप में बर्ण करती है जिस इस्त्री के दोनों पार्ष्व और स्तन प्रदेश रोम रहित होते हैं अत्वरोमान्वित होते हैं वहां अद्रोष्ट भाग भूचा उठा हुआ होता हैं वहां निश्चति सिक्रपति का नास करने वाले होती हैं जिसके हाथ में प्राकार और तोरण की रेखाएं दिखाए देती हैं वहां दास कुल में भी उत्पन होकर रानी के पद को प्राप्त करती हैं जिस कन्या के नावी उपर की ओर उठी हुई मंडलाकार एवं कपिल वरण की रोमा वली से आबृत रहती हैं वहा कन्या राजपुल में उत्पन होकर दासी की वृत्थ से जीवन यापन करती हैं जिस इस्त्री के चलने पर दोनों पैर की अनामिका तथा अंगुल प्रतिवी तल पर इस परस नहीं करते हैं वहा सीग्र ही पति का नाज़ करती हैं तथा स्वयम स्वेच्छा चार पूर्वक जीवन विताने वाली होती हैं जिस इस्त्री के चलने से प्रतिवी में कमपन हो उठता हैं वह सीग्र ही पति का नाज़ करके स्वेच्छा चारनी बन जाती हैं सुन्दर मनोहारी नेत्रों के होने से इस्त्री सवभाग्य सालनी उज्वल चमकते हुए दांतों के होने पर उत्तम भुजम प्राप्त करने वाली सरेर की तवचा सुन्दर एवं कोमल होने से उत्तम प्रकार के साया तता कोमल श्निक्ध चर्णों के होने पर वहा स्रेष्ट बाहन का सुक प्राप्त करती है जिकने उचे उठे हुए तामरवर्ण के समान लाल लाल नखों से युक्त मत्य अंकुस पद्धु चक्र तता लांगल चिन्नों से शुशोवित एवं पसीने से रहित और कोमल मतवाले स्त्री के चलन स्वभाग्य साली होते हैं सुन्दर रोम विहिन जंगा गज सुन्ड के सदर्स उरू पीपल पत्र के समान विशाल उत्तम ग्रह भाग पुहिय भाग दक्षनाबर्त गंभीर नाभी रोम रहित त्रवली और हिरदय परश शोवित रोम रहित इस्तन प्रदेश ये उत्तम इस्त्री के लक्षण माने 65 अध्याय इस्त्री एवं पुरुषों के सुब असुब लक्षण भगवान स्रीहरे ने कहा कि अब मैं सामुद्र का सास्प्र के माध्यम से कहे गए इस्त्री और पुरुष के सुबासुब लक्षणों का ब्रण करता हूँ जिने जान लेने से भूत तथा भुष्य का ग्यान हो जाता है। मार्ग में गवन करने पर विशय रूप में पढ़ने वाले कशाय बरन युक्त विचत्र प्रकार के बने हुए चल्ण वंस का नात करते हैं। सटग्वाकार चल्णों से युक्त मनुष्य ब्रह्म हत्या करता है। तथा अगम्यास्त्री के शाथ रमन करने की इच्छा रखता है। बिरल रोम भाग युक्त जंगा तथा हाती के सूंड के समान सुंदर उरु भागों वाले अंग राजा के सरीर में सुषोवित होते हैं। दरिद्र की जंगाएं शियार की जंगाओं के समान होती हैं, कुंचित केस रासे वाले मनुष्ट के मृत्य विदेश में होती हैं, मान्त रहित जान प्रदेश वाला व्यक्ति सौभाग्य साले होता हैं, अल्प और छोटी छोटी जानों के होने से मनुष्ट इस्त्री प्रेम तथा विसाल विकटाकार होने पर दलिद्र होता है। मांस से भरपूर जानों के होने पर मनुष्य राज्य की प्राप्ति करता है। बड़ी जानों के होने पर मनुष्य दीरगाय वाला होता है। बान सल स्पिक प्रदेश वाला व्यक्ति सुखी तथा सिंग के समान स्पिक होने पर वहा राज पुरुस माना जाता है इसी प्रकार सिंब के सदर्श कटी प्रदेश के होने पर वहा राजा होता है किन्तु कपिल समान कटी भाग वाला व्यक्ति निर्धन होता है समान कक्ष प्रदेश वाले अत्यन्त भोगी विलासी होते हैं निमन कक्षाओं वाले धनहिन तथा उन्नत एवं विशम कक्षाओं वाले कुटिल तथा कपटी होते हैं मच्च के समान उदर वाले प्रचुर धर्मान होते हैं विस्तिर्ण नाविक प्रदेश से शुशोवित जन्द सुखी एवं अत्यदिक गहरी नाविके होने पर कश्ट फोगने वाले होते हैं त्रिबली के मध्यभाग में नाविके अवस्तित होने पर प्रानी सूल रोग से ग्रशित होते हैं वामा बर्त नावि के होने पर सक्ति संपन और दक्षना बर्त होने पर मेधा भी होते हैं पार सु देश में नावि के विश्त्रित होने से मनुष्य चरंजीवी उन्नत होने पर एस्वरे साली अदो मुख होने पर गोधन से संपन एबं पत्म कर्णिका के सद्रश होने पर वैराजत्व को प्राप्त करता है उदर भाग पर एक बल्ली के रहने पर मनुष्य शताई होता है दो बलियों के होने से वहा ऐस्वरे का भोग करने वाला तथात क्रिबली के होने पर राजा या आचारे की पद्वी को प्राप्त करता है मनुस्य बलियों वाला सुखी होता है बक्र बली वाला व्यक्ति अगम्यागामी होता है जिसके दोनों पार्स भाग मानसल होते हैं वह राजा होता है मृदू कोमल सुन्दर और समभाग की दूरियों पर अबस्तित दखना वड़ती रोम रासियों से सुसोवित व्यक्ति भी राजा होता है यदि उदर परदेश पर इन लक्षणों के विक्रित रोम राशियां होती हैं तो ऐसे मनुस्य दूद कर्म करने वाले निर्धन तथा सुख से रहित होते हैं समुन्नत मांतल तथा कमपन रहित विशाल भक्षस्तल राजाओं का होता है अधम जनों का भक्षस्तल तो गर्धवों की रोम राशि के समान करकश तथा रोमा वलियों से युक्त इस्पष्ट पर लक्षित होने वाले नसों से व्याप्त रहता है समतल भक्षस्तल वाले मनुस्य धन संपन होते हैं पीन भक्षस्तल वाले युक्त प्राणी सक्ति संपन होता है विशम भक्षस्तल के होने पर मनुस्य निर्धन होता है और उसके मृत्यों सस्त्रा घात से होती है इसकंद प्रदेश के संद स्थान में विसमता तथा अस्त सनलक्मता के होने पर भी मनोश्य निर्धन होते हैं उन्नत इसकंद प्रदेश के होने से व्यक्ति भोगी निमन होने पर धनहीन तथा स्थूल होने पर धनी होता हैं चिप्टाकार कंट से युक्त मनुस्य निर्धन, सुस्क एबं उन्नत सिराओं से व्याप्त गले वाला सुखी होता है महस के सदुर्ष ग्रीबा वाला बीर तथा मुर्ग के समान कंठ वाला सास्त्रों में पारंगत होता है संक के समान ग्रीबा वाला मनुस्य राजा और लंबे कंठ वाला भाउत भोजन करने वाला होता है रोम रहित एवं मुड़ा हुआ प्रिष्ट प्रदेश शुब तथा उसके विप्रीत रहने पर असुब माना गया है पीपल पत्प्र के सद्रश सुगंधित तथा मुर्ग के सद्रश रोमा बलियों से उत्तम वह माना गया है इसके विप्रीत कक्छाओं से जो लक्षन होते हैं वे निर्धनों की अस्वद्धर्द्रता का कारण बनता है मानसल, सलश्ट, विसाल, बलिष्ट, बरताकार तथा जान परियंत लंबे सुंदर भुजाएं राजा की होती हैं प्रचुर रोमा बलियों से युक्त छोट छोटे हाथ निर्धन के होते हैं थाथी के सुंद के समान सुंदर भुजाएं स्रेष्ट माने गई हैं भवन में वाय प्रवेश के लिए बने द्वार के समान बने हुई अंगुलियां शुब होती हैं मेधावी जनों की अंगुलियां छोटी होती हैं चिपटाकार अंगुलियां ब्रित्यों में पाई जाती हैं इस्थूल अंगलियों के होने पर मनुस्य निर्धन होता है जब मनुस्य की अंगलियां कृष होती हैं तो वे बिनई होती हैं बंदर के सद्रिष हाथ के होने पर मनुस्य निर्धन और वाग के समान हाथ होने पर बलवान होते हैं इसी प्रकार सुभासुब लक्षणों का ब्रणन करते हुए कहते हैं कि करतल भाग के निमन होने से मनुष्य पिता के द्वारा संचित धन को नश्ट करने वाले होते हैं मनिवन्द के सुगठित इसलिष्ट तथा सुगंद युक्त होने पर व्यक्ति को राजपद की प्राप्ति होती हैं कटे पटे कर भाग से युक्त सब्द करने वाले मनिवन्द के रहने से मनुष्य धनहीन और नीच प्रवर्ति की माने जाते हुए अर्थात गोलाकार संब्रत एवं गहरे करतलों के होने से मनुष्य को धनवान कहा गया हैं उन्नत करतलों के होने पर व्यक्ति दानी और विशम भाग वाले व्यक्ति कठूर होते हैं लाक्षा रस के समान करतलों के होने से प्राणी राजा होते हैं पीत बर्ण वाले करतलों से युक्त व्यक्ति परस्त्री के साथ रमन करने वाले होते हैं। जिनके हाथ और तल प्रदेश रूखे हैं वे मनुष्य अंद्रधन होते हैं। तुश के समान रंग से युक्त नखवाले लोग नपंसक कुटिल सता फटे हुए नखवाले धनहीन होते हैं। विवर्ण नखवाले दूसरे के साथ तर्क करने वाले होते हैं। तामर बर्ण के सदर्ष रक्ताव नखवाला मनुष्य राजा होता है। यवचिन से युक्त अ अंगलियों के होने से मनुष्य धन संपन होता है मनिवंद से निकलकर तीन रेखाएं जिसकी करतल भाग को पार कर जाती हैं वह भी राज चिन है वह भी राजा होता है दो मत्यांकित करतल भाग वाला पुरुष यज्यकरता एवं दानी होता है बज्ज्राकार चिहन वाले करतल धनी जनों के होते हैं विद्वान का करतल भाग मीन पुछ के चिन से अंकित होता है राजा के करतल में संक छत्र शिविका गज और पद्माकार चिन रहते हैं अतुल नी ऐस्वर संपन राजा के करतल में कुम्ब अमकुस पता का तथा मिरनाल के समान चिन रहते हैं गोधन के स्वामी जनों के करतलों में रश्टी के चिन्ध होते हैं, जिनके हाथ में स्वस्ति का चिन्ध होता है, वह सम्राठ होता है, राजा के हाथ में चक्रिक क्रिपान, तोमर, धनुष और भाले के आकार के चिन्ध होते हैं ओखली के चिन से युक्त व्यक्ति यज्यादिक कर्मकांड में निश्णात होता है जिनके हाथों में बेद काकार रेखा होती है वे अगनि होत्री होते हैं वापी देव कुल्या तथा त्रकोन रेखाओं के रहने पर मनुष्य धार्मक होता है अंगुष्ट मूल तक रेखा के होने से व्यक्ति पुत्रवान होते हैं यदि वे रेखाएं सोक्षम होती हैं तो उने कन्याएं होती हैं कन्ष्टका के मूल से निकल कर तरजने के मूल तक रेखा का विस्तार होने पर मनुष्य शताई होता है किन्ट किसी अस्थान पर उसके विच्छिन होने पर प्राने को व्रक्ष से गिर कर मृस्य का भय बना रहता है भहुत से रेखाओं के होने से मनुष्य दरिद्र होते है चिवुक के क्रिस होने पर भी मनुष्यों को धनहीन समझना चाहे किन्त जिनकी खुड़ियां मांसल होती हैं वे धन संपदाओं से परिपूर्ण होते हैं अरण भाग विम्बाफल के समान शंदर अधरों से सुसोवित मुख राजाओं का माना गया है किन्त जिसके ओष्ठ रूखे खंडित फटे हुए तथा विसम होते हैं वे निर्धन होते हैं इश्निक्द चमकते हुए सघन एवं समान भागवाले सुन्दर तीक्षन दांतों का होना सुब है रक्त बरन की समतल चिकनी एवं देर्ग जिप्वा स्रेष्ट होती हैं राजाओं का मुखु कठोर, सम्न, सोम्य, गोल, मल, रहित तथा इश्निक्द होता हैं दुख भोगने वाले लोगों के इन लक्षणों के विप्रीत लक्षण होते हैं कुच्शित एवं भाग हीनों को इस्त्री मुखी पुत्र प्राप्ठ होता हैं धनी लोगों का मुख गोलाकार तथा निर्धनों का मुख लंबा होता हैं, पाप कर्म का मुख भयाक्रांत होता हैं, धूरतों के मुख चोकोर, पुत्र हिनों के निमन एवं कंचुसों के छोटे मुख होते हैं, भोगी जनों का सुन्दर मुख होता हैं, आभा मय मुचों से इकते शुभ तता कोमल होता है चोर खृतु वाले व्यक्ति निस्तेज मुर्जाई हुई लाल भूगी और अत्यन्त चोटे-चोटे कानंसे यॉक्त मनुष्यकंच मुप्राओं शडवाकार कानों के होने पर मनुशय राजा होता है तथा रोम रासी से भरे होने पर उसे छीन आयू की प्राव्ती होती हैं बड़े कानों वाले धनी अत्वर राजा माने गए हैं इश्निक्द विस्त्रत मांतल तथा दीर्ग कानों वाले राजा होते हैं निम्न गंडस्तल वाला भोगी और पूरुन सुडोल एवं सुंदर होने पर मनुस्या मंत्री होता है। सुगे की नासिका के समान सुंदर नाक्सिका वाला व्यक्ति सुखी और शुष्क नासिका वाला दीर्ग जीवी होता है। नासिका का अगरभाग छिन तथा कूप के समान नासिका के होने पर मनुस्या अगम्या इस्त्री के साथ सहवास करता है। दीर्ग नासिका के रहने पर सवभाग्यवान एवं आउंकुंचित अर्थात तेड़ी नासिका होने से व्यक्ति चौरकारे में प्रभृत होता है नासिका की चिफ्टी होने पर मनुश्य की अकाल मृत्य होती है भाग्यवान की नासिका छोटी होती है चक्रवर्ती समराट की नासिका में छोटे छोटे गोल और शीदे छिद्र होते हैं दक्षन भाग की ओर नासिका के वक्र होने पर मनुष्यों में कुरूर सभाव होता है वक्र उपान्त भागों के युक्त तथा पद्म पत्र के समान सुंदर नेत्र सुखी लोगों के होते हैं वल्ली के सदर्श नेत्रों के होने पर मनुष्य पापात्मा तथा मदुपिंगल वर्ण वाले नेत्रों के होने पर वह दुरात्मा होता है केकडे के नेत्रों की भांत नेत्र होने से व्यक्ति क्रूर और हरित वर्ण के नेत्र वाले पाप कर्म में अनुरक्त होते हैं वक्र नेत्रों होने वाला बलवान पुरुष कहा गया है हाथी के समान नेत्र वाला पुरुष सेनानी कहा गया है गंभीर नेत्रवाला पुरुष राजा तथा स्थूल नेत्रवाला पुरुष मंत्री कहा गया है नील कमल के सदर्स नेत्रों के होने पर व्यक्ति विद्वान होता है तसा स्याम बरन के नेत्रवाले शोभाग्य साली होते है कृष्ण बरन के तारक बिंदों से युक्त नेत्र वाला पुरुष उत्पाटन छमता होता है मंडला कार नेत्र होने पर व्यक्ति पापी तथा देन्य भाव युक्त होता है सुन्दर एवं विसाल नेत्र वाले संसार में विभिन प्रकार के सुखों का उभभू करते हैं जिनके नेत्र अधिक उन्नत अर्थात उपर की ओर अधिक उठे होते हैं वे अलपाई होते हैं विसाल और उन्नत नेत्रों के होने पर मनुश्य सुखी होते हैं विशम भौं वाले दरिद्र होते हैं तथा दीर्ग सगन एक दूसरे से संयुक्त वारचंद्र के सदर्श पतले बक्र एवं उन्नत सुंदर भौं से शोवित पाणी धन बैवों से संपन होते हैं मद्यभाग में कटी हुई भौं के होने पर मनुश्य निर्धन तथा जुकी ही भौं के होने से अगम्य अस्त्री में रत होने वाले और पुत्र से रहित पूते हैं 19 विशाल संकाकार एवं विशम मस्टक होने पर पुरूशों में निर्धान्ता और अर्ध चंद्राकार लळाट के होने पर वे धनसंपनमात से परिपूर्ण रहते हैं शीप के समान आभावाले तथा विशाल मस्टक वाले आचार के पद को सुसोवित करते हैं जिनके मस्तकों पर सिराएं स्पष्ट प्रतीत होती रहती हैं वे पाप कर्म में लगे रहते हैं। उन्नत सिराओं से युक्त स्वस्तिकाकार सुन्दर ललाट के होने पर मनुस्य धरवान तथा निम्न ललाट के होने पर बंदी बनाई जाने युक्य होते हैं और क्रूर कर्मों को करते हैं गोल ललाट वाले किर्पन और उन्नत भाल वाले राजा होते हैं। लोगों को असुरु रहित दीनता रहित इत्निक्ध रुदन मंगलकारी होता है तथा अविरल असुरु धारा वाला देन्य भाव को प्रकट करता हुआ रूखा रुदन सुक कारी होता है। कमपन रहित हंसी स्रेष्ट होती है आख मूद कर हंसने वाला व्यक्ति पापी कहा गया है अथवा पापी होता है। बार बार हंसने वाला दुष्ट आत्मा होता है और पुनमत्त की हंसी अनेक प्रकार की होती है। इस प्रकार के सुभ अशुव रेखाएं हाश ये प्रहाश से भृति जीवर में प्रतेक मानब की होती है। इनके द्वारा उसके जीवन का कार्य कारण का निर्धार किया जा सकता है। विद्वान पुरुष अत्मुभ विद्वान राजा इनके द्वारा नीथि का आधार लेकर्ೆ कि दंड्य निर्धारत करते हैं। भगवान स्रीहरी ने कहा हे रुद्रे सौ बर्स तक जीवन प्राप्त करने वाले लोगों के मस्तक पर तीन रेखाएं होती हैं मस्तक पर चार रेखाओं के होने पर मनुस्य राजा होता है और उसकी आयू 95 बर्स के होती हैं रेखा रहित ललाट वाला व्यक्ति 90 बर्स जीवित रहता हैं विच्छिन रेखाओं से व्याप्त मस्तक वाले पुरुष लंपट होते हैं मस्तक पर केश प्रियंत रेखाओं के होने से मनुस्य की आयू 80 बर्स के होती हैं पांच चै अधुवा साथ रेखाओं के होने से प्राणी की आयू 50 बर्स तथा साथ से अधिक रेखाओं के होने पर 40 बर्स की आयू माननी चाहें मस्तक पर रेखाओं की वक्रता एवं भौ परियंत इस्ति होने पर पुरुष तीन बर्स तथा बाई और वक्र होने पर 20 बर्स की आलपाई को प्राप्त करते हैं रेखाओं के छुद्र होने पर मनुस्य आलपाई होता हैं छत्राकार शिरवाला मनुस्य राजा और निमन शिरवाले धने होते हैं चिप्टे शिर से युक्त पुरुष के पिता के मृत्य सिग्र होती हैं मंडलाकार शिर होने पर व्यक्ति गव आधि प्राणियों से संपन होते हैं घटाकार मोर्दा भाग के होने पर मनुस्या पाप में अविरुच रखने वाला तथा धनहीन होता है काले काले गुहुराले इटनिक्द एक छिद्र में एक एक उत्पन अभिन अग्रभाग वाले अत्तिधिक न छोटे न बड़े सुन्दर केसों वाले राजा होते हैं एक छिद्र में अनेग बाल वाले विशम, स्थुलाग्र तथा कपिल बलण के केसों से युक्त पुरुस निर्धन होते हैं अत्यन्त, पुटिल, सखन एवं काले बाल वाले भी निर्धन होते हैं मनुस्य के जो अंग अतिसे रूक्ष, सिराओं से व्याप्त तथा मानत रहत होते हैं वे सबी अशुब हैं यदि वे अंग इसके विप्रीत होते हैं तो उने सुब मानना चाहे मानब सरीर में तीन अंग विसाल और तीन अंग गंभीर, पांच अंग दीर्ग तता शुक्ष्म, छै अंग, उन्नत, चार हरिष्ट्व, एवं साथ अंग, रक्त बर्ण के होने पर वहां राजा होता हैं नाभी स्वर तता सत्व ये तीन गंभीर होने चाहे लदाट मुक तथा भक्षतल, विसाल नेत्रकक्षा नाश का तथा, क्रकाट का अर्थात, गर्दन का उठा हुआ भाग, सिर और गर्दन का जोड इन छें को उन्नत होना चाहे ऐसा होने पर मनुष्य राजा होता है जंगा, ग्रीवा, लिंग, तता प्रिष्ट भाग ये चार अंग फ्रिष्ट होने चाहे करतल, ताल, अदर और नख ये चार रक्त भाग होने चाहे नेत्रांत भाग, चलन तल, जिफवा और दोनों ओष्ठ ये पांच सुक्षम होने चाहे दांत, अंगुली, पर्व, नख, केस और त्वचा ये पांच अंग दीर्ग होने पर शुबकारी होते हैं दोनों स्तनों का मद्यभाग, दोनों भुजाएं, दांत, नेत्र और नासिका का भी दीर्ग होना सुब है इस प्रकार मनुस्यों का अलक्षन कहकर अब इस्त्रियों का अलक्षन बताता हूँ, सुनो राने के दोनों चर्ण श्निक्द समान पदवाले, तामर बर्ण की आवा से सुसोवित, नक्षों से युक्त सघन, अंगुलियों वाले तथा उन्नत अगर भाग वाले होते हैं ऐसे इस्त्रिय को प्राप्त कर मनों से राजा बन जाता है गुल्प, गूड, प्रदेश से युक्त पद्म पत्र के समान चर्ण तल श्ब होते हैं जिनके चर्ण तलों में पसीना नहीं चूरता है और वे कोमल होते हैं उनमें मत्स्य अमकुस भज बज्र पत्म तथा हलका चिन बना हुआ होता है तो वहां राने होती हैं इन लक्षनों से रहित चर्ण वाले इस्त्री दासी होती हैं इस्त्रियों की रोम रहित सुंदर, सिराविहीन, गूल-गूल जंगाएं शुब हैं संद्स्थान तथा दोनों जानों समान होने चाहे ऐसा सुब होता है गज सुंद के सद्स रोम रहित तथा समान भागवाले दोनों उरुष्रेष्ट माने जाते हैं विस्तीर्ण मांसल गंभीर विसाल तथा दक्षना वर्त नावी तथा मध्य भाग में त्रबलिया स्रेष्ट होती हैं इस्त्रियों के रोम रहित विसाल भरे हुए सगन एवं समान भाग वाले कठोर इस्तन प्रदेश शुब हैं, रोम रहित संग के आकार वाले सुंदर ग्रीवा प्रसस्त होती हैं, अरुनाभ अधरोष्ट वाला तथा वर्तुलाकार मांसल भरा हुआ मुक्स्रेश्ट होता है, कुंद पुस्व के समान दंत पंक्ती तथा कोयल की भादिमाने शुब होती हैं, जो सदैव दाक्षन भाव से परिपूर्ण रहती है, उसमें सटता नहीं होती, अपितु हंस के समान मधूर शब्दों का प्रियोग करके वह दूसरों को सुक प्रदान करती है, वही इस्त्र के स्रेष्ट होती है, इस्त्रियों की नासिका और नासिका चिद्र समान होना मनोहार एवं मंगल दाई माना गया है, इस्त्रियों के नील कमल के समान नेत्प्र अच्छे होते हैं, बाल चंदर के सद्रिष्ट भाव का सुब होना माना गया है, किन्त उनका मोटा होना सुन्दर समान मांतल एवं कोमल कान स्रेष्ट होते हैं इस्त्रियों के चिकने नेलवर्ण वाले मृदु और घुम्राले केज प्रसस्त माने गए हैं उनका शम आकार वाला सिर्षुभ होता है चरन तल अथवा करतल में अस्व हस्ति इस्त्रि व्रक्ष यूफ बान यव तोमर ध्वज चामर माला परवत कुंडल वेदी छत्र शंक पत्म स्वस्तिक रक्त तथा अंकुस आदे चिहन वाले इस्त्रियां राज बल्लबा होती हैं इस्त्रियों के मांसल मनिवंद वाले तथा कमल दल के समान हाथों को सुब माना जाता है इस्त्रियों के करतलों का न तो अधिक निमन और न अधिक उन्नत होना अच्छा होता है सुब रेखाओं से व्याप्त करतल वाली इस्त्रिया आजी वन सदवा रहकर विविन प्रकार के शुकों का उपभूग करती हैं हाथ में जो रेखा मनिवन्द से निकल कर मद्यमा अंगली तक जाती है वह उड़दो रेखा कही जाती हैं ऐसी रेखा ये इस्त्रिय का पुरुष के करतल अथ्वा चर्ण तल में हवस्तित रहती हैं तो वे इस्त्रिय पुरुष राज्य अथ्वा अन्य प्रकार के शुकों का उपभूग करते हैं कनिष्ट का अंगल के मूल से निकल कर तरजनी और मध्यमा अंगलियों के मध्यभाग तक रेखा के पहुंचने पर इस्त्री या पुरुस की आयू सो बर्सकी होती है यदि इन अंगलियों के बीच तक आने वाले रेखा का परिमान उसकी उभेक्चा कम हो तो उसी अनुपात में उसकी आयू भी कम होती है अंगुष्ट मूलक रेखाओं के रहने पर इस्त्री या पुरुस भावत से पुत्रों या कन्याओं वाले होते हैं इस्तान इस्तान पर आयू रेखा के छिन भिन होने से मनुष्ट की आयू अल्प हो जाती है यदि वहा रेखा दीर्ग एवं अविछिन हो तो उस पुरुस अत्वा इस्त्री को दीर्ग आयू मानना जाता है इस्त्रियों के विषय में कहे गई ये सभी सुभ लक्षन है इसके विप्रीत लक्षनों के होने पर उन्हें असुभ मानना चाहिए 66 अध्याय चक्रांकित सालक ग्राम सिलाओं के विभिद नाम तेर्थ माहात्म तता 60 संबत्षरों के नाम भगवान स्रीहरी ने कहा है शिव चक्रांकित सालक ग्राम सिवगा की पूजा सब प्रकार से कल्यान कारी अथ्वा मंगल प्रदान करती है परतम सालक ग्राम सिलाओं का नाम सुदर्शन है इसमें एक चक्र का चिन्ह अंकित होता है दूसरे सिला का नाम लक्ष्मी नारायन है इसमे दो चक्रों के चिन्न होते हैं तीन चक्रों वाली सिला को अच्चुत तथा चार चक्रों वाली सिला को चत्रभुज कहा जाता हैं इस प्रकार चक्र समनवित अन्य साल ग्राम सिलाओं को क्रम सह, वासुदेव प्रद्युम्न संकर्षन तथा प्रशुत्तम के नाम से अभिषित किया गया है नौ चक्रों वाली सिलाओ और दस चक्रों वाली सिलाओं को दसात्मक कहते हैं एकादस चक्रों से युक्त सिला को अने रुद्ध एवं द्वादस चक्रों से समनवित सिला का नाम द्वादस आत्मक है उसके उपर चक्रों की चाहे जितने संक्या हो उनसे लक्षित सिला मूर्ति का नाम भगवान अनन्त कहा गया है जो सिला मूर्ति सबसे सुन्दर हो उसक पूजन करना चाहे ऐसे सुदर्सन मूर्तियां पूजित होने पर सबे कावनाओं को पूर्ण करती है जहां सालक ग्राम और द्वार का सिला रहती है और उन दोनों सिलाओं का जहां संगम है वहां मुक्ति निश्चित रहती है वहां मुक्ति रहती है इसमें संसे नहीं कि सालक ग्राम सिलायत्र देवो द्वार बतीभव कि उभयो संगमो यत्र तत्रमुक्त्र नसंजय हे संकर सालक ग्राम द्वार का नैमिस्पुस्कर गया बारण सी प्रियाग कुरू छेत्र शुकर छेत्र गंगा नर्वदा चंद्रभागा सरश्टती प्रस्तोत्तम चेत्र तथा महाकाल का अधिष्ठान उज्जैन ये सभी तीर्थ सब प्रकार के पापों का नास करने वाले एबं मुक्ति प्रदान करने वाले हैं प्रभव विभव सुक्ल प्रमोध प्रजापति अंगिरा श्रेमुक भाव युवा धाता इस्वर बहुधान्य प्रमाथी विकरम विभू चत्रभान स्वनभान। तारक पार्थिव व्यव सर्वजित सर्वधारी व्रोधी विक्रती खर नंदन विजय जय वन्थन दुरूमुक हेम लंब विलंब विकारी सरवरी प्लव सुबकृत सोभन क्रोधी विस्वावशु प्राभ प्लवंग कीलक सोम्य साधारन व्रोधिक्रते परिधावी प्रमादी आनंद राक्षस नल पिंगल काल सिधार्थ रोधरी दुरूमती दुन्दभी रुधिरोध गारी रक्ताक्ष प्रोधन एवं अक्षय ए साथ संबस्चर अपने नाम की अनशार शुभ और असुभ फल प्रदान करने ॐले हैं 6 poking वाले हैं सडद 76 सठमा अध्यायं फ्रोधै विग्ञान स्वर के उद्य से कार्यों के सुभ और उसुभ का ज्यान होता है सरेल Czech मे बहुत प्रकार की नाडियों काविस्तार जो कंद स्तान अर्ठात मुलाध्यार है वहीं से उन नाडियों का अंकुर्ण होकर अवस्तित रहती हैं उने नाड़ीं में वामा दक्षणा और मध्यमा नामक तीन श्रेष्ट नाडियं उन्हें को करमसा इड़ा पिंगला और सुस्पमा कहा जाता है इनरी बामा सो मात्मिका दक्षणा सुवर ँसमान अद्परा人 की समान फलदायनी एवं काल रूपनी है वामा नाड़ी अम्रत रूपा है वहाँ जगत को आप्यायत करती रहती है दक्षणा नाड़ी अपने रोद्र गण से सदय जगत का प्रवेशन करती है जब शरीर में इन दोनों का एक साथ प्रवाह होता है उस समय समस्त कार्यों का विन करने वाले मृत्यों आ जाती है यात्राद के लिए प्रस्थान काल में वामा तथा प्रवेश के अवसर प्रदक्षणा नाड़ी प्रवाह को सुभ माना जाता है इड़ा अर्थाद वामा के स्वास्त प्रवाह काल में ऐसा सौम्य सुभकार करना चाहे जो चंद्र के समान जगध के लिए सुभकारी हो तता प्रवाह के प्रवाहित होने के समय सुरे के देजस्वी करम कारे करना चाहे यात्रा में सभेकारियों में त accountable करने इडा नाड़ी का चलना अच्छा होता है भोजन मैथुन युद्धारम में पिंगला नाड़ी सिद्ध गायक होती है उच्छाट नाधी अविचार कारियों में पिंगला नाड़ी का चलना उत्तम होता है मैथुन संग्राम और भोजन करते समय राजाओं को पिंगला नाड़ के स्वास प्रबाह पर ध्यान रखना चाहे सुभकारियों के संपादन में यात्रा में विसा पनूद में तथा सांत एवं मुक्त की सिद्धी में राजाओं को इडा नाड़ की गति पर विचार करना चाहे पिंगला एवं इडा नामक दो नाड़ियां चल रही हो तो कुरूर तथा सोम में दोनों प्रकार का कारे न करें विद्वान को यह समय विसक की समान मानना चाहे सुम्यादिक सुब कार्यों में लाभाद के कर्मों में विजय के लिए जीवन के लिए तथा गवना गवन के लिए वामा नाडी सरवत्र प्रसस्त माने गई है गात प्रतिगात युद्धाद के कुरूर कार्य भोजन इस तरह शहवास में दक्षणा नाड़ी प्रसस्त होती है प्रवेश तथा छुद्र कार्यों में भी दक्षणा नाड़ी स्रेष्ट माने गई है सुब असुब लाव हानी जय प्राजय तथा जीव और मिर्त्य के विशय में प्रश्ण करने पर यदि प्रश्ण करता कि उस समय मद्यमा नाड़ी चल रही हो तो सिद्धी प्राप्त होती है और यदि वामा तथा दक्षणा नाड़ी के चलते समय वहा प्रश्ण हो तो निश्चत ही सिद्धी प्राप्त होती है इसमें संसे नहीं इसी प्रिकार प्रश्ण करता के स्वर में उदय तथा प्रश्ण करता की अवस्तिती आधी पर विचार करने से भी कार की सिद्धी असिद्धी का न्रणय तथा शुव असुव फल का काल का ज्यान किया जा सकता है इसके लिए स्वरोदय विज्यान की जानकारी अपेचित होत 68 अध्याय रतनों के प्रादर भाव का आख्यानत था वज्र की परिक्षा हीरे की परिक्षा सूद जी माराज रिशियों से कहते हैं रिशियों अब मैं रतन परिक्षा का ब्रणन करता हूँ प्राचीन काल में बल नामक एक असुर था उसने इंद्राद सभे देवताओं को पराजित कर दिया था उसको जीतने में देवगण समर्थ नहीं थे अतहा असमर्थ देवों ने एक यग्य करने का विचार किया और उस असुर के सन्निकट पहुंच कर उससे यग्य पसु बनने की अब्यर्थ ना की प्रार्थ ना की बचनवद्ध वलासुरों ने अपना सरेर उन देवों को दान में दे दिया था अतहा अपने वाग्वज्र से वहा पसु पत्त मारा गया पसु की भांती मारा गया बचन पर अडिग पशु शरीर वाले उस असुरनी संतार के कल्यानार्थ एबं देवताओं की हित कामना के कारण यग्य में सरीर का प्रित्याग किया था उस विशुद्ध करम को करने से उसका सरीर भी विशुद्ध सत्त गुन शंपन हो उटा था अतह उसके सरीर के सभी अंग रतनों के वीज के रूप में प्रनित हो गए इस प्रकार रतनों की उत्पत्ती होने पर देवता यक्छो सिद्ध तथा नागों का उसमें भहुत बड़ा उपकार हुआ जब वे सभी विवान के द्वारा उसके सरीर को आकास मार्क से ले जाने लगे तो याद प्रावेग की कारण उसका सरीर शुत खंड-खंड होकर प्रतवी पर इदर उदर गिरने लगा बलासुर के सरीर के अंग खंड खंड होकर शमुद्र नदी प्रवत वन अत्वा जहां कहीं रंच मात प्रभी गिरे वहां रत्नों की खान बन गई और उन उस्थानों की प्रसिद्धी उनी रत्नों के नाम पर हुई प्रतिवी की उन खानों में विभिद प्रकार के रत्न उत्पन होने लगे जो राक्षस विसल सर्प व्याद तथा विभिद प्रकार के पापों को नष्ट करने में समर्थ हैं रत्नों के विविद प्रकारों को हीरा, मुक्तामनी, पद्मराग, मरकत, इंद्र, नील, बैदूरी, पुस्पराग, करकेतन, पुलक, रुधिर, इस्पटिक तथा प्रभालाद कहा गया है पारदर्सी विद्वानों ने उनका यह नाम कलन तथा संग्रह यथा योग्य गुणों के द्वारा गुणों को द्रिष्टि में रख कर किया गया है अतहां, रतन पार की विद्वानों को सर्व पर्थम रतनों के आकार वरण गुण दोस फाल प्रक्षा तथा मुल्य आदिका ग्यान तक समन्धि सभी सास्त्रों के द्वारा विदिभत प्राप्त करना चाहे क्योंकि कुछित लगन या अनेक कुयोगों से बाधित असुग दिनों में जिन रतनों की उत्पत्य होती है वे सभी दोस कुर्ण होकर अपने गुण समता को नश्ट कर देते हैं आईस्वरे की इच्छा करने वाले राजा को चाहे कि वहां परिक्षा से किये गए अत्यंत सुध्ध रतन को धार्ण करे अत्वा उसका संग्रह करे जो रतन सास्त्रों के ग्याता कुसल रतन संग्रही तथा परिक्षण कारे में दख्ष होते हैं उनिको रतनों के मूल्य और मात्रा को जानने वाले कहा गया है वज्र को महाप्रवावसाली कहा गया है इसके लिए सर्वप्रतम उसकी परिक्षा को बताते हैं कि बज्रायुद इंद्र पर विजय की अविलासा करने वाले उस बल नामक असुर के अस्ति भाग प्रतिवी पर जिन जिन अस्तानों में गिरे वे हीरे बनकर उन अस्तानों में नाना प्रकार की आकरति वाले हो गए हिमाचल मातंग, सौराष्टर, पाॉग रंग, कलिंग, कोसल, वैणवाटक तथा शौवीर नामक आठ भूब वाग हीरों के छेत्र हैं हिमालै से उत्पन हीरे तामरबरन बेनुकाट के उत्पन हीरे चंद्रमा के समान शौवीर देसवाले नील कमल के समान तथा कृष्ण के समान है सवराष्ट्र प्रांपिय हीरा तामर बरन एबं कलिंग देशिय हीरा सुबर्ण के समान आभावाला होता है इस प्रकार कोसल देश के हीरों का बरन पीत पुंड्र देशिय हीरों का बरन स्याम तथा मतंग छेत्र वाले हीरे का बरन हलक के पीत बरन का होता है हलका पी प्रमान की भांत अत्यंत लगु तता तीक्षन धार से युक्त जो भी हीरा दिखाई देता है उसमें निश्चे ही देवता का वास समझना चाहिए। का हीरा स्वभावता सुंदर होता है। उन हीरों में क्रमसह, जिश्चन, वर्ण, इंद्र, अगनी, यम और मर्द देव का वास होता है। और बैस के लिए कांत अत्वा कदली दल के समान आभावाला प्रसस्त होता है। सुद्र वर्ण के लिए धोत के समान अत्वा तलवार के सद्रश हीरा प्रसस्त माना गया है। बिद्वानों ने राजाओं के योग्य दो प्रकार के हीरों का उत्तम माना है, जो अन्य लोगों के लिए प्रसस्त नहीं होते। जो हीरा जवा वरन तथा प्रवाल के समान रक्त वरन अत्वा हल्दी के सद्रश पीत वरन का होता है, वह राजाओं के लिए लाव प्रत होता है। सभी वरणों का स्वामी होने के कारण अथवा समस्त गुणों के उद्देश से राजा को सभी के कल्यान की इच्छा से उक्त दो प्रकार के हीरों को धार्ण करना चाहिए। ऐसे हिरों को धार्ण करने का अधिकार अण्य के लिए किसी भी प्रकार से नहीं है। जिस प्रकार लोक में निमन और उच्छ वर्ण का वर्ण सांकरिय दो साब वह एवं दुखदाई होता है। रतनों का वर्ण सांकरिय उससे भी अधिक दुखदाई माना गया है। केवल बरणवात्र को देखकर ही विद्वान को रत्न का संचे नहीं करना चाहे क्योंकि जो गुणवान रत्न होता है वही गुण और संपत्ति की विभूती होता है जिसके विप्रेत गुण हीन रत्न कष्ट का हेत होता है दुख देने वाला होता है जिस हेरे का एक भी तूटा हुआ हो अत्वा छिन्विन दिखाए देता हो तो गुणवान होने पर भी धनार्थी जनको उसे अपने घर में नहीं रखना चाहिए पुनह रतनों का प्रिक्षण करते हुए बताते हैं कि अगन के समान स्पट की बिसीर्ण स्रंगभाग से युक्त मलिन बर्नवाली तथा मध्यम बिंदु से चिन्नित हीरा धारण करने पर इंद्र भी श्रीहीन हो जाते हैं अठ्वा ऐसे हीरे को नहीं पहनना चाहिए ऐसे हीरे के संग्रह करने की लालसा नहीं करने चाहिए जिस हिरे का एक भाग अस्त्र सस्त्राद से विदीर्ण छत विशत शरीर की आभा को प्राप्त हो तथा वह रत्क वर्ण से चित्रत हो ऐसा हिरा इच्छा मृत्य से संपन सक्ति साले व्यक्ति की भी सिग्र मृत्य को रूक नहीं सकता है ऐसे हीरे को धारण नहीं करना चाहे सट कोण, अश्ट कोण, द्वादस कोण, सट पार्षव, अश्ट पार्षव, द्वादस पार्षव, सट धारा, अश्ट धारा, द्वादस धारा, उत्तुंग, सम एवं तेक्षनाग्र भाग, हीरे केख, खानिक, अर्थात, प्रकृतिक गुण हैं, जो हीरा सट कोण, विसु निर्दोस है तथा इंद्रायुद बच्र के समान स्फृत अपने प्रभा को विकीर्ण करने में समर्थ हो तो अंत्रक्ष भाग में इस्थित वह हीरा इस प्रत्वी लोग में सुलब नहीं है। प्रियोग उसके सन्यकट आने के पूर्भ दूर से ही प्रत्यागमित हो जाते हैं। और विश्वां अंस, साथ्वां अंस, अस्सिवां अंस, सतांस तथा हजार भाग न्यूनादिक होने पर मुल्य का निर्धारन भी उसके समान ही न्यूनादिक होता है। आठ गौर सरसों के दाने के भार के ब्रावर एक तंडूल का भार होता है। जो हीरा सभी गुणों से संपन होता है और जल में डालने पर तैरता है। वह सभी रत्नों में सरवस्रेष्ट होता है उसी को धारन करना चाहिए। जिस हीरे में अलपमात्प्रभी स्पश्ट अत्वा अस्पश्ट दोषू होता है, तो स्वाभाविक मुल्य की अपेक्षा उस हीरे को मनुष्य धसांस कम मुल्य में ही प्राप्त कर लेता है। जिस हीरे में छोटे अथवा बड़े अनेक दोस प्रकट रहते हों उस हीरे का मुल्य स्वाभाविक मुल्य की अपेक्षा सतांस ही माना गया है अलंकार के रूप में प्रयुक्त हीरे में यदि किसी भी प्रकार का दोस प्रेलक्षित होता है तो अबेक्छाक्रत उसका मुल्य भौत ही कम हो जाता है यदा यदा जो हीरा सबसे पहले गुण संपत्त से प्रिपुष्ट माना जाता है वही बात में दोस युक्त हो जाता है राजा को ऐसे दोस पूर्ण हीरे से बने आभुषणों को धारन नहीं करना चाहे गुण हीन होने पर भी तो मनी आभुषण के योग्य नहीं होती पुत्र प्राप्ति की अविलासा रखने वाले इस्त्री के लिए सर्वगुण शंपन होने पर भी हीरा प्रसस्त नहीं होता देर्ग चिप्टा हरश्ट तथा अन्यान गुणों से रहित हीरे के विसे में कुछ कहना ही नहीं वह तो दोस पूरुन होता है हीरे के कुसल विसे सग्य लौफ पुस्पराग गोमेद बैदूर या स्पटिक एवं विविद प्रकार के कांचों से हीरे का प्रतिरूपों का निर्मान कर लेते हैं अतह विदवान पुरुषको कुसल परिक्षक से उनकी परिक्षा करवा लेनी चाहे तब जाकरके उसको धारन करना चाहे छार द्रब्य के द्वारा कुले खन विद से एवं सान प्रियोग से हीरों का प्रिक्षण करना चाहे प्रतिवी में जितने भी रत्न हैं अथवर लोहादिक जितने अन्य धात्वी हैं हीरा उन सम में चिंधनांकन कर सकता है किन्तो अन्य कोई भी रत्न ये धात्व हीरे में चिंधन करने में समर्द नहीं है गुरू समस्त रत्नों के महतक का कारण है फिर भी रत्म सास्त्रग्य हीरे के विसे में इसन निर्देश के विप्रीत ही कहते हैं पुस्परागादे जाती विसेश के रत्न दूसरे जाती के रत्न को काट सकते हैं किन्तु हीरक एवं कुरुवरिंद अपनी ही जाती के रत्नों को काटने में शक्षम होते हैं हीरे से हीरा ही कट सकता है अन्य रत्मों से वहा हीरा काटा नहीं जा सकता स्वाभाविक हीरे के अत्रिक्त हीरा के तथा मुक्तादिक जितने प्रकार के रत्न है उनमें किसी भी रत्न की प्रभा उर्द्वगामी नहीं होती है मात्प्र हीरा ही ऐसा रतन है जिसकी प्रभा उपर की ओर जाती है यदि हीरा तूटे भी किनारों से दोस युक्त हो या विंदु तथा रेखा से समनवित हो तथा विशेश बर्ण से रहित हो तो भी इंद्रायुद चिन से अंकित होने पर वहा मनुस्त्य को धनधान्य एवं फुत्राद से परिपूर्ण करता है जो राजा विधुत तुल्य समुझवल एवं चमकते हुए सोभा संपन हीरे को धारन करता है वहा अपने प्राक्रम से दूसरे के प्रताप को आक्रांप करने में शमर्त होता है तथा अपने शमस्त सामन्तकों को बस में रखकर वहा प्रतिवी का उपभोग करता है सड़ सटवा अध्याय मुक्ता के विविद भेद लक्षन और परिक्षन विधी सूथ जी ने कहा कि स्रेष्ट हाती जी मूत वराह शंक मत्य सर्प शुत तथा बास से उत्पन मुक्ता फलोंक की संतार में प्रशिद्धी है किन्तु इसमें सक्ति शुक्ति जिसे सीप कहते हैं उससे प्रादुरू मुक्ता अधिक उपलब्द हैं मुक्ता सास्त्री कहते हैं कि इन मुक्ताओं में मात्र एक ही ऐसा मुक्ता है जिसको रत्न पद अधिश्टित किया गया है वह शुक्त से उत्पन है अथवा सीप से उत्पन है यह सूचिकादि मंत्रों के से वेद्य होती हैं सेस मुक्ताएं अभेद्य हैं प्रायः बांस हाती मत्ष्या संख एवं बराह से उत्पन मुक्ताईं प्रबाव विहीन होती हैं पिर भी मांगलिक होने से वे प्रसस्त मानी जाती हैं रत्न हंद्रनायक विद्वानों ने मुक्ताओं के जिन आट प्रकारों का वरणन किया है उन में संख से उत्पन और हाती से प्राप्त होने वाले मुक्ता को अधम कहा गया है संख से उत्पन मुक्ता अपने मूल कारण के मध्यभाग में अवस्तित बर्न के समान बर्न वाली तथा परिमान में ब्रहल लोल फल के समान चद्रश होती है जो मुक्ता हाथी के कुम्बस्थल से निकलती है वह पीत वरन वाले एवं प्रभा विहीन होती है जो संखोध भव मुक्ताएं है वह सारंग धनुश के तुल्य वरन को प्राप्त पीत संखों से स्रेष्ट मानी जाती है अत्वर उत्पन होती है जो गज मुकताएं हैं उनका भी जन्म विसुद्ध बंत वाले मदमत गज राजों में होता है उन्हें मौक्तिक का प्रभव अर्थात गज मुकता नाम से अभिहित किया गया है इर्मे प्राप्त मुकता पूर्ण तया पीत बरन से युक्त एवम प्रभा विहीन होती है मच्च से उत्पन मुकता पाट्कीन मच्च के पीठ के समान बरनवाली अत्यंत सुंदर ब्रताकार लग हूँ एवम अत्यदिक सुख्ष्म होती है यहां जलकर जलचर प्राणियों के मुखों में प्राप्त होती है उनमें भी जो मत्स अथाह समुद्र की जलराशी में विच्रन करते हैं वे इसके जनक होते हैं अत्वा इसको पैदा करने वाले होते हैं बराह के दांत से उत्पन मुक्ता उसके ही दांतों से सद्रिश्वरन वाली होती हैं किन्त ऐसी मुक्ता प्रदान करने वाले विशिष्ट बराह राज कहीं किसी विशेष भूप्रदेस में ही पाई जाते हैं वास के परवों से उत्पन मुक्ताईं ब्रसोल उले के समान समुझ्जवल वर्ण की सुन्दर सोभा से सुसोवित रहते हैं ऐसी मुक्ताओं के जनक बांसों के बंस जिव्य जनों के लिए उपयोग या विसेश अस्थान में अंकृत होते हैं वो जनक अस्थानों में नहीं पाए जातें सर्प मुक्ता मच्च मुक्ता के सदर से विसुद्ध तथा ब्रताकार होती हैं अस्थान विशेश के कारण उसकी अत्यंत उज्वल सोभाव होती है। उसके कांती सान पर चड़ाई गई तलवार की धार के शमान अत्यंत स्वच्छ होती है। सरपों के सिर से प्राप्त होने वाली इस मुक्ता को अर्जित करने वाले मनुष्य। अत्यसाई प्रभाव संपन राज्य लक्ष्मी से युक्द तथा दुख साध्य महान अईस्वरे संपन टेजस्वी एवं गुणवान होते हैं। पुनह मुक्ता मनियों का सोधन परचे देते हुए कहते हैं। कि रत्नों के गुण एवं अब गुणों को जानने की इच्छा से यदि रत्न विधियों में पूर्ण अधिकार रखने वाले विद्वान के द्वारां सुब महुर्त में प्रयत्न पूर्वक समस्त रक्षा विधि से संपन भवन के उपर उस मुक्ता को इस्थापित करा द संपन एवं सघन पयोधरों की पारसपरिक टक्राहट से अंत्रक्ष आच्छादित हो जाता हैं जिसके कोशागार में यहां सर्प मुक्ता रहती है उसके मृत्यु सर्प राक्ष स्व्यादी या अन्य आविचारिक दोस्थ के कारण नहीं होती मेग से उत्पन होने वाली मुक्ता प्रतिवी तक आही नहीं पाती देवगण आगास में ही उसका हरन कर लेते हैं उस मेग मुक्ता के तेज की दिव्यकान्पि से अनाबरत समस्त दिसाएं आलोकित हो उड़ती हैं सूर के समान देदिप्यमान उसका परिमंडल देखने में कश्ट साध्य होता है किन्तों चंद्र नक्षत्र तथा ताराओं के तेज को त्रस्कृत करके जैसे सूर के कारण दिन प्रतिभासित होता है उसे प्रकार गहन अंदकार से भरे हुए रात्प्रियों में भी उस तेज दिन की प्रभा के समान ही प्रभा को विकिर्न करता है विचित्र रत्न कांत को प्राप्त सुन्दर आभूशन को प्रसस्त बनाने के लिए जल रासि वाले चारहं शमुद्र से उस मुख्ता का जन्म हुआ है नेरा पूर्ण विश्वास है कि इसका कोई मुल्य अंद् यहां जिसके पास रहती है वहां राजा होता है उसके राज्य की समपूर्ण भूमी सोने से परिपूर्ण होती है खदाचित शुब तथा महान कर्म विपाक से यदि कोई दरिद्र भी इस मेग मुक्ता को प्राप्त कर लेता है तो उस द्यक्त के पास जब तक यह रहती है तब तक वहां सत्रों से रहित सम्कूर्ण प्रतिवी का उपभूग करता है यहां मेग मनी मात्पुर राजा के लिए ही सुबप्रद है ऐसा नहीं है अपित प्रजाओं के भाग्य से भी इसका जन्म होता है यह अपने चारं और सहस्त्र योजन प्रियंत छेत्र में अनर्थों को आने नहीं देती दैत्य राज बलासुर के मुख से विसीर्ण हुई दंत पंक्ती आकास में फैली हुई नक्षत्र माला के समान प्रतित होती है बिचित्र वरणों में भी अपना विसुद्ध अस्थान रखने वाली वहा दंता वली आकास से उस समुद्र की जल रासे में गिरी जो पूर्णिमा के चंद्र की समस्त सोडस कलाओं को त्रिस्कृत करने में शमर्त महा गुण शंपन रत्म मनि का निधान है समुद्र के जल में उसे सक्ति में अस्थान प्राप्त हुआ अता वह समुद्र की मुकता का प्राचीन बीज बन गया जिस से अन्य मुकताओं का उधभव हुआ समुद्र के जिस जल प्रदेश में सुन्दर रत्न मुक्ता मनि के बीज गिरे उसी प्रदेश में वे बीज फैल कर सुक्तियों से इस्तित होने के कारण मुक्ता मनि हो गए अत एव शिम्भल पर लोक सौराष्ट्र तांब बर्ण पारशव पुवेर पांड्य हाटक और हेमक ये मुक्ताओं के खजाने हैं वर्दन पारशिक पाताल लोकांतर तथा सिम्भलाद की मुक्ति शुक्ति प्रमान अस्थान गुण और कांत की द्रिष्टि से अन्य छेत्रों में प्राप्त होने वाले मुक्ताओं की तुलना में अत्यदिक हीन वर्ण की नहीं होती है अतह विद्वान व्यक्ति को उनके मूल उत्पत्य स्थान को लेकर चिंतन नहीं करना चाहे बलकि उनके रूप एवं परमान पर ही विसेई सध्यान देने की आवस्यक्ता होती है इस प्रकार के मुक्ता से संबंदित गुण अवगुण की कोई विवस्था उपलब्द नहीं ये सर्वत्र सब प्रकार की आकरतियों में पाई जाती है शुक्ति से पुद्पन एक मुक्ता फल का मुल्य एक हजार तीन सो पांच मुद्रा होता है आदे तोले भार वाले मुक्ता का मुल्य उस मुल्य की अपेक्चा आधा भाग कम होता है जिस मुक्ता का भार तीन मासा अध उसका मुल्य 2000 मुद्रा पूर्व काल में द्रधारित किया गया धाई मासा प्रिमान वाले मुक्ता का मुल्य 1300 मुद्रा होता है जो मुक्ता दो मासा प्रिमान की होती है उसका मुल्य 800 मुद्रा है जिसका प्रिमान आदा मासा है उसका मुल्य 320 मुद्रा है जो मुक्ता भार से सब्सक्राइब मुल्य सत्तानब्य मुद्रा होता है जो मुक्ता उक्तवाबाविक परमान में एक तिहाई भाग की होती है उसको शिक्य कहा जाता है उसका मुल्य चालीस मुद्रा होता है जिसका परमान कहे गए परमान की अपेक्षा एक सो चालीसमा अंस होता है जो मुद्रा 160 अंस के बराबर होती है उसको निकर सीर्थ कहा जाता है वह 14 मुद्रा मुल्य की होती है तथा 180 भाग अथवा 190 भाग अंस परमित मुक्ता को खूप्य नाम से अभिहित किया गया है उसका मुल्य क्रमसह ग्यारह नौ मुद्रा होता है जिसुद्धात्मा के लिए मुक्ताओं को अन्न पात्र अर्थात अन्न रखने वाले मटके में भरे वे जंबीर रस में डाल कर पकाना चाहे तथ पश्चाद उसकी मूल आकरतियों को घुष करे चिक्कन एवं समुज्वल आकार प्रदान करें उन में यतासिक रचेद भी कर देना चाहे सर्व प्रथम पूर्ण तया आर्द्रा मिट्टे से लिप्त मत्यों पुठपाक और फिर विडाल पटपाक में मुक्ताओं का पाचन करें उसके बाद उने चिकना और उज्वल बनाने के लिए उनमें से निकाल कर दूद अथ्व जल या सुधार रस में पकाया जाता हैं तदरंतर स्वच्छ वस्त्र से घिस घिस कर उने उज्वल और चमकदार रूप प्रदान किया जाता हैं ऐसा करने से वह मौक्तिक अत्यधिक गुणवान तथा कांत से युक्त हो जाती है महा प्रभाव साले सिध्ध एवं थंतप्त जनों के हित में लगे रहने वाले दयावान आचार्य व्याड ने ऐसा ही कहा है रस विशेश में सोधित वही मुक्ता सरीर का अलंकार होती है जो स्वेट कांच के समान स्वर्ण जटित हो तथा रत्म सास्त्र के अनुसार शुपरिक्षित होने के कारण कस्ट का निवारण करने वाले हो सिम्भल देश के उसल जन ऐसा ही सोधनादिकारे करते हैं यदि किसी मुक्ता के कृत्रिम होने का संदे हो तो उसको लवन मिस्त्रित उष्ण उष्णेह द्रब्वे में एक रात रख कर सूखे वस्त्र में वेश्टित करके यथा योग्य धान्य के साथ उसका मरदन करें ऐसा करने से यदि उसमें विवर्ण भाव नहीं आता है तो उसको स्वाभाविक मुक्ता ही मानना चाहिए यतोक्त प्रमान वाली गुरु श्वेत श्णिक्ध श्वच्छ निर्मल एवं तेज संपन सुन्दर एवं ब्रताकार मुक्ता गुण संपन माने गई है प्रमान में बड़ी बड़ी सुन्दर रश्ण कांति से परिपूर्ण श्वेत शुब्रताकार समान एवं सुक्ष मशिद्र से युक्त जो मुक्ता होती है वहां क्रय न करने वाले व्यक्ति को भी आनन्दित करती है अताहा ऐसी मुक्ता को प्रसस्त मानना चाहिए इस प्रकार यहां इस्पष्ट है कि रत्न सास्त्री परिक्षा बिदी के अनसार जिस मुक्ता में सभी गुणों का उदय हो गया है यदि वहां मुक्ता किसी पुरुष का योग संयोग प्राप्त कर लेती है तो वहां अपने स्वामी को किसी भी प्रकार के एक भी अनर्थों का अर्थात अनर्थोत पादक दोस के संपर्क में नहीं आने देती सरवत हां सरवत्र उसकी रक्षा करती है ऐसा इन मनियों का प्रभाव है इस प्रकार पूर्वा चार व्याड जी महराज ने जन कल्यान के लिए सरवजन हिताय के भावना को ले करके अपने प्रकरव उध्धी के द्वारा इन मनियों का प्रिक्षन किया इनको धार्ण करने का निर्धार्ण किया कि कब और किस को किस काल में किस विधी से किस तरह धार्ण करना चाहे आचारे ब्याडिन के बताए हुए सिध्धानतों के द्वारा यदि इन रतनों को इन मनियों को धार्ण किया जाए तो निश्चत ही जीव, मनुश्य, समस्त सुख को प्राप्त कर सकता है, इसमें संदेह नहीं सात्रवा अध्याय, पराग के विविद लक्षन, एवं उनकी परिक्षा विधी सूथ जी कहते हैं, कि भगवान भासकर जब महा महिमदैत्य राजवलासुर के उस स्रेष्ट रत्नवीज स्वरूप सरीर के रक्त को लेकर स्वच्छ नीडे आकास मार्ग से देव लोग को जा रहे थे, तो उसी समय न्जरंतर देवों पर विजय प्राप्त करने से अहंकार में भरे हुए लंका अधिपदी रावण ने आकर बलात, उनको सत्र के समान आदे मार्ग में ही रोग लिया भैवस सूर ने बलासुर के रत्नवीज रूपी रक्त को लंका देश की एक स्रेष्ट नदी में छोड़ दिया, हेंक दिया जो उस देश की सुन्दर मनियों के कांति में नितंबों की प्रतिच्छाओं से जिल मिलाते हुए अगाद जल में परिपूर्ण तथा सुपारी की व्रक्ष बंक्तियों से आच्छा दित अपने दोनों तटों से सुसोवित हो रही है गंगा के समान पवित्र एवं उत्तम फलों को प्रदान करने में समक्ष उस नदी का नाम रावन गंगा प्रसिद्ध हो गया बलासुर के रत्न वीज रूपी रक्त के गिरने से उस नदी के तट पर उसी समय में रात्र में रत्न रासियां स्वयम आकर एकत्प्र होने लगी अत एव नदी का अंतह भाग एवं बाह भाग सेक्णों स्वरण वरणों के समान अपने प्रभा को विखेरने में समर्त रत्नों से प्रवतिभासित होने लगा उस रावन गंगा के दोनों तट सदैव रत्नों की उज्वल प्रभा से सुशोवित रहते हैं उनके जल में उत्पन पद्मराग नामक रत्न सोगंदिक साफ माला विखसित होने वाला श्वेत माला कुरुविंदज रत्न विशेश तथा इसपटिक रत्नों के प्रदान गुणों को धार्न करते हैं उनका स्वरूप बंधुक पुस्प गुण्जा फल बीर बहोटी कीट तथा जबाकुशुम और अश्टक के बरणों की कांत से शुशोवित रहता हैं कुछ पद्मराग दाडिम बीज की आवा से संपन तथा कुछ किन्सुक पुस्प के समान रक्त बरण की कांत से युक्त रहते हैं सुन्दर रक्त कमन नीलोध पल कुंकुम और लाक्षा रस के समान रंग वाले भी पद्मराग होते हैं गहरा बरण होने पर भी उन पद्मरागों में इस फ्रित सोबा संपन कांतियां सुन्दर आभा को फैलाती रहती हैं इस फटिक से उद्भूत पद्मराग सुर्य की किर्णों से संप्रक्त होकर अपने रश्मियों के द्वारा दूर रहते हुए भी पार्षो भाल को अनुरंजित करते हैं कुछ रत्न कुसुम्भ बरण एवं देल बरण की मिस्त्रित आभा से संपन रहते हैं तो कुछ रत्न का बरण नए व्यक्षित कमल के सद्रश शोभा को धार्ण करता हैं कुछ रत्न भल्लंतक तथा कंटकारे पुस्त्प के समान कांती प्राप्त करने वाले हैं और कुछ रत्न हिंगुल अर्थात हिंग व्रक्ष के पुस्पों के सोभा से सुषोवित रहते हैं। कधिपई रत्नों का वर्ण चकुर, कुम्स्प्लूक्ल तथा सारश पक्षियों के नेत्रों के समान होता हैं। कुछ रत्न कुमद पुस्प के सदर्श होते हैं। प्राईह गुन प्रभाव सार्डिक काठन्य एवं गुरुत्य में इस पटिको ढ़ुत पद्मराग मनियां समान होती हैं सौगण्दिक मनियों से प्रादुर भूत पद्मराग मनिय का वर्ण नेली और लाल कमल की समान होता है कुरुविंदक से उत्पन पद्मराग मनियों में वैसी आभा नहीं होती जैसी आभा इस पठिक से उद्भूत पद्मराग मनियों में रहती है अधिकांस मनियों में प्रभा अंतर नहित होती है फिर भी वे अपनी समस्त पुंजी भूत रस्म प्रभावों से लोगों पर अपना अत्यधिक प्रभाव डालती हैं। उस रावन गंगा में जो भी कुरुविंदक रत्न पाई जाते हैं वे सभी सखन रख तथा इस्पटिक प्रभावाले होते हैं। उन रत्नों के बलन समानता को प्राप्त करने वाले अन्या रत्न आंब्राधिक किसी दूसरे देश में दुरलब है। उन अस्थान में जो भी कुरुविंदक रत्न प्राप्त होते हैं। उनका मुल्य उस रावन गंगा नदी से प्राप्त रत्नों की अपेक्चा भौत ही कम होता है। उसी प्रिकार यहां पर उत्पन स्पटिक मनियों से प्रादुर भूत पत्मराग की समानता में तुम्रु देश से प्राप्त होने वाली मनियों का भी मुल्य कम ही माना गया है। वरणादिक्य गुरुता श्निकधा समता निर्मलता पारदर्सुता तीज सुता एबं महता स्रेष्ट मनियों का गुण है जिन मनियों में करक आठ छिद्र मल प्रवाहीनता पुरुष्टता तथा वरणहीनता होती है वे सभी द्वारिक जाती ये गुणों के रहने पर प्रस प्रस्त नहीं माने जाती है यदि अज्यान तावस कोई मनुस्य ऐसी दोस्युक्त मनियों को धार्न कर लेता है तो उनके कुप्रभाव से उत्पन शोक चिंता रोग मृत्य तथा धन धानादि नास उसको घेर लेते हैं पूर्व कर रित कथित स्रेष्ट मनियों के तुलना में अत्यधिक संदर संपन एवं उनके प्रति रूप इष्टने होने पर भी पांच जातियों के मनियों को विजातिय माना गया है जिनका प्रेक्ष्ण विद्वान पुरुष को प्रयत्न पूर्वक्त करना चाहे कलस पूरुष उम्भल तुम्बरु मनि मुक्ता पानि और स्रेपूर्णक से उत्पन पद्मराग का रावन गंगा से प्राप्त सुवप्रद पद्मराग मनियों से साद्रिष्ट होने पर भी वे विजातिय ही माने जाती हैं तुसका सद्रिष होने से कलस पूर अल्पतामरख बरन तुम्बरुदेश कृष्ण बरन के रहने से सिंभ नेलवर्ण के होने से मुक्त तथा कांत वहीन होने से स्रेपूर्ण के मनियों में रावन गंगा के मनियों की अपेक्छा विजातिय रूप होने से ही भेद इस्पष्ट होता हैं जो पद्मराग तामराग को धार्ण कर तुसके समान मद्य में पूर्णता से युक्त होता है वह इसमें से प्रदिक्द होता है अत्यंत घिसने के कारण कांति भीन हो जाता है मस्तक संगर्षन अत्वा हातों की अंगलियों की इसपर्थ से जिसके पार्ष भाग काले हो जाते हैं हाथ में लेकर बार बार उपर की ओर उचालने पर जो मने प्रतेक बार एक ही वर्ण को धार्न करती है वह सभी गुणों से युक्त होती है समान प्रमान समान जाती अत्वा गुरुत्प धर्म से दो वस्तों में तुलना होती है अतहां विशेश रतनाकार से प्राप्त रतनों की स्वजाती का निर्धारन गुरुत्व और गुण धर्म की अनसार विद्वान व्यक्ति को करना चाहे यद उसमें संदे उत्पन हो जाए तो उसको साण पर चड़ा कर खरादना चाहे बज्ज्रिया कुरुविंदक रत्न को छोड़कर अन्य किसी भी रत्न के द्वारा पध की मनियां विजाती नहीं होती उनका वरन समान होता है फिर भी उनके प्रतक करन के लिए उनमें विभिन भेद बताए गए हैं गुण युक्त मनियों के साथ गुण रहित मनियों को धारन नहीं करना चाहे बिद्वान पुरुस को कौस्तुमन के साथ विजाती मनि को धारन क्योंकि अनेक गुणों से संपन मणियों को एक ही विजाती मणी नश्ट करने में समर्थ होती है सत्रों के बीच निवास करने तथा प्रमाद वृत्ति में आसक्त होने पर भी विशुत्त महान गुण संपन पदमराग मणी स्वामी होने से किसी भी व्यक्त को आपदाई इस पर्ष तक नहीं कर सकती जो गुण से परिपूर्ण तेजस्वी सुन्दर बर्णवाले पदमराग मणी को धार्न करता है उसके समीब में उपस्तित होकर दोस संसर्ग जनेत उपद्रब कोई कष्ट नहीं देते जिस प्रकार तंडुल परिमान के अनुसार हीरे का मुल्य निर्धारत होता है उसे प्रकार महागुण संपन पदमराग मणे के मुल्य का भी निर्धारन किया गया है जिसका निर्धारन उडद के परिमान का आगलन करके करना चाहिए जो मनी या रत्न उत्तम बर्ण एवं स्रेष्ट कांत से संपन रहते हैं उन्ही को प्रसस्त माना गया है उन्ही को प्रसस्त माना जाता है स्रेष्ट माना जाता है यदि उनमें तनिक भी दोस कारण भरष्टता आ जाती है तो उनका मुल्य घट जाता है, उनका प्रभाव घट जाता है, इसलिए उनका मुल्य भी कम हो जाता है तो विवे की नीर छीर विवे की व्यक्ति को चाहिए कि इस प्रकार मनियों का संसोधन करके, सुध्धि करन करके और शुब मुहुर्त में उसको धारन करें इकत्रवा अध्याय मर्गत मने का लक्षण तथा उसकी परिक्षा विधी सूजी ने कहा कि नागराज बासु की उसे असुरपति बलासुर के पित्त को लेकर अत्यन्त वेग से मानो आकास मार्ग को दो भागों में विवक्त करते हुए देव लोग को जा रहे थे उस समय वे अपने ही सिर पर अवस्तित मन को मन की प्रभासे देदिप्य होने के कारण आकास रूपी समुद्र पर बने हुए एक अधुतिय रजत सेत्य के समान सुसोवित हो रहे थे उसी समय अपने पंक निपात से प्रथिवी एवं आकास को आतंकित करते हुए पक्षिराज गरुड ने सर्पदेव बाश्तिकी पर प्रहार करने का प्रयत्न किया भयभीत बासुकी ने सहसा उस रत्न वीज को पित को मदुर शुष्वाद जल से परिपूर्ण सरिता एवं ब्रक्षों से सुसोवित तथा पूस्पों की नब कलिकाओं की सांद्र गंद से सुबासित तुरुक देश्म की एक स्रेष्ट मानिक्यों से परिपूर्ण परवत की उपत्यका में छोड़ दिया वहाँ पित उस परवत से निकलने वाले जल प्रताप के समान ही था अतहा उसी की जलधारा के साथ भैता हुआ वहाँ पित भगवती महालक्ष्मी के समेप में उपस्थित उनके स्रेष्ट भवन अर्थात समुद्र को प्राप्त करके उसके तट बरती भूमी के समेप मरकत मनियों का खजाना बन गया फणे राज भासुकी ने जिस प्रकार उस पित का प्रित्याग किया था उसी समय गर्णने गिरते हुए उस पित का कुछ अंज ग्रहन कर लिया जिससे वे मूर्चित हो गए और शहसा उनोंने अपने दोनों नासा चिद्रों से उस पित को बाहर कर लिया उस अस्थान प्रप्राप्त होने वाले मरकत मनिया कोमल सुकल पक्षि के कंट सरे पुष्प खद्योत के प्रष्ट प्रदेश हरित त्रणचेत्र बैसाल कलहार पुष्प की नई निकली हुई घास सर्प भक्षनी मयूरी तथा हरित पत्र की कांत से सुसोवित होकर लोगो को कल्यान देने वाले होती हैं वहां पर नाग पक्षि गरुड के द्वारा पान किया गया जो दैत्याधिपति बलासुर का पित्त गिरा था वहां स्थान मरकत मनियों का आकार अर्थाद खजाना बन गया यह देश सामान जनों के लिए दुरलब और गुण युक्त हो गया उस मरकत मनिय के देश में जो कुछ भी उत्पन होता है वह श्रव विस ब्यादियों को सांत करने वाला तथा कल्यान प्रद होता है सबी मंत्रों एवं औसदियों से जिस नाग के महाविस्ग के उप्चार में सपलता नहीं प्राप्त हो सकती उस प्रभाव को वहाँ पर उत्पन बस्तु से सांत किया जा सकता है वहाँ जो मरकत मनियां उत्पन होती है वह अन्यान्य देशों की मनियों से उत्पन कही गई है जो मनि अत्यंत हरित बर्ण वाली कोमल कांति वाली जटिल मद्य भाग में शुवर्ण चूर्ण से परिपूर्ण सी दिखाई देती है जो अपने स्थान विशेश के गुणों से समनवित समान कांति वाली उत्तम दथा सूर्ण की किरणों के इस पर्ष से अपने प्रभा के द्वारा सबे स्थानों को आलोकित करती है हरित भाव को छोड़ कर जिसके मद्य भाग में एक सुझ समुज्वल कांति विद्यमान रह करती है तथा जो देखने मात्र से ही लोगों को अत्यदिक आलादित करने में समर्थ होती है वहां मरकत मने भहुत गुणवतिव माने जाती है ऐसा रत्न विद्या विशारत विद्वान जनों का विचार है वर्ण की अत्यदिक व्यापकता के कारण जिस मरकत मने के अंतरभाग के इंद्रमल स्वच्च किरने परिधान के रूप में परिलक्षित होती है जिसकी उज्वल कांति घने भूत इश्निक देविसुद्ध कोमल मयुरकंड की आभा के समान सोभा को प्राप्त करती है तथा अपने बर्ण के उज्वल कांति की सांद्रता से एकाकार होकर सोभित रहती है ऐसी मरकत मने भी उसे गुण संपन मने की संग्या को प्राप्त करती है जिसका उलेख पहले क्या जा चुका है जो मरकत मनी चित्र बर्ण वाली कठोर मलिन रुप्च कड़े पत्तर के समान एवं खुरुदरी तथा सिला जीत के समान दगद होती है ऐसी मरकत मनी गुण रहत होती है जो मरकत मनी संधी प्रदेश में शुष्क तथा उससे अन्य रत्न का प्रादर बाब होता हो तो कल्यान चाने वाले व्यक्त के लिए वह रत्न धार्न करने अत्वा खरिदने योग्य नहीं होता भल्लीत भल्लालता और पुत्र का वर्ण अत्वा उन दोनों बर्णों का एक ही मनी में संयोग हो तो उसे भी मरकत मनी का विजाती ये लक्षन ही समझना चाहे चौम वस्तर के द्वारा मार्जन करने पर पुत्र का लक्षन वाली मरकत मनी अपने कांति का प्रित्याग कर देती है जिस प्रकार कांच में लगता होती है उसी प्रकार उसकी लगता के द्वारा ही उसमें अवस्तित विजाती भावना को पहचानना चाहे अनेक प्रकार के रूप या गुण अत्व बर्ण के द्वारा मरकत मने का अनुगवन करने वाले मनिया भल्लात की की सब्द भन से विप्रीत बर्ण को प्राप्त हो जाती है जो हीरे मोते बिजाती होते हैं यदि वे किसी रतनोशदी विशेश के लेप्य बदार्त से रहिते हैं तो उनके बरणों की प्रभा उर्दव गामनी होती हैं रिजुता के कारण किनी मनियों में उर्द गामनी प्रभा दीख सकती है किन्त त्रियक द्रिष्टी से उनका अवलोकन करने में से वह प्रभा सिख्र ही नश्ट हो जाती हैं श्नान आजमन जप तथा रक्षा मंत्र की क्रिया विदी में गोश वण का दान देते हुए और अन्यान्य प्रकार की साधना करते समें देव पित्र अतिती तथा गुर की पूजा के समें विस से उत्पन विभित दोसों से पीडित होने पर संग्राम में विच्रन करते हुए दोसों से हीन और बुणों से युक्त होने के शूत्र में फिरो ये उस मरकत को विद्वानों के द्वारा धार्न किया जाना चाहे। सामान नतहा पद्मराग मनि का तौल के अनुसार जो मुल्य होता है उस मुल्य की अपेक्चा सर्वगुन शंपन मरकत मनि का मुल्य अधिक होता है जिस प्रकार दोस रहने पर पद्मराग मनियों का मुल्य न्यून हो जाता है उसी प्रकार दोस संपन होने पर मरकत मनियों के मुल्य में अत्यधिक न्यूनता आ जाती हैं बात्रवा अध्याय इंद्र नील मनिका लक्षण तथा उसकी परिक्षा विधी सूजी महराज ने कहा कि जिस अस्थान पर सिंगर देशी रत्न मनियां अपना करपलव के अगरभाग से नवीन लवली कुशुम तथा प्रवाल का चयन कर रही थी वहाँ पर बलासुर के विखषित कमल सद्रश सोबा संपन दोनों नेत्र आकर गिर पड़े समुद्र की वहां कच्छार भूमी रत्न के समान चमकने वाले नेत्रों की प्रभात तरंगों से शुशोवित होकर एक विसाल छेत्र में फैली है वहीं पर विकषित केत की नामक पुस्वों के बनों की शुखा फैलाने में प्रतिक्छन लगी रहने वाली इंद्र नील मनियों की एक भूमी है उस बनस्थली पर अवस्तित परवत की जो करने का भूमी है उसमें प्रादर भूद होने वाली वे मरकत मनिया नील कमल सद्रस कृष्ण एवं हलधर वल राम के द्वारा धार्न की जाने वाले पीत और नील वर्णों की आभासे संपन्न है काले भ्रमर के समान हैं सारंग धनुस से ससोवित सकंद प्रदेस वाले भगवान विष्ण की कांत से युक्त हैं तथा भगवान सिव के कंट के समान और नवीन कसाय पुष्पों के समान आभावाली हैं उन मनियों में कोई स्वच्चत तरंगायत जल के समान, कोई मयूर के समान, कोई नेली रस के समान, कोई जल बुद्बुद के समान और कोई मनि समस्त मदमस्त कोकिल पक्षी के कंट की प्रभा से आभासित रहती हैं उन सभी मनियों में एक प्रकार की ही निर्मलता तथा प्रभा सक्ति की भास्वरता विद्यमान रहती हैं उस प्रवत के रत्न गर्व से प्राप्त होने वाली मनियों में इंद्र निर्मने नाम के रत्न अत्यधिक गुण साली होते हैं जिर मणियों में मिट्टी पत्थर छिद्र और करकराहट की ध्वनित था नील गगन पर आच्छादित सगन मेग च्छाया की आफा रहती है वे बरण दोस से दूसित माने जाती है क्युंत वहाँ पर वे ही इंद्र नील मनिया अत्यधिक पुत्पन होती हैं जिनकी प्रसंसा रत्न सास्त्र के सुविग्य जनों के द्वारा हुई है धार्ण करने योग्या पद्मराग मनियों में जो गुण दिखाए देते हैं मनुस्या इंद्र नील मनिय को धार्ण करके उसमें उन सभी गुणों को प्राप्त कर सकता है इंद्र नील मनिय बैदूरी मनिय की प्रक्षा पताते हुए कहते हैं कि जिन मनियों में मिट्टी पत्थर चिद्र और करकराहट की ध्वन्य तथा नील गगन पर आच्छादित सगन मेगत छाया की आभा रहती है वे बर्ण दोस्त से दूसित मानी जाती हैं किन्त वहाँ पर वे ही इंद्र नील मनिय अत्यदिक उत्पन होती हैं जिनकी प्रसंसा रत्न सास्त्र के सुविग्य जनों के द्वारा की जाती है धारन करने योग्य पद्मराग मनी में जो गुण दिखाई देते हैं मनुस्य इंद्र नील मने को धारन करके उसमें उन सभी गुणों को प्राप्ट कर सकता है जिस पद्मराग मनियों के तीन जातियां हैं उसे प्रकार सामान्य रूप से इंद्र नील मनी में भी तीन जातियां देखी जाती हैं जिन उपायों के द्वारा पद्मराग मनी परिक्षन किया जाता है उनी उपायों से इंद्र नील मने का भी परिक्षण किया जाता है। आदि कोई ऐसा करता है तो अगन की सम्यक्त मात्रा के परिज्ञान से रहित प्रदाह में जलने के कारण उत्पन दोसों से प्रदूशित वह मनी ऐसा कृत्त करने वाले करता एवं कार यता दोनों के लिए अनिष्ट कारे होती है। आत येव इन उक्त सवे मनियों के गुरुत एवं काठन धर्म की अवस्य परिक्षा कर लेनी चाहे। जिस प्रकार कोई इंद्र नीर मने तामर वर्ण को धार्ण कर लेती है। उसे प्रकार तामर वर्ण वाले करवीर तथा पुदपल नामक दोनों मनियों की भी रक्षा करनी चाहे। जिस इंद्र नीर मने के मध्य इंद्रा युद की प्रभा अविभासित होती रहती है। उस इंद्र नीर मने को प्रतिवी पर अत्यधिक दुरुलव एवं अत्यधिक मुल्या वाली कहना चाहे। सोगुना अधिक प्रिमान वाले दूद में रखने पर भी जिसकी साथ ब्रभर्ण की कांत से वह दूद श्वयम नील वर्ण का हो जाता है। उसे को महा नील मने कहते हैं। जिस प्रकार मासाध से की गई तौल के द्वारा महागुनसाली पद्मराग मने का मुल्य निरधारित किया जाता है। उसे प्रकार सुबर्ण प्रिमान के तौल से महागुनसाली इंद्र नील मने का मुल्य निरधारित होता है। अब मैं ब्रह्मा के द्वारा बताये हुई तथा वयाश्ञी द्वारा कही हुई बैदूरिय पुस्पराग करकेतन तथा पुस्प मनियों की परिक्षा विधिको पृतक पृतक कहता हुनौ कल्क पांतर छुब्द अगाद समुद्र की जल्राश की गंभीर महानाद की जमान दिथपुत्र बलासुर के नाद से विभिन बर्णों वाली अत्यंत सौंदर्य संपन बैदुरी मनियों का बीज उत्पन हुआ था उत्तुंग सिखरों वाले विदूर नामक परबत के सन्यकट इस्तित काम भूती सीमा से मिले हुए छेत्र में उस बैदुरी बीज का अवधान होने से एक रत्न गर्भ की उत्पत्य हुई है बलासुर के नाद से उत्पन यह रत्नाकार महागुण संपन तथा तीनों लोगों का स्रेष्ट तम आवुशन सुरूप है उस रत्नकार में दैत्यराज के महानाध का अनुप्तरण करने वाले बर्षा कालिंग स्रेष्ट मेकों की आभावाले बड़े ही सुन्दर विचित्र प्रकार के मनिया उत्पन होती है जिन से प्रभा के इस फुलिंग समुह निकलता रहता है प्रतिवी परें पद्मराग मनियों के जो बर्ण है उन सभी बर्णों के सोभा का अनुगमन बैदुर्य मनि करती है उन मनियों में जो मनि मयूर कंट के सद्रस अथवा वंसपत्र के समान बर्णवाली होती है उसको स्रेष्ट माना गया है जिन मनियों का बरन चसक नामक पक्षी के सदर्श होता है उन बैदुरी मनियों को मनि सास्त्र वेत्ताओं ने प्रसस्त नहीं कहा गण युक्त बैदूर्य मने अपने स्वामी को परमसो भाग्य से संपन बनाती है और दोस युक्त मने अपने स्वामी को दोसों से संयुक्त कर देती है अत ये प्रयत्न पूर्वक परिक्षा करने चाहे बैदूरीय मणी के अत्रिक्त गिरिकांच, शिष्पाल कांच तथा स्पटिक ये चार बिजातिय मणी हैं जो बैदूरीय के समान भी ही आभा पहलाती है किन्तू लेखन के सामर्थ से रहित होने के कारण कांच गुरुत्वभाव से हीन होने के कारण सिसपाल कांति युक्त होने से गिरिकांच एबां अपने समज्वल बर्ण के कारण स्पटिक मनी से इन मनी में भेद होता है महागुण संपन इंद्र नील मनी का शुबर्ण असी रत्ती मात्रा परिमान के अनुसार जो मुल्य निर्धारित किया गया है वही मुल्य दो पल भार युक्त बैदूरी मनी का कहा गया है एक विजातिय मनी में भी सभी बर्ण समान होते हैं जो बर्ण मनियों में पाये जाते हैं फिर भी उनमें महान भेद माना गया है विद्वान पुरुष को चाहे कि वे विशेश भेदक तत्तो पर विचार करें इसने लगता और मृदता के द्वारा सजातिय और विजातिय मनीयों के चिंपनों का भेद सार्व जन्नी है मने सोधन में कुसल या अकुसल जनों के द्वारा प्रयुक्त उचित एवं अनुचित उपायों के कारण ही विविन प्रकार के मनियों में उत्पन हुए गुण दोस के अनुसार उनके मुल्य के निवन आधिकता हो जाती है मनि बंधक अर्थात मनि बेता के द्वारा भली प्रकार से शोधित मनिया यदि दोस रहत होती हैं तो उनका सामान्य मुल्य की अपिक्छ च्छ गुना आधिक मुल्य होता है समुद्र के तीर की सन्निदी में इस्तित प्रकार आकार से प्राप्त हुई मणियों का जो मुल्य होता है प्रतिवी पर सरवत्र मणियों का वही मुल्य नहीं रहता है मनुने सोलह मासे का एक शुवर्न भार बताया उसका सात्वा हिसा संग्या रूप प्राप्त करता है चार मासे का एक शान और पांच क्रिष्ण कला का एक मासा और एक पल का दस भाग धारन कहलाता है इस प्रकार रतन के मुल्य निष्टे के लिए यहां मनि विधी कही गई है चोत्रमा अध्याईव पुस्प राग मनि की प्रिक्षा विधी सूजी महराज कहते हैं रिशियों देव सत्त्र वलाशुर के सरेर की त्वचा हिमालय परवत पर गिरी थी जिन से महागुन संपन पुस्प राग मनियों का प्रादरुबाव हुआ था जो पासान पूर्ण पीद एवब पान प्रगबर्ण की सुन्दर आवा से समनवित रहता है उसका नाम पध्मराग है यदि वहाँ लोहित और फीत वर्ण की आवा से युक्त है तो उसको को टंकक नाम से जानना चाहिए जो पासान पूर्ण लोहित एवं सामान निदफ बीत बर्ण से संयुक्त होता है उसे कासाय मनी कहते हैं जिस पत्थर का बर्ण पूर्ण रूप से नीला होता है वहाँ शुक्ल बर्ण संपन्त ताश्निक्द होता है वहाँ सोमालक गुण युक्त मनी है जो पत्सर अत्यंत लोहित वर्ण का होता है उसको पत्मराग कहते हैं जो पूर्ण नील वर्ण की सुन्दर आवा से संपन रहता है उसे इंद्र नील मनी कहते हैं मनी सास्त्र बेताओं ने वैदूरी मनी के समान ही पुस्पराग मनी का मुल्य स्विकार किया इसको धार्ण करने से वही फलप्राप्त होता है जो बैदूरे मने के धार्ण से होते हैं नारियों के द्वारा धार्ण के जाने पर यह मने उन्हें पुत्र प्रदान करती है पिचेत्रमा अध्याय करके तन मने की प्रिक्षा विधी सूजी ने कहा रिशियों पवन देव ने रत्न वेज रूप उस दैप्तराज वलास्वर के नखों को प्रसनता पूर्बक देखकर लेकर कमल बन प्रांत में विखेर दिया वाय द्वारा विधीर्ण नक प्रतवी पर करकेतन नामक पूज तम मने का नाम जन्म हुआ उसका बरन रक्त चंद्र एवं मज सद्रिश सामर पीत अगनिवत प्रज्वलित समज्वल नेल तता स्वेत होता है रत्न व्याधी आदी दोसों के कारण वहां कठोर एवं विभिन बरनों में भी प्राप्त होता है जो करकेतन मनिया अश्पनिक्द स्वच समगर समराग अनुरंजित पीत गुरुत धर्म से संयुक्त एवं विशित्र आवा से व्याप्त तथा संताफ बरन और व्याधी आदी दोसों से रहत होती है उन्हें विसुद्ध या परमपवित्र माना जाता है स्वर्णपात्र में समपुठित कर जब उन मनियों को अगन में सोधित किया जाता है तो वे अत्यधिक देदी प्यमान को उड़ती है ऐसे विसुद्ध करकेतन मनी रोग का नाज करने वाली कल की दोसों को नश्ट करने वाली कुल की व्रिद्ध करने वाली तथा सुख प्रदान करने वाली होती है जो मनुस्य अपने सरीर को अलंकरत करने के लिए इस प्रकार के भहुत से गुणों वाले करकेतन नामक मनिको धारन करते हैं वे पूजित परचुर डन से परिपूर्ण तथा अनेक बंद बांदमों से संपन होते हैं और नित्य उज्वल कीर्द से संपन तथा प्रसन रहते हैं अन्य दोसित करकेतन मनिको धारन करने वाले विक्रत व्याकुल नेली कांती वाले मलेन दुती वाले इसनेह रहत कलोशित तथा दिरूप बान हो जाते हैं वे तेज दिप्तिकुल फुष्ट आद से विहिन होकर दोसित करकेतन के सदर्ष सरीर को धारन करते हैं चात प्रवां अध्याय भीश्मक मनी के परिक्षा विधी सूजी ने कहां कि उस देव सत्रो बलासुर का वीर हिमाले प्रवत के उत्तरी प्रांत में गिरां अता वहादेश उत्तम भीश्मक मनियों का रत्मना गार्वनां वहाँ से प्राप्त होने वाले भीश्मक मनियां संख एवं पद्म के समान समुझवल मध्यान कालिन सूरे की प्रवा के समान सुभा वाले तथा बज्र के समान तरण होती हैं जो मनुष्य अपने कंटादिक अंगों में स्वर्ण सूत्र में गुती हुई विशुद्ध भीश्मक मनियों को धार्ण करता है वासदा सुख समर्दि प्रदान करने वाले संपदाओं को प्राप्त करता हैं बनों में भी ऐसी मनी से सुसोवित मनोश्यों को देखकर समीप आये हुए द्वीप भीडिये सरव हाती सिम्ब और व्याग्राद हिंसक वन्य प्रानी ततकाल भाग जाते हैं उस मनी को धार्न करने से किसी भी प्रकार का भय नहीं रहता लोग भीश्मक मनी के स्वामी का उपहास नहीं कर पाते हैं भीश्मक मनी से संयुक्त अंगूटी को धार्न करने के जो व्यक्ति अपने पितरों का तरपन करता है उसके पितरों को भौध वर्सों तक के लिए संत्रिप्ति प्रदाप्त हो सकती है इस रत्न के प्रभाव से सर्प आखू विच्छु आदे अंडज जीवों के विश्वयम सांत हो जाते हैं जल अगनिसत्र और चोरों के भैंकर भै भी उपत्रव नश्ट हो जाते हैं सहेवाल एवं एग की आवासे युक्त कठोर फीत प्रभावाली मलिन दुति और विक्रत वर्ण वाली वीश्मक मनी का विद्वान व्यक्त को दूर से ही प्रित्या कर देना चाहिए पंडितों को देश काल के प्रिज्ञान के अंसार इन मनियों के मुल्यों का निरधारन करना चाहिए क्योंकि दूर देश में उत्पन हुई मनियों का मुल्य अधिक तथा निकट देश में उत्पन हुई मनियों का मुल्य उनकी अपेक्षा कुछ कम होता है सतत्त्रुमा अध्याय, पुलक मन के लक्षन तथा उसकी परिक्षा विधी सूद्जी ने कहा कि वायुदेव ने दानव राज बलासुर के नकसे लेकर भुजा प्रियंत गतिमान रत्मई प्रकास की विधीवत पूजा करके उसको स्रेष्ट परवतों लदियों तथा उत्तर देश के अन्य प्रसिद्ध स्थानों में इस्थापित किया था अत्येव दासारन वाक्दर मेकल कलिंक आधि देशों में उस प्रकार रूपी बीज से उत्पन पुलक मनिया उन्जा फल अंजन छोद्र और कमल नाल के समान तथा गंधर्व एवं अगन देश में उत्पन हुई मनिया केले के समान कान्ति वाले होती हैं इरन सभी पुलक मनियों को प्रसस्त माना गया है कुछ पुलक मनियों की भंगिमा संखपत्र भ्रमर तथा सूरे के समान बिचित्र होती हैं ऐसे परम पवित्र मनियों को सूत्रों में गूंत कर धार्ण करने से सब प्रकार का कल्यान होता है क्योंकि वे पुलक मनियां मांगलिक एवं धनधान्यादिक अहस्वर की अविविद्ध करने वाले होती हैं कववा, घोड़ा, गधा, सियार, भेडियां तथा भेंकर रूप धारन करने वाले और मांस रुद्राद से सनलिप्त मुख वाले गृद्रों के सवान बरन वाले जो पुलक मनियां होती हैं वे अम्रित दायक होती हैं विद्वान व्यक्ति को उनका प्रित्याग कर देना चाहे स्रेष्ट एक पल प्रमान वाले पुलक मनिय का मुल्य पांच सो मुद्वरा कहा गया है रुद्राक्ष रत्न परिक्षा सूधी ने कहा अगनिदेव दानव राज के अवेष्ट रूप को ग्रहन कर कुछ अंस नर्वदा नदी के प्रांत भाग में तथा कुछ अंस उनके देश के निमन भू भागों में फेंग दिया गया था अताह उन अस्थानों पर इंद्र गोप तथा शुक पक्षी के मुख की भांत बरनवाले एवं प्रकट पीलू फल के समान बरनवाले रुद्राक्ष मनिया प्राप्त होती है इसके अत्रक्त भी यहां पर नाना प्रकार के मनिया प्राप्त होती है इनका आकार एक समान होता है जो मनि मत्यभाग में चंद्र के सत्र स्पान्व गुरू तथा अत्यंत विसुद्ध बरनवाले होती है तुलना में वहा इंद्र निर्मणी के समान होती है ऐसे अईश्वर धनधान एवं भृत्याद की अवे व्रिद्ध करने वाली माना गया है इस मणी का पाक क्रिया से सोधन होने पर देव बज्र के समान बरन होता है इस फटिक मणी की प्रिक्षा सूध जी ने कहा कि हालधारी वल्गराम जी ने उस दै अतहा उन अस्थानों पर आकास के समान द्रिमल तैल इस पटिक नामक मने उत्पन हुई, यहां मने म्रडाल एबं संक के सत्रश धवल होती है, किन्त कुछ मनियां उक्त बरण के अत्रिक्त अन्य बरणों को भी धार्न करती हैं, रत्नों में उस मनी के समान अन्य कोई नहीं है, जो पाप बिनाश करने में उसके बराबर छमता रखते हैं, सिल्पकार के द्वारा संसकारित होने पर ही इस पटिक के मूल्य का कुछ आकलन किया जा सकता है, अस्यवा अध्याय, विद्रुमन की प्रिक्षा, पुनासूजी ने कहा हे सोनक जी, सेश नाग ने उस बलासुर क अंत्रभाग को प्रहन कर केरल आदे देशों में छोड़ दिया था, अत येव उन अस्थानों पर महागुन संपन विद्रुमनियों का जर्म हुआ, उन विद्रुमनियों में जो खरगोश के रक्त के समान लोहित होती हैं, अत्वा गुंजा फल या जपा पुस्वी की आभ को धार्ण करती हैं, उन्हें स्रिष्ट माना गया है, नील देश देवक तथा रोमक नामक अस्थान इन मनियों की जन्म भूमी है, उनमें उत्पत्य हुई विद्रुमनियों अत्यन्त लाल वर्ण की होती है, अन्य अस्थानों से प्राप्त हुने वाली मनिया प्रसस्त नह लाल वर्णों की होती है, वह निश्चत ही इस संसार में मनुष्य को धन धान्य संपन बनाने वाली तथा उसके विशादिक दुखों को दूर करने वाली होती है, गंगा आदे विवित तीर्थों की महिमा, सूज जी माराज ने कहा है रिशियों, अब मैं समस्त तीर्थों क बनन करोंगा, जितने भी तीर्थ हैं उनमें गंगा सरवत्तम तीर्थ है, यद्य पी गंगा सरवत्र सुलभ है किन तो हर द्वार प्रियाग एवं गंगा सागर के संगम इन तीन अस्थानों में वहा प्रम दुरलब है कि सरवत्र सुलभा गंगा त्रसु अस्थाने सुदुर लभा कि गंगा अद्वार प्रियागेच गंगा सागर संगमे प्रियाग परमस्रेष्ट तीर्थ है जो मरने वालों को मुक्ति और भुक्ति दोनों प्रदान करता है इस महा तीर्थ में स्ञान करके जो अपने पितरों के लिए पिंड़ादान करते हैं वे अपने समस्त पापों का विनास करे सभी अविष्टों की सिद्धि प्राप्त करते हैं वाराण सी परमतीर्थ है इस तीर्थ में भगवान विष्टनाथ और केशव शदयव निवास करते हैं कुरुछेत्र भी भूद बड़ा तीर्थ है इस तीर्थ में दानादि करने से यह भूग और मोक्च दोनों को ही देने वाला है प्रभास छेत्र स्रेष्ट है जहां पर भगवान सोमनात वराजमान रहते हैं द्वारिका सुन्दर नगरी है यह भुक्ति मुक्ति दोनों को प्रदान करने वाली है पूरुब द्शा में अवस्तित सरश्ट प्रणे दायनी तीर्थ है इसी प्रकार सब्त सारश्ट पर्म तीर्थ है केदार तीर्थ समस्त पापों का अभिनासक है संबल ग्राम उत्तम तीर्थ है वद्र कास्त्रम भगवान नर्ण नारायन का महा तीर्थ है जो मुक्ति प्रदायक है स्वेत द्वीप माया पुरी जिसको हरिद्वार कहा जाता है वह नेमी सारण पुसकर अयुद्या चित्र कूड गोमती वेनायक रामगीरी आस्त्रम कांची पुरी तुंग भद्रा स्रेशैल सेत बंधु राम इश्वर कार्त के भ्रंग तुंग कामधीर्थ अमर कंटक महा काल इश्वर की निवास भूम उज्जयनी श्रीदर हरिकान पुप्जक, पुप्जाम्ब्रक, काल सरफी, कामद, महाकेसी, कावेरी, चंद्रभागा, विपासा, एकामब्र, ब्रहमेश, देवकोटक, रम्य, मत्रापुरी, महानद, शोन, तथा जंबूशर नामक अस्तानों को महा तीर्थ कहा गया हैं। स्रद्धा, स्राध्ध, तप, तशा बिंडदानाद, अक्षे होता है। इसी प्रकार सालग्राम, तशा पासपत्तीर्थ में भी परम्पवित्र तीर्थ कहा गया हैं। जो भक्तों को सब कुछ प्रदान करने वाला हैं। काम रूप महान तीर्थ है, इस अस्थान में कामाख्य देवी सदाब राजमान रहती हैं। पुंडर वर्धन तीर्थ में भगवान, कार्थ के जी प्रतिष्ट तरहते हैं। विरज, स्रेप्रशोत्तम, महेंद्र परवत, कावेरी, गोदावरी, पयोशने, वरदा, विंद्या और नर्वदाभेद, नामक महा तीर्थ समस्त पापों के बिनासक हैं। गोकर्ण महिस्मती, कलिंजर एवं स्रेष्ट सुकल तीर्थ को महा तीर्थ माना गया है। यहां प्रश्णान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती हैं। इस तीर्थ में भगवान सारंग धारी हरी निवास करते हैं। भक्तों को सब कुछ देने वाले विरज तथा स्वरनाक्ष तीर्थ भी उत्तम तीर्थ हैं। नंद तीर्थ मुक्त दायक और कोट तीर्थों का फल प्रदान करने वाला है। गंगा आद तीर्थों की महमा बताते हुए स्रिशूद जी माराज कहते हैं कि ही रिशियों। कोका मुख वराह भांडेर और स्वामे नामक तीर्थ महा तीर्थ के रूप में विख्याद हैं। लोह दंड नामक तीर्थ महा बिश्ण तथा मंदार तीर्थ में भगवान मदसूदन निवास करते हैं। काम रूप महां तीर्थ हैं। इस अस्थान में कामाख्य देवी सदार विराज मान रहती हैं। कुंटर वर्धन तीर्थ में भगवान कार्थ के प्रतिष्ठ रहते हैं। विराज स्रिप्रशोत्तम, महेंद्र प्रवत, कावेरी, गोदावरी, वयोष्ण वरदा, विंद्या और नर्वदा भेद नामक महा तीर्थ समस्त पापों के विनासक हैं। गोकर्ण, माहिस्मती, कलिंजर एवं स्रेष्ट सुकल तीर्थ को महा तीर्थ माना गया हैं। यहां प्रश्णान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती हैं। इस तीर्थ में भगवान सारंग धारी हरी निवास करते हैं। भक्तों को सब कुछ देने वाले विरज तथा स्वरनाक्ष तीर्थ भी उत्तम तीर्थ हैं। नंदी तीर्थ मुक्तिदायक और कोटी तीर्थों का फल प्रदान करने वाला है। नासिक, गोबर्धन, कृष्ण, वेणी, भीमरती, गंडगी, इरावती, विंदुसर, एवं विष्ण पादुक, महापुन्य प्रदायक प्रमतीर्थ हैं। ब्रह्मत ध्यान और इंड्रे निग्रे महान तीर्थ हैं। दम तथा भाव सुध्धी श्रेष्ट तीर्थ हैं। ग्यान रूपी सरोबर और ध्यान रूपी जल में राग द्वेसादी रूप मलका नास करने के लिए ऐसे मानस तीर्थ को मनुष्य श्नान करता हैं। वहाँ परम गति को प्राप्त करता हैं। यहाँ तीर्थ हैं यहाँ तीर्थ नहीं। जो लोग इस प्रकार के भेद ग्यान को रखते हैं। उन्हें लोगों के लिए तीर्थ गमन और उसके उत्तम फल का विदान कया गया है प्यारे। किन्त जो सरवत्र ब्रह्म में हैं ऐसा स्विकार करते हैं। उनके लिए कोई भी अस्तान अतीर्थ नहीं है। उस शादु के लिए सब जगह तीर्थ हैं। यहन सभी में इश्नान दान स्राध्ध। प्रिंडदान आदि करम करने से अक्षे फल प्राप्त होता है। समस्त परवत समस्त नदियां एवं देवतान रिशे मुनित था संतों आदिशे सेवित अस्तान तीर्थ ही है। अरे इदं तीर्थ मिदं नेते कि एनराभेद दरसिनह कि तेसाम विधियते तीर्थ गमनं तत्फलं चयत। कि सरवं ब्रह्मेत योवेते नातीर्थम नस्त्यकस्चन एते सुष्णान दानाने स्राध्धं पिंड मताक्षयं कि सरवान अध्यं सरवसैलां। तेर्थम देवाद सेवितम स्रेरंगपत्तनम भगवान हरिका महान तेर्थ है। तापती एवं स्रेष्ट महा नदी है सब्त गोदावरे एवं कोण गिरिभी महा तेर्थ है। सप्त गोदावरी कोण तीर्थ में महालक्ष्मी जी नदी के रूत में स्वयम विराजमान हैं सह्य परवत पर भगवान देवेश्वर एक वीर तथा महादेवी सुरेश्वरी निवास करती हैं गंगाद्वारे कुशावर्त विंद्य प्रवत नील अगरी और कनखल इन महातीर्थों में जो व्यक्तिष्णान करता है वह पुनहा संसार में जन्म नहीं लेता कि गंगाद्वारे कुशावर्त विंद्य के नील परवते शनात्वा कनखले तीर्थे सभ इन पुनर भवे प्राण में इस प्रकार भगवान स्रीहर से तीर्थों का माहात में सुनकर ब्रह्माने दक्षप्रजापति आदिकेशाद महामुनी व्यास को उनका श्रवन करायां और पुनहा तीर्थों तम एबँ अक्षई फल देने वाले तथा ब्रहम लोग प्रदान करने वाले गया ना माहात्म तथा गया छेत्र के तीर्थों में स्राध्धादी करने का फले ब्रह्मा जी ने कहा ही व्यास जी मैं भुक्ती और मुक्ती प्राप्त कराने वाले परमसारत सुरुक उत्तम गया माहात्म को संख्छेप में कहूंगा आप उसे सुने पूर्व काल में गया नामक परम बीरेवान एक असुर हुआ, उसने सबे प्राणियों को संतप्त करने वाली महान दारुन तपस्या करी, उसकी तपस्या से संतुष्ट देवगण, असंतुष्ट अत्रप्त देवगण, संतप्त देवगण, उसके वद की इच्छा से भगवान स्रीहर की सरण में गए, भगव भगवान शिवजी की पूजा के लिए छीर समुद्र से कमल लाकर गया नामक वहा बलवान असुर, विष्ट माया से मोहित होकर कीकठ देश में सयन करने लगा, और उसी इस्ति में वहा विष्ट की गदा के द्वारा मारा गया, भगवान विष्ट मुक्त देने के लिए पुर्ण छेत्र के रूप में होगा, यहां जो भक्ति यग्या स्राध्य पिंडदान अतवाश्नानादी करेगा, वहा स्वर्ग तथा ब्रह्मलोक में जाएगा, नरक गामी नहीं होगा, पिता महा ब्रह्मा ने गया तीर्थ को स्रेष्ट जान करे, वहां यग्य कराया, और रित्विक रूप में आये हुए ब्रह्मनों की पूजा करे, ब्रह्मा ने वहां सरश्टी अर्थात जल से परिपूर्ण एक विसाल न दी, वापी जला से आदित था, विविद भक्ष भोज्य फल आदि और कामधेनु की सृष्ट करे, तदनंत्र ब्रह्मा ने इन सब साध प्रक्षेत्र में फ्यले हुए उस गया तीर्थ का दान उन ब्रह्मनों को कर दिया। प्रवतमात्र के रूप में ही अवश्थित्रहेगी उनके दवारा मैं भी अपने को पूझीत स्विकार करूंगा ब्रह्मज्यान गयासराद गोसाला में मृत्यों तथा कुरुछेत्र में निवास ये चारों मुक्ति के साधन हैं प्यारे के ब्रह्मज्यानम गयासराद्धम गोग्रेहे मरणं तथा वासह पुन्साम कुरुछेत्रे मुक्तिरेसा चतर विधां हे व्यास जी सभी शमुद्र नदी बापी कूप तड़ागाद जितने भी तीर्थ हैं वे सब इस गया तीर्थ में श्वयमे वश्टनान करने के लिए आते हैं इसमें संदेह नहीं गया में स्राध्य करने से ब्रह्म हत्या सुरापान शुष्वन की चोरी गुरुपत्न गवन और उक्त संसर्ग जन्यत सभी महापातक नश्ट हो जाते हैं कि ब्रह्म हज्या सुरापानम स्तेयम गुरुवंग गनागमह पापम्तत संगजम सरवं गयास्राध्धा द्विनस्यति जिनकी संस्कार रहित दसा में मृत्य हो जाती है अत्व जो मनुस्या पसु तथा चोर द्वारा मारे जाते हैं ये जिनकी मृत्य सरव के काटने से होती हैं वे सभी गयास्राध के पुर्ण से बंधन मुक्त होकर स्वर्ग को चले जाते हैं गया तीर्थ में पितरों के लिए पिंडदान करने से मनुस्य को जो फलप्राप्त होता है सौ करोड बरसों में भी उसका बरणन मेरे द्वारा नहीं किया जा सकता हैं पुना ब्रह्मा जी ने कहा हे वियास जी के कीकट देश में गया पुल्ण साली है राजग्रह बन तथा विसेचारन परम पवित्र है एवं नदियों में पुना पुना नामक नदी स्रेष्ट है गया तीर्थ में कूर्व पश्चम दक्षन तथा उत्तर में मुन्ड प्रिष्ट नामक तीर्थ है जिसका मान भाय कोस विस्तरत कहा गया है गया छेत्र का परिमान पांच कोस और गया सिर का परिमान एक कोस है वहां पर पिंड़ दान करने से पितरों को शास्वत कृप्ति ह हो जाती है कि पंच क्रोसम गया छेत्रम क्रोसमेकं गया सिरह तत्रपिंड प्रदानेन त्रिप्तिर भवति सांस्वति विष्ट्ण परवत से लेकर उत्तर मान सतक का भाग गया सिर का माना गया है गया का सिर माना गया है उसकी फल गुतीर्थ भी कहते हैं उसको यहां पर प पित्र रुण से मुक्त हो जाता है। रतमार्ग तथा रुद्रपद आदमे कालेश्वर भगवान के दारनात का दर्सन करने से मनुष्ट पित्र रुण से मुक्त हो जाता है। वहां पिता महः ब्रह्मा का दर्षन करके वह पाप मुख्त और प्रत्ता महा का दर्षन कर अनामय लोग की प्राप्ति करता है उसी प्रकार क दादर प्रुशोत्तम भगवान विष्ण को प्रियत्न कूर्वबक प्रणाम करने से उनका पुनर्जनम नहीं होता ही ब्रहमर से गया तीर्थ में मौन धार्ण करके जो मौना दित और महात्मा कनकार का दर्षन करता है वहाँ पित्प्रे रण से विमुक्त हो जाता है और ब्रहमा की पूझा करके ब्रहम लोग को प्राप्त करता है जो मनुष्य प्राहता काल उठकर के गाय प्रिदेवी का दर्शन करे विदि विदान से प्राहता कालिन संध्या संपन करता है उसे सभी बेदों का फल प्राप्त हो जाता है जो व्यक्ति मध्यान काल में सावित्प्री देवी का दर्सन करता है वह यग्य करने का फल प्राप्त करता है इसी प्रकार जो सायंकाल में स्रश्टी देवी का दर्सन करता है उसे दान का फल प्राप्त होता है यहां परवत परविराजमान भगवान शिव का दर्सन करके मनुश्य अपने पित्र रुन से विमुक्त हो जाता है धर्मारन्य और उस पवित्र बन के श्वामी धर्मत शुर्भुपदेव का दर्सन करने से समस्त रिन नष्ट हो जाते हैं उसे प्रकार द्रेश्वर महादेव का दर्शन करके कौन ऐसा व्यक्ति है जो भव बंदन से विमुक्त नहीं हो सकता प्राणी धेनु बन नामक तीर्थ में धेनु का दर्शन करके अपने पितरों को ब्रह्म लोक ले जाता है प्रभास तीर्थ में प्रभास सिस्वर भगवान सिव का दर्शन गलाव करके मनुष्य परम गति को प्राप्त करता है कोटी स्वर और अस्व मेद का दर्शन करने पर रिन का विनास हो जाता है स्वर्ग द्वारे स्वर्गा दर्शन करके मनुस्य भववन्दन से विमुक्त हो जाता है उसी धर्मारलने में अवस्तित गदा लोल तीर्थ तथा भगवान रखा में स्वर्गा दर्शन करके मनुस्य स्वर्ग को प्राप्त होता है भगवान ब्रह्मेश्वर के दर्शन से ब्रह्महत्या के पाप से दिमुक्ति हो जाती हैं मुंड प्रष्ट तीर्थ में महाचंडी का दर्शन करके प्राणी अपने समस्त इच्छाओं को पूर्ण कर लेता है फल्गु तीर्थ के स्वामी फल्गु चंडी देवी गौरी मंगला गोमक गोपती अंगारेश्वर सिध्धेश्वर गयादित्य गज तथा मारकंडेश्वर भगवान के दर्शन से ब्यक्ति पित्र रुन से मुक्त हो जाता है फल्गु तीर्थ में श्णान करके जो मनुष्य भगवान गदादर का दर्शन करता है वह पितरों के रिन से ब्यमुक्त हो जाता है पुर्ण करम करने वाले जनों के लिए क्या इतने करम से प्रियाप्त संतोस नहीं होता अरे इन तीर्थों में अवस्तित देव दर्शन तथा श्णान करने से मनुष्य के कुल की 21 पुरुष प्रियंत पीडियाँ ब्रह्म लोक को प्राप्त हो जाती है प्रतिवी पर जितने भी तीर्थ शमुद्र और सरोबर हैं वे सभी प्रतिदिन एक बार फर्गो तीर्थ जाते हैं प्रतिवी में गया पुर्ण साली तीर्थ है गया में गया सिर स्रेष्ट है और उसमें भी फल्गो तीर्थ का मुख सरवोत्तम माना गया है के प्रतिव्याम याने तीर्थाने ये समुद्राह सरांचिचो के फल्गु तीर्थम गमिश्यंते वारमे कम दिने दिने के प्रतिव्याम चगया पुल्ण्या गयायाम चगया सिरह स्रेष्टम तथा फल्गु तीर्थम तन्मुखम चा सुरस्यचा उदीची कनका नदी और नावी तीर्थ उसका मध्यभाग है उसे तीर्थ के सन्निकठ ब्रह्मदस्पद तीर्थ है जो श्णान करने से मनुस्य को ब्रह्म लोक प्रदान कराता है वहां पर इस्तित कूप में पिंड़दा नादिक करत्य करके मनुस्य अपने पितरों के रिन से विमुक्त हो जाता है अक्षई बट में स्राद्ध कर्म संपन करके मनुस्य अपने पितर लोग को ब्रह्म लोग तक प्राप्ट करा देता है हंस तीर्थ में श्नान करके मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है कोटी तीर्थ, गयालोल तीर्थ, वैतरनी तथा गोमती तीर्थ में पितरों के लिए स्राद्ध करने पर मनुष्य अपने 21 पीडियों का उधार कर लेता है अत्वा ब्रह्मलोक को पहुँचाता है ब्रह्मतीर्थ, रामतीर्थ, अगनेतीर्थ, शोमतीर्थ और रामहर्दतीर्थ में स्राद्ध करने वाला अपने पितरों को ब्रह्मलोक प्राप्त कराता है उत्तर मानस तीर्थ में स्राद्ध करने पर पुनर जर्म नहीं होता डक्षिन मानस तीर्थ में स्राद्ध करने से स्राद्ध करने वाले अपने पितरों को ब्रह्मलोक पहुचाते हैं स्वर्ग द्वार तीर्थ में स्राद्ध करने से भी स्राद्ध करताओं के पित्र जने ब्रह्म लोक को जाते हैं। भीस्म तरपन का कृत्य जिस अस्थान पर हुआ था उस कूट अस्थान पर स्राद्ध करने से भी मनुस्य पित्रगणों को भवसागर से पार उतार देता ग्रद्रेश्वर तीर्थ में स्राद्ध करने से स्राद्ध करता अपने पित्र गणों से विमक्त हो जाते हूं धेनुकारलने में स्राद्ध कर तिल से वने हुई गौ का दान करने वाला व्यक्ति ये दिश्णान करके महाँ पर अबस्तित धेनुमूर्ति का दर्शन करता है तो निश्चत ही वह अपने पित्र जनों को ब्रह्म लोग पहुँचाता है एंद्र तीर्थ वास तीर्थ राम तीर्थ वैष्णव तीर्थ महानधी के पवित्र तीर्थ पर श्राद्ध करने वाला मनुस्य पितरों को ब्रह्म लोग ले जाता है गया तीर्थ सावित्री तीर्थ सरश्वती तीर्थ मेश्णान संध्या तथा तरपन करके स्राध्ध क्रिया संपन करने से स्राध्ध करता 101 पुरुशु प्रियंत पितरों को मोक्षिक प्रदान करा देता है अथुआ 101 पिडि को मुक्त कर देता है संयत मन से पितरों के प्रतिध्यान लगाकर मनुस्य को ब्रह्म योनि नामक तीर्थ को विदिवत पार करना चाहे वहाँ पर पित्रिगणों एवं देवगणों का तरपन करके मनुस्य पुनह गर्व यंत्रा के संकटों में नहीं पड़ता है काक जंगा तीर्थ में तरपन करने से पितरों को अक्षय त्रप्ति प्राप्त होती है धर्मा ललने तथा मतंग वापी तीर्थ में स्राध करने से मनुस्य स्वर्ग लोग को प्राप्त करता है धर्व कूप तथा कूप तीर्थ में स्राध्ध करने पर प्राने पित्र रुर्ण से मुक्त हो जाता है यहां स्राध्धादिक कृत्य करके इस मंत्र का पाठ करना चाहे कि प्रमानम देवताह संतु लोकपालाच साक्षिनहां अर्थात मेरे द्वारा के जा रहे स्राध्धादिक कृत्यों के साक्षि हां के देवता प्रमान है और लोकपाला साक्षि हो इस मतंग तीर्थ में आकरके मैंने पितरों के रिन मुक्ति का कारे किया राम तीर्थ मेश्णान करके प्रभास तीर्थ और प्रेत सिला में स्राद्ध करने से पित्रगण निश्चत ही प्रेत भाव से मुक्त हो जाते हैं वह स्राद्ध करता अपने 21 कुलों का उद्धार कर देता है गया छेत्र में ऐसा कोई अस्थान नहीं जहां पर तीर्थ नहीं है पांच कोश के छेत्र फल में इस्तित गया छेत्र में जहां जहां भी पिंडदान करने वाला मनों से अक्षय फल को प्राप्त करता है और अपने पित्र गणों को ब्रह्म लोग पहुचाता है कि गयायाम नहीं ततस्थानम यत्र तीर्थम नविज्यते पंच क्त्रो से गया छेत्रे यत्र फत्रतु पिंडदा कि अक्षय फल मात्नोती ब्रह्म लोगम नएत्त्रेन भगवान जनार्धन के हातों में अपने ले पिंडदान समर्पित करके यहां मन्त्र पढ़ना चाहे कि एस पिंडो मयादत स्तवहस्ते जनार्धन कि परलोकम गते मोक्षम अक्षय मुपतिष्ठतां हे जनार्धन हे भगवान विष्णो मैंने आपके हाथ में यहां पिंडदान कियां अतहा परलोक में पहुँचने पर मुझे मोक्ष प्राप्त हो गुविंद ऐसा करने से भी ब्रह्म लोक को प्राप्त करता है कि गया चेत्र में इस्तित धर्मप्रेष्ठ ब्रह्मसर गया सीर्षत अक्षय बटतीर्थ में पित्रों के लिए जो कुछ किया जाता है वहां अक्षय हो जाता है धर्मार्ण्य धर्मप्रेष्ठ धेनकार्ण्य नामक तीर्थों का दर महानदी के पश्चमी भाग को व्रस्ट सत्र्वन करना गया 30 माहात्म का व्रनान करते हुए कहते हैं कि गया सीर्ष तीर्थ से दक्षण तथा महानदी तीर्थ के पश्चिम चंपक बन इस्तित है जहां पर पांडुसिला नामक तीर्थ है स्त्रद्धावान व्यक्ति को उस तीर्थ में तृतिया तिति को स्राद्ध करना चाहे उसी तीर्थ के सन्निकट निश्चरा मंडल महाहरद और क पॉस की आस्त्रम है इन पवित्र तीर्थों में भी स्राद्ध करने से प्राणी को अक्षय फल की प्राप्ति होती है वैतरनी नदी के उत्तर में तृतिया नामक एक जलासय है वहीं प्रक्राउंच पक्षियों का निवास है इस तीर्थ में स्राद्ध करने वाला पित्रग करने से मनुष्य को कुछ भी दुरलब नहीं रह जाता, किन्तु जो इस तीर्थ में नित्य निवास करते हैं, उनके लिए तो कहना ही क्या है। महा नदी के जल का इसपर्स करके मनुस्य को वित्र देवों का तरपन करना चाहिए ऐसा करने से उसे अक्षे लोपों की प्राप्ति होती है और उसके कुल का उध्धार हो जाता है सावित्री तीर्थ में एक बार संध्या करने से मनुस्य को 12 वर्षी संध्या फल प्राप्त हो जाता है सुकल पक्ष तथा कृष्ण पक्ष में जो मनुस्य गया तीर्थ जाकर वहां पर रात प्रिवास करते हैं निश्चित ही उनके साथ कुलों का उध्धार हो जाता है इसमें संधेह नहीं इस गया तीर्थ में मुंड प्रिष्ट, अरविंद परवत तथा क्रौंच पाद नामक तीर्थों का दर्सन करके प्राणी समस्त पापों से दिमुक्त हो जाता है मकर संक्रांती, चंद्र ग्रहन एबं सूरे ग्रहन के अवसर पर गया तीर्थ में जाकर पिंडदान करना तीनों लोकों में दुरलब है महा रद कौश की मूल चेत प्रतथा, गृद्र कूट, परवत की गुफा में स्राद्ध करनें पर महा फल की प्राप्ती होती है जहां भगवान महेस्वर सिव की जटाओं से निकली हुई गंगाजी की माहिस्वरिधारा प्रभावित है वहां स्राद्ध करके मनुस्य को रिण मुप्त होना चाहिए उसी चेत्र में तीनों लोकों में विश्रुत पुल्नियात्मा विसाला नामक नदीतीर्थ है वहां स्राद्ध करने से व्यक्ति अनिश्टोम नामक यग्यका फल प्राप्त करता है एवं मृत्ध के पश्चाद उसको स्वर्ग लोक प्राप्त होता है स्राद्ध करता को उस चेत्र में इस्तित्माश पद नाम से विख्यात तीर्थ के जल मैश्णान करके वाज़ पे यग्यका फल प्राप्त करना चाहिए रविपाद नामक तीर्थ में पिंड़ दान करके पतित जनों को अपना उध्धार करना चाहिए गया तीर्थ में जाकर के जो मनुष्य अन्नदान करते हैं उनसे पित्र गण अपने को पुत्रबान मानते हैं नरक के भैसे डरे हुए पित्र जन इसलिए पुत्र प्राप्ति की अविलासा करते हैं कि गया तीर्थ में जो कोई भी मेरा पुत्र जाएगा, वह हमारा उध्धार करेगा, इस तीर्थ में पहुँचने हुए अपने पुत्र को देख कर, पित्र जणों में उत्सब होता है, कि यहाँ पर आया हुआ मेरा पुत्र मेरा भक्त पुत्र अपने पैरों से भी इस तीर्थ के जलकाय स्पर्च करके हम सबको निश्चत ही कुछ न कुछ प्रदान करेगा अरे आस पूट यंति पितरों द्रत्यंति चो पिता महा कि मदवंचो वैश्ण बोजातों सामेत्रात भविश्चते कि गया प्राप्तम सुतम द्रष्ट्वा पित्रेग्ना मुत्सबो भवेत उत्सब मनाते हैं पित्र लोग कि पद्भ्याम पे जलम स्प्रष्पा असम अभ्यम के लदाश्ट्यते अपने पुत्र अत्वा पिंडदान देने के अधिकारी अन्य किसी वंसच के दवारा जव कभी इस गया छेत्र में इस्तित गया कूप नामक पवित्र तीर्थ में जिसके भी नाम से पिंडदान दिय जाता है उसे शाष्वत ब्रह्म गति प्राप्त करा देता है कि आत्म जोबा तथा न्योबा गया कूप यदा तदा कि यन्नाम नापात येद्पिंड़म तमन येद ब्रह्म सास्थ्वतम वहां पर इस्तित कोटी तीर्थ में जाने से मनुष्ट्रिक पुंट्रीक ब्रह्म प्राप्त होता है उस चेत्र में तिरलोक विस्तुत वैतरनी नामक नदी है वहां उस गया चेत्र में पितरों का उधार करने के लिए अवतरित हुई है जो स्रधालों व्यक्ति वहां पर पिंडदान एवं गोदान करता है निश्चत ही उसके द्वारा अपने कुल की 21 पु साथ तीर्थ गया चेत्रे फित्रे नाम तारना यही यदि मनुस्य किसी समय गया तीर्थ की यात्परा करता है तो वहां पर उसके द्वारा इनी कुल के ब्राह्मनों को भुजन कराना चाहे जिनका ब्रह्मा ने अपने यग्य में वर्ण किया था उस गया तीर्थ में ब्रह्म पद तता सोमपान नामक तीर्थ उने ब्रह्मनों के स्थान है जिनका अंद्रवान स्वयम ब्रह्मा जी ने किया था इन ब्रह्मा के द्वारा प्रकल्पित तीर्थ प् रोहितों की पूझा करने पर पित्रगणों के देवता भी पूझित हो जाते हैं इस गया तीर्थ में हब्यक अव्याद पक्वान के द्वारा वहाँ के ब्रहामनों को विदिवत संतुष्ट करना चाहिए गया में निवास पसादेह प्रित्याग की विधि है उत्तम उत्तम गया चेत्र में जो बृतोत सर्ग करता है उसे एक सो अनिश्टोम यग्यों का फल लाव प्राप्त होता है इसमें संदेह नहीं बुद्धि मान मनुस्य को इस गया चेत्र में अपने लिए भी तिल रहित पिंड़ दान करना चाहे और अन्य व्यक्ति के लिए भी पिंड़ दान करना चाहे कि आत्मनों पी महा बुद्धिर गया याम तू तिलेर बिना पिंड निरवा पनम कुरियाद अन्ने साम अभिमान वह हे व्यास जी जात कि जितने भी पित्र बंधु बांदव एवं सुहरत जन हों पुन सभी के लिए गया भूमी में विधिपूर्वक्ट पिंड दान किया जा सकता है रामतीर्त में शनान करके मनुस्य एक सो गोदान का फल प्राप्त करता है मतंग वापी में शनान करके एक हजार गायों के दान का फल प्राप्त होता है निश्चिरा संगम में इश्णान करके मनुस्य अपने पित्र जनों को ब्रह्म लोक ले जाता है वसिष्ठ आस्त्रम में इश्णान करने से वाजबे यग्य का फल प्राप्त होता है महा कौस की तीर्थ में निवास करने से अस्वमेद यग्य का फल प्राप्त होता है ब्रह्म सरोबर के निकट संसार को पवित्र करने वाले प्रसिद्ध अगनिधारा नामक नदी प्रवावित होती है उसी को कबिला कहते हैं इस नदी में इस्नान करके करत करत्य हुआ स्रद्धालो व्यक्ति पितरों के लिए स्राद्ध करके अगनिष्टोम यग्यकाफल प्राप्त करता हैं कुमार धारा में स्राद्ध करके मनुष्य को अस्वमेद यग्यकाफल प्राप्त करना चाहिए और वहाँ पर इस्तित कुमार देवों को भी प्रणाम निवेदन करके उसे मोक्ष प्राप्त करा लेना चाहे सोम कुंड तीर्थ में मिश्णान करके मनुस्य सोम लोक को जाता है संबर्त वापी नामक तीर्थ मेश्णान करके पिंड़दान करने वाला व्यक्ति महा सोभाग्य साली बन जाता है समस्त भौतिक शुकों का उपभोग करके दिव्य लोक को प्राप्त करता है हे व्यास जी प्रेट कुंड तीर्थ में पिंड़दान करने से मनुस्य सबी पाफों से मुक्त हो जाता है इस धरा पर ज्यांत अज्यांत रूप से जितना भी अपकर्म यदि किसी के द्वारा हुआ हो उन समस्त अब कर्मों को भसने भूत करने के लिए केवल वहाँ पर एक पिंड़दान ही प्रेयाप्त है देव नदी, लेलिहान, मदन, जान गर्तक तथा इसी प्रकार के अन्य पवित्र तीर्थों में पिंड़दान करने वाला मनुश्य निश्चत रूप से अपने पित्र जनों को तार कर देता है और स्वयम भी तर जाता है कुल का उध्धार कर देता है गया चेत्र में वसश्टेश्वर आदि देवताओं को प्रनाम करके प्रानी सभी रिनों से बिमुक्त हो जाता है समस्त लोकिक सुकों को भोग करके प्रमात्मा की किरपा से गया आदी जितने भी दीड़त हैं गया में उनमें स्राद्ध करने से निश्टित रूप से वहा उड़ गति को प्राप्त करता है अरे ऐसे बंसज को देख करके पित्र लोग प्रसन होता है पित्र जन प्रसन होते हैं और नृत्य करते हैं विचार करते हैं कि आस्वोट यंति पितरों नृत्यंति चों पिता महां पिता लोग ताली बजा कर बजा कर नासते हैं पिता महा निर्त्य करते हैं कि मदवन्सो बैष्ण भूजातों, हरे अमारे वंच में ऐसा वैष्ण भक्त उत्पन हुआ जो गया में जाकर के हमारे लिए स्राद्ध करना है स्राद्ध करता है स्राद्ध करने का विचार रखता है उसको देख करके वे पित्र जन प्रसन होते हैं कि मदवन सो बैठन बोजात सामे त्राता भविस्यते निश्चित रूप से वह हमारा तारण करेगा हमारा उद्धार करेगा उस बंसच को देख करके वे प्रसन्न होते हैं गया के तीर्थ का माहात्म तथा गया सिर्ष में पंड़दान की महिमा में विशाल सिला की कथा ब्रह्मा जी ने कहां व्यास जी गया तीर्थ की यात्प्रा के लिए उद्ध्यत मनुष्य को विधिपूर्वक स्राद्ध करके सन्यासी के भेश में अपने गाउं की प्रदक्षना करनी चाहे तदरंतर दूसरे गाउं में वह जाकर स्राद्ध से अवसिष्ट अनका भोजन ग्रहन करके प्रति ग्रह से दिवर्जित होकर यात्प्रा करे गया यात्प्रा के लिए मात्प्र घर से चलने वाले के एक एक कदम पित्रों के स्वर्गा रोहन के लिए एक एक सीड़ी वनते जाते हैं कि ग्रहान चलित मात्रस्य गया याम गमनम प्रति स्वर्गा रोहन सोपानम पित्रे नाम तुपदे पदे वारान सी सोनद और महा नदी पुनह पुना के तट पर स्राद्ध करके अपने पित्रों जनों को स्वर्ग लोक में ले जाया कर मनुष्य उत्तर मानस तीर्थ में स्राद्ध से स्रेष्ट सिद्धी को प्राप्त करता है उस तीर्थ में उसे श्नान तथा स्राद्धादिक क्रियाओं को संपन करना चाहिए ऐसा करने से वह दिव्य कामनाओं को तथा मोक्ष को प्राप्त करता है दक्ष्ण मान सतीर्थ में जाकर स्रद्धाबान पुरुष को मौन धारन करके पिंडदान आदि करना चाहे उस तीर्थ में स्राध्धादिक करने से मनुष्य देवरिशी एवं पित्र इन तीनों रिनों से मुक्त हो जाता है उस गया चेत्र में सिद्ध जनों के लिए प्रेति कारक पातियों के लिए भयोत पादक अपनी जिवा को लपल लाते हुए महा भैंकर नश्ट होने वाले महा सर्पों से परिव्याप्त कनखल नाम के तरलोक विश्कृत महा तीर्थ है उधिची तीर्थ में देवरिश्यों से सेवित मुंडप्रष्ट नाम से एक प्रसिद्ध तीर्थ है उस तीर्थ में शुर्य देव को नमस्कार करके पिंड़ दाना दे, सत्क्रियाओं को अवस्य ही संपन करना चाहे कि कभ्यवाहस तथा सोमो यमेश चयवार यमात था, अगनेस ख्वाता बरिसदा, सोमपाः पित्र देवता आगच्चंत महाभाग युस्माभे रक्षिताश्पिह, मदेयाः पितरो एचा, कुले जातां सनाभय किते साम पिंड प्रदानार्थम, आगतोस मी गया मिमाम, हे कभ्यवाहस, सोम यम अर्यमा अगनेस ख्वात बरिसदा सोमप पित्र देवताः, आप महाभाग यहाँ पधारें, आप लोगों द्वारा रक्षित हमारे कुल में, उत्पन जो सपिंड पितर पित्र लोक में चल मेदान करके मनुस्य को पिता महां का दर्शन करना चाहिए, उसके बाद भ्गवान, गदाधर विष्ण का दर्सन करें, ऐसा करने से वहाँ, पित्र लोड से मुक्त हो जाता है। फल्गु तीर्थ में श्नान करके जो मनुस्य भगवान गदाधर का दर्सन करता है वह सद्य अपने को तार लेता है और अपना तो उद्धार करता ही है साथ ही वह अपने कुल के दस पूर्व पुर्षों का भी उद्धार कर देता है गया तीर्थ में पहुँचे हुए सरधालू व्यक्ति के लिए यहां प्रसम दिन की विदिका व्रणन है दूसरे दिन धर्म प्रायन एवं मतंग वापी में जाकर स्राद्ध करने वाला मनुस्य पिंड़दान आदि करे धर्मा रलने में जाने से मनुस्य को वाजबे यग्यक का फल प्राप्त होता है उसके बाद गया तीर्थ में राजस्वी एवं अस्वमेद यग्यका फल प्राप्त होता है कूप और यूप नाम के तीर्थ में स्राद्ध करने से कूप दक के द्वारा किया गया स्राद्धादिक कार्य अक्ष्य फल को देता है उसके बाद गोप् प्रदक्षन करके वाच्पे यज्यका फल प्राप्त कर लेना चाहे चौथे दिन फल तीर्थ में इसनान करके देवताओं का तरपन करें और उसके बाद गया सीर्ष में रुद्र पताद तीर्थ में जाकर वह पितरों के लिए स्राध्द करें उसके बाद ज्यास देhake मुक पंचाकन तथा पदतप्रह नामक तीर्थ में पिंद्दन करके सूर्य तीर्थ सोम तीर्थ पैवं कार्थ के तीर्थ değश कर की गई स्राध् का फल अक्च्षा होता है गया Stra स्राध्य करना चाहे अनवेशां का तीर्थ में प्रित्य स्राध्य में में लुग कई करने का विधान है अन्यत्र पिर्थों में पिता के साथ ही डिये करना चाहे दसास्प मेद तीर्थ में इस्नान करके पितामह का दर्शन कर यदि मनुश्य रुद्रपाद का स्पर्श करता है तो वहाँ कुना इस लोक में नहीं आता है वित्परिपूर्ण शमग्र प्रतिवी का तीन बार दान करने से जो फल प्राप्त होता है वहाँ फल गया तीर्थ में स्राद्व करने पर प्राप्त हो जाता है इस गया सीर्ष तीर्थ में समेपत्र प्रमान के बराबर पिंड़दान करना चाहे इससे पित्रिकन दिवत्त को प्राप्त करते हैं इस कारे में विचार करने की आवसकता नहीं है भगवान सिवने मिंड़ प्रष्ट तीर्थ पर अपना चर्ण रखा था अतह उस तीर्थ में अलप मात्र तपस्या से ही मनुस्य महान पुर्ण प्राप्त कर लेता हैं जो व्यक्ति गया सीर्ष तीर्थ में नामों चलन के साथ जिन पितरों को पिंड़दान करता है उससे नरक लोग में निवास करने वाले पित्र जन स्वर्ग लोग एवं स्वर्ग में रहने वाले पितरों को मोख्च प्राप्त हो जाता हैं कि मुंड प्रिष्टे पदम न्यस्तम महा देवेन धीमता अलपेन तपसा तत्र महा पुर्ण मवाप्न यान कि गया सीर से तुया पिंडान नाम ना ये सान तो निर्ववेत नरकस्था दिवं यानते प्रगस्था मोख्च माप्न युह पांच में दिन गदा लोल तेर्थ मश्णान करके अक्षे बट के नेचे पिंड़ान करने वाला अपने समस्त कुल का उद्धार कर देता है अक्षे बट के मूल में साक अथवा उष्णोदक से एक ब्रामन को भूजन कराने पर करोड ब्रामनों को भूज कराने का फल प्राप्त हो जाता है अक्षे बठ में स्राद करके प्रपिता मा का दर्सन करके मनुष्य अक्षे लोग को प्राफ्प करता है एबम अपने सो कुलों का उध्धार कर देता है मनुष्य को बहुत से पुत्रों की कामना करनी चाहे क्योंकि उनमें से एक भी पुत्र गया तीर्थ में जाए अथवा अस्वमेद यग्य करे या नील बृत्तोत सर्ग करे तो उसका कल्यान हो जाता है इस विषय में एक प्राचीन कथा सुनाते हैं कि एक प्रेथ ने किसी बणिक से कहा है बणिक गया सीर्थ तीर्थ में तुम मेरे नाम से पिंड़दान करो जिससे मैं इस प्रेथ योने से मुक्त हो जाओं या पिंड़दान दाता के लिए भी स्वर्ग प्रदान करने वाला होगा ऐसा सुनकर उस बणिक ने गया सीर्थ तीर्थ में उस प्रेथ राज के लिए पिंड़दान किया उसके बाद अपने छोटे भायों के साथ उसने अपने पित्र जनों को भी पिंड़दान प्रदान किया बणिक के द्वारा वहां पिंड़दान करने से उस प्रेथ राज के साथ उसके सभी पितर मुक्त हो गए और पिंड़दान करने वाला वहा विसाल बने के पुत्रबान हो गया मृत्य के पस्चाद उसने विसाल में राजपुत्र के रूप में जनम लिया उसने ब्रामनों से कहा कि मुझे किसी प्रकार के सथकारे को करने से पुत्र प्राप्ति हो सकती है तो ब्राह्मनों ने विसाल नामक राजपुत्र से कहा कि गयातीर्थ में पिढ़नेदान करने से आपकी सभी कामनाएं पूर्ण हो सकती है तदनंतर विसाल ने गयातीर्थ में जाकर पिढ़नेदान किया जिसके पूर्ण से वहाँ पुत्र बान हो गया एक दिन उसने आकास में स्वेत रक्त एवं कृष्ण बरणवाले पुरुषों को देखा उन लोगों को देखकर उसने पूछा कि तुम सब कौन हो उन में से स्वेत बरणवाले पुरुष ने उस विसाल से कहा कि स्वेत बरणवाला मैं तुमारा पिता हूँ तुमारे द्वारा दिये गए पिंडदांत के पुर्णे से मैं इंदर लोग को जा रहा हूँ और ये लाल बरनवाला जो है ये ब्रहम हत्या करने वाला तथा अन्यान्य पापों से युक्त था ये कृष्ण बरनवाले तेरे पिता महा हैं इनोंने अपने जीवन काल में अनेक रिष्षियों का बद किया था अतहा इन लोगों को अवीची नारक प्राप्त हुआ किन्त तुमारे द्वारा प्रदत्त पिंड से हम सभी मुक्त हो गए और स्वर्ग लोग को जा रहे हैं या सुनकर कृत कृत्य होकर विसाला नगरी में राज्य करके वहा विसाल स्वर्ग में चला गया गयातीरत में पिंड दान करते हुए निमन मंत्रों का पाड करना चाहिए कि ए स्मत कुले तुपितरो लुप्त पिंडो दकक्रिया है एचा प्यक्रत चूडास तुएच गरवाद निस्पृता इसका भाव यहा है कि हमारे कुल में जो पितर पिंड़दान एबं जलतर पन करिया से बंचित रहते हैं जो चूडा करम संसकार भीन है जो गरव से निकलते हुए मर गए उन सब के लिए या पिंड़दान है जिनके लिए अगन में जलकर जिनकी मृत्य हुई जो दूसरे पितर गण हैं वे भूमे में मेरे द्वारा दे गए इस पिंड़दान से त्रिप्त हों और त्रिप्त होकर प्रमगति को प्राप्त करें पिता पिता महा प्रपिता महा प्रपिता मही पिता मही माता महा प्रमाता महा बृद्ध प्रमाता महा माता मही प्रमाता मही बृद्ध प्रमाता मही और अन्य पितरों को भी मेरे द्वारा दिया गया यहाद पिंड अक्षय होकर उने प्राप्त हो